directly के जाज में वो अंत्य मिस्तिति में है और इस स्रीप फिर एक नहीं एजन्स श्यास करा ना निनदे इसा नहीं है मेरा आगरफ फिर इस पर है जच मोद है आप के रहा जाज किया हो सकते हैं वही तो अधिकारी वहाँ बेठें जिनकों पर आरों पर जाज करेगा कौन सहीया भए पोतवाल को डर किसका जिनके खिलाव में आरों पुर्यों प्रदेश को बर्मात करने का ठेका लेकर क्यों बेठें वहाँ जाकर प्रियास किम बेठें ठीक राजेजी बहुत बढ़िया आगरे असर जाज होना चाहिए आप जो भी जाज करें विदायक दल से करें इस प्रदेश में नजिल बना चाहिए कि गिलो बनकर के जनता को लूटने का जो काम करते हैं उनको सजा मिलना चाहिए यही मेरा अग्रायाज जिक धन्यवाद इसके बाद ले लुँगा आपको इसे प्रस्व ने अपने चिंतावेक्त की भिलाई को खेल दानी और सिक्षदानी के रूप में जाना जाता था अब ये महादेव एक के रूप में जाना जा रहा है मेरा मूल प्रस्ण यही है माननी अध्याश्म होद है कि युवाओं की चिंता इन्होंने की मेरे विधान सबसे 20,000 से दिक युवा इसमें लिप्थ है लेकिन इसके साथ साथ जो प्रसासनिक अधिकारी है जिनकी दुरुख जिले में पिछले 5 वर्षों में लगातार पोस्टिंग हुई है पुलीस प्रसासन के लोगों के पास खुट के पास ID है लोगों के पास अधिकारीों के पास है राजनेतिक दल के अलग-अलग नेरताओं के पास ID है लेकिन आज तक सिब 90 इवाओं को जो है अरेस्ट किया गिया वो भी मुचलके पे थाने से छोड़ दिया गिया इस पर सही रूप से किसी भी प्रकार के आज तक करवाई नहीं हुई और ततकालीन मुख्यमंति मानने जो भी थे उनका भी सन्रक्षन साथ था ये भी हमको देख है महादेव एक को लेकर विशेश्व से जाज करने क्या वशकता है जीन बहातियों के विशेव पे माननी गिर्म अंतियों ने कहा कि जो भाती गहते उनकी लिस्टिंग होगी वह भाती की लिस्टिंग लगाता है नेशनल लीउस पे दिया जा रहा है और भिलाई में खुले कि अद्मानी गिर्म के क्या बाता है कि माननी मंतीर जीघिस की हमान Nejस्तियों काराज होना चाहिए और कानून के नजर में में कोई चोटा यह बड़ा हर्किस नहीं होना चाहिए विसे गिरिफतारी के संदर्ब में उनके आकड़े को मैं दुरूस्त करूं कि ये 482 लोगों की गिरिफतारी आज तक हुई है इस बिशेपर दूसरा मस्ला है कि जिन अधिकारियों के संदर्ब में चरचा है एडी के चलान के संदर में ले ले या सोशल मीडिया पर या मीडिया पर प्रचलित सारे विस्यों को ले करके जो बात चल रही है प्रमाणिक्ता की बात है एक बार प्रमाणित होने के बाद मानने सदस्यों को इस पिसे पर कारवाहिया होती दिखेंगी उनको चिंता करने की आवशक्ता नहीं होगी प्रमाणिक्ता की बात सच है कि महादेव सट्टा एप सरकार के समरक्षण के बगएर 36 गड़ में फल फूल नहीं सकता था बाकी तो तक्निकी पक्षाब बता रहे हैं आप पूछ रहे हैं मैं तो आप से यह कही मांग करना चाहता हूं ग्रीब अंतरी जी आप स्टेट प्लेन ले ले लिजिए सनिवार को चले जाएए उत्तर प्रदेश और योगी बाबा से पूछ क्या जाओ यह बुर्ड लोजर और क्या क्या इंग्वी सिंग्वी इंबल सिंबल सबाज आते हैं आप कहां पूरोगे वह एक एक करोड फीस वालों के सामने में बुल्डोजर को मारो ड्राइबर को कुछ खिलाओ पिलाओ भेद दो तोड़ ताड़ के आ जाए तब थोड़ा खौफ पैदा हो चले बहुत पूछ लेता है उमेश पटेल जी के स्थार पे पूछ रहे हैं प्रस्ट क्रमंग दो मैं मानिया अध्यक्ष में होते हैं किसमें पूछ रहे हैं महादेवेश एक मिनिट रूम मानने हमारे सदस्य राजेस मुणा जीने जो प्रस्ट न उठाय हैं पूरे प्रदेश में आज भी मस्त रहा घुम रहे हैं लेकिन जो विवेचना जो वाई जिनके ओपर कारवाई होनी चाहिए कारवाई हुए नहीं और वास्तविक में यह कारवाई नहीं होगे तो यह सट्टा चलते रहेंगे यह चलते रहेंगे आज आपका भी प्रस्ट हैं बाकी लोग प्रस्ट को चोपट करने काम किया गया है इसलिए मानि मंत्र जी मैं आपसे कहना चाहता हूं कि अधि उनके भविस्ट को सुरक्षित रखना चाहते हैं और यह जो महादेव सट्टा जो खिलाने वाले जो घोम रहें ऐसे लोगों को पर आप कारवाई नहीं करेंगे और उनको नहीं रोकेंगे तो आने वाला भविस्वाओं का ठीक नहीं होगा इसलिए इसमें तत्का है को कमिट्मेंट सरकार से और से आना चाहिए कि इसको हम समय बद्ध धंग से इतने दिन में निराकरित करेंगे करके चलिए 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 अगला पसराने जी आप शब्वीस मिट हो गए बिल्कुल सहमेत हूं आप से प्लें नहीं कलपा है मिरने तो कुछ नहीं वह उत्तर वही है मानि अध्यक जी इस प्रदेश का सब्सक्राइब कर दिजिए कि पांच साथ कितनी पोश्किन होई है उन अधिकायों की चाथ होगी मानि अध्यक जी और हम लोग लगाता है यह विसे इतना ही है कि उसमें जो भी यह समय बत ही घोस्ता करें क्या उनके खिलाब में कारवाइक की जाएगी मानि अध्यक जी इस प्रदर से जुड़ावा के छोटा मोटा फैसला नहीं है अध्यक जी अपनी सर्दावाइक जी आप गोस्ता करें ना अधर्णी वैशानी जगल में पांच देला चलाने वाला युवार्ट अधर्णी जाएगा जाएगा जवाब देने खड़े हो गया है मंतर जी जवाब देने खड़े हो गए मंतर जी मंतर जी खड़े हैं वाई अधर्णी चाहिए चले मंतर जी कुछ बोल रहे हैं उसके दूसरे कुछ मैं मैं आपसे कह रहा हूं कि जाच केंदर की एजनसी कर रही है एंफोर्समेंट डिरेक्टेट कर रही है और उनका जाच अंतिमिस्थिती में है वो चालान पुटब कर चुके हैं अब प्रतीक्षा कर लें एक बार उस चालान को देख लें जो आप चाहते हैं वो चालान में है मानियूग्रम मंत्री जी 164 के बयान के तहट ED का बयान अपने आप में कोड में दिया हुआ बयान माना जाता है अगर नहीं है तो विबाद किलियर कर लें धारा 164 के तहट जो बयान दिया गया है चंत्र भूसरंड ने और एक सुप्रीम कोड का फेसला जैय लेलिता जी के उसमें आया है कि इसके अंदर वह पार्टी नहीं बन सकते और उनको 15 दिन में इस पर फेसला करना पड़ेगा सुप्रीम कोड का एक फेसला हो चुका है जब इतना सब कुछ साक्ष होने के बाद में भी आप किन को पचाना चाहते हैं किसी के नहीं है ये किसी के नहीं है ध्यान रखना ये सिर्फ कुर्जी के सलाम करने वाले है जिन जिन को आप बचाना चाहा रहे हो, वो किसी के निहीं है, वो ही अपने उपार डंडा चला है, वो ही आतूगेश पेके है, वो ही फर्जी केस बनाए है, और वो ही आपको लिक्तर के ते रहे, कुछ नहीं होना है, महादेव की जटा से गंगा निकलने चाहिए, और आपने का यह दर्द मेरा नहीं है दर्द आपका भी है इस पर कोई ने कोई फेशला होना चाहिए यह उम्मिर आप जान करा जैना ताब दी तिन जर्वेकर ही चिंता जान करा चलिए दू महीं दाम से ने इस पर मंत्री जी कुछ कह रहा है सुनिता जी आगे बढ़ जी आगे बढ़ सब्सक्राइब आपको लाना चाहता हूं कि एडी के प्रिस नोट जो एंफोस्मेंट डिरेक्टेट के विबसाइट पर रिलीज होता है उसमें बहुत सारे नाम है और उनके लिए अधिक्रित जानकारी हमको एडी उपलब्द करा दे ये इसके लिए हमने प्रक्रिया भी प्रार्म कर दी आप थोड़ी प्रतीक्षा कर लें वो होगा जो आपके मन में है आप गोश्टा कर दो मैंने बर में दो मैंने बर बस राजेटी होगे चलिए संगीत जी मुख्यमंत्री आवास योजना के तहत हिद्ग्राहियों को प्रधान मंत्री आवास योजना ग्रामीन में नहीं जोड़ा गया तो मैं यह मेरा पहला कोश्चन है ध्यक्षमंत्री मंत्री जी से कि ऐसे परिवार जिनका नाम 2011 की सूची में छुट गया था जिनको मकान दिलाने के लिए पुरवर्ती सरकार ने मुख्यमंत्री आवास योजना के लिए सर्वे कराया था तो आदर्णी अध्यक्ष मौदय जी उत्तर में आया है कि अवास योजना को मुख्य मंत्री अवास योजना को प्रधान मंत्री अवास योजना में नहीं जोड़ा जाएगा कि अगर निर्नाय लिया गया है तो यह निर्नाय कब तक प्रभावशाली होगा और कब से लागू होगा कुछ माप दंड होगा या बदला हुआ वो भी आप बताएंगे मानिय अधिक्ष मोदें ये बड़ा ही मारमिक प्रस्ण है और मने सदस्थि के इस सिंता का मैं हरदय से स्वागत करता हूं अभिनंदन करता हूं ऐसा ही मारमिक प्रस्ण एक बार पूरवरती सरकार के मानिय मंतिरी प्रदान मंत्री आवास के संदर में विष्टुदेव जी की पालनहारी सरकार है और उस सरकार का बिलकुल इस्पश्ट निरने है अठारा लाख आवास गरीबों को दिये गए है मैं आपको इस मिसे पर भी बताता हूँ इस मिसे पर भी कह रहा हूं मानिस द्रस्मोदे इसमें मानिय अद्रक जी ये जो सर्वे कराया गया था दोहजार ग्यारा की सूची और दोहजार सोला की सूची इन दो सूचियों के आधार पर प्रधान मंत्री आवास दिया जाता है एक अलग से सर्वे राजी की सरकार ने कराया उनके अपने अलग पैमाने थे उनका अपना अलग डाटा बेस था अब ये कैसे हो सकता है कि वो सर्वे में वो जो राजी सर्कार का सर्वे है उसके माध्यम से प्रधान मंत्री आवास दे दिया जा आदर्णी अध्यक्ष माध्यजी 2011 का सर्वे चल रहा है और उसके बाद सर्वे हुआ ही नहीं है केंद्र सरकार ने सर्वे कराया ही नहीं है 12 से 13 साल हो गए उसके बाद पुरवर्ती सरकार ने मुख्यमंत्री आवास योजना के तहत उनको दिया और मैं फोटोग्राप भी दिखा दूंगी अध्यक्ष माध्यजी इसमें वो लोग है जो मुख्यमंत्री आवास योजना के तहर पहला राशी जो मिला है उसमें लोग अपना घर बनाना शुरू कर चुके हैं तो उन परिवारों उन गरीब परिवारों का क्या होगा जो शुरुआत कर चुके हैं आवास की चिंता कर रहे हैं लाखों करोड़ों परिवार की बात नहीं है भाई यह आपके जो च्छतिसगर सरकार के द्वारा पिशलया कराया गया सर्वे है उसके आधार पर जो आवास दिया जाना है वो लगबख 47,000 आवास है जी 47,000 आवास मैं आपसे बताना चाहता हूँ इसमें कि मारणिया मुख्यमंत्री जी ने पूर में ही घोशना कर दी है कि जिनको पहला किस्त मुख्यमंत्री आवास के संदर्ब में दिया गया है उनके आवास के पूरे किस्त उनको दिये यह निर्णय विश्टुदेव सर्जकार का पहले ही हो चुका है आप बताना चाहता हूँ अधैक्ष मोड़ीन ख्लियर करना चाहता हूँ मेरे बात होने देगवार दूसरा विशे में आपसे कहना चाहता हूँ कि आवास के संदर में सर्वे 2011 में जो DCCC data का survey हुआ था वो survey उसके बाद एक और survey हुआ है वो 2016 का survey कहलाता है जिसके अंतरक्रप्रधान मंतरी आवास प्लस मिलता है मैं आप से बताना चाहता हूँ मनियादख्श मह देश में ज्यौक तो में देशाएं 2 2 सर्वे है बैश पहले पता कर लीजिये पूरे देश में सिर्फ पस्चिम मंगाल और 36 गड़ में नहीं दिया जा सका अन्यता पूरे देश में भी आवास प्लस दिया गया है और इसके कारण विश्टुदेव जी की सरकार नहीं निरने किया है कि 2011 की सर्वे सूची के आधार पर जितने लोग बचे हैं उनको दूसरा आवास प्लस के जितने लोग बचे हैं उनको इसके साथ ही साथ जो मुख्यमंत्री आवास के नाम से आपने दिया था 47,000 लोगों को उनको और जिनको एक किस दे करके आपने रोग दिया था उनको इन सा किया है अभी नया क्या उसको पुराने में जोड़ा जाएगा हाँ हाँ बिल्कुल आपसे कह रहा हूं आपसे नया जुड़ेगा कि नया आप देंगे अठारा लाग कि उसी में जोड़ेंगे आप अध्यक्ष मोदे जी हम अगर गाउं में जाते हैं पिछले बार जब आप यहां बैठे थे उससे में आप कितना अवास के लिए चिल लाए जब आपको मौका दिया है जनता ने आपको मौका दिये तो आप उनके साथ जनता के साथ धोखा धड़ी मत किजी आप उनको आवास दिल लियाए जिनको जरुरत है जो अभी आप एक छट के नीचे तिन चार परिवार रहते हैं इतना बचा दीजिए ठारला का आवास कब तक दे रहे हैं आप बोशन यह जो सर्वे हुआ है उस सर्वे में जिन लोगों को पहली बार जिनको शून ने कमरे का मकान इस तरह का सर्वे में डाटा आया है उनको पहला किस दिया जा चुका है मैं फिर से कहता हूँ उदार है मारणी मुख्यमंत्री महोदय और उन्हें इस बात का निरणय कर दिया ह बता दिया ना बता दिया धन्यावाद मोले जी माननी देख्ट मोदे 2011 के सर्वेलिष 2016 के माननी मंत्री जी ने कहा और आवास प्लस बोला वो टोटल कितने होते हैं माननी मंत्री जी से मैं जानना चाहता हूँ आपके माध्यम से उसके पास जो गरीब है सही में उनके पास बेगार है ऐसे लोगों के लिए क्या आवास देने की योजना बना रहे के बना चुके हैं ये बताने कर दो आवास प्रधान मंत्री आवास दिया जाना या राजी की सरकार के द्वारा प्रवर्तित वो स्योजना के अंतरगत आवास दिया जाना ये सूची के आधार पर ही होता है जो सूची आभी उपलब्द है 2011 की सूची है 2016 की सूची है और राजी सरकार के एक सर्वे हुआ था उसके आधार की सूची है इन तीनों की सूची के आधार पर आवाज दिया जा रहा है 18 लाग से अधिक है प्रमोजी चलिए मान्य अध्धक्ष महद है मैं मान्य मंत्री जिसे सम्मन्द में थोड़ी सी जानना चाहूंगा अभी उन्हों ने जवाब दिया जो मंत्री आवास की जो योजना है उसको भी चालू रखा जाएगा उसमें भी राजी दी जाएगी पहले जो हमारा जो प्रधान मंत्री आवास योजना पर जो कारे होता था जिनको पांच वर्सों में सामने वालों ने रोका कोई आवास बनने नहीं दिया लेकिन अब आवास चालू हो गए हैं तो ये प्रधान मंत्री आवास में केंदर का पैसा आता है और राज्यांस पै वर्तमान स्थिति के आधार पर चुकिया राजी की प्रवर्तित योजना है अर्थात केंद्र के तरब से इसमें कोई केंद्रांच नहीं मिलने वाला है परंतु जैसे केंद्रे ने निर्णे किया है कि दो करोड नए आवास और पूरे देश में बनाये जाएंगे उसके लिए नाम पे है और उनका निधन हो गया पट्टा वाले ट्रांसफर हो गया वो ट्रांसफर के लोगों को प्रधान मंत्री आवास या मुख्यंत्री आवास की कोई प्रकार की सुद्धा नहीं मिले है मानी मंत्री जी से मैं जनना चाहता हूं कि जीनका निधन हो गया जो पट्ट मंत्री महदा एसे मुर्भीस निवेदान है कि जब ये सर्वेवाला लिस्ट जे है ए लिस्ट में ग्राउंड लेबल में जाये ले जो पात्र हिद ग्राही है वो मनला आवास के सुविधा नहीं मिले है और जिन मनला मिले है एक एक घाओ नहीं दो दो तीन तीन बार मिल चुके है तो एकरबर का जो क्राइटेरियर तैय है 2011 के सर्वे और 2002 के सर्वे वो में कुछ परिवर्तन किया जा सकत है महदै से मैं जानना परिक्षन किया है और उसके बाद भी अगर हिर्दय में ये प्रस्ट शेष है तो इसकी चिंता भी मानने मिले हैं पर वाकाई में हिद्ग्राही लाएकर सुविधा नहीं मिला थे मैं मन्नी मंत्री जी से निवेदन करूंगा कि पूरे 36 गड़ में मैं भी पूरो में सर्पं चीत है माननी मंत्री जी से निवेदन करूंगा कि जो वास्तित्ता में जो पात्रता परिवार है उसको पुना आवास सुची में सामिल करने के निवेदन करने हैं बहुत मूल कोश्चन है देख्ष महदे तो मंत्री जी से यह पूछा चाहूंगी चलिए एक बार फिर बताएं तो क्या कहरें कलाब के उपर जो आवास बने हुए हैं क्या उनको भी पटे आवास दिया जा सकता है उनकी कई पिढ़िया निकल चुकी 40-50 सालों से वही पर हो निवास्त लेकि पटे का और आवास का उनका प्रभधान नहीं है अभी जी मानिया दिक्ष मोदे मानिस अदिस ने पहले जो प्रस्ण किया था 2002 की कोई सर्वे सूची नहीं है जिसके आधार पर आवास दिया जाए आवास सिर्फ 2011 और 2016 की सर्वे सूची की आधार पर दिया जाता है और एक आवास प्लस है उसको पिछली सरकार भूल गई थी एक्षली उस पर काम ही नहीं हो पाया वो आवास प्लस कहते हैं उसको उसके आधार पर भी आठ लाख लोगों को आवास मिलना था आवास का काम पूरा हो जाता तो आवास प्लस शुरू होता परन्तु पूरे देश में फ अभी विभाग की चर्चा में आप अपनी बात रखेंगे बहुत आउसार मिलेगा चलिए माने मंत्री जी मैं आप से जानना चाहता हूं कि आपका विभाग बड़ा सक्षम विभाग है माने मंत्री जी आपका विभाग भारी सक्षम में एक महने में आपने पूरे प्रदेश का सर्वे करवा दिया 2023 में तो यह मैं आप से यह जानना चाहता हूं यह सर्वे करवाने की एक महने में चानक सर्वे करवाने की जरुवत क्यों पड़ी और सर्वे के रिपोर्ट के अध कि मानिय अधिक्ष महुदे क्रिकट के मैदान में सचिन तिंदुल कर आ जाए यह सदन में मानिय अज़य चंद्राकर्टी आ जाए एक जैसी पूर्जा और एक जैसा उत्साह लोगों में होता है मानिय असद्सिक के इस पिसे पर कि 2023 के सर्वे सुची एक ही साल में सरकार ने कैसे सर्वे कर लिया यह विभाग मूलता पूरवरती मंत्री आप ही रहे हैं आप ही कियाधार शिला पर यह विभाग आगे बढ़ता है आपने ही जो प्रतिमान इस्थापित किये हैं उसको पार करना है के लिए जरूर कहना चाहता हूँ कि ये जो सर्वे हुआ है इस सर्वे के आधार पर इसका फिर से भोतिक परिक्षन नहीं हुआ है परन्तु इसमें जो शून्य कमरों के मकान हैं कच्चे कमरों वाले उन आवास के लिए भोतिक सत्यापन भी किया गया है और उनको स्वीकृत भी किया गया है मैं आपको जरूर बताना चाहता हूँ आप सिर्फ मकान में केंद्रित हो गए मैंने ये पूछा है कि एक महने के सर्वे में आपको सर्वे की जो जो रिपोर्ट मिली है उसके आधार उस सर्वे रिपोर्ट को क्या आपने स्विकार कर लिया और उस आधार पर आपने क्या नीती कारिकरम बनाएं आपने लिखा है और क्या बजट उसके लिए निर्धारित किया यदि मैं पूछोंगा कि सिर्फ आवास का तब आवास का विशाय आएगा भी तो मैंने पूरे सर्वे के बारे में पूछा आपसे आवास तक अभी पहुंचा नहीं हूँ मैं मानिया देक्ष महदय इसी विशे पर मैं आपसे कह रहा था कि सर्वे हुआ है डाटा सामने आया है और उसका अंतिम भौतिक सत्यापन ये होने के बाद उसकी स्विकारिता की बात आती है भौतिक सत्यापन उसमें से एक कोर्शन का किया गया बाकी डाटा का भौतिक सत्यापन नहीं किया गया और वो 47,90 ऐसे लोग थे जिनको चिन्हांकित करके जिनका सर्वे में आया था कि इनके पास एक भी कच्चा मकान रहने के लिए नहीं है उस पॉर्शन का सत्यापन करके उसको स्विकार करके और उस पर योजना बना करके काम किया गया यह पूरी योजना के पूरा सर्वे होने के बाद मानी राजेश मुड़त जीव सम्मानी अध्यक्ष मोदे सबसे पहले तो आपके प्रती और विदान सवागे प्रती आबार व्यक्त करता हूँ एक महत्पुन विसे के उपर जो एक आज मेरा प्रस्न लगा है विसे पुरे प्रदेश से जुड़ा हुआ है हजारों नोजवान इसके चपेट में हैं और महादेव के नाम पर पुरे प्रदेश के अंदर एक गोरत धंदा चला और जिसके अंदर पुरे देश और प्रदेशिनी अंतरराश्टी इस्तर तक के लोग उसमें involvement हैं और जिसके अंदर एक बहुत बड़ी agency जाच कर रही है ED और जिसके अंदर कई लोग involvement है उनके बयान भी हो चुकें हमारे उर्जावान उख्ष्यमंत्री हैं वह भी युवा मोर्चे से आया हूं वह भी जन्ता की लड़ाई लड़कर के आया है तो युवा में हिस्सा तोisation 60 जादा चल रहा है और इसलिया तो मैं हिस्से वही लाया हूं को सम्वेदन सीले एक ही विदान सभा से खाली भीलाई जीले से वेसाली नगर विदान सभा से 20 सज्जार बेरोजगार नोजवान इस महादेव 68 के अंदर इन्वाल्मेंट है यही नहीं जो दुबई में जाकर जिसका रेकेट चल रहा है उसका संचारन करने वाले कौन लोग है उसके पिज़े किनकिन की भुमिका है मैं इस पर जिक प्रस्तों पर आता हूं सीधा यह सरकार के संग्यान में कब आया आपने 90 केस करिब दर्ज किये मैंने पूरे केस की स्टेड़ी किये और मैं ऐसे ऐसे तथ्थे से आपको आउगत किराऊंगा मानी मुख्यमंत्री जी आप कलप्रा नहीं कर सकते हैं मानी उप मुख्यमंत्री मोद है कि जो सरकार को जिनको सुरक्षा की जुम्मेदारी है जो सरकार व्यवस्ता के ताथ चलने के आवस्चक्ता है वह पास सार तक इस सरकार ने जो पुर्वसरकार थी गिरोबंदी के साथ योजनाबत तरीके से ने ने हायाम खोच करके इस प्रदेश के बेरोजगा नोजवानों को ठकने का काम और गलत काम में लगाने का काम किया आपने 90 केस दर्ज किये 90 केस में से आपने कितने लोगे खिलाब कारवाई की मैंने कारवाई जो पड़ी है आपने 60 हेक्ट के तहत कह दिया कि उनके खिलाब जो धारा लगी थी वह थाने में बेलेबलती इसमें बेल दे दिया जिनके बैयान हुए उन बैयान के आधार पर करोड़ों का ट्रांजेक्षिन बेंक से हुआ क्या किनकी नधिकारी बेंक के क्रमचारी या संकार में संग्यान में ले करके क्या काम किया ये इक उस्पेजिक प्रस्ट में रहा है मानिय अद्रेक्ष्मोदे मानिय अद्रेक्ष्मोदे मानिय सदसिका ये अप्रस्ट सच्पुछ बहुत लाजमी है और उनकी चंता भी वाजिब है इस पूरे विशेपर जो उनकी विशेश चंता है कि बहुत सारे नौजवान जो भटके हुए हैं राह से जिनको अपने जीवन को आगे बढ़ाने की दिशा में काम करना था उन्होंने जाकर के इस महादेव सट्टा आप के जरिये इसमें फस करके अपनी बरबादी का रास्ता चुन लिया मैं आप से ये बाद बताना चाहता हूं मानिया दिक्ष्माहदे कि इस बिशेपर कुल 90 अफाईयार हुए हैं सन 2022 से इस पर अफाईयार हो रहे हैं प्राइपुर में 36-36 प्रकरंट पंजीबद हैं, दुर्ग में 23 प्रकरंट पंजीबद हैं, बिलासपुर में 2 प्रकरंट पंजीबद हैं, जांजगीर में 2 प्रकरंट पंजीबद हैं और सूरजपुर में भी 4 प्रकरंट पंजीबद हैं मानी मौदे इस पिसे पर महादेव आप के संब्ध में ही विशेश रूप से 67 प्रकरण पंजी बद्ध हैं जिसमें 54 पर चालान पूट अप हो गया है साथ ही साथ अन्य जो आप हैं उनके संदर में भी F.I.R. हुए हैं और उस पर काम चल रहा है दुबई के संदर में मानिय संस महदे ने जानना चाहा है कि दुबई में कुछ लोग हैं और उन्होंने ही इसको पूरा संचालित कर रखा है पूरा 36 गड़ जानता है और तो पूरा भारत ही जानता है इस पिसाय को कि दुबई में हमारे ही 36 गड़ के कुछ लोग हैं उन्होंने ही इसको संचालित कर रखा है तो सरकार के तरफ से क्या कारवाही हुई है मैं आपको धान दिलाना चाहता हूँ कि लुकाउट सिर्कुलर जारी हुआ है रेट कॉर्णर नोटिस भी इनके लिए जारी हुआ है प्रत्यरपन की कारवी चल रही है बैंक अकाउंट भी 507 हमारे हाँ आपको मैं बताना चाहूँगा कि रायपूर में बैंक अकाउंट फ्रीज होनी की प्रक्रिया में है उसमें से 121 फ्रीज हुए है और उसमें 116,696 ये राशी भी फ्रीज हुई है इसके अलावा और विभिन इस्थानों पर जैसे दुर्ग में 436 बैंक अकाउंट सूरचपुर में 38 बैंक अकाउंट जांजगीर में 5 बैंक अकाउंट इनके भी फ्रीज होनी की प्रक्रिया जारी है इस विसे पर बानिय अधिक्ष मोदे कारवाहिया भी हुई है कुछ जो सरकारी भखमे के लोग थे उन पर जो बात आई थी उनके बारे में इस पस्ट जानकारी मिली थी एन्फोर्स्मेंट डिरेक्टरेट की जाच के बाद जब उनको जेल में भेजा गया था विभाग के संदर में विभाग के ध्यान में जब ये विसे आया था तो उनको सस्पेंट किया गया है बरखास्त किया गया है तो अब भी जेल में है ये किया गया है और विशेश रूप से जो चर्चा का विसे है जिसके संदर मे मानि सदस कह रहे थे उसके संदर में भी जैसे ही ये विशे अधिकारिक तोर पर या प्रमानिक्ता के साथ फरकार के विभाग के संग्यान में आएगा मैं उनको आश्वस्त करना चाहता हूँ वह भी युवा मोर्चा से हैं मैं भी युवा मोर्चा से हूँ जो आग उनके दिल में है वो आग मेरे दिल में है और मैं बिल्कुल उनको ये कहना चाहता हूँ कि ये पीर भी परवत सी हो गई है और इसको निसंदेह पिघलनी चाहिए और इस हिमालाय से भी मानने कोई गंगा निकलनी चाहिए सो पृतिशत जैसे ही विशाय सामने आएगा एक घंटा नहीं लगेगा विश्ण देव सरकार को इस पर फैसला रिने में एक घंटे के अंदर करवा ही की जाए महादेव और गंगा का बहुत संबंध है गंगा जो निकलिये है महादेव के जवाब जब आप दे रहे हो तो उस गंगा के याद किया हो मंत्री जी कुछ प्रस्थिश्ट करना चाहे है मानी अद्यक्ष मोद है बहुत गंबीर प्रस्थ और मैं आपसे समाच चाहता हूँ मानी मंत्री जी ने एक सामाने रूटिन में सरकारी प्रस्थिश्ट का सरकारी उत्तर दे दी मैं स्पेजिक पूछा कि ये महादे एप के उपर 90 केस आपने दर्ज किये उसमें बयान भी हुए है एक बयान मैं आपको पढ़कर के सुना देता हूँ आपके थाने का जिसके अंदर महादे एप के अंदर उस व्यक्ति ने बयान दिया उसका नाम रवी कांथ उसने एक बयान में कहा कि फलाने फलाने में बेरुजगार था मैं घूम रहा था मेरा कहीं कुछ नी था मेरा एक दोस्त ने मुझे कहा कि चल भई तेरे एकाउंट खुला देता को मैं उसके साथ चला गया मैंने बेंग में एकाउंट खुला लिया मेरे बेंग के एकाउंट में में मेरा कोई पैसा कभी था ए hी नी करोडुरु रुपए का टान्जेक्शन हो गया में बंद करने है तो मेरे को धंकाया जब पुलिस वाले बात चीता ही तो में वहा गया नहीं हुए यह एक नहीं हैं इसे जारों प्रक्रण हैं क्या किसी बेख में अगर एक लाख दो लाख पiczलाख की लेंदेन होती है सामय ने सब लोग जानते हैं बेंक वाला पूछता है क्या आपके कॉनलूर पैसा लो के नहीं लूग यह आपका पैसा है के नहीं है अगर वो करोडों की लेंदे न हुई और आपके संग्यान में आए और पुलिस वाले जा करके बेंक में पूछते हैं तो पिस संग्यान में आने का विसे कहां वस्ता है मानी अद्देच मोदे जब सासन के संग्यान में आ गया पुलिस उभाग के संग्यान में आ गया आपने फाइयार दर्स कर दी और बैंक में जा कर किया आप पूछताज कर रहे है वो बैंक वाला भंकारा उसको मही पुलिस वालों के सामने अब प्रस्ट में आ जाईए अब मुल प्रस्ट में आईगे हो अध्यक्ष मोदे यही तो मेरा कुछ नहीं आप कह रहे कि अगर संग्यान में नहीं है तो पुलिस वाला कैसे उसके साथ में बेंक में गए या फिर आगे प्रस्ट हो रहे है छोटी छोटी जो प्रावधान उपलब थे सारजोनिक द्वियूत अधिनियम 1867 के उसके अंतरगत ऑनलाइन गेमिंग के लिए बेटिंग के लिए कोई प्रावधान नहीं था कालांतर में कुछ प्रावधान बनाये गए और उसमें एक साल से साथ साल तक की सजा है 10 लाग तक का जुर्बाना है उन प्रावधानों के आधार पर इस पर काम किया जा रहा है मैंने बताया कि 54 चालान पुटप हो गए है किसी के बयान के आधार पर किसी को फासी नहीं चढ़ाई जा सकती परन्तु इस आधार पर जाच की जो प्रक्रिया है वो जरूर जारी है मैं फिर से आप से यह कहना चाहता हूं मानिस अधिस महुदे मानि अधिक जी मानिस अधिस को यह मैं विशुफास दिलाना चाहता हूं कि पूरी ताकत के साथ पूरी ताकत के साथ इस पूरे विसे का जाच किया जाएगा कोई दल कोई और समाज किसी की भी परवाह किये बिना जो जो गुनहगार है उन सब को जेल की सलाकों के पीछे पहुँचाया जाएगा निर्धारी जैसे ही होता है ये विसे प्रमानिक्ता के साथ कोई बात सामने आती है मैं फिर से कहता हूँ मानने विश्टुदेव जी की सरकार है एक घंटे के अंदर का अरवाही होगी ये बहुत प्रदेश का महत्वपुण प्रस्ता में आप से बारा मिनट अके लिए प्रस्ता हूँ इस प्रदेश की जनता की चोटा प्रस्ता और कर ले ये ने चोटा आपने जो उत्तर दियो सरकार सामाने प्रस्ता पूछा आप क्या आपने का पहले संग्यान में नहीं आया जब संग्यान में नहीं आ तो बयान कैसे हुआ सीधा सिदा प्रस्ट जब सरकार के संग्यान में नहीं है तो फिर पुलीस अदिकारी जा गए बेंकों बयान कैसे है और ये क्यों चीज़ दूसरा कितना करोड़ा रुपय का ट्रांजेक्शन उनके माद्यम से बेंकों से हुआ जराया इस परस्ट कर देंगी आगा प्रस्तों में पूछ हूँ माद्य जी बस धन्यवाद लिए एक जो भी से अभी सामने है जिसकी जानकारी हाथ में है मैं आपको जरूर उपलब्द कराता हूँ कि 500 सावत अकाउंट जो राइपूर के फ्रीज होने वाले थे इन में से 221 करोड रुपए का ट्रांजिक्शन यहां तक हम पहुंचे हैं पता लगा है थर्ड पार्टी को भी इसमें इंगेज करने ही कोशिश कर रहे हैं कि हम एक-एक अकाउंट को खंगाल कर यह जान पाए कि यह राशी इन खातों के माद्ध हम से कहां जाती थी और उसके बाद फिर अगला ट्रांजिक्शन उसका कहां होता था यह राशी कैसे दुबई तक पहुँच जाती थी इस पूरी की जाच की जाच करवाई जा रही है मैं आपसे यह भी बताना चाहता हूँ कि संग्यानकार्थ यही है जो बात बयान में आई है वो बयात कोर्ट के सामने रखी गई है अभी कोर्ट को भी फैसला करना होगा कोर्ट का कोई फैसला आ जाए उस पर बात कर लेंगे मैं आपसे और एक बात बताना चाहता हूँ कि विभाग ने तो आगे बढ़ करके लोगों की फरारी होने का आविदन कोट में दिया हुआ है मैं आपको यह भी बताना चाहता हूँ कि उनके संपत्ति के चिनहंकन की बात प्रारम हुई है उनके संपत्ति को चिनहंकित करके कुर्क करने की बात हम सामने ले करा रहे हैं मैं आपको ये भी बता रहा हूँ कि बड़ा चर्चित था पूरे 36 गड़ में कि नागपूर से एक चार्टेट प्लेन दुबई तक गया है उन सारे बारातियों की सूची भी ले रही है हमारा विभाग और सरकार के माध्यम से मैं आपको बताना चाहता हूँ ये सारी सूची हाथ पे आने के बाद सब पर जाच होगा सब पर जाच कराई जाएगी कुछ नहीं छोड़ा जाएगा मानि अध्यक्ष मोले मानि अध्यक्ष मोले मानि उप ग्रहमंत्री की उप मुख्यमंत्री ग्रहमंत्री का विभाग है उनकी किसी भी बात के उपर मेरे को तो पूरा 100% विश्वास है लेकिन जो नुमाइंदे लोग बेठे हैं जो पूरे काकस के इंदर इन्वाल्मेंट है उनी के माध्यम से प्रस्तों का उत्तर है क्या एक एसाई ने बयान दिया एडी को चंद्र बुसन वर्मा उसने किंकिं के नामों का उलेक किया और उन पर क्या कारवाई करेंगे इस बैसिक प्रस्तों ठीक जी मानिया दिक्ष मोदे वो बयान जिसको एंफोर्समेंट डिरेक्टेट ने लिया है और जो कोट में राइपुर के कोट में जमा है उस बयान का कोई अधिक्रत को इसकी कोई अधिक्रत जानकारी एंफोर्समेंट डिरेक्टेट के द्वारा साशन को नहीं दिया गया है ये जानकारी आने के बाद अधिक्रत जानकारी आने के बाद प्रमानिक्ता उसमें है तो तुरंत करवाही की जाएगी मैं बिल्कुल इस बात को कहता हूँ आपसे फीर मैं आपके संग्यान पे लाइता हूँ इडी के त्वारा सासन को बहता गया जब कोई संग्यान में नहीं लिया उत्तर नहीं दिया तो तीस तारिक को फिर वापस रिमाइंड आया अगर उसको बयान पुरे सुर्कियों में समाचाप पत्र से ले करके सोशल मीडिया से लेकर के आम जंता के बीच में चल रहा है मैं एक छोटा था उदारान देता हूं अद्यक्रमोदे मानि उपक्यमंति जी एक छोटा था उदारान विबाग की गंबिर था कल मेरा एक परस्ता था और परस्ता लग नहीं पाया पिडेवडी के खilaप में एक परस्ता मेरी एक सिकायद की तिसी ने फटडशी सिकायद और उस समय भी मैं इन जंता से कहा कि इसकी जाच कोई रिटार जट से करा लो तकाल मुक्यमントरी ने लिखा तकाल इन समाच के उस समस्गे मुक्यमNETरी F.I.R. दर्ज़ की जाए और I.W. को केस गया जिसके कोई तक्तु नहीं है जिसकी कोई जानकारी नहीं है एक आतमी ने हवेदन दिया और I.W. लिक्तना सक्री हो गया और तद्कार उसकी विवेशना के लिए डिपार्टमेंट के अंदर आ गया तो मुल्वी से यही अध्यक्ष मोदे के अगर तीन तारीक से लेके तीस तारीक तक आने के बात में भी किन अध्यकारियों को बचाने का काम हो रहा है इसके पीशे बड़े लोग हैं इसकी जो उस स समाचार पत्र से और सुर्कियों में छपा है तो क्या सरकार सेम विवेशना के रूप में क्या संग्यार में लेकर के क्या इसकी जाच नहीं कर सकती आज तक यह अगरों ने इसके उपर जाच क्यों नहीं की क्या सरकार इसके इसको सीवी आई को देगी क्योंकि इसके प्रश्वस्वासन विभाग से इस विषय पर पूरी जानकारी ली गई थी अंतिम जो उनसे जानकारी प्राप्त हुई है वो पांच फरवरी की है कि इस विषय पर enforcement डिरेक्टरेट से कोई अधिकरित जानकारी प्राप्त नहीं हुई प्रदेश का सबसे बड़ा स्केंडल केस का मामला है अन्य विषय आव रहेंगे लेकिन आपके आपके पास एक गरत जानकारी है मैं आप कहेंगे तो मैं सर्दल के पटल पर रख दूँ है जिस तारीक को यह गया है तीन तारीक को कोट के अंदर जिस वकिल ने इस बात को में वो भी जानकारी है आप मंत्री जी को दे देंगे विवाब मैं तो यह दस्तावे जब दूँ आपका है तो अध्यक्ष मोदे मैं लगातार दो साल से इसके खिलाब में लड़ता रहा हूँ ठीक मैं पूरे के पूरे कौन कौन संचालन करता किस किस की गेंग के रूप में कि वागात इसके साथ बुवेचना हुई किस दिन किस थाने के अंदर फ़यार दर्ज हुई और फ़यार होने के बाद में अबी तक एक बी फ़यार तो हुई एक दिश्मोदे विवेचना भी हुई लेकिन एक भी बड़ी मचली ऽत पकडमें नहीं को यानकारी हो तो कुछ घोसना करना है तो बताइए कि मैं आप से यह कहना चाहता हूं कोई मचली भी नहीं मगर मच भी हो तो भी पकड़े जाएंगे आपने बाद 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 बढ़ी है चलिए अब तक की जो इस्तिती है वो यही है आपके पास कोई अत्रिक जानकारी है और आप से कहन चाहता हूं कि एंफोर्स्मेंट डिरेक्टरिट के जाच में वो अंतिम स्थिती में है और इस स्थिती में फिर एक नहीं जैन्सी जात कराना ना ना पर देख लेते हैं क्या अधिक्श मोद है आप कहना जाच क्या हो सकते हैं वही तो अधिकारी मौबट है जिनकों पर आरो पुर्यों प्रदेश को परमाद करने का ठेका लेकर को बैठे वहुआ जाकर फिरस्म बैठे ठीक राजेदी बहुत बएगा अग्रेच नहीं जात होना चाहिए विल्कुर आप जो भी जात करें विदायक दलसे करें जिस्से भी करें इस प्रदेश में नधिल बनना उनको सजा मिलना चाहिए यही मेरा अग्रायत निश्चितूप से आदर्णी मुनत जी मानी सदस्य जी ने अपनी चिंतावेक्त की बिलाई को खेल धानी और सिक्षा धानी के रूप में जाना जाता था अब ये महादेव एफ के रूप में जाना जा रहा है मेरा मूल प्रस्ण यही एमानी अध्यश्मा होद है कि युवाओं की चिंता इन्होंने की मेरे विधान सबर से 20,000 से अधिक युवा इसमें लिप्त है लेकिन इसके साथ साथ जो प्रसासनिक अधिकारी है जिनकी दुरुग जिले में पिछले 5 वर्षों में लगातार पोस्टिंग हुई है पुलिस प्रशासन के लोगों के पास खुद के पास ID है लोगों के पास अधिकारों के पास है राजनेतिक दल के अलग-अलग नेवताओं के पास ID है लेकिन आज तक सिब 90 इवाओं को जो है अरेस्ट किया गिया वो भी मुचलके पर थाने से छोड़ दिया गिया इस पर सही रूप से किसी भी प्रकार के आस्ता करवाई नहीं हुई और ततकाली मुख्यमंति मानने जो भी थे उनका भी संवक्षन साथ था ये भी हमको देखने को मिला था तो इसलिए इसलिए मानने अध्याश महुद है माध्या वैक को लेखे विशे इस रूप से जाच करने के कि जो बराती गयते उनके लिस्टिंग होगी वो बराती के लिस्टिंग लगाता है नेशनल लिए उस पे दिया जा रहा है और भिलाई में खुले आम घूम रहे हैं उन बरातियों पर आज तक कोई करवाई नहीं हुई है और ऐसे अटिसनल स्पी जो जिले में पोस्टिंग हो क्या ऐसे एसपी ऐसे आईजी जिन्होंने पाफ साल खुद आईडी लेके लगाता महादेव आईडी का अपका संचालन किया है मैं मानिय अद्रिश महोदे आपके महाद्यन से जानना चाहता हूं मानिय मंत्री जी से कि इस पे क्या काववाई होगी तो कि अभी तक छोट या बड़ा हर्गिस नहीं होना चाहिए विसे गिरिफ्तारी के संदर्ब में उनके आकड़े को मैं दुरूस्त करूं कि यह 482 लोगों की गिरिफ्तारिया आज तक हुई है इस विसे पर दूसरा मसला है कि जिन अधिकारियों के संदर्ब में चर्चा है एडी के चलान के अधिकारियों को इस पिसे पर कारवाहिया होती दिखेंगी उनको चिंता करने की आवशक्ता नहीं होगी अधिक्ष्मोदे ये बात सच है कि महादेव सट्टा एप सरकार के समरक्षन के बगएर 36 गड़ में फल फूल नहीं सकता था बाकी तो तकनिकी पक्षाब बता रहे हैं आप पूछ रहे हैं मैं तो आप से ये कही मांग करना चाहता हूं ग्रीब अंतरी जी आप स्टेट प्लेन ले ले लिजिए सनिवार को चले जाएए उत्तर प्रदेश और योगी बाबा से पूछ किया जाओ ये बुर्ड लोजर जो खड़ा है ना जो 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 इसमें फंसे हैं दस पांच का बुर्ड लोजर में गिरवाओ और वाओ तब थोड़ा खौप पैदा होगा एक इतना काईदा कानून में आप चलोगे यहां तो बड़े बड़े वकील आ जाते हैं वो क्या-क्या-क्या-मलानी है और क्या-क्या सबाज आते हैं आप कहा पुरोगे वो एक एक करोड फीस वालों के सामने में बुल्डोजर को मारो ड्राइबर को कुछ खिलाओ पिलाओ भेग दो तोड़ ताड़ के आ जाए तब थोड़ा खौफ पैदा होगा चले बहुत अच्छा खौफ का नाम पुलिस है जब पैदा किसमें पूछ रहे हैं महादेव सट्टा में एक मिनिट रूम में हमारे सदस्य राजे स्मुणाजी ने जो प्रस्टन उठाय हैं पूरे प्रदेश में लाखों कड़ोरों लोग बरबाद हुए हैं और उनको जो सह देने वाले हैं आज भी मस्त नहां घुम रहे हैं लेकिन जो विवेचना जो हौआ है जिनके ओपर कारवाई होनी चाहिए कारवाई हुए नहीं और वास्तविक में ये कारवाई नहीं होगे तो ये सट्टा चलते रहेंगे ये चलते रहेंगे आज आपका भी प्रस्टन है बाकी लोग छोड़ने लोग को पकाड़ना आसान होता है कारवाई होनी चाहिए और कारवाई होनी ने माननी अध्यक्ष बहुत है उत्तर नहीं आया है उसमें एग्यों आतुता के ताहिए लोगों को भवी से चोपट करने का काम किया गया है इसलिए माननी मंत्री जी मैं आप से कहना चाहता हूँ कि अधि उनके भवी से को सुरक्षित रखना चाहते हैं और ये जो महादेव सट्टा जो खिलाने वाले जो घोम रहे हैं ऐसे लोगों को पर आप कारवाई नहीं करेंगे और उनको नहीं रोकेंगे तो आने वाला भवी स्विवाओं का ठीक नहीं होगा इसलिए इस पर तत्काल कारवाई की घोशना करनी चाहिए माननी अध्यक्ष महदे जी माननी मंत्री जी का जो बयान आया मुझे अपरियाप्त लगता हूं यह विशाई जितना गंभीर है को कमिट्मेंट सरकार सी और से आना चाहिए कि इसको हम समय बद्ध ढ़ंग से इतने दिन में निराकरित करेंगे करके चलिए ज्वलंत विशा माननी मंत्री जी से है कि जो पांट साथ जो पोस्टिंग हुई है वहां पे इतने ही अधिकायों कि जास कि जाए चलिए अध्यक्ष मिनिट हो गए चलिए अगला पस्टराने जी आप 26 मिनिट हो गए बिल्कुल सह मैं तूँ आप से लिए नहीं कलपा है निरने तो कुछ न कर चुके हैं मानी अध्यक जी और हम लोग लगाता है यह विसे इतना ही है कि उसमें जो भी है समय पत्री गोश्टा करें क्या उनके खिलाब में कारवाइक की जाएगी मानी अध्यक जी इस प्रते से जुड़ावा के छोटा मोटा फैसला नहीं है अपनी सब्सक्राइब ग आई फाइवाट पाइवाइवाट फाइलिंस का वाए शेरिये दूसरे बस में आजएगे अध्यक जटा से घंगा निकली है तो निकल तो निरी घंगा कई रुख गई या जिन्वोद है कम तेकम इस मंदिल से अच्छा प्रते सब्सक्राइब जाए जाए जवाब देने ख प्रतिक्षा कर रहे हैं और उनका जाच आंतिम इस्थिती में है वो चालान पुटब कर चुके हैं चलान को देखने हैं जो आप चाहते हैं वो चलान में है अगर नहीं है तो विबाद के लियर कर ले धारा 164 के तहत जो बयान दिया गया है चंत्र भूसरंड ने और एक सुप्रीम कोर्ट का फेसला जैय लेलिता जी के उसमें आया है कि इसके अंदर वो पार्टी नहीं बन सकते और उनको 15 दिन में इस पर फेसला करना पड़ेगा सुप्रीम कोर्ट का फेसला हो चुका है जब इतना सब कुछ साख चोने के बात में भी आप किन को पचाना चाहते हैं यह किसी के नहीं है यह किसी के नहीं है ध्यान रखना यह सिर्फ कुछ सिकर सलाम करने वाले है जिन जिन को आप बचाना चाहरे हो वो किसी के नहीं है वो ही अपने उपर डंडा चलाया है महादेव की जटा से गंगा निकलने चाहिए और आपने का है यह दर्द मेरा नहीं यह दर्द आपका भी है इस पर कोई नहीं कोई फेशला होना चाहिए यह उमिद आपका मूड़त जी जेन अताग दीत इन जर्वे करी चिंता जान करा है चलिए दो महीं आप में इस पर मंत्री जी कुछ खे रहे है इस आगे बढ़ गए जी आगे बढ़ गए आगे बढ़ गए इस प्लीज एक निवन रहा मानि अधेक जी कुछ कह रहे है मंत्री मोला है मालने अदरी अधक्ष्णिसमित है प्रॉमारे चाहिए रख में समय का पेतु knew we're grateful पड़ी ले बैठी ये बैठीड जी टान वर्मारे फोड़ी जो पैसे हमे इ Yap Halag 잡ुड एक मिनट बैटि बैटिए बैटिए एक मिनट बैटिए चले दो आखरी लाइं मोड लीजिए कि संग्यान में इस बात को लाना चाहता हूं कि एडी के प्रेस्ट नोट जो एनफोर्स्मेंट डिरेक्टेट के विबसाइट पर रिलीज होता है उसमें बहुत सारे नाम और उनके लिए अधिक्रित जानकारी हमको एडी उपलब्द करा दे ये इसके लिए हमने प्रक्रिया भी प्रारम कर दी आप थोड़ी प्रतिक्षा कर ले वो होगा जो आपके मन में है ये गोश्टा करता हूं मैने बर में दो मैने बर बस राजे जी होगे चलिए संग्यत जी आदर्णियत धक्षमोदय जी मुख्यमंत्री आवास योजना के तहत हिद्ग्राहियों को रधान मंत्री आवास योजना ग्रामीन में नहीं जोड़ा गया तो मैं ये मेरा पहला कोश्चन है धक्षमोदय जी मंद्री जी से कि ऐसे परिवार जिनका नाम 2011 की सुची में छुट गया था जिनको मकान दिलाने के लिए पुरुवर्ती सरकार ने मुख्यमंत्री आवास योजना के लिए सर्वे कराया था तो आदर्णी अध्यक्षमोदय जी उत्तर में आया है कि अवास योजना को मुख्यमंत्री आवास योजना को प्रधान मंत्री आवास योजना में नहीं जोड़ा जाएगा पार्मिन के तहड आवाज प्रदायग किये जाने का निर्ने लिया गया है तो मैं अध्यक्ष महोधai मंत्री महोधai जी से पूछना चाहती हूं कि अगर नेर्ने लिया गया है तो यह नीर्ने कब तक प्रभावशाली होगा और कब से लागू होगा कुछ माब दंड होगा या बदला हुआ वो भी आप बताएंगे मानिय अधिक्ष महोदे ये बड़ा ही मार्मिक प्रस्ण है और मानिय सदसी के इस चंता का मैं हिर्दय से स्वागत करता हूँ अभिनंदन करता हूँ एसा ही मार्मिक प्रस्ण एक बार पुरवर्ती सरकार के माने मंतरी टीय सेंदियो जी के हिर्दय में भी उठा था जब आठ लाग आवास के लिए उन्हों विसे है प्रधान मंत्री आवास के संदर में विष्टुदेव जी की पालनहारी सरकार है और उस सरकार का बिलकुल इसपश्ट निर्णय है अठारा लाख हावास गरीबों को दिये गए हैं मैं आपको इस विसे पर भी बताता हूँ इस विसे पर भी कह रहा हूं मानिसे दिसमोदे इसमें मानिय अद्रग जी यह जो सर्वे कराया गया था 2011 की सूची और 2016 की सूची इन दो सूचीयों के आधार पर प्रधान मंत्री आवास दिया जाता है एक अलग से सर्वे राजी की सरकार ने कराया उनकी अपने अलग पैमाने थे उनका अपना अलग डाटाबेस था अब यह कैसे हो सकता है कि वो सर्वे में वो जो राजी सरकार का सर्वे है उसके माध्यम से प्रधान मंत्री आवास दे दिया जा पहला राशी जो मिला है उसमें लोग अपना घर बनाना शुरू कर चुके हैं तो उन परिवारों उन गरीब परिवारों का क्या होगा जो शुरूआत कर चुके हैं आपनी इसमें कहा कि उसको नहीं दिजोडा जाएगा तो अगर नहीं जोडेंगे इतने लाखों करोडों परिवार उनका क्या होगा वो गरीब लोग हैं जिनको चाया नहीं है धेक्ष मोदे जी बारिश में लोग तीन चार परिवार एक साथ रहते हैं जो लोग आवास को उखते थे आवा आवास की चिंता कर रहे हैं लाखों करोडों परिवार की बात नहीं है भाई यह आपके जो 36 गर सरकार के द्वारा पिछला कराया गया सर्वे है उसके आधार पर जो आवास दिया जाना है वो लगबग 47,000 आवास है जी में आपसी बताना चाहता हूं कि मातनीय मुख्यमंत्री जी ने पूर्भ में ही घोशना कर दी है कि जिनको पहला किस्द मुख्यमंतरी आवास के संदर्मैं दिया गया है उनके आवास के पूरे किस्त उनको दिये जाएंगे उसमें कोई भेद भाव नहीं किया जाएगा ये निर्णे विश्टुदेव सर्जकार का पहले ही हो चुका है जा आप बताना चाहता हूँ आदर्णी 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 मैं क्लियर करना चाहता हूँ दो सर्वे हैं भाई पहले पता कर लीजे मैं आपसे बोल रहा हूँ तो कुछ गलत नी कह रहा हूँ 2016 में ये सर्वे आया है जिसके आधार पर 2011 में सर्वे हुआ है इसके बाद कोई सर्वे नहीं हुआ है आवास प्लस पूरे देश में सिर्फ पस्चिम मंगाल और 36 गड़ में नहीं दिया जा सका अन्यता पूरे देश में भी आवास प्लस दिया गया है और इसके कारण विश्टु देव जी की सरकार ने ये निर्णए किया है कि 2011 की सर्वे सूची के आधार पर जितने लोग बचे हैं उनको दूसरा आवास प्लस के जितने लोग बचे हैं कि उनको इसके साथ हिसाथ जो मुक्हमंत्री आवास के नाम से आपने दिया था साइटालिए जार लोगों को उनको और जिनको एक किसो देकर के आपने रोख दिया था उनको इन सारे долोगों को हावास दिया जा diesel आएगी और अनगो बिलकुल अपसी कह रहा हूं आप कि उसी में जोड़ेंगे आप अध्यक्ष मोदे जी हम अगर गाउं में जाते हैं पिछले बार जब आप यहां बैठे थे उससे में आप कितना अवास के लिए चिला है जब आपको मौका दिया है जनता ने आपको मौका दिये तो आप उनके साथ जनता के साथ धोखा धड़ी मत किजिए आप उनको आवास दिल लियाए जिनको जरुरत है जो अभी आप एक छट के नीचे तिन चार परिवार रहते हैं इतना बचा दीजिए ठारला को आवास कब तक दे रहे हैं आप पोशन यह जो सर्वे हुआ है उस सर्वे में जिन लोगों को पहली बार जिनको शून्य कमरे का मकान इस तरह का सर्वे में डाटा आया है उनको पहला किस दिया जा चुका है मैं फिर से कहता हूँ उदार है मारणी मुख्यमंत्री महोदय और उनने इस बात का निरणय कर दिया है कि कि इनको पूरे किस्त देजाएंगे चलिए बहुत अच्छा भूले जी इनको एक एक किष्ट मिलें उनको दिया जाएगा बता दिया ना बता दिया जी धन्यवाद मौले जी माननी देख्ट मोद है 2011 के सर्वेलिष 2016 के माननी मंत्री जी ने कहा और आवास प्लस बोला वो टोटल कितने होते हैं माननी मंत्री जी से मैं जानना चाहता हूँ आपके माध्यम से उसके पास जो गरीब है उनके पास बेगार है ऐसे लोगों के लिए क्या आप आवा प्रधान मंत्री आवास दिया जाना या राजी की सरकार के द्वारा प्रवर्तित वो स्योजना के अंतरगत आवास दिया जाना ये सूची के आधार पर ही होता है जो सूची यहां भी उपलब्द है 2011 की सूची है 2016 की सूची है और राजी सरकार के एक सर्वे हुआ था उसके जानना चाहूंगा, अभी उनों ने जवाब दिया, जो मुखमंत्री आवास की जो योजना है, उसको भी चालू रखा जाएगा, उसको भी राजी दी जाएगी पहले जो हमारा जो प्रधान मंत्री आवास योजना पे जो कारे होता था जिनको पांच वर्सों में सामने वालों ने रोका कोई आवास बनने नहीं दिया लेकिन अब आवास चालू हो गये हैं तो ये प्रधान मंत्री आवास में केंद्र का पैसा आता है और राजियांस पैसा मिलाता है अब ये मुखमंत्रि आवास योजना जिसके लिए बानिय ने कहा कि 47 अच्जार परिवार को देंगे तो क्या इसमें केंदरांस मिलेगा या केवल राजी ने अपना हिस्ता दे गए परतमान इस बात की कोशिश की जाएगी कि इस विशेबर भी इसको प्रधान मंत्री आवास में जोड़ पर इसमें राज्या केंडरांच नहीं मिलने वाला है परन्तु जैसे केंडरे ने निरने किया है कि दो करोड नए आवास और पूरे देश में बनाये जाएंगे उसके ल हमारे एक समस्य आ रही है जैसे पट्टा पिता के नाम पे है उनका निधन हो गया पट्टा वाले ट्रांस्वर हो गया वो ट्रांस्वर के लोगों को प्रधान मंत्री आवास या मुख्यंत्री आवास की कोई प्रकार की सुद्धा नहीं मिल रही है मानी मंत्री जी से मैं ज अभाष तो प्रधान मंत्री तो उसमें विस्तारिम भी आएगा इसे एक लिस्ट में ग्राउन्ड लेबल में जाये ले जो पात्र हिद ग्राही है वो मनला आवास के सिविधा नहीं मिले है और जिन मनला मिले है एक एक घाओ नहीं दो दो तिन तीन बार मिल चुके है तो एकरबर का जो क्राइटेरियर तैय है 2011 के सर्वे और 2002 के सर्वे वो में कुछ परिवर्टन किया जा सकत है महदय से मैं जानना चाहा था हूँ 2011 की सर्वे सूची और 2016 की सर्वे सूची के बाद एक और सर्वे सूची बनी मानिया देक्ष महदय और उस सर्वे सूची में राजे सरकार ने सारी बातनों का परिक्षन किया है और उसके बाद भी अगर हर्दय में ये प्रस्षेश है तो इसकी चिंता भी मानने में पर वाकाई में हिद्गाही लाएकर सुमिधा नहीं मिला थे लेकिन उस समय भी बहुत ऐसे परिवार है जो आज भी वह आवास सुची से वंचीत है माननी मंत्री जी से निवेदन करूँगा कि जो वास्चित्ता में जो पात्रता परिवार है उसको पुना आवास सुची में सामिल करने के निवेदन करने लाज़ा है इससे में आवास से स समय में कुछ योजनाय बनेगी कि जो तलाब के किनारे जे काफी सालों से जो बसाहट है उनके आवास के विशे में आगे क्या संभावना ये बहुत मूल कोशन है देख्ष महोदे तो मंत्री जी से यह पूछना चाहूंगे चलिए एक बार फिर बताएं तो क्या कहें तलाब क उपर जो आवास बने हुए हैं क्या उनको भी पटे आवास दिया जा सकता है उनकी कई पेढ़िया नहीं कर चुकी 40-50 सालों से वही पर निवासा के लिए पटे का और आवास का उनका प्रफधान नहीं है अभी जी मानिया दिक्ष महोदे मानी सदिस ने पहले जो प्रस्ण किया था 2002 की कोई सर्वे सुची नहीं है जिसके आधार पर आवाज दिया जाए आवास सिर्फ 2011 और 2016 की सर्वे सुची के आधार पर दिया जाता है और एक आवास प्लस है उसको पिछली संगार भूल गई थी एक्ष़ली वह उस Пर काम ही नहीं हो पाया कि सिर्फ 37 गड़ो पस्चिम बगाल ऐसे राजे हैं जहां पर आवास का काम पूर्ण नहीं हुआ तो आवास प्लस प्रारम भी नहीं हो पाया तो 2016 क्या कोई सर्वे सूची है 2016 की सर्वे सूची के अधार पर आवास दिया जाना है ये इस पस्ची नहीं हो पाया है अभी विभाग की चर्चा में आप अपनी बात रखेंगे बहुत आउसार मिलेगा चलिए मानने मंत्री जी मैं आपसे जानना चाहता हूं कि आपका विभाग बड़ा सक्षम विभाग है मानने मंत्री जी आपका विभाग भारी सक्षम में एक महने में आपने पूरे प्रदेश का सर्वे करवा दिया 2023 में तो यह मैं आपसे यह जानना चाहता हूं यह सर्वे करवाने की एक महने में चानक सर्वे करवाने की जरुवत क्यों पड़ी और सर्वे के रिपोर्ट के अधार पर जो अनुस अंसाय मिली उसमें आपने क्या-क्या निती कारिक्रम स्विकार किये और सर्वे को ये रिपोर्ट को सरकार ने क्या स्विकार कर लिया मानिय अधिक्ष महुद है क्रिकेट के मैदान में सचिन तिंदुल कर आ जाए या सदन में मानिय अजय चंद्राकर्टी आ जाए एक जैसी पूर्जा और एक जैसा उत्साह लोगों में होता है मानिया महुदय के मानिय सदेसिक के इस पिशेपर कि 2023 के सर्वे सूची एक ही साल में सरकार ने कैसे सर्वे कर लिया यह विभाग मूलता पूरवर्टी मंत्री आप ही रहे हैं आप ही कियाधार शिला पर यह विभाग आगे बढ़ता है आपने ही जो परतिमान इस्थापित किये हैं उसको पार करना चाहता हूँ कि ये जो सर्वे हुआ है इस सर्वे के आधार पर इसका फिर से भहुतिक परिक्षन नहीं हुआ है परन्तु इसमें जो शून्य कमरों के मकान हैं कच्चे कमरों वाले उन आवास के लिए भहुतिक सत्यापन भी किया गया है और उनको स्वीकरित भी किया गया है मैं आपको जरूर बताना चाहता हूँ आप सिर्फ मकान में केंदरित हो गये मैंने यह पूछा है कि एक महने के सर्वे में आपको सर्वे की जो जो रिपोर्ट मिली है उसके आधार उस सर्वे रिपोर्ट को क्या आपने स्विकार कर लिया और उस आधार पर आपने क्या नीती कारिकरम बनाएं आपने लिखा है उसमें और क्या बजट उसके लिए निर्धारित किया यदि मैं पूछोंगा कि सिर्फ आवास के तब आवास का विषय आएगा भी तो मैंने पूरे सर्वे के बारे में पूछा आपसे आवास तक अभी पहुचा नहीं हूँ मैं मानिया देक्ष मोहदय इसी विषय पर मैं आपसे कह रहा था कि सर्वे हुआ है डाटा सामने आया है और उसका अंतिम भौतिक सत्यापन ये होने के बाद उसकी स्विकारिता की बात आती है भौतिक सत्यापन उसमें से एक पॉर्शन का किया गया बाकी डाटा का भौतिक सत् आंकित करके जिनका सर्वे में आया था कि इनके पास एक भी कच्चा मकान रहने के लिए नहीं है उस पूर्शन का सत्यापन करके उसको स्विकार करके और उस पर योजना बना करके काम किया गया है ये पूरी योजना के पूरा सर्वे होने के बाद मानी राजेश मुड़त जी सम्मानी अध्यक्ष मोदे सबसे पेले तो आपके प्रती और विदान सवागे प्रती आबार व्यक्त करता हूं एक महत्पुन विशे के उपर जो एक आज मेरा प्रस्न लगा है विशे पूरे प्रदेश से जुड़ा हुआ है हजारों नोजवान इसके चपेट में हैं और महादेव के नाम पर पूरे प्रदेश के अंदर एक गोरत धंदा चला और जिसके अंदर पूरे देश और प्रदेशनी अंतर राष्टी इस्तर तक के लोग उसमें इन्वाल्मेंट हैं और जिसके अंदर एक बहुत बड़ी एजनसी जाच कर रही है एडी और जिसके अंदर कई लोग इन्वाल्मेंट हैं उनके बयान भी हो चुके हमारे उर्जावान मुख्यमंत्री हैं वह भी युवा मोर्चे से आया हैं मैं भी युवा मोर्चे से आया हूँ भवी जनता की लड़ाई लड़कर क्या आया है मैं भी जनता की लड़ाई लड़कर आया हूँ तो यूवा में हिस्सतो 60 जादा चल रहा है और इसलिए तो मैं विस्से वही लाया हूं को सम्वेदन सीले एक ही विदान सबासे खाली भीलाई जीले से वेशाली नगर विदान सभा से 20 सज्जार बेरोजगार नोजवान इस महादेव 68 के अंदर इन्वालमेंट है यही नहीं जो दुबई में जाकर जिसका रेकेट चल रहा है उसका संचालन करने वाले कौन लोग है उसके पिज़े किन किन की भुमिका है मैं इस पर जिक प्रस्ट पे आता हूँ सीधा यह सरकार के संग्यान में कब आया आपने 90 केस करीब दर्ज किये मैंने पूरी केस की स्टड़ी किये और मैं ऐसे ऐसे तथ्चे से आपको अउगत कराऊंगा मानी मुख्यमंत्री जी आप कलप्रा नहीं कर सकते हैं मानी उपुख्यमंत्री मोद है कि जो सरकार को जिनको सुरक्षा की जुम्मेदारी है जो सरकार व्यवस्ता के ताथ चलने के आवस्चक्ता है वो पास सार तक इस सरकार ने जो पुर्व सरकार थी गिरोबंदी के साथ योजनाबत तरीके से ने ने हायाम खोच करके इस प्रदेश के बेरोजगा नोजवानों को ठखने का काम और गलत काम में लगाने का काम किया आपने 90 केस दर्ज किये 90 केस में से आपने कितने लोगे खिलाब कारवाई की मैंने कारवाई जो पड़ी है आपने 60 हेक्ट के तहत कह दिया कि उनके खिलाब जो धारा लगी थी वो ठाने में बेलेबलती इसमें बेल दे दिया जिनके बयान हुए उन बयान के अधार पर करोड़ों का ट्रंजेक्शन बेंक से हुआ क्या किन किन अधिकारी बेंके करमचारी या संकार में संग्यान में ले करके क्या काम किया यह इस पे जिक परस्ट में रहा है मानिय अधिक्श महुदे मानिय अधिक्श महुदे मानिय सदे सिकाई अपरस्ट सचकुछ बहुत लाजमी है और उनकी चिंता भी वाजिब है इस पूरे विशे पर जो उनकी विशेश चिंता है कि बहुत सारे नौजवान जो भटके हुए हैं राह से जिनको अपने जीवन को आगे बढ़ाने की दिशा में काम करना था उन्होंने जाकर के इस महादेव सट्टा एप के जरिये इसमें फस करके अपनी बरबादी का रास्ता चुन लिया मैं आपसे ये बाद बताना चाहता हूं आनिय दिक्ष महुद है कि इसमिसे पर कुल 90 एफाई आर हुए हैं सन 2022 से इस पर एफाई आर हो रहे हैं रायपूर में 36-36 प्रकरण पंजीबद हैं दुर्ग में 23 प्रकरण पंजीबद हैं बिलासपूर में 2 प्रकरण पंजीबद हैं जांजगीर में 2 प्रकरण पंजीबद हैं और सूरजपूर में भी 4 प्रकरण पंजीबद हैं मानी मौद जो एप हैं उनके संदर्ब में भी FIR हुए हैं और उस पर काम चल रहा है दुबई के संदर्ब में मानिय अधिक्त मानिय जानना चाहा है कि दुबई में कुछ लोग हैं और उन्होंने ही इसको पूरा संचालित कर रखा है पूरा 36 गड़ जानता है और तो पूरा भारत ही जा अंदिलाना चाहता हूँ कि लुकाउट सिर्कुलर जारी हुआ है रेट कॉर्नर नोटिस भी इनके लिए जारी हुआ है प्रत्यरपन की चल रही है बैंक अकाउंट भी 507 हमारे हां आपको मैं बताना चाहूंगा कि रायपूर में बैंक अकाउंट फ्रीज होनी की प्रक्रि जैसे दुर्क में 436 बैंक अकाउंट सूरचपुर में 38 बैंक अकाउंट जांजगीर में 5 बैंक अकाउंट इनके भी फ्रीज होनी की प्रक्रिया जारी है इस विसे पर बाने अधिक्ष मोहदे कारवाहिया भी हुई है कुछ जो सरकारी भकमे के लोग थे उन पर जो बात आ गया था विभाग के संदर में विभाग के ध्यान में जब ये विसे आया था तो उनको सस्पेंट किया गया है बरखास्त किया गया है तो अब भी जेल में है ये किया गया है और विशेश रूप से जो चर्चा का विसे है जिसके संदर में मानि सदस कह रहे थे उसके संदर म जैसे ही ये विशे अधिकारिक तोर पर या प्रमानिक्ता के साथ फरकार के विभाग के संग्यान में आएगा मैं उनको आश्वस्त करना चाहता हूँ वह भी युवा मोर्चा से हैं मैं भी युवा मोर्चा से हूँ जो आग उनके दिल में है वो आग मेरे दिल में हैं और मैं बिल्कुल उनके ये कहना चाहता हूं कि ये पीर भी परवत्सी हो गई है और इसको निसंदेह पिघलनी चाहिए और इस हिमालय से भी वाने कोई गंगा निकलनी चाहिए सो पृतिशत जैसे ही विशाय सामने आएगा एक घंटा नहीं लगेगा विश्णुदेव सरकार को इस पर फैसला रिने में एक घंटे के अंदर करवा ही की जाए महादेव और गंगा का बहुत संबंध है गंगा जो निकलिये है महादेव के जवाब जब आप दे रहे हो तो उस गंगा के याद कियो हो मंत्री जी कुछ प्रस्थिश्ट करना चाहिए मानने अद्यक्ष मोद है बहुत गंबीर प्रस्थ और मैं आपसे समाच चाहता हूं मानने मंत्री जी ने एक सामाने रूटिन में सरकारी प्रस्थिश्ट का सरकारी उत्तर दे दी मैं स्पेजिक पूछा कि यह महादे एप के उपर 90 केस आपने दर्ज किये उसमें बयान भी हुए है एक बयान मैं आपको पढ़कर के सुना देता हूं आपके थाने का जिसके अंदर महादे एप के अंदर उस व्यक्ति ने बयान दिया उसका नाम है रवी कांथ उसने एक ब कि चल भई तेरे एकाउंट खुला देता हूं मैं उसके साथ चला गया मैंने बैंक में एकाउंट खुला लिया मेरे बैंक के एकाउंट में मेरा कोई पैसा कभी था ही नहीं करोड़ो रुपए का ट्रांजेक्शन हो गया मैं बंद करने गया तो मेरे को धंकाया जब पुलि वो किसी के खिलाब कोई कारवाई नहीं हुई यह एक नहीं है ऐसे हजारों प्रक्रण हैं क्या किसी बेक में अगर एक लाग दो लाग पांच लाग की लेंदेन होती है सामाने सब लोग जानते हैं बेंक वाला पुछता है कि आपके एक और पैसा लू के नहीं लू यह आपका तो ऑपिस संग्यान में आने आने का विशे कहा बस था है मानिया अद्रेश मोदे जब सासन के संग्यान में आ गया अपने अ खर दियो बेंक में जा कर क्या आप पूछताच कर रहे हैं वो बैंक वालों के सामने अब प्रश्न में आ जाईए अब मुल्प प्रश्ट पे आईगे वक्रश्मोद्ध ये तो मेरा कुछ ना है आप कह रहा कि अगर संग्यान में नहीं है तो पुलिस वाला कैसे उसके साथ में बैंक में गए अप्र आगे प्रश्न तो रहे चोटी चोटी जो प्रावधान उपलब थे सारजोनिक द्वियूत अधिनियम 1866 के उसके अंतरगत ऑनलाइन गेमिंग के लिए बेटिंग के लिए कोई प्रावधान नहीं था कालांतर में कुछ प्रावधान बनाए गए और उसमें एक साल से साथ साल तक की सजा है द अधार पर किसी को फासी नहीं चढ़ाई जा सकती परन्तु इस अधार पर जाच की जो प्रक्रिया है वो जरूर जारी है मैं फिरसे आपसे ये कहना चाहता हूँ मानि सतिस्मोदे मानिmac जी मानिस सतिस्त को ये मै विश्वास दिलाना चाहता हूँ कि पूरी ताकत के साथ प सब को जेल की सलाकों के पीछे पहुंचाया जाएगा निर्धारी जैसे ही होता है ये विसे प्रमानिक्ता के साथ कोई बात सामने आती है मैं फिर से कहता हूँ मानने विश्टुदेव जी की सरकार है एक घंटे के अंदर का अरवाही होगी अधिया बात पुण्ता करता हूँ इस प्रदेश की जनता की खोटा प्रस्त और कलने ये ने चोटा आप ने जो उत्तर दिया सरकार सामाने प्रस्त पुछा आप क्य आपने का पहले संज्जान में नहीं आया कि जब संज्जान में नहीं आए तो बयान कैसे हुआ सीधा सीधा प्रस्त जब सरकार के संग्यान में नहीं है तो फिर पुलीस अधिकारी जा गए बैंकों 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 कैसे है और ये क्यों चीज़ दूसरा कितना करोड़ों रुपए का ट्रांजेक्शन उनके माध्यम से बैंकों से हुआ जराया इस परस्त कर दें आगा प्रस्तों मैं पूछू माध्य जी बस धन्यवाद लिए एक जो बिसे अभी सामने है जिसकी जानकारी हाथ में है मैं आपको ज़रूर उपलब्द कराता हूँ कि पात्सो सावत अकाउंट जो राइपूर के जान पाए कि ये राशी इन खातों के माध्यम से कहां जाती थी और उसके बाद फिर अगला ट्रांजिक्शन उसका कहां होता था ये राशी कैसे दुबई तक पहुँच जाती थी इस पूरी की जाच की जाच करवाई जा रही है मैं आपसे ये भी बताना चाहता हूँ कि संग्यानकार्त यही है जो बात बयान में आई है वो बयात कोर्ट के सामने रखी गई है अभी कोर्ट को भी फैसला करना होगा कोर्ट का कोई फैसला आ जाए उस पर बात कर लेंगे मैं आपसे और एक बात बताना चाहता हूँ कि विभाग ने तो आगे बढ़ करके लोगों की फरारी होने का आविदन कोट में दिया हुआ है मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि उनके संपत्ति के चिनहंकन की बात प्रारम हुई है, उनके संपत्ति को कुछ नहंकित करके कुर्क करने की बात हम सामने ले करा रहे हैं मैं आपको यह भी बता रहा हूं कि बड़ा चर्चित्था पूरे कोई बाग है उनकी किसी भी बात के उपर में को तो पूरा 100% विश्वास है लेकिन जो नुमाइंदे लोग बेठे हैं जो पूरे काकस के इंदर इन्वाल्मेंट है उन्हीं के माध्यम से प्रस्तों का उत्तर है क्या एक एसाई ने बयान दिया एडी को चंद्र बुसन वर्मा उसने किंकिं के नामों का उलेक किया और उन पर क्या कारवाई करेंगे इस बैसिक प्रस्त ठीक जी मानिया दिक्षमोदे वो बयान जिसको एंफोर्स्मेंट डिरेक्टिट ने लिया है और जो कोट में राइपुर के कोट में जमा है उस बयान का कोई अधिकृत को इसकी कोई अधिकृत जानकारी एंफोर्स्मेंट डिरेक्टिट के द्वारा साशन को नहीं दिया गया है ये जानकारी आने के बाद अधिकर जानकारी आने के बाद प्रमानिकता उसमें है तो तूरंद करवा ही की जाएगी मैं बिल्कुल इस बात को कहता हूँ आपसे अगर उसको बयान कुरे सुर्कियों में समाचाप पत्र से लेकर के सोशल मीडिया से लेकर के आम जंता के बीच में चल रहा है मैं एक छोटा था उदारान देता हूँ अध्यक्रमोदे मानि उपक्यमंति जी एक छोटा था उदारान विबाग की गंबिर था कल मेरा एक प्रस्ता था और प्रस्ता लगनी पाया प्रस्ता मेरी एक सिकायत की किसी ने फढ़जी सिकायत और उस समय भी मैंने जंता से कहा कि इसकी जाच कोई डिटायर जट से करा लो ततकाल मुख्यमंतिरी ने लिखा ततकाल इन समाच के उस समय के मुख्यमंतिरी एफाई यार दर्ज की जाए और योडबलू को केस गया जिसके कोई तक थे नहीं है जिसकी कोई जानकार ही नहीं है एक आदमी ने अवेदिन दिया और योडबली इतना सक्री हो गया और ततकाल उसकी विवेशिना के लिए डिपार्टमेंट के अंदर आ गया तो मूलवी से यही है अद्यक्ष मोदे के अगर तीन तारीक से लेके तीस तारीक तक आने के बात में भी किन अदिकारियों को बचाने का काम हो रहा है इसके पीशे पर बड़े लोग है इसकी जो उस समय के तार्थ है उसके अंदर नाम है किसी को 30 लाख रिपा महिना किसी को 50 लाख महिना किसी को 100 करोर रिपा महिना यह मैं नहीं किरा हूं पुरे समाचार पत्र से और सुर्कियों में छपा है तो क्या सरकार से मिवेचरा के रूप में क्या संग्यार में ले करके क्या इसकी जाच नहीं कर सकती आज तक यह अग्रों ने इसके उपर जाच क्यों नहीं की क्या सरकार इसकेश को CBI को देगी क्योंकि इसके दार उठेस तक जुड़ेवे तेक्षमौद है और यह दूद का दूद पानी का पानी बोला चाहिए यह मेरा आगर थीक धन्यवाद समारे प्रश्वासन विभाग से इस विषय पर पूरी जानकारी ली गई थी अंतिम जो उनसे जानकारी प्राप्थ हुई है वो पांच फरवरी की है कि इस विषय पर एंफोर्स्मेंट डिरेक्रेट से कोई अधिकरित जानकारी प्राप्थ नहीं हुई है लेकिन आप के रहे आपके पास एक घरत जानकारी है मैं आप कहा ही ने तो मैं सर्दल के पटल पर रख दूँ है कि जिस तारीक को यह गया है तीन तारीक को कोड के अंदर जिस वकिल ने इस बात को आप मैसेज किया वो भी जानकारी है आप मंत्री जी को दे देंगे विवाद मैं तो यह दस्तावे जद्दूं आप कहा है तो मैं लगातार दो साल से इसके खिलाब में लड़ता रहा हूं ठीक मैं पूरे के पूरे कौन-कौन संचालन करता किस-किस की गेंग के रूप में किसने किसकी से कितने रूपे लिए दिये कहां कहां किसके साथ विवेचना हुई किस दिन किस थाने के अंदर फाइयर दर्ज सेन जी आप एक सोटा प्रसंद कर लिए आप उपलब्द करा दिए अद्यश्मनों मेरा यह निवेदा ने इसकी जाच की घोष्टना करें चलिए कुछ कुछ घोष्टना करना है तो बताईए मैं आपसे यह कहना चाहता हूँ कोई मचली भी नहीं मगर मच भी हो तो भी पकड़े जाएंगे आपने श्ञाच में और इस इस्तिती में फिर एक नई एजन्सिश्याद कराना प्रदेश को परमात करने का ठेका लेकर क्यों बेठे बढ़ा जाकर फ्रेंट किम मेठे ठीक राजेदी बहुत बहुत बढ़ा अगरे असर्ट याच होना चाहिए आप जो भी जाच करें विदायक दल से करें जिस से भी करें इस प्रदेश में नजिल बनना चाहिए कि गिरोव बनकर के जन्ता को लुटने का जो काम करते हैं उनको सजा मिलना चाहिए यही मेरा अग्रायत धन्यवाद सेंड कुछ प्रस्ण कुछ रहे हैं इसके बाद ले लूँगा आपको इसके बाद सेंड के बाद आपको मानि अद्यश्मोद है निश्चितूप से आदर्णी मुनत जी मानी सदस्य जी ने अपनी चिंता वैक्त की आदे वैक्त के रूप में जाना जा रहा है मेरा मूल प्रस्ण यही माननी अद्यश्मोद है कि युवाओ की चिंता इन्होंने की मेरे विधान सबसे 20,000 से दिकिवा इसमें लिप्त हैं लेगिन इसके साथ साथ जो प्रसासनिक अदिकारी है जिनकी दुर्ग जिले में इवाओं को जो है अरेस्ट किया गिया वो भी मुचलके पर ठाने से छोड़ दिया गिया इस पर सही रूप से किसी भी प्रकार क्यास्ता करवाई नहीं हुई और ततकालीन मुख्यमंति मानने जो भी थे उनका भी सन्रक्षन साथ था ये भी हमको देखने को मिला था तो इस कि लिस्टिंग लगातार नेशनल लिउस पे दिया जा रहा है और भिलाई में खुले आम घूम रहे हैं उन बवातियों पर आज तक कोई कारवाई नहीं हुई है और ऐसे अटिस्टिनल एस्पी जो जिले में पोस्टिंग होकर ऐसे एसे ऐसे आईजी जिन्होंने पात साल खुद आईडी लेकर लगाता महादेव आईडी कायब का संचालन किया है मैं मानिय अद्रिश महोदे आपके महाद्यम से जानना चाहता हूं मानिय मंत्री जी से कि इसमें क्या काववाई होगी क्योंकि अभी तक छोटे लोगों पर काववाई की गई है दन्यवाद मानिय दिक्ष महोदे मानिय सदस की चिंता वाजिब है कानून का राज होना चाहिए और कानून के नजर में कोई छोटा या बड़ा हर्गिस नहीं होना चाहिए विसे गिरिफतारी के संदर में उनके आकड़े को मैं दुरूस्त करूं कि यह 482 लोगों की गिरिफतारियां आज त सदस्यों को लेकर के जो बात चल रही है प्रमाणिक्ता की बात है एक बार प्रमाणित होने के बाद मानिय सदस्यों को इस पिसे पर कारवाहियां होती दिखेंगी उनको चिंता करने की आवशक्ता नहीं होगी देक्ष्मोदे ये बात सच है कि महादयो सट्टा एप सरकार के समरक्षण के बगएर 36 गड़ में फल फूल नहीं सकता था बाकी तो तक्निकी पक्षाब बता रहे हैं आप पूछ रहे हैं मैं तो आप से ये कही मांग करना चाहता हूं ग्रीव बंत्री जी आप स्टेट प्लेन ले लिजिए सनिमार को और चले जाएए उत्तर प्रदेश और योगी बाबा से पूछ के आजाओ ये बुर्ड लोजर जो खड़ा है ना जो जो इसमें फसे हैं दस पांच का बुर्ड लोजर में गिरवाओ और आओ तब थोड़ा खौप पैदा होगा एक इतना काइदा कानूं में आप चलोगे यहां तो बड़े-बड़े वकील आ जाते हैं वो क्या-क्या मलानी है और क्या-क्या इंग्वी सिंग्वी इंबल सिंबल सबाज आते हैं आप कहां पुरोगे वो एक एक करोड फीस वालों के सामने में बुल्डोजर को मारो ड्राइबर को कुछ खिलाओ पिलाओ भेदो तोड़ ताड़ के आ जाए तब थोड़ा खौफ पैदा होगा चले बहुत अच्छा ख उमेश्पटेल जी के सथार पे पूछ रहे प्रश्ट ग्रमंग दो मैं मनिया देख्ष्म मोत था है किस पूछ है महादेव पर में महादेश अक्या-क्रम जी ने जो प्रश्टर उठाय है पूरे प्रदेश में लाखो कड़़ों लोग बरबाद हुए हैं और उनको जो श् जिनके उपर कारवाई होनी चाहि कारवाई हुई नहीं और वास्तमीक में ये कारवाई नहीं होगे तो ये सठा चलते रहेंगे अचालब संखेंट करिए इसलिए उसमें जांच होनी चाहिए और कोई ने को जांच की घुस्क्रम प्राइब कर देख लोगों को भवी से चोपट करने का काम किया गया है इसलिए माननी मंत्री जी मैं आप से कहना चाहता हूँ कि अधि उनके भवी से को सुरक्षित रखना चाहते हैं और ये जो महादेव सट्टा जो खिलाने वाले जो घूम रहे हैं ऐसे लोगों को पर आप कारवाई नहीं करेंगे और उनको नहीं रोकेंगे तो आने वाला भव आप तो लगता है उसमें ये विशय जितना गंभीर है को कमिट्मेंट सरकार से और से आना चाहिए कि इसको हम समय बद्ध धंग से इतने दिन में निराकरित करेंगे करके चलिए ज्वलंत विशय है मैं मानी मंत्री जी से याग्रा करूँगा जो पांट साल जो अगला प्रस्टराने जी आप 26 मिट हो गए बिल्कुल से मैं थूँ आप से लेड़ने नहीं कलपा है लेड़ने तो कुछ नहीं वह उत्तर वही है मानी अध्यक जी प्रदेश का सब्सक्राइब कर दिजे कि पांट साज कितनी पोस्टिंग है उना धिकायों दिजाथ होगी केंद्रिय घ्रामंत्री तक इस पर चिंता व्यक्त कर चुके है मानी अध्यक जी और हम लोग लगाता है यह विशे इतना ही है कि उसमें जो भी है समय बत ही गोश्टा करें किया उनके खिलाब में कारवाई की जाएगी मानी अध्यक जी इस प्रदेश से जुड़ावा के छ दूसरे बस में आदेगी धन्यवाद निकल तो निकल तो निरही गंगा कर रुक गई है ना जी जवाब देने खड़े हो गया मंत्री मंत्री जी खड़े हैं भाई दिशर्डी जाहिए मंडरी जी बोल रहा है उसके दूसरे कुछ मैं मैं आपसे कह रहा हूं के जाच केंदर की एजिनसी कर रही है एंफोर्समेंट डैरेक्टेटिट कर रहे है और उनका जाच अंतिम इस्तिति में है वो चालान पूटब प कर प्रतिक्षा करें एक बार उचलान को देख लें जो आप चाहते हैं वो चलान में है मानियुग्रम मंत्री जी 164 के बयान के तहत ED का बयान अपने आप में कोड में दिया हुआ बयान माना जाता है अगर नहीं है तो विबाद किलियर कर ले धारा 164 के तहत जो बयान दिया गया है चंत्र भूसरंड ने और एक सुप्रीम कोड का फेसला जैल एलिता जी के उसमें आया है कि इसके अंदर वह पार्टी नहीं बन सकते और उनको 15 दिन में इस पर फेसला करना पड़ेगा सुप्रीम कोड का फेसला हो चुका है जब इतना सब कुछ साक्षोने के बाद में भी आप किनको पचाना चाहते हैं किसी के नहीं है यह किसी के नहीं है ध्यान दखना यह सिर्फ कुड़ी के सलाम करने वाले है जिन जिन को आप पचाना चाहरे हो वो किसी के नहीं है वो ही अपने उपर डंडा चलाएं वो ही आतुगेस पेके हैं वो ही फड़ी केस बनाए हैं और वो ही आपको लिख करके दे रहे हैं कुछ नहीं होना है महादेव की जटा से गंगा निकलने चाहिए और आपने काई ये दर्द मेरा नहीं है ये दर्द आपका भी है इस पर कोई ने कोई फेसला होना चाहिए ये उमीड़ा आपका जी जेन अताब दीत इन जर्वे कर ही चिंता जान करा चलिए दो महीं दाम से ने इस पर मंत्री जी महादेट जी कुछ कह रहा है। प्रक्रिया भी प्रक्रिया भी प्रारम कर दी ये इसके लिए हम ने प्रक्रिया भी प्रारम कर दी आप थोड़ी प्रतिक्षा कर ले वो होगा जो आपके मन में है ये गोश्टा कर दो महिने भर में दो महिने भर बस राजेज़ी होगे चलिए संगीता जी आदर्णिय धक्ष्मोदय जी मुख्यमंत्री आवास योजना के तहत हिद्ग्राहियों को प्रधान मंत्री आवास योजना ग्रामीन में नहीं जोड़ा गया तो मैं ये मेरा पहला कोश्चन है धक्ष्मोदय जी मंद्री जी से कि ऐसे परिवार जिनका नाम 2011 की सुची में छुट गया था जिनको मकान दिलाने के लिए पुरवर्ती सरकार ने मुख्यमंत्री आवास योजना के लिए सर्वे कराया था तो आदर्णी अध्यक्ष्मोदय जी उत्तर में आया है कि अवास योजना को मुख्यमंत्री आवास योजना को प्रधान मंत्री आवास योजना में नहीं जोड़ा जाएगा कर दुर्ण के तहर्ट आवास प्रदाइक किये जा ने का नीर्णय लिया गया है तो मैं diffMA हो suf जी मंत्रि मंधाजी से पूछना चाहती हूं कि अगर नीर्णय लिया गया है तो यह नीर्णय कब तक प्रभावशाली होगा और कब से लागू होगा कुछ मांग दंड होगा या बदला हुआ वो भी आप बताएंगे मानिय अधिक्ष महोदे ये बड़ा ही मार्मिक प्रस्वे है और मानिय सद्सिके इस चंता का मैं हर्दै से स्वागत करता हूं अभिनेंदन करता हूं ऐसा ही मार्विक प्रस्ट एक बार पूर्वर्ती सरकार के माने मंत्री टीए सेंदेव जी के हरदय में भी उठा था जब आठ लाक आवास के लिए उन्हें बार-बार प्रयास किये परन्तु आवास नहीं मिल पाया था और नहीं मिल पाने के कारण उन्हें उस पत्से त्याग भी दिख पत्से को छोड़ भी दिया था विभाग उन्हें छोड़ दिया था आज फिर से ये विषय है प्रधान मंत्री आवास के संदर में विष्टुदेव जी की पालन हारी सरकार है और उस सरकार का बिलकुल इसपश्ट निरने है अठारा लाख हावास गरीबों को दिये गए हैं मैं आपको इस मिसे पर भी बताता हूँ इस मिसे पर भी कह रहा हूँ मानिसे दिसमोदे इसमें मानिय अद्रग जी यह जो सर्वे कराया गया था 2011 की सूची और 2016 की सूची इन दो सूचियों के आधार पर प्रधान मंत्री आवास दिया जाता है एक अलग से सर्वे राजी की सरकार में कराया उनकी अपने अलग पैमाने थे उनका अपना अलग डाटाबेस था अब यह कैसे हो सकता है कि वो सर्वे में वो जो राजे सरकार का सर्वे है उसके माद्यम से प्रधान मंत्री आवास दे जिया जाताए आदर्णी अध्यक्ष मौदै जी, 2011 का सर्वे चल रहा है और उसके बाद सर्वे हुआ ही नहीं है, केंद्र सरकार ने सर्वे कराया ही नहीं है, 12-13 साल हो गए, उसके बाद पुरवर्ती सरकार ने मुख्यमंत्री आवास योजना के तहत उनको दिया और मैं फोटोग्राप भी दिखा दूँगी अध्यक्ष मौदै जी, इसमें वो लोग है जो मुख्यमंत्री आवास योजना के तहर पहला राशी जो मिला है, उसमें लोग अपना घर बनाना शुरू कर चुके हैं, तो उन परिवारों, उन गरीब परिवारों का क्या होगा, जो शुरूआत कर चुके हैं, आपनी इसमें कहा कि उसको नहीं दिजोडा जाएगा, तो अगर नहीं जोडेंगे इतने लाखों करोडों परिवार उनका क्या होगा, वो गरीब लोग हैं, जिनको छाया नहीं है, धेक्ष मौदै जी, बारिश में लोग तीन, चार परिवार एक साथ रहते हैं? कि जिनको पहला किस्त मुख्यमंतरी आवास के संदर्व में दिया गया है, उनके आवास के पूरे किस्त उनको दिये जाएंगे, उसमें कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा, ये निर्णे विष्टुदेव सर्जकार का पहले ही हो चुका है, जा आप बताना चाहता हूँ अदेक्ष मौदेजी मैं ख्लियर करना चाहता हूँ, दूसरा विषय में मेरी बात होने देखवार, दूसरा विषय में आपसे कहना चाहता हूँ, कि आवास के संदर्व में सर्वे, 2011 में जो S.E.C.C. डाटा का सर्वे हुआ था, वो सर्वे, उसके बाद एक और सर्वे हु हुआ है, दो सर्वे हैं पहले पता कर लिजए, मैं आपसे बोल रहा हूँ, तो कुछ गलत नी कह रहा हूँ, 2016 में ये सर्वे आया है, जिसके आधार पर, 2011 में सर्वे हुआ है, उसके बाद कोई सर्वे नहीं हुआ है, आधार प्लस, पूरे देश में सिर्फ पस्चिम मंगा और 36 गड़ में नहीं दिया जा सका अन्यता पूरे देश पे भी आवास प्लस दिया गया है और इसके कारण विश्टुदेव जी की सरकार ने ये निर्णे किया है कि 2011 की सर्वे सूची के आधार पर जितने लोग बचे हैं उनको दूसरा आवास प्लस के जितने लोग बचे है उनको इसके साथ हिसाथ जो मुख्यमंतरी आवास के नाम से आपने दिया था सहितालिश जार लोगों को उनको और जिनको एक किस्ट दे करके आपने रोग दिया था उनको इन सारे लोगों को आवास दिया जाएगा इनके पूरी किस्ट दे जाएगी और इसके से आधारा ल लाग कि उसी में जोड़ेंगे आप अध्यक्ष मौदे जी हम अगर गाउं में जाते हैं पिछले बार जब आप यहां बैठे थे उससे में आप कितना अवास के लिए चिलाए जब आपको मौका दिया है जनता ने आपको मौका दिये तो आप उनके साथ जनता के साथ धोखादरी मत किजिए आप उनको आवास दिल लियाए जिनको जरुरत है जो अभी आप एक छट की नीचे तिन चार परिवार रहते हैं इतना बचा दीजिए ठारला का आवास कब तक दे रहे हैं चलिए जो यह जो सर्वे हुआ है उस सर्वे में जिन लोगों को पहली बार जिनका सून्य कमरे का मकान इस तरह का सर्वे में डाटा आया है उनको पहला किस दिया जा चुका है मैं फिर से कहता हूँ उदार है मारणी मुख्यमंत्री महोदय और उनने इस बात का निरणय कर दिया है कि मानि देक्ष मोदय जो प्रस्तीन हो गें इनको एक एक किष्ट मिले उनको दिया जाएगा बता दिया ना बता दिया धन्यवाद मोले जी माननी देक्ष मोदय 2011 के सर्वेलिश 2016 के माननी मंत्री जी ने कहा और आवास प्लस बोला वो टोटल कितने होते हैं माननी मंत्री जी से मैं जानना चाहता हूँ आपके माध्यम से उसके पास जो गरीब है सही में उनके पास बेगार है अईसे लोगों के लिए क्या आवास देने की योजना बना रहे के बना चुके हैं ये बताने कर दो आवास प्रधान मंत्री आवास दिया जाना या राजिकी सरकार के द्वारा प्रवर्तित वो योजना के अंतरगत आवास दिया जाना ये सूची के आधार पर ही होता है जो सूची यहां भी उपलब्द है 2011 की सूची है 2016 की सूची है और राज सरकार के एक सर्वे हुआ था उसके आधार की सूची है इन तीनों की सूची के आधार पर आवाज दिया जा रहा है अठारा लाग से अधिक है प्रमोजी चलिए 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 से मैं जानना चाहा था हूं कि 2011 कि सरुषे सी के बाद एक और स homelessness का परिक्षन किया और उसके बाद भी अगर या मैं बढ़ने दिर्वाद में मैं भी पूरो में सरपंच रहा हूँ, 2011 की सरवे सुची, 2002 की सरवे सुची के अधार पे आवास योजना में सामिल हुआ है, लेकिन उस समय भी बहुत ऐसे परिवार है जो आज भी वह आवास सुची से वंचीत है, मान्नी मंत्री जी से निवेदन करूँगा कि जो वास्चित् दिवार है, उसको पुना आवास सुची में सामिल करने के निवेदन करने जाए है, इससे में आवास से संबनी थी एक जानकरी और एक प्रेश्ण भी है, अभी जो गाओं में या जो तलाब की किनारे जो निवासरत है, उनको चूंकि पढ़ता उनका नहीं बन पाता है, तो हर तरीके से आवास से वन्चीत है, तो कि आने वाले समय में कुछ योजनाय बनेगी कि जो तलाब के किनारे जो काफी सालों से जो बसाहट है, उनके आवास के विशह में आगे क्या संभावना ये बहुत मूल कोशन है, अद्धिक्ष महुद है, तो मंत्री जी से यह पूछ चाओंगे, चलिए, एक बार फिर बताएं तो क्या कहें, कलाब के ऊपर जो आवास बने हुए हैं, क्या उनको भी पटे आवास दिया जा सकता है, उनकी कई पिढ़िया नहीं कर चुकी, 40-50 सालों से वही पर हो, निवास चाली की पटे का और आवास का उनका प्रफधान नह प्रफधान ने पहले जो प्रशन किया था, 2002 की कोई सर्वे सूची नहीं है, जिसके आधार पर आवास दिया जाए, आवास सिर्फ 2011 और 2016 की सर्वे सूची की आधार पर दिया जाता है, और एक आवास प्लस है, उसको पिछली सरकार भूल गई थी, एक्चली, उस पर काम ही नहीं हो पाया, वो आवास प्लस कहते हैं उसमें, उसको उसके आधार पर भी आठ लाख लोगों को आवास मिलना था, आवास का काम पूरा हो जाता, तो आवास प्लस शुरू होता, परन्तु पूरे देश में, फिर से बताना में चाहता हूं मानिया दिक्ष महुदय, कि सिर अभी विभाग की चर्चा में आप अपनी बात रखेंगे, बहुत आउसार मिलेगा, चलिए मानिय मंत्री जी, मैं आप से जानना चाहता हूं, आपका विभाग बड़ा सक्षम विभाग है, मानिय मंत्री जी, आपका विभाग भारी सक्षम है, एक महने में आपने पूरे प्रदेश का सर्वे करवा दिया, दोहजार तेईसमें, तो má आप से यह जानना चाहता हूं, यह सर्वे करवाने की एक महने में अचनदक सर्वे करवाने की जरूफ क्यों पड़ी, और सर्वे के रिपोर्ट के अधार पर जो अनुशंसाय मिली, उसमें आपने क्या-क्या निती कारिक्रम स्विकार किये और सर्वे के रिपोर्ट को सरकार ने क्या स्विकार कर लिया मानिय अधिक्ष महुद है क्रिकेट के मैदान में सचिन तेंदुल कर आ जाए या सदन में मानिय अजय चंद्राकर्ची आ जाए एक जैसी पूर्जा और एक जैसा उत्साह लोगों में होता है माने महुदे के इस पिसे पर कि 2023 के सर्वे सूची एक ही साल में सरकार ने कैसे सर्वे कर लिया एक महिने में सरकार ने कैसे सर्वे कर लिया ये विभाग मूलता पूरवर्ती मंत्री आप ही रहे हैं आप ही के आधार शिला पर ये विभाग आगे बढ़ता है आपने ही जो परतिमान इस्थापित किये हैं उसको पार करना है कि लिए बहुत बढ़िया ठीक के लिए मैं जरूर कहना चाहता हूं कि ये जो सर्वे हुआ है इस सर्वे के आधार पर इसका फिरसे भागतिक परिक्षण नहीं हुआ है परन्तु इसमें जो शून्य कमरों के मकान हैं कच्चे कमरों वाले उन आवाज के लिए भागतिक सत्यापन भी किया गया है और उनको सभजीन कि जो जो डिट मिली है उसके अधार उस सर्वे को कि आप ने स्विकार कर लिया और उस अधार पर आपने क्या नीती कार् disrupt बनाए आपने लिखा है उसमें और क्या budget उसके लिए निरोधारित किया यह जदि मैं पुछूंगा कि सिर्फ तो आवास का तब आवास का विशे आएगा अभी तो मैंने पूरे सर्वे के बारे में पूछा आपसे आवास तक अभी पहुंचा नहीं हूँ मैं मानिय देक्ष महुदै इसी विशे पर मैं आप से कहरा था कि सर्वे हुआ है डाटा सामने आया है और उसका अंतिम भौतिक सत्यापन ये होने के बाद उसकी स्विकारिता की बात आती है भौतिक सत्यापन उसमें से एक कोर्शन का किया गया बाकी डाटा का बहुतिक सत्यापन नहीं किया गया और वो 47,90 ऐसे लोग थे जिनको चिन्हांकित करके जिनका सर्वे में आया था कि इनके पास एक भी कच्चा मकान रहने के लिए नहीं है उस पॉर्शन का सत्यापन करके उसको स्विकार करके और उस पर योजना बना करके काम किया गया है यह पूरी योजना के पूरा सर्वे होने के बाद मानी राजेश मुड़त जी सम्मानी अध्यक्ष मोदे सबसे पहले तो आपके प्रती और विदान सवागे प्रती आबार व्यक्त करता हूँ एक महत्पुन विसे के उपर जो एक आज मेरा प्रस्ण लगा है विसे पूरे प्रदेश से जुड़ा हुआ है हजारों नौजवान इसके चपैट में है महादेव के नाम पर पूरे प्रदेश की अंदर एक गोरत धंदा चला और जिसके अंदर पूरे देश और प्रदेश नहीं अंतर नाश्टि इस तर तक के लोग उसमें involvement है और जिसके अंदर एक बहुत बड़ी agency जाच कर रही है ED और जिसके अंदर कई लोग involvement है उनके बयान भी हो चुके हमारे उर्जावान मुख्यमंत्री है वह भी युवा मोर्चे से आया है मैं भी युवा मोर्चे से आया हूं भवी जनता की लड़ाई लड़कर क्या आया है मैं भी जनता की लड़ाई लड़कर आया हूं तो युवा में हिस्सदों सट्टा जादा चल रहा है और इसलिए तो मैं भी से वही लाया है तो सम्वेदन सील है एक ही विदान सबासे खाली भीलाई जीले से वेसाली नगर विदान सभा से 20 सज्जार बेरोजगार नोजवान इस महादेव 68 के अंदर इन्वाल्मेंट है यही नहीं जो दूबई में जाकर जिसका रेकेट चल रहा है उसका संचारन करने वाले कौन लोग है उसके पिजे किन किन की भुमिका है मैं इस पर जित प्रस्ट पे आता हूँ सीधा यह सरकार के संग्यान में कब आया आपने 90 केस करीब दर्ज किये मैंने पूरी केस की स्टेडी किये और मैं ऐसे ऐसे तथ्चे से आपको अउगत कराऊंगा मानी मुख्यमंत्री जी आप कलपरा नहीं कर सकते हैं मानी उपुक्यमंत्री मोद है कि जो सरकार को जिनको सुरक्षा की जुम्मेदारी है जो सरकार व्यवस्ता के ताथ चलने के आवस्चक्ता है वो पाश सार तक इस सरकार ने जो पुर्व सरकार थी गिरोबंदी के साथ योजनाबत तरीके से ने ने हायाम खोच करके इस प्रदेश के बेरोजगा नोजवानों को ठखने का काम और गलत काम में लगाने का काम किया आपने 90 केस दर्ज किये 90 केस पेसे आपने कितने लोगे खिलाब कारवाई की मैंने कारवाई जो पड़ी है आपने 60 हेक्ट के तहत कह दिया किया उनके खिलाब जो धारा लगी थी वो ठाने में बेलेबल थी इसमें बेल दे दिया जिनके बयान हुए उन बयान के अधार पर करोड़ों का ट्रंजेक्शन बेंक से हुआ क्या किन किन अधिकारी बेंके करमचारी या संकार में संग्यान में ले करके क्या काम किया यह इस पर जिक परस्ट में रहा है मानिय अधिक्श महुदे मानिय अधिक्श महुदे मानिय सदे सिकाई अपरस्ट सचकुछ बहुत लाजमी है और उनकी चिंता भी वाजिब है इस पूरे विशे पर जो उनकी विशेश चिंता है कि बहुत सारे नौजवान जो भटके हुए हैं राह से जिनको अपने जीवन को आगे बढ़ाने की दिशा में काम करना था उन्होंने जाकर के इस महादेव सट्टा एप के जरिये इसमें फस करके अपनी बरबादी का रास्ता चुन लिया मैं आपसे ये बाद बताना चाहता हूं मानिय दिक्ष महुद है कि इसमिसे पर कुल 90 एफाई आर हुए हैं सन 2022 से इस पर एफाई आर हो रहे हैं रायपूर में 36-36 प्रकरंट पंजी बद हैं दुर्ग में 23 प्रकरंट पंजी बद हैं बिलासपूर में 2 प्रकरंट पंजी बद हैं जांजगीर में 2 प्रकरंट पंजी बद हैं और सूरजपूर में भी 4 प्रकरंट पंजी बद हैं मानि साथ जो एप हैं उनके संदर में भी FIR हुए हैं उस पर काम चल रहा है दुबई के संदर में मानिय अधिक्त मानिय जानना चाहा है कि दुबई में कुछ लोग हैं और उन्होंने ही इसको पूरा संचालित कर रखा है पूरा 36 गड़ जानता है और तो पूरा भारत ही जानता है कि दुबई में हमारे ही 36 गड़ के कुछ लोग हैं उन्होंने ही इसको संचालित कर रखा है तो सरकार के तरफ से क्या कारवाही हुई है मैं आपको धान दिलाना चाहता हूँ कि लुकाउट सिर्कुलर जारी हुआ है रेट कॉर्नर नोटिस भी इनके लिए जारी हुआ है प 211 फ्रीज हुए है और उसमें 1 करोड 16,696 ये राशी भी फ्रीज हुई है इसके अलावा और विभिन इस्थानों पर जैसे दुर्क में 436 बैंक अकाउंट सूरचपुर में 38 बैंक अकाउंट जांजगीर में 5 बैंक अकाउंट इनके भी फ्रीज होने की प्रक्रिया जारी ह इस विषय पर बानिय अधिक्ष मोदे कारवाहिया भी हुई है कुछ जो सरकारी भखमे के लोग थे उन पर जो बात आई थी उनके बारे में इस पस्ट जानकारी मिली थी एनफोस्मेंट डिरेक्टरेट की जाच के बाद जब उनको जेल में भेजा गया था विभाग के ये किया गया है और विशेश रूप से जो चर्चा का विशे है जिसके संदर में मानि सदस कह रहे थे उसके संदर में भी जैसे ही ये विशे अधिकारिक तोर पर या प्रमानिक्ता के साथ फरकार के विभाग के संग्यान में आएगा मैं उनको आश्वस्त करना चाहता अब बिल्कुल उनके ये कहना चाहता हूँ कि ये पीर भी परवत्सी हो गई है और इसको निसंदेह पिघलनी चाहिए और इस हिमालय से भी वाने कोई गंगा निकलनी चाहिए सो पृतिशत जैसे ही विशाय सामने आएगा एक घंटा नहीं लगेगा विश्वदेव सरकार को इस पर फैसला रिने में एक घंटे के अंदर करवा ही की जाए महादेव और गंगा का बहुत संबंध है गंगा जो निकलिये है महादेव के जवाब जब आप दे रहे हो तो उस गंगा के याद किया हो मंत्री जी कुछ प्रस्थिक करना चाहिए मानी अद्यक्ष मोद है बहुत गंबीर प्रस्थन है और मैं आप से समाच चाहता हूँ मानी मंत्री जी ने एक सामाने रूटिन में सरकारी प्रस्थन का सरकारी उत्तर दे दी मैं स्पेजिक पूछा कि ये महादे एप के उपर 90 केस आपने दर्ज किये उसमें बयान भी हुए है एक बयान मैं आपको पढ़कर के सुना देता हूँ आपके थाने का जिसके अंदर महादे एप के अंदर उस व्यक्ति ने बयान दिया उसका नाम रवी कांथ उसने एक बय फलाने में बेरोजगार था मैं घूम रहा था मेरा कहीं कुछ नहीं था मेरा एक दोस्त ने मुझे कहा कि चल भई तेरे एकाउंट खुला देता हूँ मैं उसके साथ चला गया मैंने बैंक में एकाउंट खुला लिया मेरे बैंक के एकाउंट में में मेरा कोई पैसा कभी थ काम लिए उसने वह आरदा रिक्वेस कर रहा है कि मेरा एकाउन नहीं है मिरे एकाउंन में कैसे लेंदेन हो जा रही है उसके भाद में भी वो किसी के खिलाब कोई कारवाई नहीं हुई यह रही है ऐसे हजार लुके नहीं लूँ ये आपका पैसा हे के नहीं है अगर वो करोडों की लेंदे न हुई और आपके संग्यान में आये हो पुलिस वाले जा करके बेंक में पूछते हैं तो पि्शंग्यान में आने का विश्य कहां वस्ता है माँनि अद्धेच्च मोध हैं जब सासन के संग्यार में आगया, पुलिस उभाद के संग्यार में आगया आपने F.I.R. दर्श कर दी हो बेंक में जा कर कि आप पूछताच कर रहे हैं वो बेंक वाले को बेंक वाला भंकार है उसको भी पुलिस वालों के सामने अब प्रस्ट में आ जाइगे अब मुल्प्रस्ट पर आईगे वद्देश्मोदे यही तो मेरा कुछ ना है आप कह रहा है कि अगर संग्यान में नहीं है तो पुलिस वाला कैसे उसके साथ में बेंक में गए या फिर आगे प्रस्ट हो रहे चोटी चोटी जो प्रावधान उपलब थे सारजोनिक द्वियूत अधिनियम 1867 के उसके अंतरगत ऑनलाइन गेमिंग के लिए बेटिंग के लिए कोई प्रावधान नहीं था कालांतर में कुछ प्रावधान बनाए गए और उसमें एक साल से साथ साल तक की सजा है दसलाग तक का जुर्बाना है उन प्रावधानों के आधार पर इस पर काम किया जा रहा है मैंने बताया कि 54 चालान पुटप हो गए है किसी के बयान के आधार पर किसी को फासी नहीं चढ़ाई जा सकती परन्तु इस आधार पर जाच की जो प्रक्रिया है वो जरूर जारी है मैं फिर से आप से यह कहना चाहता हूं मानि सदिस महुदे मानि सदिस को यह मैं विश्वास दिलाना चाहता हूं कि पूरी ताकत के साथ पूरी ताकत के साथ इस पूरे विसे का जाच किया जाएगा कोई दल कोई और समाज किसी की भी परवाह किये बिना जो जो गुनहगार हैं उन सब को जेल की सलाकों के पीछे पहुंचाया जाएगा निर्धारी जैसे ही होता है ये विसे प्रमानिक्ता के साथ कोई बात सामने आती है मैं फिर से कहता हूँ मानने विश्टुदेव जी की सरकार है एक घंटे के अंदर का अरवाही होगी प्रदेश का महत्वण प्रस्त में आप महत्वण प्रस्त में बारा मिनट अके लिए प्रस्त करता हूँ इस प्रदेश की जनता की चोटा प्रस्त और कर ले ये ने चोटा आपने जो उत्तर दियो सरकार सामाने प्रस्त पूछा आप क्या आपने का पहले संग्यान में नहीं याया जब संग्यान में नहीं आ तो बयान केसे हुआ सीधा सिला परसुंग जब सरकार के संग्यान में नहीं है तो फिर पुलीस अधिकारी जा गए बैंकों बHHH बैंकों बैंकों कैसे और एक क्यों हुआpoत दूसरा कितने क्रोड़ों रुपए का ट्रांजेक्शन उनके माध्यम से बेंकों से हुआ जराया इस पर्ष कर दें कि आगा प्रस्तों मैं पुछूँ माध्य जी बस धन्यवाद लिए एक जो विसे अभी सामने है जिसकी जानकारी हाथ में है मैं आपको जरूर उपलब्द कराता हूं कि पांत सो सावत अकाउंट जो राइपूर के फ्रीज वने वाले थे इन में से दो सो एकीस करोड रुपए का ट्रांजेक्शन यहां तक हम पहुंचे हैं पता लगा है थर्ड पार्टी को भी इसमें इंगेज करने ही कोशिश कर रहे हैं कि हम एक एक अकाउंट को खंगाल कर यह जान पाए क यह राशी इन खातों के माध्यम से कहां जाती थी और उसके बाद फिर अगला ट्रांजेक्शन उसका कहां होता था यह राशी कैसे दुबई तक पहुंच जाती थी इस पूरी की जाच की जाच करवाई जा रही है मैं आप से यह भी बताना चाहता हूं कि संग्यान कार्थ यही है जो बात बयान में आई है वो बैत कोर्ट के सामने रखी गई है अब कोर्ट को भी फैसला करना होगा कोर्ट का कोई फैसला आ जाए उस पर बात कर लेगे मैं आपसे और एक बताना चाहता हूं कि विभाग में तो आगे बढ़कर के लोगों की फरारी होने का आविद कि नागपूर से एक चार्टेट प्लेन दुबई तक गया है उन सारे बारातियों की सूची भी ले रही है हमारा विभाग और सरकार के मध्यम से मैं आपको बताना चाहता हूं के सारी सूची हाथ पियाने के बाद सब पर जाच होगा सब पर जाच के उपर में लेकिन दिन माइंदे लोग पेठे हैं जो कुरे काकस के इंदर इन्वाल्मेंट हैं उन्हीं के माध्यम जे प्रस्तों का उत्तर है क्या एक S.I. ने बयान दिया A.D. को चंद्र भुसन वर्मा उसने किंकिं के नामों का उलेक किया और उन पर क्या कारवाई करेंगे इस बैसिक प्रस्त ठीक मानिया दिक्ष मोदे वो बयान जिसको Enforcement Directed ने लिया है और जो कोट में राइपुर के कोट में जमा है उस बयान का कोई अधिक्रत कोई अधिक्रत जानकारी Enforcement Directed के द्वारा साशन को नहीं दिया गया है ये जानकारी आने के बाद अधिक्रत जानकारी आने के बाद प्रमानिकता उसमें है तो तुरंत करवा ही की जाएगी मैं बिल्कुल इस बात को कहता हूँ आपसे पिर मैं आपके संग्यान में लायता हूँ विवाग फिर आपको गुम्रा कर रहा है तीन जनवरी को सासन को पत्र आच चुका तीन जनवरी अगर तारीक नहीं है तो तारीक बता रहता हूँ एडी के त्वारा सासन को भेजा गया जब कोई संग्यान में नहीं लिया उत्तर नहीं दिया तो तीन तारीक को फिर वापस रिमाइंड आया अगर उसको बयान पुरे सुर्कियों में समाचाथ पत्र से ले करके सोशल मीडिया से लगर के आँ जनता के बीच में चल रहा है मैं एक छोटा था उदारान देता हूँ अद्यक्रमोदे मानि उपक्यमंति जी एक छोटा था उदारान विबाग की गंबिर था कर मेरा एक फरस्त था और फरस्त लग नी पाया पी ड़ूडी के खिलाब में एक परस्त मेरी एक सीकायत की किसी ने फर्जिस सीकायत और उस समय भी मैंने जनता से कहा कि इसकी जाच कोई आर जट से करा लो ततकाल मुक्यमंत्री ने लिखा ततकाल ने समाच के उस समय के मुक्यमंत्री F.I.R. दर्ज की जाए और E.O.W. को केस गया जिसके कोई तक्थ है नहीं है जिसकी कोई जानकार है नहीं है एक आदमी ने अवेदन दिया और E.O.W. इतना सक्री हो गया और ततकाल उसकी विवेशिना के लिए डिपार्टमेंट के अंदर आ गया तो मुल्वी से यही है अद्यक्ष मोदे के अगर तीन तारीक से लेके तीस तारीक तक आने के बात में भी किन अदिकारियों को बचाने का काम हो रहा है इसके पीशे बड़बड़े लोग हैं इसकी जो उस समय के तार थे उसके अंदर नाम है किसी को तीस लाख रुप्या महिना किसी को पचास लाख रुप्या महिना किसी को एक करोर रुप्या महिना यह मैं नहीं के रहा हूं पुरिये समाचार पत्र था और सुर्कियों में च waktu है तो क्या सरकार से मिवेचर राकियों रुप रूप में क्या संधा alignment सब्सक्राइब नहीं कर सकती आज लिए दोग्रोंनी इसके पर ज्यात कर नहीं की ऐस सरकार इसके देगी तो कि इसके दार्वितेस तक जुड़ों में अत्यक्षमद है और दूद का दूद पानी का पानी का चाहिए यह मेरा आग रहा है ठीक धन्यवाद समारे प्रश्वसन विभाग से इस विशे पर पूरी जानकारी लई गई थी अंतिम जो उनसे जानकारी प्राप्थ हुई है वो पांच फर्वरी की है कि इस विशे पर Microsoft entity से कोई अधिकरि से जानकारी प्राप्थ नहीं हुई the player प्रदेश का सबसे बड़ा स्केंडल केस का मामला है अन्य विशे आव रहेंगे लेकिन आप के रहें आपके बाद एक गरत जानकरी है मैं आप कहेंगे तो मैं संदल के पटल पर रख दूँआ चलिए रख दीजिए कि जिस तारीक को यह गया है तीन तारीक को कोड के अंतर ज नहीं तो ही दस्तावे जब आपका है तो अद्यक्ष मोदे हैं मैं लगातार दो साल से इसके खिलाब में लड़ता रहा हूं तीक मैं पूरे के पूरे कौन कौन संचालन करता किस-किस की गेंग के रूप में किस-किस हैं कितने रुपे लिए दिये कहा का किसके साथ लेकिन एक भी बड़ी मचली पकल में नहीं कोई जानकारी हो तो उपलब्द करा देंगे सेंट जी आप एक सोड़ा प्रसंद कर लिए आप उपलब्द करा देंगे अधिश मोदो मेरा यह वेदा ने इसकी जात की घोष्टना करें चलिए कुछ कुछ घोष्टना करना है त लेकिन चलिए और आप से कहना चाहता हूं कि एंफोर्स्मेंट डिरेक्ट्रिट के जाच में वो अंतिम इस्तिती में है और इस इस्तिती में फिर एक नहीं एजन्सी से बात कराना ना प्रतिशा हम पर लेते हैं क्या अधिक्श मोद है आप कहना जाच किया हो सकता ना वही इनके खिलाब में हारो पुर्यों प्रदेश को बर्माद करने का ठेका लेकर के बेठें वहीं हो जाकर फ्रियास किम बेठें ठीक राजेदी बहुत बढ़िया अग्रेया सर्ड जयाच होना चाहिए आप जो भी जयाच करें विदायक दल से करें जिस से भी करें इस प्रदे इसके बाद ले लूँगा आपको इसके बाद शेन के बाद आपको मानिया अध्याच महोद है निश्ची तूप से आदर्णी मुनत जी मानिया सदस्य जी ने अपनी चिंता व्यक्त की बिलाई को खेल धानी और शिक्षा धानी के रूप में जाना जाता था अब यह महादे लिफ्ठ है लेगिन इसके साच साज जो प्रशासनीक अधिकारी है जिनकी दुरुग जिले में पिछले 5 वर्षों में लगातार पोस्टिंग हुई है पुलिस प्रशासन के लोगों के पास खुद के पास ID है लोगों के पास अधिकारों के पास है राजनेतिक दल के अलग-अलग नेवताओं के पास ID है लेकिन आज तक सिब 90 इवाओं को जो है अरेस्ट किया गिया वो भी मुचलके पे ठाने से छोड़ दिया गिया इस पर सही रूप से किसी भी प्रकार के आस्ता करवाई नहीं हुई और तत्कालीन मुख्यमंति मानने जो भी थे उनका भी संवक्षन साथ था यह भी हमको देखने को मिला तो इसलिए आधा इसलिए मानने अध्याश महुद है माज़े वैब को लेखे विशे शुप से जाच करने क्य आवाशकता है जीन बरातियों के विशे पे माननी ग्रीमंतियों ने कहा कि जो बराती गयते उनके लिस्टिंग होगी वो बराती के लिस्टिंग लगाता है नेशनल लिउस पे दिया जा रहा है और भिलाई में खुले आम घुम रहे हैं उन बरातियों पे आज तक कोई कि दन किया है मैं मानी अद्ध्षी महुदे मानि सद्स की चिंता वाजिब है कानून का राज होना चाहिए और कानून के नजर में कोई छोटा या बड़ा हर्गिस नहीं होना चाहिए विज़े गिरिफmpfenरी के संदर्ब में उनके आकड़े को मैं दुरुस्त करूँ कि ये 482 लोगों की गिरिफटारी आज तक हुई है इस मिसे पर दूसरा मसल्हा है कि जिन अधिकारियों के संदर्ब में चरचा है एडी के चलान के संदर्ब में ले ले या सोशल मीडिया पर या मीडिया पर प्रचलित सारे विस्यों को लेकर के जो बात चल रही है प्रमाणिक्ता की बात है एक बार प्रमाणित होने के बाद मानने सदस्यों को इस पिसे पर कारवाहिया होती दिखेंगी उनको चिंता करने की आवशक्ता नहीं होगी कि अध्यक्ष मोदे ये बात सच है कि महादेव सट्टा एप सरकार के समरक्षण के बगएर 36 गड़ में फल फूल नहीं सकता था बाकी तो तक्निकी पक्षाब बता रहे हैं आप पूछ रहे हैं मैं तो आप से ये कही मांग करना चाहता हूं ग्रीब अंतरी जी आप स्टेट प्लेन ले ले लिजिए सनिवार को चले जाएए उत्तर प्रदेश और योगी बाबा से पूछ के आ जाओ ये बुर्डोजर जो खड़ा है ना जो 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 इसमें फंसें दस पांच का बुर्डोजर में गिरवाओ और वाओ तब थोड़ा खौफ पैदा होगा कितना काईदा कानून में आप चलोगे यहां तो बड़े बड़े वकील आ जाते हैं वो क्या क्या मलानी है और क्या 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 इंग्वी सिंग आजा है तब थोड़ा खौफ पैदा होगा चले बहुत अच्छा खौफ का नाम पुलिस है जब पैदा करी दर्व अपरादियों में तरी के घर में पुलिस नहीं खड़ी होती है धन्यवाद और यह तीन सो जो पकड़ाएं हो तो दस पांच को और वाद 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 किसमें पूछ रहे हैं महादियों में महादियों सट्टा में मानने हमारे सदस्य राजे स्मुणा जीने जो प्रस्टन उठाय हैं पूरे प्रदेश में लाखों कड़ोरों लोग बरबाद हुए हैं और उनको जो सह देने वाले हैं आज भी मस्त्रह घुम रहे हैं लेकिन ज इनके ओपर कारवाई होनी चाहिए कारवाई हुए नहीं और वास्तविक में ये कारवाई नहीं होगे तो ये सट्टा चलते रहेंगे ये चलते रहेंगे आज आज आपका भी प्रस्टन है बाकी लोग छोटे लोग को पकारना असा होता है और कारवाई होनी ने मानने अद बानिया देक्ष महुद है उत्तर नहीं आया है उसमें एग यो आतुका प्राइब बाइस लोगों को भविस चोपट करने का काम किया गया है इसलिए मानी मंत्री जी मैं आप से कहना चाहता हूं कि अधि उनके भविस को सुरक्षित रखना चाहते हैं और ये जो महादेव सट्टा जो खिलाने वाले जो घोम रहे हैं ऐसे लोगों को पर आप कारवाई नहीं करेंगे और उनको नहीं रोकेंगे तो आने वाला भविस सहिवाओं का ठीक नहीं होगा इसलिए इसमें ततकाल क कारवाई की घोष्णा करनी चाहिए माननी अध्यक्ष बहुत है माननी मंत्री जी का जो बयान आया मुझे अपरियाप्त लगता है उसमें यह विशाय जितना गंभीर है को कमिट्मेंट सरकार से और से आना चाहिए कि इसको हम समय बद्ध ढंग से इतने दिन में निराकरित करेंगे करके जलिए ज्वलंत विससे है माननी मंत्री जिसे है याग्रा करूगा जो पांट साथ जो पोस्टिंग हुई है वहां पे इतने लिया दिकाई हो गुट्टी जाज कि जाए चलिए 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 अध्यक्ष बिस मिनिट हो गए चलिए अगला पस्ट्राइज जी कि आप 26 मिट हो गए बिल्कुल से मैं थूँ आपसे लेड़ने निनी कलपा है लेड़ने तो कुछ नहीं वह उत्तर वही है मानी अध्यक्ष प्रदेश का सब्सक्राइज कर दिजिए कि पांस साथ कितनी पोस्टिंग होई है उना धिकाई होगी केंद्रिय घ्रामंत्री तक कि चिंता व्यक्त कर चुके हैं मानी अध्यक्ष जी और हम लोग लगाता है यह विसे इतना ही है कि उसमें जो भी है समय पत्री घोस्ता करें क्या उनके खिलाब में कारवाई की जाएगी मानी अध्यक्ष इस प्रदेश से जुड़ावा के छोटा मोटा भैसला नहीं है होस्ता करें ना अधर्लिघ्णी जगाई मैं पहां देला चलाने वारा इवाड आई फाइवाड पर फाने का वाइवाड पर फैसक्रावाड है शेलिये दूसरे बसमें आजेगि घंगा निकली है तो निकल तो नीरे घंगा कई रुक गई है प्रूद है कंजे कम इस मंदिय जवाब देने खड़े होगा है मंत्री जी मंत्री जी खड़े हैं भाई कर रहा हूं कि जाच केंद्र की एजनसी कर रही है एंफोर्स्मेंट डिरेक्टेट कर रही है और उनका जाच अंतिम इस्थिती में है वो चालान पुटब कर चुके हैं अरे आप प्रतीक्षा कर लें एक बार उस चालान को देख लें जो आप चाहते हैं वो चालान में है मानियुग्रम मंत्री जी 164 के बयान के तहत एडी गा बयान अपने आप में कोड में दिया हुआ बयान माना जाता है अगर नहीं है तो विबाद किलियर कर लें जब इतना सब कुछ साख चोने के बाद में भी आप किनको पचाना चाहते हैं किसी के नहीं है ये किसी के नहीं है ध्यान रखना ये सिर्फ कुछ सी के सलाम करने वाले है जिन जिन को आप बचाना चाह रहे हो वो किसी के नहीं है वो ही अपने उपर डंडा चलाए है वो ही आतुगेस पे के हैं वो ही फर्जी केस बनाए है महादेव की जटा से गंगा निकलने चाहिए और आपने काई यह दर्द मेरा नहीं यह दर्द आपका भी है इस पर कोई नहीं कोई फेसला होना चाहिए यह उम्मीर आपका जाहिए योड़ नहीं जेन अताव धीत इन जर्वे करही चेंटा जहन करा ऊधे ने इसके मंध्री जी कुछ कह रहा है स었भाय महानी अध्यक क्या जेक चुछ के रहा है मंध्री वड़ाتي मानने आपाणतर पेटी जी न जाले है है आखरी लाइम हो लिए सबके संग्यान में इस बात को लाना चाहता हूं कि एडी के प्रिस नोट जो एंफोस्मेंट डिरेक्टेट के विबसाइट पर रिलीज होता है उसमें बहुत सारे नाम है और उनके लिए अधिकरित जानकारी हमको एडी उपलब्द करा दे ये इसके होगे चलिए संगिता जी आदर्णिय धक्ष्मोदा जी मुख्यमंत्री आवास योजना के तहत हिद्ग्राहियों को प्रधान मंत्री आवास योजना ग्रामीन में नहीं जोड़ा गया तो मैं यह मेरा पहला कोश्चन है धक्ष्मदा जी मंद्री जी से कि ऐसे परिवार जि इनको मकान दिलाने के लिए पुरवर्ती सरकार ने मुख्यमंत्री आवास योजना के लिए सर्वे कराया था तो आदर्णिय धक्ष्मदा जी उत्तर में आया है कि आवास योजना को मुख्यमंत्री आवास योजना को प्रधान मंत्री आवास योजना में नहीं जोड़ा ज उत्तर आया है वरतवान में आवास प्लस के नामित इद्री गईयों को भी प्रदान मंत्री आवास योजना गरामीन के तहर आवास प्रदाय किये जाने काणे निर्निय लिया गया है तो मैं अध्यक्ष मौदयजी मंत्री मौदयजी से फूछना चाहती हूं कि अगर निर्णाय लिया गया है तो ये निर्णाय कब तक प्रभावशाली होगा और कब से लागू होगा कुछ माब दंड होगा या बदला हुआ वो भी आप बताएंगे मानिय अधिक्श मोहदे ये बड़ा ही मार्मिक प्रस्ण है और मानिय सदसी के इस सेंता का मैं हरदय से स्वागत करता हूँ अभिनंदन करता हूँ ऐसा ही मारविक प्रश्ण एक बार पुरवर्ती सरकार के माने मंत्री टी ए सेंद्यवजी के हुर्दय में भी उठा था जब आठ्लाख आवास के लिए उन्हें बार बार प्रयास किये परंतू अवावास नहीं मिल पाया था और नहीं मिल पाने के कारण उने उस पद्द से त्याग भी दिख पद्द से को छोड़ भी दिया था विभाग उन्हें छोड़ दिया था आज फिर से ये विसे है प्रधान मंत्री आवास के संदर में विश्टुदेव जी की पालणहारी सरकार है और उस सरकार का बिलकुल इ प्रद्धान मंत्री आवाज दिया जाता है एक अलग से सर्वे राजी की सरकार ने कराया उनकी अपने अलग पैमाने थे उनका अलग डाटावेस था अब यह कैसे हो सकता है कि वो सर्वे में वो जो राज सरकार का सर्वे है उसके माध्यम से प्रदान मंत्री आवाज दे दिया जाए अधर्णी अध्यक्ष मौदै जी 2011 का सर्वे चल रहा है और उसके बाद सर्वे हुआ ही नहीं है केंद्र सरकार ने सर्वे कराया ही नहीं है 12-13 साल हो गए उसके बाद पुरवर्ती सरकार ने मुख्यमंत्री आवास योजना के तहत उनको दिया और मैं फोटोग्राप भी कर चुके हैं आपनी इसमें कहा कि उसको नहीं दिजोड़ा जाएगा तो अगर नहीं जोडेंगे इतने लाखों करोडों परिवार उनका क्या होगा वो गरीब लोग हैं जिनको चाया नहीं है धेक्ष मौदे जी बारिश में लोग तीन चार परिवार एक साथ रहते हैं जो कि आधार पर जो आवास दिया जाना है और वो लगभग 47.000 आवास है मैं आप से बताना चाहता हूं इसमें कि मारणियामुक्ष मंतरी जी ने पूरमें ही घोशना कर दी है कि जिनको पहला किस्ट मुक्ष मंतरी आवास के संदर्म में दिया गया है उनके आवास के पूरे कि तो उनको दिये जाएंगे उसमें कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा ये निरणय विश्टुदेव सर्जकार का पहले ही हो चुका है आप बताना चाहता हूं कि अभावास के संदर्व में सर्वे 2011 में जो SECC data का सर्वे हुआ था वो सर्वे उसके बाद एक और सर्वे हुआ है वो 2016 का सर्वे कहलाता है जिसके अंतरगज प्रदान मंत्री आवास प्लस मिलता है मैं आपसे बताना चाहता हूं कि पूरे देश में सर्वे कहीं पर नहीं हुआ है दो सर्वे हैं पहले पता कर लीजे मैं आप से बोल रहा हूं तो कुछ गलत नहीं कह रहा हूं 2016 में ये सर्वे आया है जिसके आधार पर अधार पूरे देश में सिर्फ पस्चिम मंगाल और 36 गड़ में नहीं दिया जा सका अन्यता पूरे देश में भी आवास प्लस दिया गया है और इसके कारण विश्टुदेव जी की सरकार नहीं निर्णए किया है कि 2011 की सर्वे सूची के आधार पर जितने लोग बचे हैं उनको दूसरा आवास प्लस के जितने लोग बचे हैं उनको इसके साथ हिसाथ जो मु अध्यक्ष मोदेजी अध्यक्ष मोदेजी अगर गाउं में जाते हैं पिछले बार जब आप यहां बैठे थे उस से में आप कितना आवास के लिए चिलाएं जब आपको मोका दिया है जंता ने आपको मोका दिया है तो आप उनको आवास दिलिया जिनको जरुरत है जो अभी एक छट के नीचे तिन चाल परिवार रहते हैं आप पोशना किजिए जो मुख्य मंत्री आवास यूदना है उसको प्रधान मंत्री से जोड़ने का आप आप सुनिए जरा मेरी बात भई इस इस विजह पर ऐसा है ये जो ये जो सर्वे हुआ है उस सर्वे में जिन लोगों को पहली बार जिनको शूर्ने कमरे का मकान इस तर निर्णे कर दिया है कि इनको पूरे किस दिये जाएंगे चैंवी हो ये प्रस्तिन हो जो फुराना है इनको एक एक किष्ट मिले उनको दिया जाएगा बता दिया ना बता दिया जी जी दन्यवाद मौले जी मन्नी तक्स मोदै को 2011 के सर्वे लिश्ट 2011 के सरुलिश 2016 के माननी मंतिर जी ने कहा और आवास प्लस बोला वो टोटल कितने होते हैं माननी मंतिर जी से मैं जानना चाहता हूँ आपके माध्यम से उसके पास जो गरीब है सही में उनके पास बेगार है ऐसे लोगों के लिए क्या आप आवास देने की योजना बना रहे के बना चुके हैं ये बताने कर दो आवास प्रधान मंत्री आवास दिया जाना या राजिकी सरकार के द्वारा प्रवर्तित वो इस योजना के अंतरगत आवास दिया जाना ये सूची के आधार पर ही होता है जो सूचियां भी उपलब्द है 2011 की सूची है 2016 की सूची है और राज सरकार के एक सर्वे हुआ था उसके अधार की सूची है इन तीनों की सूची के अधार पर आवाज दिया जा रहा है अठारा लाग से अधिक है प्रमोजी मान्य अध्धक्ष महद है मैं मान्य मंत्री जिसे सम्मन्द में थोड़ी सी जानना चाहूंगा अभी उन्हों ने जवाब दिया जो मंत्री आवास की जो योजना है उसको भी चालू रखा जाएगा उसमें भी राजी दी जाएगी पहले जो हमारा जो प्रधान मंत्री आवास योजना पर जो कारे होता था जिनको पांच वर्सों में सामने वालों ने रोका कोई आवास बनने नहीं दिया लेकिन अब आवास चालू हो गए हैं तो ये प्रधान मंत्री आवास में केंद्र का पैसा आता है और राज्यांस पैसा मिलाता है अब ये प्रधान मुखमंत्री आवास योजना जिसके लिए बांदिय ने कहा कि 47,000 परिवार को देंगे तो क्या इसमें केंद्राज मिलें गा या केवल राज्य नहीं अपना मानिया दिक्ष महोदय वर्तमान इस्तिती के आधार पर चुकिया राज जी की प्रवर्तित योजना है अर्थात केंद्र के तरब से इसमें कोई केंद्रांच नहीं मिलने वाला है परन्तु जैसे केंद्रे ने निरने किया है कि दो करोड नए आवास और पूरे देश में बना है हमारे are एक समस्य आ रही है जैसे पठ्टा पिता के नाम पे है और उनका निधन हो गया पठ्टा वाले ट्रांसफर हो गया वो ट्रांसफर के लोगों को प्रधान मंत्री आवास है कोई प्रकारकी शुदा नहीं मिल आए है मानी मंद्री जी से मैं जहनना चाहता हूभ कि जीनका निधन हो गया जो पटर ट्रांस्फर हो गया ओद जिनके नए जो नाम आया है उनका नाम के हम जोड सकते हैं क्या अपने निव Não करना चाहता हूं । कि मैं अनुभव के अधार पर इससे मनि अधिक्ष मोदे दूसरा अवाज तो प्रधान मंत्री तो उसमें विश्थारिम भी आएगा है चले शेत्री जी पूछिए मान्य अध्यक्ष महद है मंत्री महद है से उर्म के मंत्री महद है से मुर विशेस निवेदान है कि जब ये सर्वे वाला लिस्ट जे है ये लिस्ट में ग्राउंड लेबल में जाये ले जो पात्र हित ग्राही है ओ मन्ला आवाज के सिविधान नहीं मिले है और जेन मन्ला मिले है एक एक गाउने दो दो तीन तीन बार मिल चुके है तो एकरवर का जो क्राइटेरियर तैय है 2011 के सर्वे और 2002 के सर्वे ओ में कुछ परिवर्तन किया जा सकत है einसे में जानना चाहा था हुआ 2011 की सर्वे सूची जो 2016 की सर्वे सूची के बाद एक और में मनि मंत्री जी से एक निवेदन करूँगा कि पुरे 36 गड़ में मैं भी पूरो में सर्पंच रहाँ हूँ 2011 की सरवे सुची 2002 की सरवे सुची के अधार पे आवास योजना में सामिल हुआ है लेकिन उस समय भी बहुत ऐसे परिवार है जो आज भी वह आवास सुची से वंचीत है माननी मंत्री जी से निवेदन करूँगा कि जो वास्टित्ता में जो पात्रता परिवार है उसको पुना आवास सुची में सामिल करने के निवेदन करूँगा चलिए रूप बावना जी पूशिए इससे में आवास से समबनी ती एक जानकरी और एक प्रेशन भी है अभी जो गाओं में या जो तुलाब की किनारे जो निवासरत है उनको चुकि पट्टा उनका नहीं बन पाता है तो हर तरीके से आवास से वंची ते तो कि आने वाले समय में कुछ योजनाय बनेगी कि जो तुलाब के किनारे जो काफी सालों से जो बसाहट है उनके आवास के विशह में आगे क्या संभावना ये बहुत मूल कोशन है देक्ष महोदे तो मंत्री जी से यह पूछना चाहूंगी एक बार फिर बताएं तो क्या कहरें कलाब के उपर जो आवास बने हुए हैं क्या उनको भी पट्टे आवास दिया जा सकता है उनकी कई पिढ़िया निकल चुकी चालिस पचास सालों से वही पर हो निवास्या के पट्टे का और आवास का उनका प्रवधान नहीं है अभी जी मानिया देक्ष मोदे मानी सदिस ने पहले जो प्रस्ण किया था 2002 की कोई सर्वे सूची नहीं है जिसके आधार पर आवास दिया जाए आवास सिर्फ 2011 और 2016 की सर्वे सूची की आधार पर दिया जाता है और एक आवास प्लस है उसको पिछली सरकार भूल गई थी अक्शली वो उस पर कामी नहीं हो पाया वो आवास प्लस कहते हैं उसमें उसको उसके आधार पर भी आठ लाख लोगों को आवास मिला था आवास का काम पूरा हो जाता तो आवास प्लस शुरू होता परन्तु पूरे देश में फिर से बताना में चाहता हूं मार्निया दिश्मोद है कि सिर्फ 37 गड़ो पस्चिम्भाल ऐसे राजी है जहां पर आवास का काम पूर्ण नहीं हुआ तो आवास प्लस प्रारम ही नहीं हो पाया तो 2016 क्या कोई सर्वेशूची है 2016 की सर्वेशूची के अधार पर आवास दिया जाना है यह इस पस्चिम्भाल पाया है अभी विभाग की चर्चा में आप अपनी बात रखेंगे बहुत आउसार मिलेगा चलिए मान्नी मंत्री जी मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि आपका विभाग बड़ा सक्षम विभाग है मान्नी मंत्री जी आपका विभाग भारी सक्षम में एक महने में आपने पूरे प्रदेश का सर्वे करवा दिया 2023 में तो यह मैं आपसे यह जानना चाहता हूँ यह सर्वे करवाने की एक महने में चानक सर्वे करवाने की जरुवत क्यों पढ़ी और सर्वे के रिपोर्ट के अधार पर जो अनुछंसाएं मिली उसमें आपने क्या-क्या नीटी कारिक्रम सुरिकार किये और सर्वेग को रिपोर्ट को सरकार ने क्या सुरिकार कर लिया मानिय अधिक्ष महुदै क्रिकेट के मैदान में सचिन्तिंदुल करा जाए यह सदन में मानिय अज़र चंद्राकर्टी आ जाए एक जैसी पूर्जा और एक जैसा उत्साह लोगों में होता है मानिय यह फास्ट बॉलर है बैटी नहीं मानिय महुदय के मानिय हसेति के इस पिसे पर कि 2023 के सर्वे सूची एक ही साल में सरकार ने कैसे सर्वे कर लिया यह विभाग मूलता पूरवर्ती मंत्री आप ही रहे हैं आप ही के आधार शिला पर यह विभाग आगे बढ़ता है आपने ही जो परतिमान इस्थापित किये हैं उसको पार करना पर के लिए दक्रती मैं आप पर बताना चाहता है जरूर केंसे मैं जे जरूर्ण चाहता हूं कि यह जो सर्वे हुआ है इस सर्वे के आधार पर इसका फिर से भृतिक परिक्षन नहीं हुआ है परनतु इसमें जो शून्य कमरों के मकान हैं कच्चे कमरों वाले उन आवास के लिए भृ सुभे की जो जो रिपोर्ट मिली है उसके अधार उस सर्वे रिपोर्ट को कि आपार कर लिया और उसाधार पर आपने किया नीती का रिक्राम बनाएं आपने लिखा है उसमें और क्या बजट उसके लिए निर्धारित किया यदि मैं पूछोंगा कि सिर्फ आवास का तब आवास का विशाय आएगा भी तो मैंने पूरे सर्वे के बारे में पूछा आपसे आवास तक अभी पहुंचा नहीं हूँ मानिया दक्ष महुदए इसी विशे पर मैं आपसे कह रहा था कि सर्वे हुआ है डाटा सामने आया है और उसका अंतिम भौतिक सत्यापन ये होने के बाद उसकी सविकारिता की बात आती है बहुतिक सत्यापन उसमें से एक पॉर्शन का किया गया बाकी डाटा का बहुतिक सत्यापन नहीं किया गया और वो 47,90 ऐसे लोग थे जिनको चिन्हांकित करके जिनका सर्वे में आया था कि इनके पास एक भी कच्चा मकान रहने के लिए नहीं है उस पॉर्शन का सत्यापन करके उसको स्विकार करके और उस पर योजना बना करके काम किया गया है यह पूरी योजना के पूरा सर्वे होने के बाद है मानी राजेश मुड़ जी सम्मानी अध्यक्ष मोदे सबसे पहले तो आपके प्रती और विदान सवागे प्रती आबार व्यक्त करता हूँ एक महत्वपुन विसे के उपर जो एक आज मेरा प्रस्न लगा है विसे पुरे प्रदेश से जुड़ा हुआ है हजारों नोजवान इसके चपेट में है और महादेव के नाम पर पुरे प्रदेश के अंदर एक गोरत धंदा चला और जिसके अंदर पुरे देश और प्रदेश नहीं अंतर राष्टी इस्तर तक के लोग उसमें इन्वाल्मेंट है और जिसके अंदर एक बहुत बड़ी एजनसी जाज कर रही है इडी और जिसके अंदर कई लोग इन्वाल्मेंट है उनके बयान भी हो चुके हमारे उर्जावान उप्मुख्य मंत्री है वह भी यूवा मोर्चे से आया है भवी जनता की लड़ाई लड़कर क्या आया हैं मैं भी जनता की लड़ाई लड़कर आया हूँ तो यूव में हिस्सा तो 60 जादा चल रहा है और इसलिए तो मैं वही लाया हैं को सम्वेदन सीले एक ही विदान सभा से खाली भीलाई जीले से वेशाली नगर विदान सभा से 20 सज्जार बेरोजगार नोजवान इस महादेव 68 के अंदर इन्वाल्मेंट है यही नहीं जो दुबई में जाकर जिसका रेकेट चल रहा है उसका संचारन करने वाले कौन लोग है उसके पिज़े किन किन की भुमिका है मैं इस पर जिक प्रस्ट पे आता हूँ सीधा यह सरकार के संग्यान में कब आया आपने 90 केस करीब दर्ज किये मैंने पूरी केस की स्टेड़ी किये और मैं ऐसे ऐसे तथ्चे से आपको अउगत कराऊंगा मानी मुख्यमंत्री जी आप कलप्रा नहीं कर सकते हैं के जुम्मेदारी है जो सरकार व्यवस्ता के तहट चलने के आवस्चक्ता है वह पास सार तक इस सरकार ने जो पुर्व सरकार थी गिरोबंदी के साथ योजनाबत तरीके से ने ने हायाम खोच करके इस प्रदेश के बेरोजगा नोजवानों को ठकने का काम और गलत काम में लगाने का काम किया आपने 90 केस दर्ज किये 90 केस पेसे आपने कितने लोगे खिलाब कारवाई की मैंने कारवाई जो पड़ी है आपने 60 हेक्ट के तहत कह दिया कि उनके खिलाब जो धारा लगी थी वो ठाने में बेलेबल थी इसमें बेल दे दिया जिनके बयान हुए उन बयान के आधार पर करोड़ों का ट्रांजेक्शन बेंक से हुआ क्या ऐदिकारी बेंके करमचारी या संकार में संग्यान में लेकर की क्या काम किया ये इस पे जिक परस तुमें रहा है मानिय अद्ड़पूद मानिय अद्रक्श्मधे मानिय सधसिकाई अपरस्ट सच्मुच बहुत लाजबी है और उनकी चिंता भी वाजिब है इस पूरे विशे पर जो उनकी विशेश चिंता है कि बहुत सारे नौजवान जो भटके हुए हैं राह से जिनको अपने जीवन को आगे बढ़ाने की दिशा में काम करना था उन्होंने जाकर के इस महादेव सट्टा एप के जरिये इसमें फस करके अपनी बरबादी का रास्ता चुन लिया मैं आपसे ये बाद बताना चाहता हूं मानिय दिक्ष महुद है कि इसमिसे पर कुल 90 एफाई आर हुए हैं सन 2022 से इस पर एफाई आर हो रहे हैं रायपूर में 36-36 प्रकरंट पंजी बद हैं दुर्ग में 23 प्रकरंट पंजी बद हैं बिलासपूर में 2 प्रकरंट पंजी बद हैं जांजगीर में 2 प्रकरंट पंजी बद हैं और सूरजपूर में भी 4 प्रकरंट पंजी बद हैं मानि साथ जो एप हैं उनके संदर में भी FIR हुए हैं उस पर काम चल रहा है दुबई के संदर में मानिय अधिक्त मानिय जानना चाहा है कि दुबई में कुछ लोग हैं और उन्होंने ही इसको पूरा संचालित कर रखा है पूरा 36 गड़ जानता है और तो पूरा भारत ही जानता है कि दुबई में हमारे ही 36 गड़ के कुछ लोग हैं उन्होंने ही इसको संचालित कर रखा है तो सरकार के तरफ से क्या कारवाही हुई है मैं आपको धान दिलाना चाहता हूँ कि लुकाउट सिर्कुलर जारी हुआ है रेट कॉर्णर नोटिस भी इनके लिए जारी हुआ है प्रत्यरपण की कारवी चल रही है बैंक अकाउंट भी 507 हमारे हां आपको मैं बताना चाहूँगा कि रायपूर में बैंक अकाउंट फ्रीज होनी की प्रक्रिया में है उसमें से 121 फ्रीज हुए है और उसमें 1 करोड 16,71,696 ये राशी भी फ्रीज हुई है इसके अलाबा और विभिन इस्थानों पर जैसे दुर्ग में 436 बैंक अकाउंट, सूरचपुर में 38 बैंक अकाउंट, जांजगीर में 5 बैंक अकाउंट, इनके भी फ्रीज होनी की प्रक्रिया जारी है इस विसे पर मानिय अधिक्ष महुदे कारवाहिया भी हुई है कुछ जो सरकारी भ जेल में भेजा गया था, विभाग के संदर में, विभाग के ध्यान में जब ये विसे आया था, तो उनको सस्पेंट किया गया है, बरखास्त किया गया है, तो अब भी जेल में है, ये किया गया है, और विशेश रूप से जो चर्चा का विसे, विभिन चर्चा का विसे है जिसके संदर में मानि सदस कह रहे थे उसके संदर में भी जैसे ही ये विशे अधिकारिक तोर पर या प्रमानिक्ता के साथ फरकार के विभाग के संग्यान में आएगा मैं उनको आश्वस्त करना चाहता हूँ वह भी युवा मोर्चा से हैं मैं भी युवा मोर्चा से हूँ जो आग उनके दिल में है वो आग मेरे दिल में है और मैं बिल्कुल उनके ये कहना चाहता हूँ कि ये पीर भी परवत्सी हो गई है और इसको निसंदेह पिघलनी चाहिए और इस हिमालय से भी माने कोई गंगा निकलनी चाहिए सो प्रतिशत जैसे ही विशाय सामने आएगा एक घंटा नहीं लगेगा विश्चुदेव सरकार को इस पर फैसला रिने में एक घंटे के अंदर करवा ही की जाए महादेव और गंगा का बहुत संबंध है गंगा जो निकलिये है महादेव के जवाब जब आप दे रहे हो तो उस गंगा के याद किये हो मंत्री जी कुछ प्रस्थिश्च करना चाहे है माननी अद्यक्ष मोद है बहुत गंबीर प्रस्थ और मैं आपसे समाच चाहता हूं माननी मंत्री जी ने एक सामाने रूटिन में सरकारी प्रस्थिश्च का सरकारी उत्तर दे दी मैं स्पेजिक पूछा कि ये महादे एप के उपर 90 केस आपने दर्ज किये उसमें बयान भी हुए है एक बयान मैं आपको पढ़कर के सुना देता हूं आपके थाने का जिसके अंदर महादे एप के अंदर उस व्यक्ति ने बयान दिया उसका नाम है रवी कांथ उसने एक बयान में कहा कि फलाने फलाने में बेरुजगार था मैं घूम रहा था मेरा कहीं कुछ नी था मेरा एक दोस्त ने मुझे कहा कि चल भई तेरे account खुला देता हूं मैं उसके साथ चला गया मैंने bank में account खुला लिया मेरे bank के account में मेरा कोई पैसा कभी था ही नहीं करोड़ों रुपए का transaction हो गया मैं बंद करने गया तो मेरे को धमकाया जब पुलिस वाले पकड़े बात चीता ही तो मैं वहाँ गया जब मैं बेंक में गया तो फलाने फलाने का नाम लिया उसने वो वारदा रिक्वेस्ट कर रहा है कि मेरा एकाउन नहीं है मेरे एकाउन में कैसे लिंदिन हो जा रही है उसके बात में भी वो किसी के खिलाब कोई कारवाई नहीं हुई यह एक नहीं है ऐसे हजारों प्रक्रण हैं क्या किसी बेक में अगर एक लाग दो लाग पांच लाग की लेंदेन होती है सामाने सब लोग जानते हैं बेंक वाला पूछता है कि आपके एक और पैसा लू के नहीं लू यह आपका पैसा है के नहीं है अगर वो करोडों की लेंदेन हुई और आपके संग्यान में आए और पुलिस वाले जा करके बेंक में पूछते हैं तो फिस संग्यान में आने का विसे कहां वस्ता है मानी अद्देच मोदे जब सासन के संग्यान में आ गया पुलिस उभाग के संग्यान में आ गया आपने फाइयार दर्स कर दी और बेंक में जा कर किया आप पूछताज कर रहे है वो बेंक वाला भंकारा उसको में पुलिस वालों के सामने अब प्रस्ट में आ जाईए अब मुल प्रस्ट में आईगे हो अध्यक्ष मोदे यही तो मेरा कुछ नहीं आप कह रहे कि अगर संग्यान में नहीं है तो पुलिस वाला कैसे उसके साथ में बेंक में गए या फिर आगे प्रस्ट हो रहे है छोटी छोटी जो प्रावधान उपलब थे सारजोनिक द्वियूत अधिनियम 1867 के उसके अंतरगत ऑनलाइन गेमिंग के लिए बेटिंग के लिए कोई प्रावधान नहीं था कालांतर में कुछ प्रावधान बनाए गए और उसमें एक साल से साथ साल तक की सजा है दसलाग तक का जुर्बाना है उन प्रावधानों के आधार पर इस पर काम किया जा रहा है मैंने बताया कि 54 चालान पुटप हो गए किसी के बयान के आधार पर किसी को फासी नहीं चढ़ाई जा सकती परन्तु इस आधार पर जाच की जो प्रक्रिया है वो जरूर जारी है मैं फिर से आप से यह कहना चाहता हूं मानिस अधिस महुदे मानिस अधिस को यह मैं विश्वास दिलाना चाहता हूं कि पूरी ताकत के साथ पूरी ताकत के साथ इस पूरे विसे का जाच किया जाएगा कोई दल कोई और समाज किसी की भी परवाह किये बिना जो जो गुनहगार है उन सब को जेल की सलाकों के पीछे पहुंचाया जाएगा निर्धारी जैसे ही होता है ये विसे प्रमानिक्ता के साथ कोई बात सामने आती है मैं फिर से कहता हूँ मानने विश्टुदेव जी की सरकार है एक घंटे के अंदर का अरवाही होगी से लिए कई और क्राशिट बात सामानिय कि प्रस्टा पूछा आपने का पहले संग्यान में नहीं आया जब संग्यान में नहीं आया तो बयान कैसे हुआ सीधा सीधा प्रस्ट जब सरकार के संग्यान में नहीं है तो फिर पुलीस अधिकारी जा गए बेंको बयान कैसे है और ये क्यों चीज दूसरा कितने करोड़ों रुपए का ट्रांजेक्शन उनके माधियम से बेंकों से हुआ जराया इस परश कर दें बस धन्यवाद लिख एक जो बिसे अभी सामने है जिसकी जानकारी हाथ में है मैं आपको जरूर उपलब्त कराता हूँ कि पात्सो सावत अकाउंट जो राइपुर के फ्रीज होने वाले थे इन में से दोसो इकीस करोड रुपए का ट्रांजेक्शन यहां तक हम पहुँचे हैं पता लगा है थर्ड पार्टी को भी इसमें इंगेज करने ही कोशिश कर रहे हैं कि हम एक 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 अकाउंट को खंगाल कर यह जान पाए कि यह राशी इन खातों के माद्ध हम से कहां जाती थी और उसके बाद फिर अगला ट्रांजेक्शन उसका कहां होता था यह राशी कैसे दुबई तक पहुँच जाती थी इस पूरी की जाच की जाच करवाई जा रही है मैं आप से यह भी बताना चाहता हूँ कि संग्यानकार्थ यही है जो बात बयान में आई है वो बयात कोर्ट के सामने रखी गई है अभी कोर्ट को भी फैसला करना होगा कोर्ट का कोई फैसला आ जाए उस पर बात कर लेंगे मैं आप से और एक बात बताना चाहता हूँ कि विभाग ने तो आगे बढ़ करके लोगों की फरारी होने का आविधन कोर्ट में दिया हुआ है मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि उनके संपत्ति के चिनहंकन की बात प्रारम हुई है उनके संपत्ति को चिनहंकित करके कुर्क करने की बात हम सामने ले करा रहे है मैं आपको ये भी बताना रहे हूँ कि बड़ा चर्चित था पूरे 36 गड़ में कि नागपूर से एक चार्टेट प्लेन दुबई तक गया है उन सारे बारातियों की सूची भी ले रही है हमारा विभाग और सरकार के माध्यम से मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यह सारी सूची हाथ प्याने के बाद सब परजाच होगा सब परजाच कराई जाएगी कुछ नहीं छोड़ा जाएगा मानी अध्यक्ष मोदें मानी ग्रहमंत्री की मुख्यमंत्री ग्रहमंत्री का विभाग है उनकी किसी भी बात के उपर मेंको तो पूरा 100% विस्वास है लेकिन जो नुमाइंदे लोग बेठे हैं जो पूरे काकस के इंदर इंवाल्मेंट है उनके माध्यम से प्रस्तों का उत्तर है क्या एक एसाई ने बयान दिया एडी को चंद्र बुसन वर्मा उसने किंकिं के नामों का उल्लेक किया और उन पर क्या कारवाई करेंगे इस ब जी मानिया दिक्ष मोदे वो बयान जिसको एंफोर्स्मेंट डिरेक्टिट ने लिया है और जो कोट में राइपूर के कोट में जमा है उस बयान का कोई अधिकरत को इसकी कोई अधिकरत जानकारी एंफोर्स्मेंट डिरेक्टिट के द्वारा साशन को नहीं दिया गया है य मैं आपके संग्यान में लायता हूँ विवाग फिर आपको गुम्रा कर रहा हूँ तीन जन्वरी को सासन को पत्र आच चुका तीन जन्वरी अगर तारीक नहीं है तो तारीक पता रहता हूँ एडी के त्वारा सासन को भेजा गया जब कोई संग्यान में नहीं लिया उत्तर नहीं दिया तो तीस तारीक को फिर वापस रुमाइंड आया अगर उसको बयान कुरे सुर्कियों में समाचापत्र से ले करके सोशल मीडिया से ले करके आप जन्ता के बीच में चल रहा है मैं एक छोटा था उदारान देता हूं अध्यक्रमोदे मानि उपक्यमंति जी एक छोटा था उदारान विबाग की गंबिर था कल मेरा एक प्रस्ता था और प्रस्ता लग नहीं पाया प्रस्ता मेरी एक सिकायत की किसी ने फड़जी सिकाया था और उस समय में ने जन्ता से कहा कि इसकी जाच कोई डिटायर जट से करा लो ततकाल मुक्यमंत्री ने लिखा ततकाल ने समाच के उस समय के मुक्यमंत्री F.I.R. दर्ज की जाए और E.O.W. को केस गया जिसके कोई तक थे नहीं है जिसकी कोई जानकारी नहीं है एक आदमी ने अवबेदन दिया और E.O.W. इतना सक्री हो गया और ततकाल उसकी विवेशिना के लिए डिपार्टमेंट के अंदर आ गया तो मूल विशे में अगया तो मूल विशे यही है अद्यक्ष मोदे के अगर तीन तारीक से लेके तीस तारीक तक आने के बात में भी किन अदिकारियों को बचाने का काम हो रहा है इसके पीशे अगर बड़े लोग हैं इसकी जो उस समय के तार थे उसके अंदर नाम है किसी को तीस लाख रुपया महिना किसी को पचास लाख रुपया महिना किसी को एक करोर रुपया महिना यह में नहीं के रहा हूं पुरे समाचार पत्र से और सुर्कियों में छपा है तो क्या सरकार सेम विवेचरा के रूप में क्या संग्यार में ले करके क्या इसकी जाच नहीं कर सकती आज तक यह अग्रुन ने इसके पर जाच क्यों नहीं की क्या है सरकार इस केस को CBI को देगी क्योंकि इसके दार देश तक जुड़े वे अत्यक्षमद है और यह दूद का दूद पानी का पानी का पानी होगा चाहिए यह मेरा आगर है ठीक धन्यवाद समारे प्रश्वसन विभाग से इस विषय पर पूरी जानकारी ली गई थी अंतिम जो उनसे जानकारी प्राप्त हुई है वो पांच फरवरी की है कि इस विषय पर एंफोर्स्मेंट डिरेक्रेट से कोई अधिकरित जानकारी प्राप्त नहीं हुई चेलिए सेंजी ठीक बार आप से आज जोड़ जो परातना है प्रदेश का सबसे बड़ा स्केंडल केस का मामला है अन्य विशे आउ रहेंगे अपके बहुत महत्तपुने सब पर आप लीजिए लेकिन आप के रहें आपके पास एक गलत जानकरी है मैं आप कहा ही तो मैं सजल क मैं लगातार दो साल से इसके खिलाब में लड़ता रहा हूं ठीक मैं पूरे के पूरे कौन-कौन संचालन करता किस-किस की गेंग के रूप में किसने किसकी से कितने रुपे लिए दिये कहा कहा किसके साथ विवेचना हुई किस दिन किस थाने के अंदर एफायर दर्ज तो उपलब्द करा देंगे सेन जी आप एक सोटा प्रसंद कर लिए आप उपलब्द करा देंगे अधिश मुदो मेरा ये विवेदा ने इसकी जाज की घोष्टना करें चलिए कुछ कुछ घोष्टना करना है तो बताईए आप से यह कहना चाहता हूँ कोई मचली भी नहीं मगर मच भी हो तो भी पकड़े जाएंगे आप निश्चिति है वो यही है आपके पास कोई अत्रिक जानकारी है और आप से कहना चाहता हूँ कि एनफोर्समेंट डिरेक्टरिट के जाच में वो अंतिम इस्थिति में है औ अधिक्ष मोद है इसा नहीं है मेरा आगरफ फिर इस पर है अधिक्ष मोद है आप के रहे जाज की आओ सकते हैं वही तो अधिकारी वहां बेठे जिनकों पर आरों पे जाज करेगा कौन सहीया भए पोतवाल को डर किसका जिनके खिलाव में आरों पूर्यों प्रदेश को बर्मात करने का ठेका लेकर के बेठे वहां जाकर प्रियास किम बेठे ठीक राजेजी बहुत बहुत बढ़िया आगरे असर जयाच होना चाहिए आप जो भी जयाच करें विदायक दल से क करें इस प्रदेश में रजिल बना चाहिए कि गिरोव बनकर के जनता को लुटने का जो काम करते हैं उनको सजा मिलना चाहिए यही मेरा अग्रायाच देख धन्यवाद इसके बाद ले लूँगा आपको इसके बाद शेन के बाद आपको मानिय अद्याच महद है निश्चितूप से आदर्णी मुनत जी मानी सदस जी ने अपनी चिंता वेक्त की बिलाई को खेल दानी और सिक्षा दानी के रूप में जाना जाता था अब यह महादेव एपके रूप में जाना जा रहा है मेरा मूल प्रस्न यही एमाननी अद्याच महद है कि युवाओ की चिंता इन्होंने की मेरे विधान सबर से 20,000 से दिक युवा इसमें लिप्त हैं लेकिन इसके साथ साथ जो प्रसासनिक अदिकारी है जिनकी दुरुग जिले में पिछले 5 वर् लगातार पोस्टिंग हुई है पुलिस प्रसासन के लोगों के पास खुद के पास आईडी है लोगों के पास अधिकारों के पास है राजनेतिक दल के अलग अलग नेवताओं के पास आईडी है लेकिन आज तक सिब 90 युवाओं को जो है अरेस्ट किया गिया वो भी मुच इसलिए सब चूपने हैं जीन बरातियों के विशह पे मानि गिर मंतियों ने कहा कि जो बराती गयते उनके लिस्टिंग होगी वो बराती की लिस्टिंग लगाता है नेशनल लिउस पे दिया जा रहा है और भिलाई में खुले आम घुम रहे हैं उन बरातियों पे आज तक पोस्टिंग होका ऐसे एस पी ऐसे आईजी जिन्होंने पाफ साल खुद आईडी लेके लगाता महादेव आईडी का एपका संचालन किया है मैं मानि अदिक्ष महोदे आपके महाद्यान से जानना चाहता हूं मानि मंतियी जी से कि इसमें क्या काववाई होगी क्योंकि मानि अदिक्ष महोदे मानि सदस की चिंता वाजिब है कानून का राज होना चाहिए और कानून के नजर में कोई छोटा या बड़ा हर्गिस नहीं होना चाहिए विसे गिरिफतारी के संदर में उनके आकड़े को मैं दुरूस्त करूं कि ये 482 लोगों की गिरिफतारियां आज तक हुई है इस विसे पर दूसरा मसला है कि जिन अधिकारियों के संदर में चर्चा है एडी के चलान के संदर में ले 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 या सोशल मीडिया पर या मीडिया पर प्रचलित सारे विसियों को लेकर के जो बात चल रही है प्रमानिक्ता की बात है एक बार प्रमानित हो करने के बाद मानने सदस्यों को इस पिसे पर कारिवाहियां होती दिखेंगी उनको चिंता करने की आवशक्ता नहीं होगी जराम जी अध्यक्ष्मोदे ये बात सच है कि महादयो सट्टा एप सरकार के समरक्षण के बगएर 36 गड़ में फल फुल नहीं सकता था बाकी तो तकनिकी पक्षाब बता रहे हैं आप पूछ रहे हैं मैं तो आप से ये कही मांग करना चाहता हूं ग्रीव अंत्री जी आप स्टेट प्लेन ले ले लिजिए सनिवार को चले जाएए उत्तर प्रदेश और योगी बाबा से पू किला जाते हैं वो क्या-क्या मलानी है और क्या-क्या इंग्वी सिंग्वी इबल सिब्बल सभा जाते हैं आप कहां पूरोगे वह एक एक करोड़ फीस वालों के सामने में बुल्डोजर को मारो ड्राइबर को कुछ खिलाओ पिलाओ भेंदो तोड़ ताड़ के आजा है पूछ रहे नहीं नहीं पूछ लेता हुए उमेश पटेल जी के स्थार पे पूछ रहे हैं प्रस्ट क्रमंग दो मैं मानी अध्यक्ष महोते हैं किसमें पूछ रहे हैं महादेवर पर महादेश एक मिनिट रूम नहीं हमारे सदस्य राजेस मुणाची ने जो प्रस्ट नह उठाय हैं पूरे प्रदेश में लाखों कड़ोरों लोग बरबाद हुए हैं और उनको जो स्था देने वाले हैं आज भी मस्त रहां घुम रहे हैं लेकिन जो विवेचना जो वाई जिनके उपर कारवाई होनी चाहिए कारवाई हुए नहीं और वास्तविक में ये कारवा जाँ होनी चाहिए और कोई ने को जाँ के घुम रहे हैं लोगों को भवी से चोपट करने का काम किया गया है इसलिए मानी मंत्र जी मैं आप से कहना चाहता हूँ कि अधि उनके भविस्ट को सुरक्षित रखना चाहते हैं और ये जो महादेव सट्टा जो खिलाने वाले जो घूम रहे हैं ऐसे लोगों को पर आप कारवाई नहीं करेंगे और उनको नहीं रोकेंगे तो आने वाला भविस्वाओं का ठीक नहीं होगा इसलिए इस पर तत कमिट्मेंट सरकार से और से आना चाहिए कि इसको हम समय बद्ध ढ़ंग से इतने दिन में निराकरित करेंगे करके चलिए ज्वलंत विसा है मैं मार्नी वंद्रीजी से याग्रह करूंगा कि जो पांच सा जो पोस्टिंग हुई है वहाँ पे जितने ही अधिकायों कि जाज पांच साल दूख जिले में इसमें 26 मिनिट हो गए चलिए अगला पस्ट आने जी आप 26 मिनिट हो गए बिल्कुल सहमेत हूं आप से लिए नहीं कलपा है लिए तो कुछ नहीं वह उत्तर वही है मानि अध्यक जी इस प्रदेश का सब्सक्राइब कर दिजे कि पांच साज कि अध्यक जी और हम लोग लगाता है यह विसे इतना ही है कि उसमें जो भी समय बत ही घोस्ता करें क्या उनके खिलाब में कारवाई की जाएगी मानि अध्यक जी इस प्रदेश से जुड़ावा के छोटा मोटा फैसला नहीं है अध्यक जी अपनी सर्दानी अध्यक जोस्ता क आई फाइवाट पर फाइलिंस का हुआ है शेलिए दूसरे बस में आदेगी अध्यक जटा से गंगा निकली है तो निकल तो नीरही गंगा कई रुक गई है अध्यक है जवाब देने खड़े हो गया मंत्री मंत्री जी खड़े है प्रतिक्षा कर रहे हैं और उनका जाच आंतिम इस्तिती में है वो चालान पूटब कर चुके है अरे आप प्रतिक्षा करने हैं एक बार चालान पूटब कर चुके हैं देख ले हैं जो आप चाहते हैं वो चलान में है एक पूट ग्रम मंत्री जी एक सो चोसट के बयान के तहत एड़ी का बयान अपने आप में कोड में दिया हुआ बयान माना जाता है अगर नहीं है तो विबाद किलियर कर लें धारा एक सो चोसट के तहत जो बयान दिया गया है चंत्र भूसरंड ने और एक सुप्रीम कोड का फेसला जैय लेलिता जी के उसमें आया है कि इसके अंदर वो पार्टी नहीं बन सकते हैं उनको 15 दिन में इस पर फेसला करना पड़ेगा सुप्रीम कोड का फेसला हो चुका है जब इतना सब कुछ साक्षोने के बाद में भी आप किनको पचाना चाहते हैं यह किसी के नहीं है यह किसी के नहीं है ध्यान रखना यह सिर्फ कुर्जी के सलाम करने वाले है जिन जिनको आप पचाना चाहरे हो वो किसी के नहीं है वो यह अपने उपर डंडा चलाए है वो आपने काई यह दर्द मेरा नहीं यह दर्द आपका भी है इस पर कोई नी कोई फेशला होना चाहिए यह उमीद आप जाहिए कोई मोरड़ जी जे नहात आप इद्र पीन जरवे करी चिंता जान करां जय कि मानने अध्य के रहा है म मालने अदर मालने अधारी आदर में भूअ लाधी वगागें कि वगराने कपरें सोब्सक्राइए इअए देंदो ऐपर खुणतरड़ी आदर आप आपक्रिश्ट इसक वगराने लिवोन दॉक्णतरएघ sinon आपकोस्छे ढहरें दमुतित में भावेms सब के संग्यान में इस बात को लाना चाहता हूं कि एडी के प्रिस्ट नोट जो एंफॉस्मेंट डिरेक्टेट के विबसाइट पर रिलीज होता है उसमें बहुत सारे नाम है और उनके लिए अधिकृत जानकारी हमको एडी उपलब्ध करा दे ये इसके लिए हमने प्रक्रि संगिता जी आरणियत धक्षमदा जी मुख्यमंत्री आवास योजना के तहत हिद्गराहियों को प्रधान मंत्री आवास योजना ग्रामीन में नहीं जोड़ा गया तो मैं यह मेरा पहला कोश्चन है धक्षमदा जी मंत्री जी से कि ऐसे परिवार जिनका नाम 2011 की सूची मे छुट गया था जिनको मकान दिलाने के लिए पुरवर्ती सरकार ने मुख्यमंत्री आवास योजना के लिए सर्वे कराया था तो आधरणियत धक्षमदा जी उत्तर में आया है कि आवास योजना को मुख्यमंत्री आवास योजना को प्रधान मंत्री आवास योजना में न अध्यक्ष मौदाजी उत्तर आया है वर्तवान में आवास प्लस के नामी थिद्गरहियों को भी प्रधान मंत्री आवास योजना ग्रामीन के तहट आवास प्रदाय किये जाने का निर्ने लिया गया है तो मैं अध्यक्ष मौदाजी मंत्री मौदाजी से पूछना चाहती कि अगर निर्णाय लिया गया है तो ये निर्णाय कब तक प्रभावशाली होगा और कब से लागू होगा कुछ माब दंड होगा या बदला हुआ वो भी आप बताएंगे मानिय धिक्ष महोदे ये बड़ा ही मार्मिक प्रस्ण है और मानिय सदस्य के इस सिंता का मैं हरदय से स्वागत करता हूँ अभिनंदन करता हूँ ऐसा ही मार्विक प्रस्ट एक बार पुर्वर्ती सरकार के माने मंत्री टीए सेंदेव जी के हरदय में भी उठा था जब आठ लाक आवास के लिए उन्हें बार-बार प्रयास किये परन्तु वह आवास नहीं मिल पाया था और नहीं मिल पाने के कारण उन्हें उस पद्रसे त्याग भी पका को छोड़ भी दिया था विभाग उन्हें चोड़ दिया था आज फिर से ये विशे है प्रधान मंत्री आवास के संदर में विश्टुदेव जी की पालनहारी सरकार है और उस सरकार का बिलकुल इसपश्ट निरने है 18 लाख आवास गरीबों को दिये गए हैं मैं आपको इस विशे पर भी बताता हूं इस विशे पर भी कह रहा हूं मानि 2016 की सूची इन दो सूचीओं के आधार पर पर प्रधान मंत्री आवास दिया जाता है एक अलग से सर्वेराज की सरकार ने कराया उनके अपने अलग पैमाने थे उनका अपना अलग डाटाबेस था अब यह कैसे हो सकता है कि वो सर्वें में वो जो राज सरकार का सर्वे है उसके माध्यम से प्रधान मंत्री आवास देजी आज़ाए अधर्णी अध्यक्ष मौदै जी, 2011 का सर्वे चल रहा है और उसके बाद सर्वे हुआ ही नहीं है, केंद्र सरकार ने सर्वे कराया ही नहीं है, 12-13 साल हो गए, उसके बाद पुरवर्ती सरकार ने मुख्यमंत्री आवास योजना के तहट उनको दिया, और मैं फोटोग्राप भी दिखा दूँगी अध्यक्ष मौदै जी, इसमें वो लोग है जो मुख्यमंत्री आवास योजना के तहट पहला राशी जो मिला है, उसमें लोग अपना घर बनाना शुरू कर चुके हैं, तो उन परिवारों, उन गरीब परिवारों का क्या होगा, जो शुरुआत कर चुके हैं, आपनी इसमें कहा कि उसको नहीं दिजोड़ा जाएगा, तो अगर नहीं जोड़ेंगे इतने लाखों करोड़ों परिवार उनका क्या होगा, वो गरीब लोग हैं, जिनको छाया नहीं है, धक्ष मोदे जी, बारिश में लोग तीन-चार परिवार एक साथ रहते हैं, जो लोग आवास को रुपते थे, आवा आवास की चिंता कर रहे हैं, लाखों करोड़ों परिवार की बात नहीं है भाई, यह आपके जो 36 गर्ड सरकार के द्वारा पिशलया कराया गया सर्वे है, उसके आधार पर जो आवास दिया जाना है, मैं आपसे बताना चाहता हूँ इसमें कि मारणिया मुख्यमंत्री जी ने पूर में ही घोशना कर दी है, कि जिनको पहला किस्त मुख्यमंत्री आवास के संदर्ब में दिया गया है, उनके आवास के पूरे किस्त उनको दिये जाएंगे, उसमें कोई भेद भाव नहीं किया जाएगा, ये निर्णय विष्टुदेव सर्जकार का पहले ही हो चुका है, मैं आपसे बताना चाहता हूँ, अदेक्ष मौदाइश्ट, आवास के संदर्ब में सर्वे 2011 में जो SECC डाटा का सर्वे हुआ था, वो सर्वे, उसके बाद एक और सर्वे हुआ है, वो 2016 का सर्वे कहलाता है, जिसके अंतरकरदान मंत्री आवास प्लस मिलता है, मैं आपसे बताना चाहता हूँ, मानिय अदेक्ष मौदाइश्ट, मानिय अदेक्ष मौदाइश्ट कि पूरे देश में, मानिय अदेक्ष मौदाइश्ट कि पूरे देश में, सिर्फ पश्चिम मंगाल और 36 गड़ में नहीं दिया जा सका, अन्य था पूरे देश में भी आवास प्लस दिया गया है, और इसके कारण विश्टुदेव जी की सरकार ने यह निरने किया है, कि 2011 की सर्वे सूची के आधार पर जितने लोग बचे हैं उनको, दूसरा आवास प्लस के जितने लोग बचे हैं, उनको इसके साथ हिसाथ जो मुक्रिमंत्री आवास के नाम से आप ने दिया था, 47,000 लोगों को, उनको और जिनको एक किस दे करके आपने लोग दिया था, उनको इन सारे लोगों को आवास दिया जाएगा, इनके पूरे किस दे जाएगी और इसमें जोड़ा जाएगा जो आपने गोष्ण ना किया है अभी नया क्या उसको पुराने में जोड़ा जाएगा हाँ हाँ बिल्कुल आपसे कह रहा हूँ आपसे नया जुड़ेगा कि नया आप देंगे अठारा लाग कि उसी में जोड़ेंगे आप अध्यक्ष मोदे जी हम अगर गाउं में जाते हैं पिछले बार जब आप यहां बैठे थे उस से में आप कितना अवास के लिए चिलाए जब आपको मौका दिया है जनता ने आपको मौका दिये तो आप उनके साथ जनता के साथ धोखादरी मत किजी आप उनको आवास दिल लियाए जिनको जरुरत है जो अभी सही आप एक छट की नीचे तिन चार परिवार रहते हैं इतना बचा दीजिए ठारला का आवास कब तक दे रहें इनको चरवान यह जो सर्वे हुआ है उस सर्वे में जिन लोगों को पहली बार जिनको शूर्न कमरे का मकान इस तरह का सर्वे में डाटा आया है उनको पहला किस दिया जा चुका है मैं फिर से कहता हूँ उदार है मारणी मुख्यमंत्री महोदय और उनने इस बात का निरने कर दिया है कि इनको पूरे किस दिये जाएंगे चया लिए बहुत अचा यह ना बता दिया जी दन्यवाद मुख्यमंत्री माननी जेक्ट मोदय जी से मैं जानना चाहताँ आपके माध्यम से उसके पास जो गड़ीब हैं सहीं में उनके पास बेगार हैं ऐसे लोगों के लिए क्या आप आवास देने की योजना बना रहें कि बना चुके हैं यह बताने कर दो आवास प्रधान मंत्री आवास दिया जाना या राजी की सरकार के द्वारा प्रवर्तित वो स्योजना के अंतरगत आवास दिया जाना ये सूची के आधार पर ही होता है जो सूची आभी उपलब्द है 2011 की सूची है 2016 की सूची है और राज सरकार के एक सर्वे हुआ था उसके आधार की सूची है इन तीनों की सूची के आधार पर आवाज दिया जा रहा है अठारा लाग से अधिक है प्रमोजी चलिए मान्य अध्धक्ष महुद है मैं मान्य मंत्री जिसे सम्मन्द में थोड़ी सी जानना चाहूंगा अभी उन्हों ने जवाब दिया जो मंत्री आवास की जो योजना है उसको भी चालू रखा जाएगा उसमें भी राजी दी जाए लेकिन अब आवास चालू हो गए है तो ये प्रधान मंत्री आवास में केंदर का पैसा आता है और राज्यांस पैसा मिलाता है अब ये प्रधान मंत्री आवास योजना जिसके लिए बानिय ने कहा कि 47,000 परिवार को देंगे तो क्या इसमें केंदरांस मिलेगा या केवल राज्या ने अपना हिस्ता देवाई से लिए वर्तमान इस्तिती के आधार पर चुकिया राज्या की प्रवर्तित योजना है अर्थात केंदर के तरब से इसमें कोई केंदरांस नहीं मिलने वाला है परन्तु जैसे केंदरे ने निरने किया है कि दो करोड नए आवास और पूरे देश में बनाये जाएंगे उसके लिए इस बात की कोशिश की जाएगी कि इस विसेह पर भी इसको प्रदान मंत्री आवास में जोड़ने जादाव जी और इसमें राज्या केंदर भी मिलने मैं आपके मार्जम से मानी मुख्यमंत्री महोद्या से अगरा चाहता हू कि सहरी विकास जो पठता है हमारे एक समसिय आ रही है जैसे पठटा पृता के नाम पे है और उनका नीधन हो गया पठतवा ने ट्रांसफर हो गया वो ट्रांसवर के लोगों को प्रदान मंत्री आवास या मुख्षेंट्री आवास की कोई प्रकार की फुर्दा नहीं मिल रहे है मानि मंत्र जी से मैं जर्ना चाहता हूं कि जीन का निधन हो गया जो पट्टा टांस्वर हो गया ओॉ जिनके न्य जो नाम आया हैं उनका नाम क्या हम जोड सकते हैं क्या आपसे में नियोदन करना चाहिता आवाज तो प्रधान मंत्री तो उसमें विश्थारीम भी आएगा है। जो क्राइटेरियर तैह है 2011 के सर्वें 2002 के सर्वें और उस सर्वे में राजे सरकार ने सारी बातनों का परिक्षन किया है और उसके बाज भी अगर एक प्रसचेश है तो इसकी चिंता भी मानने मैं मन्नी मंत्री जी से एक निवेदन करूँगा कि पूरे 36 गड़ में मैं भी पूरो में सरपंच रहा हूँ 2011 की सरवे सुची 2002 की सरवे सुची के अधार पे आवास योजना में सामील हुआ है लेकिन उस समय भी बहुत ऐसे परिवार है जो आज भी वह आवास सुची से वंचीत है मन्नी मंत्री जी से निवेदन करूँगा कि जो वास्चित्ता में जो पात्रता परिवार है उसको पुना आवास सुची में सामील करने के निवेदन करने है चलिए रूप बावना जी पूशिए इससे में आवास से संबनी थी एक जानकरी और एक प्रेशन भी है अभी जो गाउं में या जो तुलाब के किनारे जो निवासरत है उनको चूंकि पट्टा उनका नहीं बन पाता है तो हर तरीके से आवास से वंची थे तो कि आने वाले स साफी सालों से जो बसाहट है उनके आवास के विशे में आगे क्या संभावना ये बहुत मूल कोश्चन है अदेख्ष महदे तो मंत्री जी से यह पूशन चाहूंगे चलिए एक बार फिर बताएं तो क्या कहिए तलाब के उपर जो आवास बने हुए हैं क्या उनको भी कोई सर्वे सूची नहीं है जिसके आधार पर आवास दिया जाए आवास सिर्फ 2011 और 2016 की सर्वे सूची के आधार पर दिया जाता है और एक आवास प्लस है उसको पिश्श्चर कार भूल गई थी एक्छिली उस पर काम Ю नहीं हो पाया वो आवास प्लस कहते हैं उस में उसको उसके आधार बह 08 लाख लोगों को आवास मिला था आवास का काम पूरा हो जाता तो आवास प्लस शुरू होता परन्तु पूरे देश में फिर से बताना में चाहता हूं मार्निय अदिक्ष्मोद है कि सिर्फ 36 गड़ो पस्चिम्बगाल ऐसे राजी है जहां पर आवास का काम पूर्ण नहीं हुआ तो आवास प्लस प्रारम ही नहीं हो पाया तो 2016 क्या कोई सर्वे सूची है 2016 की सर्वे सूची के आधार पर आवास दिया जाना है ये इस पस्ट ही नहीं हो पाया है अभी विभाद की शर्चा में आप अपनी बात रखेंगे बहुत आउसर मिलेगा चलिए कर आप लाकर माननी मंत्रीजी कि मैं आपसे जानना चाहता हूं कि आपको विभाग बड़ा सक्ष को बिवाग है माननी मंत्री der कि आपक Alcohol भारी सक्षण में एक महन्य में आपने पूरे प्रदेश का सरवे कर वा दिया दोजार तेईस में तो ये मैं आप से ये जानना चाहता हूं ये सर्वे करवाने की एक मेहने में अत्यानक सर्वे करवाने की जरुवत क्यों पड़ी और सर्वे के रिपोर्ट के अधार पर जो अनुस अंसाय मिली उसमें आपने क्या-क्या निती कारिकरम स्विकार किये और सर ग्रिकेट के मैदान में सचिन तिंदुल कर आ जाए या सदन में मानिय अजय चंद्राकर्टी आ जाए एक जैसी पूर्जा और एक जैसा उत्साह लोगों में होता है मानिय महोदय के मानिय सद्सिक के इस पिसेपर की 2023 के सर्वे सूची एक ही साल में सरकार ने कैसे सर्वे कर लिया एक महिने में सरकार ने कैसे सर्वे कर लिया ये विभाग मूलता पूरवर्ती मंत्री आप ही रहे हैं आप ही के आधार शिला पर ये विभाग आगे बढ़ता है आपने ही जो प्रतिमान इस्थापित किये हैं उसको पार करना के लिए बहुत बढ़िया ठीक के लिए जरूर कह उन्हां कमरों के मकान है कच्चे कमरों वाले उन आवास के लिए भ Napoleon सत्यापन भी किया गया है और अनको स्विक्रिवत बिकिंजा जाहता हूं और आप ऐसा कान में किंदृत हो गए मैं यह पूछा है पार urrection के सर्वे में आपको सर्वे उसके लिए निर्धारित किया यदि मैं पूछोंगा कि सिर्फ आवास का तब आवास का विशाय आएगा अभी तो मैंने पूरे सर्वे के बारे में पूछा आपसे आवास तक अभी पहुंचा नहीं हूँ मैं मानिया देक्ष महुदए इसी विशे पर मैं आप से कह रहा था कि सर्वे हुआ है डाटा सामने आया है और उसका अंतिम् भ्होतिक सत्यापन ये होने के बाद उसकी स्विकारिता की बात आती है भ्होतिक सत्यापन उसमें से एक कॉर्शन का किया गया बाकी डाटा का भहुतिक सत्यापन नहीं किया गया और वो 47,90 ऐसे लोग थे जिनको चिन्हांकित करके जिनका सर्वे में आया था कि इनके पास एक भी कच्चा मकान रहने के लिए नहीं है उस पॉर्शन का सत्यापन करके उसको स्विकार करके और उस पर योजना बना करके काम किया गया है यह पूरी योजना के पूरा सर्वे होने के बाद मानी राजेश मुड़ जी सम्मानी अद्ध्यक्ष मोदे सबसे पहले तो आपके प्रती और विदान सभागे प्रती आबार व्यक्त करता हूं एक महत्वपुन विसे के उपर जो एक आज मेरा प्रस्थ लगा है विसे पुरे प्रदेश से जुड़ा हुआ हजारों नोजवान इसके चपेट में हैं और महादेव के नाम पर पुरे प्रदेश के अंदर एक गोरत धंदा चला और जिसके अंदर पुरे देश और प्रदेशिनी अंतरराश्टी इस्तर तक के लोग उसमें involvement है और जिसके अंदर एक बहुत बड़ी agency जाच कर रही है ED और जिसके अंदर कई लोग involvement है उनके बयान भी हो चुके हमारे उर्जावान उख्यमंत्री है वह भी युवा मोर्चे से आया है मैं भी युवा मोर्चे से आया हूँ वह भी जनता की लड़ाई लड़कर के आया है मैं भी जनता की लड़ाई लड़कर के आया हूँ तो यूवा में हिस्सा तो 60 जादा चल रहा है और इसलिए तो मैं वही लाया हूं तो सम्वेदन सील है एक ही विदान सभा से खाली भीलाई जीले से वेशाली नगर विदान सभा से 20 सज्जार बेरोजगार नोजवान इस महादेव 61 के अंदर इन्वाल्मेंट है यही नहीं जो दुबई में जाकर जिसका रेकेट चल रहा है उसका संचालन करने वाले कौन लोग है उसके पिज़े किन किन की भुमिका है मैं इस पर जिक प्रस्तों पे आता हूं सीधा यह सरकार के संग्यान में कब आया आपने 90 केस करीब दर्ज की है मैंने पूरी केस की स्टड़ी की है और मैं ऐसे ऐसे तथ्चिसे आपको आउगत कराऊंगा मानी मुक्यमंत्री जी आप कलप्रा नहीं कर सकते हैं मानी उप मुक्यमंत्री मोद है कि जो सरकार को जिनको सुरक्षा की जुम्मेदारी है जो सरकार व्यवस्ता के ताथ चलने के आवस्चक्ता है वो पास सार तक इस सरकार ने जो पुर्व सरकार थी गिरोबंदी के साथ योजनाबत तरीके से नहीं नहीं हायाम खोच करके इस प्रदेश के बेरोजगा नोजवानों को ठखने का काम और गलत काम में लगाने का काम किया आपने 90 केस दर्ज किये 90 केस पेसे आपने कितने लोगे खिलाब कारवाई की मैंने कारवाई जो पढ़ी है आपने सटा हेक्ट के तहत कह दिया कि उनके खिलाब जो धारा लगी थी वो थाने में बेलेबलती इसमें बेल दे दिया जिनके बयान हुए उन बयान के अधार पर करोड़ों का ट्रंजेक्शन बेंक से हुआ क्या किन किन अधिकारी बेंक के एक रमचारी या संकार में संग्यान में ले करके क्या काम किया यह इक उस्पेजिक परस्ट में रहा है मानिय अधिक्ष महुदे मानिय अधिक्ष महुदे मानिय सद्द सिकाई अपरस्ट सच-पुछ बहुत लाजमी है और उनकी चंता भी वाजिब है इस पूरे विशे पर जो उनकी विशेश चंता है कि बहुत सारे नौजवान जो भटके हुए हैं राह से जिनको अपने जीवन को आगे बढ़ाने की दिशा में काम करना था उन्होंने जाकर के इस महादेव सट्टा एप के जरिये इसमें फस करके अपनी बर्बादी का रास्ता चुन लिया मैं आपसे ये बाद बताना चाहता हूं आनिय दिक्ष महुद है कि इसमिसे पर कुल 90 FIR हुए हैं सन 2022 से इस पर FIR हो रहे हैं रायपुर में 36-36 प्रकरंट पंजीबद हैं दुर्ग में 23 प्रकरंट पंजीबद हैं बिलासपुर में 2 प्रकरंट पंजीबद हैं जांजगीर में 2 प्रकरंट पंजीबद हैं और सूरजपुर में भी 4 प्रकरंट पंजीबद हैं मानी महुदे इस पिसे पर महादयाव एप के संब्ध में ही विशेश रूप से 67 प्रकरण पंजी बद्ध हैं जिसमें 54 पर चालान पूटप हो गया है साथ ही साथ अन्य जो एप हैं उनके संदर में भी FIR हुए हैं और उस पर काम चल रहा है दुबई के संदर में मानिय अधिक्त मानिय जानना चाहा है कि दुबई में कुछ लोग हैं और उन्होंने ही इसको पूरा संचालित कर रखा है पूरा 36 गड़ जानता है और तो पूरा भारत ही जानता है इस पिसाय को कि दुबई में हमारे ही 36 गड़ के कुछ लोग हैं उन्होंने ही इसको संचालित कर रखा है तो सरकार के तरफ से क्या कारवाही हुई है मैं आपको धान दिलाना चाहता हूँ कि लुकाउट सरकुलर जारी हुआ है रेट कॉर्णर नोटिस भी इनके लिए जारी हुआ है प्रत्यरपन की कारवी चल रही है बैंक अकाउंट भी 507 हमारे हाँ आपको मैं बताना चाहूंगा कि राइपूर में बैंक अकाउंट फ्रीज होनी की प्रक्रिया में है उसमें से 121 फ्रीज हुए है और उसमें एक करोड़ 16,671,696 ये राशी भी फ्रीज हुई है इसके अलाबा और विभिन इस्थानों पर जैसे दुर्क में 436 बैंक अकाउंट सूरचपुर में 38 बैंक अकाउंट जांजगीर में 5 बैंक अकाउंट इनके भी फ्रीज होनी की प्रक्रिया जारी है इस विसे पर बाने अधिक्ष मोहदे कारवाहिया भी हुई है कुछ जो सरकारी भखमे के लोग थे उन पर जो बात आई थी उनके बारे में इसपस्ट जानकारी मिली थी enforcement डिरेक्टरेट की जाच के बाद जब उनको जेल में भेजा गया था विभाग के संदर में जब ये विशाय आया था तो उनको suspend किया गया है बरखास्त किया गया है तो अब भी जेल में है ये किया गया है और विशेश रूप से जो चर्चा का विशे है विबिन चर्चा का विशे है जिसके संदर में मानि सदस कह रहे थे उसके संदर में भी जैसे ही ये विशे अधिकारिक तोर पर या प्रमानिक्ता के साथ फरकार के विभाग के संग्यान में आएगा मैं उनको आश्वस्त करना चाहता हूँ वह भी युवा मोर्चा से हैं मैं भी युवा मोर्चा से हूँ जो आग उनके दिल में है वो आग मेरे दिल में है और मैं बिल्कुल उनके ये कहना चाहता हूँ कि ये पीर भी परवत्सी हो गई है और इसको निसंदेः पिघलनी चाहिए और इस हिमालाय से भी माने कोई गंगा निकलनी चाहिए सो पृतिशत जैसे ही विशाय सामने आएगा एक घंटा नहीं लगेगा विश्टुदेव सरकार को इस पर फैसला रिने में एक घंटे के अंदर करवा ही की जाएगा महादेव और गंगा का बहुत संबंध है गंगा जो निकलिये है महादेव के जवाब जब आप दे रहे हो तो उस गंगा के याद कियो हो मंत्री जी कुछ प्रस्थिश्ट करना चाहें माननी अद्यक्ष मोद है बहुत गंबीर प्रस्थ और मैं आप से समाच चाहता हूँ माननी मंत्री जी ने एक सामाने रूटिन में सरकारी प्रस्थिश्ट का सरकारी उत्तर दे दी मैं इस पर जब पूछा कि यह महादेव के उपर 90 केस आपने दर्ज किये उसमें बयान भी हुए एक बयान में आपको पढ़कर के सुना देता हूँ आपके थाने का जिसके अंदर महादेव के अंदर उस व्यक्ति ने बयान दिया उसका नाम रवी कांथ उसने एक बैयान में कहा कि फलाने फलाने में बेरूजगार था मैं घूम रहा था मेरा कहीं कुछ नहीं था मेरा एक दोस्त ने मुझे कहा कि चल भई तेरा एकाउंट खुला देता हूँ मैं उसके साथ चला गया मैंने बेंग में एकाउंट खुला लिया मेरे बेंक के एकाउंट में मेरा कोई पेसा कभी थाई नहीं, करोड़ रुपए का ट्रांजेक्शन हो गया, मैं बंद करने गया, जब पुलिस वाले पकड़े बात चीता ही तो मैं वाँ गया, जब मैं बेंक में गया तो फलाने फलाने का नाम लिया उसने, वो बार-बार रि पैसे हजारों प्रक्रण हैं क्या किसी बेक में अगर एक लाग दो लाग फांच लाग की लेंदेन होती है सामाने सब लोग जानते हैं बेंक वाला पूछता है क्या आपके एकॉर्णू पैसा लू के नहीं लू यह आपका पैसा है के नहीं है अगर वो करोडों की लेंदेन पुलिस वाले जा करके बेंक में पूछते हैं तो पिस संग्यान में आने का विसे कहां वस्ता है मानी अद्यच मोदे जब सासन के संग्यान में आ गया पुलिस भाग के संग्यान में आ गया आपने फाई आर्दर्श कर दी और बेंक में जा करके आप पूछताज कर रहे हैं वो बंक वाला को भंकार गवाह ऊसको पुलिसवालों के सामने अब प्रशन में आ जाईए है अम मुल प्रश्ट पर आएक पड़े यही तुमेरा कुछ नहीं आप ऐगर किया संध्यान में नहीं है तो पुलिसवाला कैसे उसके साथ में बेंक में गए या फिर आगे प्रस्तों रहे चोटी चोटी जो प्रावधान उपलब थे सारजोनिक द्वियूत अधिनियम 1866 के उसके अंतरगत ओनलाइन गेमिंग के लिए बेटिंग के लिए कोई प्रावधान नहीं था कालांतर में कुछ प्रावधान बनाये गए और उसमें एक साल से साथ साल तक की सजा है दसलाग तक का जुरबाना है उन प्रावधानों के आधार पर इस पर काम किया जा रहा है मैंने बताया कि 54 चालान पुटप हो गए है किसी के बयान के आधार पर किसी को फासी नहीं चढ़ाई जा सकती परन्तु इस आधार पर जाच की जो प्रक्रिया है वो जरूर जारी है मैं फिर से आपसे यह कहना चाहता हूं मानिस अधिसमोदे मानिस अधिसमोदे को यह मैं विश्वास दिलाना चाहता हूं कि पूरी ताकत के साथ पूरी ताकत के साथ इस पूरे विसे का जाच किया जाएगा कोई दल कोई और समाज किसी की भी परवाह किये बिना जो जो गुनहगार है उन सब को जेल की सलाकों के पीछे पहुचाया जाएगा निर्धारी जैसे ही होता है यह विसे प्रमानिकता के साथ कोई बात सामने आती है मैं फिर से कहता हूं मानिस विश्वदेव जी की सरकार है एक घंटे के अंदर का इरवाही होगी यह बहुत प्रदेश का महत्वपूर्ण प्रस्त में आप महत्वपूर्ण प्रस्त में बारा मिनट अके लिए प्रस्त करता हूं इस प्रदेश की जनता की और चोटा प्रस्त और कर ले यह नहां चोटा। आपने जो उत्तर दियो सरकार सामाने प्रस्त पूछे आप क्या प्रेले संग्यान में नहीं आया। जब संग्यान में नहीं प्रस्त पूछे। जब सरकार के संग्यान में नहीं है तो फिर पुलीस अधिकारी जा गए बैंकों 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 कैसे है और ये क्यों चीज़ दूसरा कितना करोड़ों रुपए का ट्रांजेक्शन उनके माधियम से बैंकों से हुआ जराया इस परश कर दें कि आगा प्रस्तों मैं बने वाले थे इन में से 221 करोड रुपए का ट्रांजेक्शन यहां तक हम पहुंचे हैं पता लगा है थर्ड पार्टी को भी इसमें इंगेज करने ही कोशिश कर रहे हैं कि हम एक एक अकाउंट को खंगाल कर ये जान पाए कि ये राशी इन खातों के माधियम से कहां जाती थी और उसके बाद फिर अगला ट्रांजेक्शन उसका कहां होता था ये राशी कैसे दुबई तक पहुंच जाती थी इस पूरी की जाच की जाच करवाई जा रही है मैं आपसे ये भी बताना चाहता हूं कि संग्यान कार्थ यही है जो बात बयान में आई है वो बयात कोर् में दिया हुआ है मैं आपको ये भी बताना चाहता हूं कि उनके संपत्ति के चिनहंकन की बात प्रारम हुई है उनके संपत्ति को चिनहंकित करके कुर्क करने की बात हम सामने ले करा रहे हैं मैं आपको ये भी बताना रहा हूं कि बड़ा चर्चित था पूरे 36 गड़ में क कि नागपूर से एक चार्टेट प्लेन दुबई तक गया है उन सारे बारातियों की सूची भी ले रही है हमारा विभाग और सरकार के माध्यम से मैं आपको बताना चाहता हूँ इसारी सुची हाद पहाने के बाद सबपर जाच होगा सबपर जाच करांज जाएगी कुछ नहीं चोड़ा जाएगा मानि अद्ध्यप्रसंग मोदे मनि ग्रहमंत्री की उपमुक्यमंत्री ग्रहमंत्र का उभाग हैं इननकी किसी भी बात के ऊपर में धो फूर परशंड क्या एक एसाई ने बयान दिया एडी को चंद्र बुसन वर्मा उसने किंकिं के नामों का उलेक किया और उन पर क्या कारवाई करेंगे इस बेजिक प्रस्त है ठीक जी मानिया दिक्षमोदे वो बयान जिसको एंफोर्स्मेंट डिरेक्टरिट ने लिया है और जो कोट में राइपुर के कोट में जमा है उस बयान का कोई अधिक्रित को इसकी कोई अधिक्रित जानकारी एंफोर्स्मेंट डिरेक्टरिट के द्वारा साशन को नहीं दिया गया है ये जानकारी आने के बाद अधिक्रित जानकारी आने के बाद प्रमानिकता उसमें है तुरंद करवा ही की जाएगी मैं बिल्कुल इस बात को कहता हूँ आपसे फिर मैं आपके संग्यान पे लायता हूँ विवाग फिर आपको गुम्रा कर रहा है तीन जनवरी को सासन को पत्र आच चुका तीन जन्वरी अगर तारीक नहीं है तो तारीक बता रहता हूँ एडी के त्वारा सासन को भेजा गया जब कोई संग्यान में नहीं लिया उत्तर नहीं दिया तो तीन तारीक को फिर वापस रिमाइंड आया अगर उसको बयान पुरे सुर्कियों में समाचाथ पत्र से ले करके सोशल मीडिया से ले करके आम जन्ता के बीच में चल रहा है मैं एक छोटा था उदारान देता हूँ अध्यक्रमोदे मानि उपक्यमंति जी एक छोटा था उदारान विबाग की गंबिर था कर मेरा एक परस्ता था और परस्ता रखनी पाया P.W.D. के खिलाफ में एक परस्ता मेरी एक सिकायत की किसी ने फ़रजी सिकायत और उस समरी मैं शम्हटा से कहा कि इसकी जाच कोई डिटार जट से करा लो तकाल मिक्यमंतुली ने लिखा तकाल ने समस के उस समय के लिए मूल्विशे में आगी है तो मूल्विशे यही है जानकार जानकारिका अगर तीन तारीक से लेके तीश तारीक तक áने के बात में भी किन अधिकारियों को बचाने का काम हो रहा है इसके पीशे पर बड़े लोग हैं इसकी जो उस समय के तार थे उसके अंदर नाम है किसी को 30 लाख रुपया महीना किसी को 50 लाख रुपया महीना किसी को एक करोर रुपया महीना यह में नहीं के रहा हूं पुरे त्वाद चाहिए पानी पॉरू जानकारी ली गई थी अन्तिम जो उन्से जानकारी प्राप्त हुई है वो पांच फरवरी की है कि इस विषय पर एंफोर्स्मेंट डिरेक्रेट से कोई अधिकरिज जानकारी प्राप्त नहीं हुई लेकिन आप के रहा है आपके पास एक जानकारी है मैं आप कहा ही ने तो मैं संदल के पटल पर रख दूँ कि इस तारीक को यह गया है तीन तारीक को कोड के अंदर जिस वकिल ने इस बात को आप मेसेज किया वो भी जानकारी है आप मंत्री जी को दे देंगे मैं तो यह दस्तावे जब आप कहा है तो अध्यक्ष मोदे मैं लगातार दो साल से इसके खिलाब में लड़ता रहा हूं ठीक मैं पुरे के पुरे कौन-कौन संचालन करता किस-किस की गैंक रूप में किसने किस-किस है कितने रूपेід लिये दी तिह कहां कहां किसके साथ विभेचना हुई किस दिन किस थाने के अंदर एफाई आर दर्ज हुई और एफाई आर होने के बाद में अभी तक एक भी एफाई आर तो हुई एक देश्मोदे विवेचना भी हुई लेकिन एक भी बड़ी मचली पकड़ में नहीं चलिए कोई जानकारी हो तो उपलब्द करा देंगे सेंजी आप एक सोटा प्रसंद कर लिए आप उपलब्द करा देंगे अद्यश्मोदो मेरा ये विवेदा ने इसकी जाद की गोश्टना करें चलिए कुछ कुछ घोश्टना करना है तो बताईए कोई मचली भी नहीं मगर मच भी हो तो भी पकड़े जाएंगे आप निश्टिती है वो यही है आपके पास कोई अत्रिक जानकारी है और आपसे कहना चाहता हूं कि एन्फोर्समेंट डिरेक्टरिट के जाच में वो अंतिम इस्थिती में हैं और इस इस्थिती में फिर एक प्रदेश को परमात करने का ठेका लेकर क्यों बेठे वहाँ जाकर प्रमात करने का ठेका लेकर क्यों बेठे ठीक राजेदी बहुत बढ़ा अगरे असर्ट याच होना चाहिए आप जो भी याच करें विदायक दल से करें जिस से भी करें इस प्रदेश में नजिल बनना चाहिए कि गिरोग बनकर के जनता को लूटने का जो काम करते हैं उनको सजा मिलना चाहिए यही मेरा अगरे इसके बाद ले लूँगा आपको इसके बाद शेन के बाद आपको मानिय अद्यश्मोद है निश्चितूप से आदर्णी मुनत जी मानिय सदस्य जी ने अपनी चिंता व्यक्त की भिलाई को खेल धानी और शिक्षा धानी के रूप में जाना जाता था अब ये महादेव ए ये मानिय अद्यश्मोद है कि युवाओं की चिंता इन्होंने की मेरे विधान सबर से 20,000 साधी की वह इसमें लिप्त हैं लेकिन इसके साथ साथ जो प्रसासनिक अदिकारी है जिनकी दुरुग जिले में पिछले 5 वर्षों में लगातार पोस्टिंग हुई है पुलिस प् चलके पर ठाने से छोड़ दिया गया इस पर सही रूप से किसी भी प्रकार क्यास्ता करवाई नहीं हुई और ततकालीन मुख्यमंति मानने जो भी थे उनका भी सन्वक्षन साथ था ये भी हमको देखने को मिला था तो इसलिए इसलिए मानने अद्यश्मोद है मानने वैक क को लेकर विशे शूप से जाज करने के आवशकता है जीन बरातियों के विशे पे माननी गिर मंतियों ने कहा कि जो बराती गयते उनकी लिस्टिंग होगी वो बराती की लिस्टिंग लगातार नेशनल लिउस पे दिया जा रहा है और भिलाई में खुले आम घुम रहे हैं उन बरातियों पे आज तक कोई कारवाई नहीं हुई है और ऐसे अटिसनल एस्पी जो जिले में पोस्टिंग होकर ऐसे एसपी ऐसे आईजी जिन्होंने पात साल खुद आईडी लेके लगातार महादेव आईडी का अपका संचालन किया है मैं मानिय अद्रिश महोदे आप कानून का राज होना चाहिए और कानून के नजर में कोई छोटा या बड़ा हर्गिस नहीं होना चाहिए विसे गिरिफतारी के संदर में उनके आकड़े को मैं दुरूस्त करूं कि यह 482 लोगों की गिरिफतारियां आज तक हुई है इस विसे पर दूसरा मसला है कि जिन अ कि बात है एक बार प्रमाणित होने के बाद मानने सदस्यों को इस विसे पर कारवाहियां होती दिखेंगी उनको चिंता करने की आवशक्ता नहीं होगी देक्ष्मोदे ये बात सच है कि महादयो सट्टा एप सरकार के समरक्षण के बगएर 36 गड़ में फल फूल नहीं सकता था बाकी तो तक्निकी पक्षाब बता रहे हैं आप पूछ रहे हैं मैं तो आप से ये कही मांग करना चाहता हूं ग्रीव बंत्री जी आप स्टेट प्लेन ले ले लिजिए सनिमार को चले जाएए उत्तर प्रदेश और योगी बाबा से पूछ के आजाओ ये बुर्ड लोजर जो खड़ा है ना जो जो इसमें फसे हैं दस पांच का बुर्ड लोजर में गिरवाओ और आओ तब थोड़ा खौप पैदा होगा एक इतना काइदा कानूं में आप चलोगे यहां तो बड़े-बड़े वकील आ जाते हैं वो क्या-क्या मलानी है और क्या-क्या इंग्वी सिंग्वी इंबल सिब्बल सबाज आते हैं आप कहां पुरोगे वो एक एक करोड फीस वालों के सामने में बुल्डोजर को मारो ड्राइबर को कुछ खिलाओ पिलाओ भेदो तोड़ ताड़ के आ जाए तब थोड़ा खौफ पैदा होगा खौफ का नाम पुलि उमेश पटेल जी की स्थार पे पूछ रहे हैं प्रस्ट क्रमंग दो मैं मानी अधेक्ष महोत है किसमें पूछ रहे हैं महादेव पर एक मिनिट रूम ने हमारे सदस्य राजे स्मुणाजी ने जो प्रस्ट न उठाय हैं पूरे प्रदेश में लाखों कड़ोरों लोग बर कारवाई होनी चाहिए कारवाई हूए नहीं और वास्तविक मैं कारवाई नहीं होगी तो यह सट्टा चलते रहेंगे चलते रहेंगे आज आज आपका भी प्रस्ण हैं बाकी को छोड़ीं लोग को पकारना वान्य Means G होनी ने आद्यक्ष महोत है पर तुछ लोगों को भविस चोपट करने काम क्या गया इसलिए मानी मंत्री जी मैं आप से कहना चाहता हूं कि अधि उनके भविष्ट को सुरक्षित रखना चाहते हैं और ये जो महादेव सट्टा जो खिलाने वाले जो घोम रहे हैं ऐसे लोगों को पर आप कारवाई नहीं करेंगे और उनको नहीं रोकेंगे तो आने वाला भविष्ट सहिवाओं का ठीक नहीं होगा इसलिए इसमे सब्सक्राइब करेंगे करके चलिए ज्वलंत विशा है माने वंसरी जिसे है याग्रह करूंगा जो पांट साल जो पोस्टिंग हुई है वहां पे इतने लिए दिकायों दूंकि जाज की जाए चलिए अद्धा की पांट साल दूंकिले में दिकी पोस इसमें 26 मिनिट हो तो कुछ नहीं वो उत्तर वोई है माने अद्ध्यक जी इस प्रदेश का सब्सक्राइब कर दिजए कि पांट साल कितनी पोस्टिंग हुई है उन अधिकायों दूंकि जाठ होगी केंद्रिय घ्रामंत्री तक इस पर चिंता व्यक्त कर चुके है माने अद्ध्यक जी और हम लोग लगाता है यह विसे इतना ही है कि उसमें जो भी यह समय बत ही गोश्ता करें क्या उनके खिलाब में कारवाई की जाएगी प्रदेल से जुड़ाओं के छोटा मोटा फैसला रही है अधिक जी अपनी सरद्वागे लिए जटा से गंगा निकली है तो निकल तो नीरही गंगा कही रुख गई या जिन वोद है कम देखाम इस मंदिल से अच्छा सब्सक्राइब करवाई होना चाहिए ठीक है जवाब देने खड़े हो गए मंत्री मंत्री जी खड़े हैं भाई कि दिदाएं आदे आपको लेकर हमारी साथा को बड़ा लागा या पुनाना पड़ेगा पास्ता जो दूर्टे पोर्सिंटी जिनकी वेशिकालों की उनकी चाहिए मैं आपसे ही कह रहा हूँ कि जाच केंदर की एजनसी कर रही है एंफोर्स्मेंट डिरेक्टेट कर रही है और उनका जाच अंतिम इस्थिती में है वो चालान पुटब कर चुके हैं अब प्रतिक्षा करने हैं एक बार उस चालान को देख ले जो आप चाहते हैं वो चालान प्रतिक्षा बयान अपने आप में कोड में दिया हूँ बयान माना जाता है अगर नहीं है तो विबाद किलियर कर ले धारा 164 के तहट जो बयान दिया गया है चंत्रभूसरंड ने और एक सुप्रीम कोड का फेसला जैयल एलिता जी कि उसमें आया है कि इसके अंदर वो पार्टी नहीं बन सकते और उनको 15 दिन में इस पर फेसला करना पड़ेगा सुप्रीम कोड का फेसला हो चुका है जब इतना सब कुछ साक्षोने के बाद में भी आप किनको पचाना चाहते हैं किसी के नहीं है ये किसी के नहीं है ध्यान दखना ये सिर्फ कुछ सिके सलाम करने वाले है जिन जिन को आप पचाना चाहरे हो वो किसी के नहीं है वो ये अपने उपर डंडा चलाए है वो ये आसुगेस पे के है वो ही फढ़ी केस बनाया है और वो ही आपको लिखतर के दे रहे हैं कुछ नहीं होना है महादेव की जटा से गंगा निकलने चाहिए और आपने काई ये दर्द मेरा नहीं है ये दर्द आपका भी है इस पर कोई ने कोई फेसला होना चाहिए ये उमीड़ा आपसा है मोड़जी जेन अताब दीत इन जर्वेकर ही चिंता जhan कराँ चले दो मही दाहता इस पर मंत्री जी कुछ कह रहा है संभी रग El Marni Adhak आपको पड़िए पार्थ जो दो जो आखरी लाइंग पूल लिजी इस बाद जो जो इसे बाद बैटि जो आखरी लाइंग गोड़िए सब के संग्यान में इस बात को लाना चाहता हूं कि एडी के प्रिस्ट नोट जो एन्फोर्स्मेंट डिरेक्टेट के विबसाइट पर रिलीज होता है उसमें बहुत सारे नाम है और उनके लिए अधिकरित जानकारी हमको एडी उपलब्द करा दे ये इसके लिए हमने प्रक्रिया भी प्रारम कर दी आप थोड़ी प्रतिक्षा कर लें वो होगा जो आपके मन में है यह गोश्टा करता हूं महिने बर में दो महिने बर बस राजेटी होगे चलिए संगीता जी आदर्णियद धक्षमोदय जी मुख्यमंत्री आवास योजना के तहत हिद्ग्राहियों को रधान मंत्री आवास योजना ग्रामीन में नहीं जोड़ा गया तो मैं यह मेरा पहला कोश्चन है अद्धक्षमोदय जी मंद्री जी से कि ऐसे परिवार जिनका नाम 2011 की सुची में छुट गया था जिनको मकान दिलाने के लिए पुरवर्ती सरकार ने मुख्यमंत्री आवास योजना के लिए सर्वे कराया था तो आदर्णी अद्धक्षमोदय जी उत्तर में आया है कि अवास योजना को मुख्यमंत्री आवास योजना को प्रधान मंत्री आवास योजना में नहीं जोड़ा जाएगा के तधा आवास प्रदाइक किये जाने का नीड़नै लिया गया है तो मैं अध्यक्ष महौदे Schmidt मंत्री महौदे जी से पूछना चाहती हूं कि अगर नीड़नय लिया गया है तो यह नीड़नाрь कब तक प्रभावशाली होगा और कब से लागू होगा कुछ माब दंड होगा या बदला हुआ वो भी आप बताएंगे मानिय अधिक्ष महोदे यह बड़ा ही मार्मिक प्रस्ण है और मानिय सदसी के इस चंता का मैं हर्दय से स्वागत करता हूँ अभिनंदन करता हूँ ऐसा ही मार्मिक प्रस्ण एक बार पुरवर्ती सरकार के मानिय मंत्री टीए सेंद्योजी के हरदय में भी उठा था जब आठ लाक आवास के लिए उन्हें बार-बार प्रयास किये परतू आवावास नहीं मिल पाया था और नहीं मिल पाने के कारण उन्हें उस पद्द से त्याग भी दिख पद्द को छोड़ भी दिया था विभाग उन्हें छोड़ दिया था आज फिर से ये विशे है प्रधान मंतरी आवास के संदर में विश्टुदेव जी की पालन हारी सरकार है और उस सरकार का बिलकुल इ अठारा लाख हावास गरीबों को दिये गए हैं मैं आपको इस मिसे पर भी बताता हूं इस मिसे पर भी कह रहा हूं मानी से दिसमोद है इसमें मानी अद्द्द जी यह जो सर्वे कराया गया था 2011 की सूची और 2016 की सूची इन दो सूचीयों के आधार पर प्रधान मंतरी आवास दिया जाता है एक अलग से सर्वे राजी की सरकार में कराया उनके अपने अलग पैमाने थे उनका अपना अलग डाटाबेस था अब यह कैसे हो सकता है कि वो सर् अध्यक्ष मौदैजी 2011 का सर्वे चल रहा है और उसके बाद सर्वे हुआ ही नहीं है केंद्र सरकार ने सर्वे कराया ही नहीं है 12-13 साल हो गया उसके बाद पुरवर्ती सरकार ने मुख्यमंत्री आवास योजना के तहत उनको दिया और मैं फोटोग्राप भी दिखा अध्यक्ष मौदैजी इसमें वो लोग है जो मुख्यमंत्री आवास योजना के तहर पहला राशी जो मिला है उसमें लोग अपना घर बनाना शुरू कर चुके हैं तो उन परिवारों उन गरीब परिवारों का क्या होगा जो शुरूआत कर चुके हैं आपनी इसमें कहा कि उसको नहीं जोड़ा जाएगा तो अगर नहीं जोड़ेंगे इतने लाखों करोड़ों परिवार उनका क्या होगा वो गरीब लोग हैं जिनको छाया नहीं है धक्ष मोदेजी बारिश में लोग तीन चार परिवार एक साथ रहते हैं जो लोग आवास को उपते थे आवा आवास की चिंता कर रहे हैं लाखों करोड़ों परिवार की बात नहीं है भाई ये आपके जो 36 गर्ड़ सरकार के द्वारा पिछल्या कराया गया सर्वे है उसके आधार पर जो आवास दिया जाना है वो लगबग 47,000 आवास मैं आपसे बताना चाहता हूं इसमें कि मारणिया मुख्यमंत्री जी ने पूर में ही घोशना कर दी है कि जिनको पहला किस्त मुख्यमंत्री आवास के संदर्व में दिया गया है उनके आवास के पूरे किस्त उनको दिये जाएंगे उसमें कोई भेद भाव नहीं किया जाएगा ये निर्णय विष्टुदेव सर्जकार का पहले ही हो चुका है आप बताना चाहता हूं अदेक्ष मुख्यमंत्री आवास के संदर्व में सर्वे 2011 में जो सर्वे उसके बाद एक और सर्वे हुआ है वो 2016 का सर्वे कहलाता है जिसके अंतर गज़ परदान मंत्री आवास प्लस मिलता है मैं आपसे बताना चाहता हूं मानी अदेक्ष मुख्यमंत्री पूरे देश में ज़िए नहीं होग दो सर्वे हैं भाई पहले पता कर लीजे मैं आपसे बोल रहा हूं तो कुछ गलत नहीं कह रहा हूं 2016 में ये सर्वे आया है जिसके आधार पर अधार पर अधार प्लस पूरे देश में सिर्फ पस्चिम मंगाल और 36 गड़ में नहीं दिया जा सका अन्यथा पूरे देश में भी आवाज प्लस दिया गया है और इसके कारण विश्टोदेव जी की सरकार निया निर्ड़े किया है कि 2011 की सर्वे सुची के आधार पर जितने लोग बचे हैं उनको दूसरा आवाज प्लस के जितने लोग बचे हैं उनको इसके साथ हिसाथ जो मुख्यमंत्री आवास के नाम से आपने दिया था सहितालिश जार लोगों को उनको और जिनको एक किस्ट दे करके आपने रोक दिया था उनको इन सारे लोगों को आवास दिया जाएगा इनके पूरी किस्ट दे जाएगी जो आपने भोशना किया है अभी नया क्या उसको पुराने में जोड़ा जाएगा हाँ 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 बिल्कुल आप से कह रहा हूँ आपसे नया जुड़ेगा कि नया आप देंगे अठारा लाग कि उसी में जोड़ेंगे आप अध्यक्ष मोदे जी हम अगर गाउं में जाते हैं पिछले बार जब आप यहां बैठे थे उससे में आप कितना अवास के लिए चिलाए जब आपको मौका दिया है जनता ने आपको मौका दिये तो आप उनके साथ जनता के साथ धोखादरी मत किजी आप उनको आवास दिल लियाए जिनको जरुरत है जो अभी सही आप एक छर्ट की नीचे तिन चर्ट परिवार रहते हैं इतना बचा दीजिए ठारला का आवास कब तक दे रहे हैं चलिए पोशना किजी जो मुख्यमंत्री आवास यूटना है उसको प्रधान मंत्री से जोड़ने का आप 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 सुनिए जरा मेरी बात भई इस विजह पर ऐसा है ये जो ये जो सर्वे हुआ है उस सर्वे में जिन लोगों को पहली बार जिनको शून्य कमरे का मकान इस तरह का स दुका है मैं फिर से कहता हूँ उदार है माननी मुख्यमंत्री महोदय और उन्हें इस बात का निरणय कर दिया है कि इनको पूरे किस दिये जाएंगे चेलिए बहुत अच्छा मोले जी उन्नुलाल मोले जी जो फुलाना जो पेंडिंग है इनको एक एक किष्ट मिले उनको माननी मंत्री जी ने कहा और आवास प्लस बोला वो टोटल कितने होते हैं माननी मंत्री जी से मैं जानना चाहता हूँ आपके माध्यम से उसके पास जो गरीब हैं उनके पास बेगार है ऐसे लोगों के लिए क्या आप आवास देने की योजना बना रहे कि बना चुके हैं य जो सूचियां भी उपलब्द है 2011 की सूची है 2016 की सूची है और राज सरकार के एक सर्वे हुआ था उसके आधार की सूची है इन तीनों की सूची के आधार पर आवाज दिया जा रहा है टोटल टोटल अठारा लाग से अधिक है प्रमोजी चलिए मान्य अध्धक्ष महुद है मैं मान्य मंत्री जिसे सम्मन में थोड़ी से जानना चाहूंगा अभी उन्हों ने जवाब दिया जो मंत्री आवास की जो योजना है उसको भी चालू रखा जाएगा उसमें भी राज चालू हो गए हैं तो यह प्रधान मंत्री आवास में केंदर का पैसा आता है और राजियांस पैसा मिलाता है अब यह प्रधान मुखमंत्री आवास योजना जिसके लिए बानिय ने कहा कि 47,000 परिवार को देंगे तो क्या इसमें केंद्रांस मिलेगा या केवल राज नहीं अपना हिस्ता देवाई से लिए इस बात की कोशिश की जाएगी कि इस विशह पर भी इसको प्रधान मंत्री आवास में जोड़ पर इसमें राज्या के नहीं मिलने वाला है परन्तु जैसे केंद्रे ने निरने किया है कि दो करोड नए आवास और पूरे देश में बनाये जा चाहता हूँ कि सहरी विकास जो पट्टा है हमारे एक समस्य आ रही है जैसे पट्टा पिता के नाम पे है और उनका नीधन हो गया पट्टा बाने ट्रांस्वर हो गया ओड़ ट्रांस्वर के लोगों को अप्रधान मंत्री आवास या मुख यंद्रे आवास की कोई प्रकार करना चाहता हूं मैं अनुभव की आधार पर इसमी से मानिया दिख्ष्मोद्य है दोसरा एक और निवेदन है अधिक्ष्मोद्य है पहले प्रस्न का जवावाद है जी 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 अवाज तो प्रधान मंत्री तो उसमें भिश्थरिम भी आएगा चलिए शत्री जी प लिस्ट जे है ए लिस्ट में ग्राउंड लेबल में जाया ले जो पात्र हिद्ग रही हैं ओ मला आवास के सिविधा नहीं मिले हैं और जेन मला मिले हैं एक एक घाव ने जो तीन-तीन बार मिल चुके हैं तो एकरबद का जो criteria ते है 2011 के सर्वे और 2002 के सर्वे ओमें कुछ परिवर्थन किया जा सकतным मोहदय से मैं जानना चाहा था 2011 की सर्वे सूची और 2016 की सर्वे सूची के बाद एक और सर्वे सूची बनि और उस सर्वे सूची में राजे सरकार ने सारी बातनों का परिक्षन किया है और उसके बाद भी अगर हिर्दय में यह प्रस्ट शेष है तो इसकी चिंता भी मानने में पर वाकाई में हिद्ग्राही आगर चुमिधा नहीं मिला थे लेकिन उस समय भी बहुत अईसे परिवार है जो आज भी वह आवास सुची से वंचीत है मन्नी मंत्री जी से निवेदन करूँगा कि जो वास्टिता में जो पातरता परिवार है उसको पुना आवास सुची में सामिल करने की निवेदन करने के लिए रुप बावनाजी जुजनाय बनेगी कि जो तुलाब के किनारे जे काफी सालों से जो बसाहट है उनके आवास के विशे में आगे क्या संभावना ये बहुत मूल कोशन है अद्धिक्ष महुदे तो मंत्री जी से यह पूछना चाहूंगे चलिए एक बार फिर बताएं तो प्रहा कहें तुलाब के उपर जो आवास बने हुए हैं क्या उनको भी पट्टे आवास दिया जा सकता है उनकी कई पिढ़िया नहीं कर चुकी 40-50 सालों से वही पर निवास चाली की पट्टे का और आवास का उनका प्रफधान नहीं है अभी जी मानिया दिक्ष महुदे मानी सदिस ने पहले जो प्रश्न किया था 2002 की कोई सर्वेcej सूची नहीं है जिसके आधार पर आवास दिया जाए आवास सिर्फ 2011 और 2016 की सर्वेश सूची के आधार पर दिया जाता है और एक अवास प्लस है उसको पिश्छी सरकार भूल गई थी एक्चली उसके आधार पर भी आठ लाख लोगों को आवास मिलना था आवास का काम पूरा हो जाता तो आवास प्लस प्लस शुरू होता परांतु पूरे देश में फिर से बताना में चाहता हूं मानिया दिक्ष्मोद है कि सिर्फ 36 गड़ो पस्चिम बगाल ऐसे राजी है जहां पर आवास का काम पूर्ण नहीं हुआ तो आवास प्लस प्रारम ही नहीं हो पाया तो 2016 क्या कोई सर्वे सूची है 2016 की सर्वे सूची के अधार पर आवास दिया जाना है ये इस पस्ठी नहीं हो पाया है चलिए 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 बहुत प्रस्चों हो गए अभी विभाग की चर्चा में आप अपनी बात रखेंगे बहुत आउसर मिलेगा चलिए आप अप माननी मंत्री जी डिया आपसे जानना चाहता हूं कि आपका विभाग बड़ा सक्षम विभाग अका मंठी जी है आपको विभाग भारी शक्षम है एक महीने में आपने पूरे प्रदेस सर्वे करवा दिया 2023 में तो यह मैं आप आप से ये जानना चाहता हूं ये सर्वे करवाने की एक महने में चानक सर्वे करवाने की जरुवत क्यों पड़ी और सर्वे के रिपोर्ट के आधार पर जो अनुशंसाय मिली उसमें आपने क्या-क्या निती कारिकरम स्विकार किये और सर्वे के रिपोर्ट को सरकार ने क्या स्विकार कर लिया मानिय अधिक्ष महुदे ग्रिकेट के मैदान में सचिन तिंदुल कर आ जाए या सदन में मानिय अज़चंद्राकर्ची आ जाए एक जैसी पूर्जा और एक जैसा उत्साह लोगों में होता है मानिय ये फास्ट बॉलर है बेटी मानिय महोदः के मानिय अधिस के इसपिसे पर की 2023 के सरवे सूची एक ही साल में सरकार ने कैसे सरवे कर लिया ये विभाग मूलता पूरवर्ती मंतरी आप ही रहे हैं आप ही कियाधार शिला पर ये विभाग आगे बढ़ता है आपने ही जो प्रतिमान इस्थापित किये हैं उसको पार करना चाहता हूँ कि यह जो सर्वे हुआ है इस सर्वे के आधार पर इसका फिर से भोतिक परिक्षण नहीं हुआ है परन्तु इसमें जो शून्य कमरों के मकान हैं कच्चे कमरों वाले उन आवाज के लिए भौतिक सत्यापन भी किया गया है और उनको स्वीकृत भी किया गया है मैं आपको जरूर बताना चाहता हूँ आप सिर्फ मकान में केंद्रित हो गए मैंने ये पूछा है कि एक महिने के सर्वे में आपको सर्वे की जो जो रिपोर्ट मिली है उसके आधार उस सर्वे रिपोर्ट को क्या आपने स्विकार कर लिया और उस आधार पर आपने क्या नीती कारिकरम बनाए आपने लिखा है उस मानिया देख्ष मौदय, इसी विसे पर मैं आप से कह रहा था कि सर्वे हुआ है, डाटा सामने आया है, और उसका अंतिम भौतिक सत्यापन, ये होने के बाद उसकी स्विकारिता की बात आती है, भौतिक सत्यापन उसमें से एक पॉर्शन का किया गया, बाकी डाटा का भौति प्रश्य मकान रहने के लिए नहीं है उस पूर्शन का सत्यापन करके उसको स्विकार करके और उस पर योजना बना करके काम किया गया है कि यह पूरी योजना के पूरा सर्वे होने के बाद मानी राजेश मुड़त जी सम्मानी अद्ध्यक्ष मोदे सबसे पहले तो आपके प्रती और विदान सभाय के प्रती आबार व्यक्त करता हूं एक महत्वण विसे के उपर जो एक आज मेरा प्रस्ण लगा है विसे पूरे प्रदेश से जुड़ा हुआ है हजारों नोजवान इसके चपेट में हैं और महादेव के नाम पर पूरे प्रदेश के अंदर एक गोरत धंदा चला और जिसके अंदर पूरे देश और प्रदेश नहीं अंतर राष्टी इस्तर तक के लोग उसमें इन्वाल्मेंट है और जिसके अंदर एक बहुत बड़ी एजन्सी जाज कर रही है इडी और जिसके अंदर कई लोग इन्वाल्मेंट है उनके बयान भी हो चुके हमारे उर्जावान मुख्यमंत्री है वह भी युवा मोर्चे से आया है मैं भी युवा मोर्चे से आया हूँ वह भी जनता की लड़ाई लड़कर क्या आया है मैं भी जनता की लड़ाई लड़कर क्या आया हूँ तो यूवा में हिस्सा तो 60 जादा चल रहा है और इसलिए तो मैं वही लाया हूं जो सम्वेदन सील है एक ही विदान सभा से खाली भीलाई जीले से वेशाली नगर विदान सभा से 20 सज्जार बेरुदगार नोजवान इस महादेव 60 एक के अंदर इंवालमेंट है यही नहीं जो दुबई में जाकर जिसका रेकेट चल रहा है उसका संचारन करने वाले कौन लोग है उसके पिज़े किनकिन की भुमिका है मैं इस पर जित प्रस्तों पर आता हूं सीधा यह सरकार के संग्यान में कब आया आपने 90 केस करीब दर्ज की है मैंने पूरी केस की स्टड़ी की है और मैं ऐसे ऐसे तथ्थ्य से आपको अउगत कराऊंगा मानी मुख्यमंत्री जी आप कलप्रा नहीं कर सकते हैं मानी उप मुख्यमंत्री मोद है कि जो सरकार को जिनको सुरक्षा के जुम्मेदारी है जो सरकार व्यवस्ता के ताथ चलने के आवस्चक्ता है वो पास सार तक इस सरकार ने जो पुर्व सरकार थी गिरोबंदी के साथ योजनाबत तरीके से ने ने हायाम खोच करके इस प्रदेश के बेरोजगा नोजवान को ठगने का काम और गलत काम में लगाने का काम किया आपने 90 केस दर्ज किये 90 केस पेसे आपने कितने लोगे खिलाब कारवाई की मैंने कारवाई जो पड़ी है आपने 60 हेक्ट के तहत कह दिया क्यों उनके खिलाब जो धारा लगी थी वह ठाने में बेलेबलती इसमें बेलते दिया जिनके बयान हुए उन बयान के अधार करोणों गा ट्रांजेक्शन बेंक से हुआ क्या किनकिन अधिकारी बेंक के रमचारी या संकार में संग्यान में ले करके क्या काम किया यह इस पे जिक प्रस तुमे रहा है माने देक्ष महुदे, माने सदसिकाई अप्रश्ट सच्पुछ बहुत लाजमी है और उनकी चंता भी वाजिब है इस पूरे विशे पर जो उनकी विशेश चंता है कि बहुत सारे नौजवान जो भटके हुए हैं राह से जिनको अपने जीवन को आगे बढ़ाने की दिशा में काम करना था उन्होंने जाकर के इस महादेव सट्टा एप के जरिये इसमें फस करके अपनी बरबादी का रास्ता चुन लिया मैं आपसे ये बाद बताना चाहता हूं आनिय दिक्ष महुद है कि इसमिसे पर कुल 90 एफाईयार हुए हैं सन 2022 से इस पर एफाईयार हो रहे हैं प्राइपुर में 36-36 प्रकरंट पंजी बद्ध हैं दुर्ग में 23 प्रकरंट पंजी बद्ध हैं बिलासपुर में 2 प्रकरंट पंजी बद्ध हैं जांजगीर में 2 प्रकरंट पंजी बद्ध हैं और सूरजपुर में भी 4 प्रकरंट पंजी बद्ध हैं मानी मौदे इस पि महादयव एप के संब्ध में ही विशेज रूप से 67 प्रकंट पंजीबध हैं जिसमें 54 पर चालान पूट अप हो गया है साथ ही साथ अन्य जो एप हैं उनके संदर में भी FIR हुए हैं और उस पर काम चल रहा है दुबई के संदर में मानिय अधिक्त मानिय जानना चाहा है कि दुबई में कुछ लोग हैं और उन्होंने ही इसको पूरा संचालित कर रखा है पूरा 36 गड़ जानता है और तो पूरा भारत ही जानता है इस पिसाय को कि दुबई में हमारे ही 36 गड़ के कुछ लोग है उन्होंने ही इसको संचालित कर रखा है तो सरकार के तरफ से क्या कारवाही हुई है मैं आपको धान देलाना चाहता हूँ कि लुकाउट सिर्कुलर ज के लिए जारी हुआ है प्रत्यरपन की कारवी चल रही है बैंक अकाउंट भी 507 हमारे हाँ आपको मैं बताना चाहूँगा कि रायपूर में बैंक अकाउंट फ्रीज होनी की प्रक्रिया में है उसमें से 121 फ्रीज हुए है और उसमें एक करोड 16,17690 ये राशी भी काउंगीर में पांच बैंक अकाउंट इनके भी फ्रीज होनी की प्रक्रिया जारी है इस विसे पर बानियाधिक्ष मोदे कारवाहिया भी हुई है कुछ जो सरकारी भखमे के लोग थे उन पर जो बात आई थी उनके बारे में इस पस्ट जानकारी मिली थी एन्फोस्मेंट डिरेक्टरेट की जाच के बाद जब उनको जेल में भेजा गया था विभाग के संदर में विभाग के ध्यान में जब ये विसे आया था तो उनको सस्पेंट किया गया है बरखास्त किया गया है तो अब भी जेल में है ये किया गया है और विशेश रूप से जो चर्चा का बिपिनी चर्चा का बिशे है जिसके संदर में मानि सदस कह着 हूँ उसके संदर में भी जैसे ही ये विशे अधिकारिक तोर पर या प्रमानिकता के साथ फरकार के विभाग के संग्यान में आएगा मैं उनको आश्वस्त करना चाहता हूँ वह भी युवा मोर्चा से हैं मैं भी युवा मोर्चा से हूँ जो आग उनके दिल में है वो आग मेरे दिल में है और मैं बिल्कुल उनके ये कहना चाहता हूँ कि ये पीर भी परवत्सी हो गई है और इसको निसंदेः पिघलनी चाहिए और इस हिमालाय से भी बाने कोई गंगा निकलनी चाहिए सो प्रतिशत जैसे ही विशाय सामने आएगा एक घंटा नहीं लगेगा विश्चुदेव सरकार को इस पर फैसला रिने में एक घंटे के अंदर करवा ही की जाएगा महादेव और गंगा का बहुत संबंध है गंगा जो निकलिये है महादेव के जवाब जब आप दे रहे हो तो उस गंगा के याद कियो हो मंत्री जी कुछ प्रस्थिश्च करना चाहिए माननी अद्यक्ष मोद है बहुत गंबीर प्रस्थ और मैं आपसे समाच चाहता हूँ माननी मंत्री जी ने एक सामाने रूटिन में सरकारी प्रस्थिश्च का सरकारी उत्तर दे दी मैं स्पेजिक पूछा कि ये महादे एप के उपर 90 केस आपने दर्ज किये उसमें बयान भी हुए एक बयान मैं आपको पड़कर के सुना देता हूँ आपके ठाने का जिसके अंदर महादे एप के अंदर उस व्यक्ति ने बयान दिया उसका नाम रवी कांथ उसने एक बयान में कहा कि फलाने फलाने में बेरुजगार था मैं घूम रहा था मेरा कहीं कुछ नहीं था मेरा एक दोस्त ने मुझे कहा कि चल भई तेरे एकाउंट खुला देता मैं उसके साथ चला गया मैंने बेंक में एकाउंट खुला लिया मेरे बेंक के एकाउंट में मेरा कोई पैसा कभी था ही नहीं करोड़ो रुपे का ट्रांजेक्शन हो गया मैं बंद करने गया तो मेरे को धंकाया जब पुलिस वाले पकड़े बात चीता ही तो मैं वहा गया जब में बेंक में गया तो फलाने फलाने का नाम लिया उसने वो वारदा रिक्वेस्ट कर रहा है कि मेरा एकाउन नहीं है मेरे एकाउन में कैसे लिंदिन हो जा रही है उसके बात में भी वो किसी के खिलाब कोई कारवाई नहीं हुई यह एक नहीं है ऐसे जारो प्रक्रण हैं क्या किसी बेक में अगर एक लाग दो लाग पांच लाग की लेंदेन होती है सामाने सब लोग जानते हैं बेंक वाला पूछता है कि आपके एक और पैसा लू के नहीं लू यह आपका पैसा है कि नहीं है अगर वो करोडों की लेंदेन हुई और आपके संग्यान में आए और पुलिस वाले जाकर के बेंक में पूछते हैं पिर संग्यान में आने का विश्य कहां वाता है मानी अद्धिच मोदे जब सासन के संग्यान में आगया अप पुम्याद ने पूस्था प्रस्ट में आ जाएगे अब मुल्प प्रस्ट पर आईगे तो मेरा पूछ न है आप कह रहें कि अगर संग्यान में नहीं है तो पुलिस वाला कैसे उसके साथ में बेंक में गए अफिर आगे प्रस्ट हो रहें चोटी चोटी जो प्रावधान उपलब थे सारजोनिक द्वियूत अधिनियम 1867 के उसके अंतरगत ऑनलाइन गेमिंग के लिए बेटिंग के लिए कोई प्रावधान नहीं था कालांतर में कुछ प्रावधान बनाए गए और उसमें एक साल से साथ साल तक की सजा है दसलाग तक का जुर्बाना है उन प्रावधानों के आधार पर इस पर काम किया जा रहा है मैंने बताया कि 54 चालान पुटप हो गए है किसी के बयान के आधार पर किसी को फासी नहीं चड़ाई जा सकती परन्तु इस आधार पर जाच की जो प्रक्रिया है वो जरूर जारी है मैं फिर से आप से ये कहना चाहता हूँ मानिस अधिस महुदे मानिस अधिक जी मानिस अधिस को ये मैं विश्वास दिलाना चाहता हूँ कि पूरी ताकत के साथ इस पूरे विसे का जाच किया जाएगा कोई दल, कोई और समाज किसी की भी परवाह किये बिना जो जो गुनहगार हैं उन सब को जेल की सलाकों के पीछे पहुँचाया जाएगा निर्धारी जैसे ही होता है ये विसे प्रमानिक्ता के साथ कोई बात सामने आती है मैं फिर से कहता हूँ मानने विश्टुदेव जी की सरकार है एक घंटे के अंदर कैरवाही होगी तोप संध्यान में में आया जब संध्यान में नहीं आया तो बयां कैसे हुआ सीधा सीधा प्रस्ट जब सरकार के संग्यान में नहीं है तो फिर पुलीस अधिकारी जा करें बैंकों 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 कैसे है और ये क्यों चीज़ दूसरा कितना करोड़ों रुपए का ट्रांजेक्शन उनके माधियम से बैंकों से हुआ जरा यहां इस परस्ट कर दें आगा प्रस्टों मैं पूछूँ माध देखी बस धन्यवाद लिए एक जो बिसे अभी सामने है जिसकी जानकारी हाथ में है मैं आपको ज़रूर उपलब्द कराता हूँ कि पांत सो सावत अकाउंट जो राइपुर के जान पाए कि ये राशी इन खातों के माध्यम से कहां जाती थी और उसके बाद फिर अगला ट्रांजिक्शन उसका कहां होता था ये राशी कैसे दुबई तक पहुँच जाती थी इस पूरी की जाच की जाच करवाई जा रही है मैं आपसे ये भी बताना चाहता हूँ कि संग्यानकार्थ यही है जो बात बयान में आई है वो बयात कोर्ट के सामने रखी गई है अभी कोर्ट को भी फैसला करना होगा कोर्ट का कोई फैसला आ जाए उस पर बात कर लेंगे मैं आपसे और एक बात बताना चाहता हूँ कि विभाग ने तो आगे बढ़ करके लोगों की फरारी होने का आविदन कोट में दिया हुआ है मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि उनके संपत्ति के चिनहंगन की बात प्रारम हुई है उनके संपत्ति को चिनहंकित करके कुर्क करने की बात हम सामने ले करा रहे हैं मैं आपको ये भी बताना रहा हूँ कि बड़ा चर्चित था पूरे 36 गड़ में कि नागपूर से एक चार्टेट प्लेन दुबई तक गया है उन सारे बारातियों की सूची भी ले रही है हमारा विभाग और सरकार के माध्यम से मैं आपको बताना चाहता हूँ ये साथी सुची हाथ प्याने के बाद सब पर जाच होगा सब पर जाच कराई जाएगी कुछ नहीं छोड़ा जाएगा मानी अध्यक्ष मोदे मानी उप ग्रहमंत्री की उप मुख्यमंत्री ग्रहमंत्री का विभाग है उनकी किसी भी बात के उपर में को तो पूरा 100% विश्वास है लेकिन जो नुमाइंदे लोग पेठे है जो पूरे काकस के इंदन इन्वाल्मेंट है उनी के माध्यम से प्रस्तों का उत्तर है क्या एक एसाई ने बयान दिया एडी को चंद्र बुसन वर्मा उसने किंकिं के नामों का उलेक किया और उन पर क्या कारवाई करेंगे इस बैसिक प्रस्त फिर मैं आपके संग्यान पर लायता हूँ आपको गुम्रा कर रहा है तीन जन्वरी को सासन को पत्र आच चुका तीस तारीक को फिर रिमाइंडर आच चुका तीन जन्वरी अगर तारीक नहीं है तो तारीक पता रहता हूँ इडी के त्वारा सासन को भेजा गया जब कोई संग्यान में नहीं लिया उत्तर नहीं दिया तो तीस तारीक को फिर वापस रिमाइंड आया अगर उसको बयान पुरे सुर्क्यों में समाचापत्र से लेकर के सोशल मीडिया से लेकर के आँप जंता के बीच में चल रहा है मैं एक छोटा था उदारान देता हूं अध्यक्रमोदे मानि उपक्यमंति जी एक छोटा था उदारान विबाग की गंबिर था कल मेरा एक प्रस्ता था और प्रस्ता लग नी पाया प्रस्तो मेरी एक सिकायत की किसी ने फड़ी सिकायत और उस समय मैं प्रस्ता से कहा कि इसकी जाच कोई डिटार जट से करा लो ततकाल मुक्यमंत्री ने लिखना ततकाल इन समाच की उस समय के मुक्यमंत्री F.I.R. दर्ज की जाए और योडबली को केस गया जिसके कोई तख्त है नहीं है जिसकी कोई जानकार है नहीं है एक आत्मी नहीं आफ़ेदिन दिया और योडिवली इतना सक्री हो गया और तकार उसकी विवेशना के लिए डिपार्टमेंट के अंदर आ गया तो मुल्वी से यही अध्यक्ष मोदे के अगर तीन तारीक से लेके तीस तारीक तक आने के बात में भी किन अध्यकारियों को बचाने का काम हो रहा है इसके पीशे उस समय के तार थे उसके अंदर नाम है किसी को तीस लाख रुप्या महीना किसी को पचास लाख रुप्या महीना किसी को एक करोर रुप्या महीना यह मैं नहीं के रहा हूं पुरे समाचार पत्र से और सुर्कियों में छपा है तो क्या सरकार सेम विवेशना के रुप में क् करके क्या इसकी जाच नहीं कर सकती आज तक यह जोग्णु ने इसके पर जाच क्यों नहीं की क्या ए सरकार इसके इसको CBI को देगी क्योंकि इसके दार उत्रेश तक जुड़े वे तेच्षमोद है और दूद का दूद पानी का पानी का पानी वहला चाहिए यह वेरागर है ठीक धन्यवाद सामारे प्रश्व àsण विभाग से इस विसरे पर पूरी जानकारे लिए थी अन्तिम जो उनसे जानकारी प्राप्थ हुई है वह पाँच फरबरी की है कि इस विसरे पर enforcement डिरिकर oops कोई अधिकरिट जानकारी प्राप्थ नहीं हुई प्रदेश का सबसे बड़ा स्केंडल केस का मामला अन्य विशे आव रहेंगे लेकिन आप के रहा आपके पास एक गरत जानकारी है आप कहा ही ने तो मैं संदल के पटल पर रख दूँ आप जिस तारीक को यह गया है तीन तारीक को पोड के अंदर जिस वकिल ने इस बात को मे प्रियानकारी है आप मंत्री जी को दे देंगे मैं तो यह दस्ता में जिद्धू आपका यह द्यक्ष मोदे में लगातार दो साल से इसके खिलाब में लड़ता रहा हूं ठीक मैं पुरे के पुरे कौन-कौन संचालन करता किस किस की गैंग के रूप में किस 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 है कितने रुपँर लिये कहाय काकिसकेसाथ विविचना हुई चेस दिन किस थाने के अंदर फायर दर्ज हुई और अब होने के बात में अभी तक एक बी ए फायर तो हुई एक झेश्मोदे विविचना भी हुई लेकिन एक भी बड़ी मचली पकड़ में नहीं कोई जानकारी हो तो उपलब्द करा देंगे सेंड जी आप एक सोड़ा प्रसंद कर लिए आप उपलब्द करा देंगे अधिश्मदो मेरा यह नहीं वेदा ने इसकी जाद की गोश्टना करें चलिए कुछ गोश्टना क करना है तो बताईए मैं आप से यह कहना चाहता हूं कोई मचली भी नहीं मगर मच भी हो हाँ तो भी पकड़े जाएंगे आपने बाइद बड़ी है चलिए तक की जो इस्थिती है वो यही है आपके पास कोई अत्रिक जानकारी है और आपसे कहना चाहता हूं कि एन्फॉर् आगराफ फिर इस पर है दच्छ मोद है आप के रहाज किया हो सकतर वही तो अधिकारी वहाँ बेठें जिनकों पर आरों पर जाज करेगा कौन सही अभए पोतवाद को डर किसका जिनके खिलाव में आरों पुर्यों प्रदेश को परमाद करने का ठेका लेकर क्यों बेठें व आप जो भी जाज करें विदायक दल से करें जिस से भी करें इस प्रदेश में रजिल बना चाहिए कि गिलों बनकर के जंता को लूटने का जो काम करते हैं उनको सजा मिलना चाहिए यही मेरा अग्राइद धन्यवाद इसके बाद ले लूँगा आपको इसके बाद सेन के बाद आपको मानिय अद्यश महुद है निश्य तूप से आदर्णी मुनत जी मानिय सदस्य जी ने अपनी चिंता वेक्त की भिलाई को खेल धानी और शिक्षा धानी के रूप में जाना जाता था अब यह महादेव एफ मेरे विधान सबर से 20,000 साधी की हुआ इसमें लिफ्थ हैं लेगिन इसके साथ सा जो प्रसासनिक अदिकारी है जिनकी दुरुग जिले में पिछले 5 वर्षों में लगातार पोस्टिंग हुई है पुलिस प्रसासन के लोगों के पास खुद के पास आईटी है लोगों के प प्रकार के आस तक करवाई नहीं हुई और ततकालीन मुख्यमंति मानने जो भी थे उनका भी संवक्षन साथ था ये भी हमको देखने को मिला था तो इसलिए इसलिए मानने अद्धेश महुद है माद्धेव एक को लेखे विशे शुप से जाच करने क्या वशकता है जीन ब बराती गयते उनकी लिस्टिंग होगी वो बराती की लिस्टिंग लगाता है नेशनल लिउस पे दिया जा रहा है और भिलाई में खुले आम घूम रहे हैं उन बरातियों पे आज तक कोई कारवाई नहीं हुई है और ऐसे अटिसनल स्पी जो जिले में पोस्टिंग होकर ऐ क्योंकि अभी तक छोटे लोगों पे कारवाई की गई है दन्यवाद एक हाँ इसके बाद आप माने दक्ष महदे माने सदस की चंता वाजिब है कानून कराज होना चाहिए और कानून के नजर में कोई छोटा या बड़ा हर्गिस नहीं होना चाहिए विसे गरिफतारी के सं संदर्प में चर्चा है एडी के चलान के संदर्प में ले ले या सोशल मीडिया पर या मीडिया पर प्रचलित सारे विसियों को ले करके जो बात चल रही है प्रमाणिक्ता की बात है एक बार प्रमाणित होने के बाद मानने सदस्यों को इस विसे पर कारवाहिया होती सरकार के समरक्षन के बगएर 36 गड़ में फल फूल नहीं सकता था बाकी तो तक्निकी पक्षाब बता रहे हैं आप पूछ रहे हैं मैं तो आप से यह कही मांग करना चाहता हूं ग्रीब अंतरी जी आप स्टेट प्लेन ले ले लिजिए सनिवार को चले जाएए उत्तर प्रद में आप चलोगे यहां तो बड़े-बड़े वकील आ जाते हैं वो क्या-क्या मलानी है और क्या-क्या इंग्वी सिंग्वी इबल सिंप्बल सब आ जाते हैं आप कहां पूरोगे वेक एक करोड़ फीस वालों के सामने में बुल्डोजर को मारो ड्राइबर को कुछ खिलाओ पिलाओ भेंदो तोड़ ताड़ के आजा है तब थोड़ा खौफ पैदा होगा चले बहुत अच्छा खौफ का नाम पुलिस है जब पैदा करी दर्व अपरादियों में तरिके के घर में पुलिस नहीं खड़ी होती है धन्यवाद और यह तीन सो जो पकड़ाएं हो पूछ रहे हैं नहीं कर पूछ लेता हैं उमेड पटेल के पूछ रहे हैं प्रस्तिक रमग दो मैं मैं देख्वाल यहाप नमर बाद मी आएगा मानी अधर्ष महोत किसमें पूछ रहे हैं महाध्यों नहीं हमारे सदस्य राजेस मुड़त जी ने जो प्रश्ड उठाय है है पूरे प्रदेश में लाखों कड़ोरों लोग बरबाद हुए हैं और उनको जो स्था देने वाले हैं आज भी मस तेहां घुम रहे हैं लेकिन जो विवेचना जो वाई जिनके उपर कारवाई होनी चाहिए कारवाई हुए नहीं और वास्तविक में ये कारवाई नहीं होगे तो ये सट्टा चलते रहेंगे एप चलते रहेंगे आज आपका भी प्रस्था है और इसने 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 पर कारवाई होनी चाहिए और वानने अद्यक्ष महुद है उत्तर नहीं आया है उसमें लोगों को भवी से चोपट करने का काम किया गया है इसलिए माननी मंत्र जी मैं आप से कहना चाहता हूं कि यदि उनके भवी से को सुरक्षीत रखना चाहते हैं और ये जो महादेव सट्टा जो खिलाने वाले जो घूम रहे हैं ऐसे लोगों को पर आप कारवाई नहीं करे करेंगे और उनको नहीं रोकेंगे तो आने वाला भवी स्विवाओं का ठीक नहीं होगा इसलिए इस पर तत्काल कारवाई की खोशना करनी चाहिए माननी मंत्री जी का जो बयान आया मुझे अपरियाप्त लगता हूं यह विशाई जितना गंभीर है को कमिट्मेंट सरकार सी और से आना चाहिए कि इसको हम समय बद्ध ढंग से इतने दिन में निराकरित करेंगे करके चलिए ज्वलंत विशा है मैं माननी मंत्री जी से 26 मिनिट हो गए चलिए अगला प्रस्टाने जी जी आप 26 मिनिट हो गए बिल्कुल से मैं थूँ आप से ले ले ने ने कलपा है ले ने तो कुछी नहीं वह उत्तर वही है मानी अद्यक जी इस प्रदेश का सब्सक्राइब कर दीजिए कि पांस सब्सक्राइब कोई है उना सब्सक्राइब करें क्या उनके खिलाब में कारवाइक की जाएगी मानी अद्यक जी इस प्रदेश से जुड़ावा के छोटा मोटा फैसला नहीं है अद्यक जी अपनी सब्सक्राइब गोस्ता करें ना अदरी वैशानी जगर में पांस देला चला लिए वाला युवाक मान तो निरेई घंगा करें रुक गई है अद्यक है जवाब देने खड़े होगा मंतुरी मंतुरी जी खड़े हैं भाई कि निदाएं ना देव एक को लेकर हमारी सब्सक्राइब को बड़ा लागा या पुनाना पड़ेगा पांस दाज़े पूर्शिक्ति जिनकी वेश्कालों की उनकी चांच होनी चाहिए कि या मन्तरी जी कुछ बोल रहा है उसकर दूसरे कुछ कुछ मैं आप से ही कह रहा हूं कि जाच केंद्र की एजन्सी कर रही है एंफोर्समेंट डिरेक्टेट कर रही है और उनका जाच अंतिम इस्थिती में है वो चालान पूट अप कर चुके हैं अब प्रतिक्षा करने एक बार उचलान को देख लें जो आप चाहते हैं वो चलान में है मानियूग्रम मंत्री जी 164 के बयान के तहत ED गा बयान अपने आप में कोड में दिया हुआ बयान माना जाता है अगर नहीं है तो विबाद किलियर कर लें धारा 164 के तहत जो बयान दिया गया है चंत्रभूसरंड ने और एक सुप्रीम कोड का फेसला जैय लेलिता जी के उसमें आया है कि इसके अंदर वो पार्टी नहीं बन सकते और उनको 15 दिन में इस पर फेसला करना पड़ेगा जब इतना सब कुछ साक्षोने के बात में भी आप किनको पचाना चाहते हैं किसी के नहीं है ये किसी के नहीं है ध्यान रखना ये सिर्फ कुड़ी के सलाम करने वाले हैं जिन जिन को आप बचाना चाहरे हो वो किसी के नहीं है वो यह अपने उपर डंडा चलाएं वो यह आतुगेश पेके हैं वो फड़ी केस बनाये हैं और वो यह आपको लिख करके दे रहे हैं कुछ नहीं होना है महादेव की जटा से गंगा निकलने चाहिए और आपने का यह अधर्द मेरा नहीं है अधर्द आपका भी है इस पर कोई नहीं कोई फेसला होना चाहिए यह उमिर ना मोड़ा जी जेन अताब दीत इन जर्वेकर ही चिंता जानकरा चलिए ने इस पर मंत्री जी कुछ कह रहा है सुनिता जी मानि अध्य जी आगे बढ़ गे जी प्लीज निवार्डे कुछ कह रहा है मंत्री मोन है प्लीज अदर्द कुछ कह रह नहीं कोद काम है कंगी प्लीज शेयां कोई इस बिलीज आञेव बड़ार जी की फिर्वेकरने बैटिए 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 चले दो आखरी लाइं मोड लीजिए इस बात को लाना चाहता हूं कि थोड़ी प्रतिक्षा कर लें वो होगा जो आपके मन में है यह गोश्टा करता हूं महिने बर में दो महिने बर में बस राजे जी होगे चलिए शंगीता जी आदर्णियत धक्षमोदय जी मुख्यमंत्री आवास योजना के तहत हिद्गराहियों को प्रधान मंत्री आवास योजना ग्रामीन में नहीं जोड़ा गया तो मैं यह मेरा पहला कोश्चन है धक्षमोदय जी मंद्री जी से कि ऐसे परिवार जिनका नाम 2011 की सुची में छुट गया था जिनको मकान दिलाने के लिए पुरवर्ती सरकार ने मुख्यमंत्री आवास योजना के लिए सर्वे कराया था तो आदर्णी अध्यक्षमोदय जी उत्तर में आया है कि अवास योजना को मुख्यमंत्री आवास योजना को प्रधान मंत्री आवास योजना में नहीं जोड़ा जाएगा के तहट आवास प्रदाएक किये जा ने कर नेमल लिया गया है तो मैं अध्यक्ष महुद्ध जी मंत्री महुद्ध जी से पुछना चाहती हूं कि अगर नेमल लिया गया है तो ये नेने कब तक प्रभावशालि होगा और कब से लागू होगा कुछ माब आप दंड होगा यह बदला हुओ वो भी आप बताएंगे। पाया था और नहीं मिल पाने के कारण उन्हें उस प्त से त्याग भी दे, प्त से को छोड़ भी दिया था, विभाग उन्ले छोड़ दिया था, आज फिर से यह विसे है, प्रदान मंत्री आवास के संदर बें, बिश्टुदेव जी की पालनहारी सरकार है और उस सरकार का बिलकुल इसपश्ट निर्णय है 18 लाख हावास गरीबों को दिये गए हैं मैं आपको इस मिसे पर भी बताता हूं इस मिसे पर भी कह रहा हूं मानिसे दिसमोदे इसमें मानियाद्र जी ये जो सर्वे कराया गया थ था 2011 की सूची और 2016 की सूची इन दो सूचियों के आधार पर प्रधानमंत्री आवास दिया जाता है एक अलग से सर्वे राजी की सरकार ने कराया उनकी अपने अलग पैमाने थे उनका अपना अलग डाटाबेस था अब ये कैसे हो सकता है कि वो सर्वे में वो जो राजी सर ही नहीं है केंद्र सरकार ने सर्वे कराया ही नहीं है 12-13 साल हो गया उसके बाद पुरवर्ती सरकार ने मुख्यमंत्री आवास योजना के तहत उनको दिया और मैं फोटोग्राप भी दिखा दूंगी अध्यक्ष मौदै जी इसमें वो लोग है जो मुख्यमंत्री आवास पहला राशी जो मिला है उसमें लोग अपना घर बनाना शुरू कर चुके हैं तो उन परिवारों उन गरीब परिवारों का क्या होगा जो शुरूआत कर चुके हैं आपनी इसमें कहा कि उसको नहीं दिजोडा जाएगा तो अगर नहीं जोडेंगे इतने लाखों करोडों क्या होगा वो गरीब लोग हैं जिनको छाया नहीं है धेक्ष मोदेजी बारीश में लोग तीन चार परिवार एक साथ रहते हैं जो लोग आवास को उपते थे आवावास की चिंता कर रहे हैं लाखों करोड़ों परिवार की बात नहीं है भाई यह आपके जो 36 सरकार के द्व मैं आपसे बताना चाहता हूं इसमें कि मारणिया मुख्यमंत्री जी ने पूर्व में ही घोशना कर दी है कि जिनको पहला किस्त मुख्यमंत्री आवास के संदर्व में दिया गया है उनके आवास के पूरे किस्त उनको दिये जाएंगे उसमें कोई भेदभाव नहीं किया करने चाहता हूं कि आवास के संदर्व में सर्वे 2011 में जो सी सी डाटा हुआ का सर्वे हुआ था वह सर्वे उसके बाद एक और सर्वे हुआ है वह 2016 का सर्वे कहलाता है जिसके अंतरकेट परदान मंत्री आवास प्लस मिलता है मैं आप से बताना मानि अधिक्स मौत है कि पूरे देश में अधिक्स महुदेजी सर्वे कहीं पर नहीं हुआ है दो सर्वे है बहृ पहले पता कर लिजे मैं आप से बोल रहा हूं तो कुछ गलत नहीं कहरा हूँ 2016 में यह सर्वे आया है जिसके आधार पर अबास प्लस पूरे देश में सिर्फ पस्चिम मंगाल और 36 गड़ में नहीं दिया जा सका अन्यता पूरे देश में भी आवास प्लस दिया गया है और इसके कारण विष्टुदेव जी की सरकार ने यह निरने किया है कि 2011 की सर्वे सूची के आधार पर जितने लोग बचे हैं उनको दूसरा आवास प्लस के जितने लोग बचे हैं उनको इसके साथ हिसाथ जो मुख्यमंत्री आवास के नाम से आपने दिया था सैतालिश जार लोगों को उनक इन सारे लोगों को आवास दिया जाएगा इनके पूरे किस दे जाएगी और इसमें जोड़ा जाएगा जो आपने घोशना किया है अभी नया क्या उसको पुराने में जोड़ा जाएगा हाँ हाँ बिल्कुल आप से कह रहा हूं आपसे नहीं नया जुड़ेगा कि नया अध्यक्ष मोदे जी हम अगर गाउं में जाते हैं पिछले बार जब आप यहां बैठे थे उससे में आप कितना अवास के लिए चिलाए जब आपको मौका दिया है जनता ने आपको मौका दिये तो आप उनके साथ जनता के साथ धोखादरी मत किजी आप उनको आवास दिल लियाए जिनको जरुरत है जो अभी आप एक छर्ट के नीचे परिवार रहते हैं इतना बचा दीजिए ठारला को आवास कब तक दे रहे हैं आप पोशना किजिए जो मुख्यमंत्री आवास यूदना है उसको प्रधान मंत्री से जोड़ने का आप आप उसकी सुनिए जरा मेरी बात भई इस इस विजह पर ऐसा है ये जो ये जो सर्वे हुआ है उस सर्वे में जिन लोगों को पहली बार जिनको शून्य कमरे का मकान इस तरह का सर्वे में डाटा आया है उनको पहला किस दिया जा चुका है मैं फिर से कहता हूँ उदार है मारणी मुख्यमंत्री महोदय और उन्हेंने इस बात का निरणय कर दिया है कि इनको पूरे किस दिये जाएंगे देख्ष महोदय जो प्रस्तीन होगे इनको एक एक किस्त मिले उनको दिया जाएगा बता दिया ना बता दिया जी धन्यवाद्ध महोदय माननी अद्रेक्ट महोदय 2011 के सर्वेलिस 2016 के माननी मंत्री जी ने कहा और आवास प्लस बोला वो टोटल कितने होते हैं माननी मंत्री जी से मैं जानना चाहता हूं आपके माध्यम से उसके पास जो गरीब हैं सही में उनके पास बेगार है ऐसे लोगों के लिए क्या आप आवास प्रधान मंत्री आवास दिया जाना या राजी की सरकार के द्वारा प्रवर्तित वो इस योजना के अंतरगत आवास दिया जाना ये सूची के आधार पर ही होता है जो सूची आभी उपलब्द है 2011 की सूची है 2016 की सूची है और राजी सरकार के एक सर्वे हुआ था उसके अधार के सूची है इन तीनों के सूची के अधार पर आवाज दिया जा रहा है अठारा लाग से अधिक है प्रमोजी चलिए मानिय अध्धक्ष महुद है मैं मानिय मंतरी जिसे सम्मन में थोड़ी सी जानना चाहूंगा अभी उन्हों ने जवाब दिया जो मुखमंतरी आवास की जो योजना है उसको भी चालू रखा जाएगा उसमें भी राजी दी जाएगी पहले जो हमारा प्रधान मंतरी आवास योजना पे जो कारे होता था जिनको पांच वर्सों में सामने वालों ने रोका कोई आवास बनने नहीं दिया लेकिन अब आवास चालू हो गए है तो ये प्रधान मंतरी आवास में केंदर का पैसा आता है और राजी आवास पैसा मिलाता है अब ये प्रधान मंतरी आवास योजना जिसके लिए पानियाग ने कहा कि 47,000 परिवार को देंगे तो क्या इसमें केंदरांस मिलेगा या केवल राजी नहीं अपना हिस्ता देगा इसके लिए चाहता हूं कि सहरी विकास जो पट्टा है हमारे एक समस्या आ रही है जैसे पट्टा पृता के नाम पे है और उनका निधन हो गया पट्टा वालेवाने ट्रांसवर हो गया वो ट्रांसफर के लोगों को प्रधान मंत्री आवास या मुख्यंत्री आवास की कोई प्रकार की शुद्धा नहीं मिल रही है, मानी मंत्री जी से मैं जनना चाहता हूँ, कि जीन का निधन हो गया, जो पट्टा टांस्वर हो गया, वो जिनके नए जो नाम आया है, उनका नाम कि हम जोड सकते हैं, क्या, आपसे मैं निवेदन करना चाहता हूँ मैं अनुभाव के आधार पर इस विशेक मानिय अधिक्ष मोदे दूसरा एक और निवेदन है अधिक्ष मोदे पहले प्रेशन का जवावाज है जी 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 वही दो बोल रहे हैं आवास तो प्रधान मंत्री तो उसमें विश्थरीम भी आएगा चले शेत्री जी पूछिए मन्या जैक्ष महद है मंत्री महद है से उपमो के मंत्री महद है से मुर विशेस निवेदन है कि जब ये सर्वेवाला लिस्ट जे है ये लिस्ट में ग्राउन लेबल में जाय ले जो पात्र हिद ग्राही है वो मन्ला आवास के सिविधान नहीं मिले है और जेन मन्ला मिले है एक एक गाउने दो दो तिन तीन बार मिल चुके है तो एकरबर का जो क्राइटेरियर तै है 2011 के सर्वे और 2002 के सर्वे वो में कुछ परिवर्तन किया जा सकते महदय से मैं जानना चाहा था 2011 की सर्वे सूची और 2016 की सर्वे सूची के बाद एक और सर्वे सूची बनी मानिया देक्ष महदय और उस सर्वे सुची में राजे सरकार ने सारी बातनों का परिक्षन किया है और उसके बाद भी अगर हर्दय में ये प्रस्ट शेश है तो इसकी चिंता भी मानने भी नहीं दो है अवास उची से वंचीत है माननी मंत्री जी से निवेधन करूँगा कि जो वास्टिता में जो पात्रता परिवार है उसको पुना अवास उचीत है बहुत मूल कोशन है अवास दिया जा सकता है अवास प्लस है उसको पिष्टी से नहीं है जिसकी आधार पर आवास दिया जाए आवास सिर्फ तोजार ग्यारा और दोजार सोला की सर्वेश उची क्याधार पर दिया जाता है और एक अवास प्लस है उसको पिष्टी सरकार भूल गई थी एक्चली उसके आधार पर भी आठ लाख लोगों को आवास मिलना था आवास का काम पूरा हो जाता तो आवास प्लस शुरू होता परन्तु पूरे देश में फिर से बताना में चाहता हूं मार्निय अद्रिक्ष मौद है कि सिर्फ 36 गड़ और पस्चिम बगाल ऐसे राजी है जहां पर आवास का काम पूर्ण नहीं हुआ तो आवास प्लस प्रारम ही नहीं हो पाया तो 2016 क्या कोई सर्वे सूची है 2016 की सर्वे सूची क्या अधार पर आवास दिया जाना है यह इस पस्ठी नहीं हो पाया है चलिए आज़े चर्द्राकर यह इप्राप्ष मौद है बहुत पस्ठी हो गया है अभी विभाग की चर्चा में आप अपनी बात रखेंगे बहुत आउसर मिलेगा चलिए करता है मानी मंतरी जी मिया आप से जानना चाहता हूं कि आपका विभाग बड़ा सक्षम विभाग है sympathशी मैरे मंतरी जी आपको भारी सक्षमें एक महने में आपने पूरे प्रदेश का सर्वे करवा दियाρι 2.23 में कि तो यह मैं कि से सर्वे कर करवाने की एक मेहने में चानक सर्वे करवाने की जरुवत क्यों पड़ी और सर्वे के रिपोर्ट के अधार पर जो अनुस अंसाएं मिली उसमें आपने क्या-क्या निती कारिक्रम स्विकार किये और सर्वे के रिपोर्ट को सरकार ने क्या स्विकार कर लिया मानिय अधिक्ष महुदै क्रिकट के मैदान में सचिन तिन्दुल कर आ जाए या सदन में मानिय अज़ चंद्राकर्ची आ जाए एक जैसी पूर्जा और एक जैसा उत्साह लोगों में होता है मानिय हैim यह फास्ट बॉलर है माने महोदे के माने हसेति के इस पिसे पर कि 2023 के सर्वे सूची एक ही साल में सरकार ने कैसे सर्वे कर लिया ये विभाग मूलता पूरवरती मंतरी आप ही रहे हैं आप ही किया धार सिला पर ये विभाग आगे बढ़ता है आप नहीं जो परतिमान इस्थापित किये हैं उसको पार करना चाहता हूँ कि यह जो सर्वे हुआ है इस सर्वे के आधार पर इसका फिर से भोतिक प्रिक्षन नहीं हुआ है परन्तु इसमें जो शून्य कमरों के मकान हैं कच्चे कमरों वाले उन आवास के लिए भोतिक सत्यापन भी किया गया है और उनको स्वीकृत भी किया गया है मैं आपको ज़रूर बताना चाहता हूँ और उताधार पर आपने क्या नीती कारिकरम बनाएं आपने लिखा है उसमें और क्या बजट उसके लिए निर्धारित किया यदि मैं पूछोंगा कि सिर्फ आवास का तब आवास का विशाय आएगा भी तो मैंने पूरे सर्वे के बारे में पूछा आपसे आवास तक अभी पहुचा नहीं हूँ मैं मानिया देक्ष महुदै इसी विशे पर मैं आपसे कह रहा था कि सर्वे हुआ है डाटा सामने आया है और उसका अंतिम भौतिक सत्यापन ये होने के बाद उसकी स्विकारिता की बात आती है भौतिक सत्यापन उसमें से एक पोर्शन का किया गया बाकी डाटा का भौतिक सत्यापन नहीं किया गया और वो 47,90 ऐसे लोग थे जिनको चिन्हांकित करके जिनका सर्वे में आया था कि इनके पास एक भी कच्चा मकान रहने के लिए नहीं है उस पोर्शन का सत्यापन करके उसको स्विकार करके और उस पर योजना बना करके काम किया गया है ये पूरी योजना के पूरा सर्वे होने के बाद मानी राजेश मुड़त जी सम्मानी अध्यक्ष मोदे सबसे पहले तो आपके प्रती और विदान सवागे प्रती आबार व्यक्त करता हूँ एक महत्पुन विसे के उपर जो एक आज मेरा प्रस्न लगा है विसे पुरे प्रदेश से जुड़ा हुआ है हजारों नोजवान इसके चपेट में हैं और महादेव के नाम पर पुरे प्रदेश के अंदर एक गोरत धंदा चला जिसके अंदर पुरे देश और प्रदेशिनी अंतर राष्टी इस्तर तक के लोग उसमें involvement है और जिसके अंदर एक बहुत बड़ी एजनसी जाच कर रही है ED और जिसके अंदर कई लोग involvement है उनके बयान भी हो छुके हमारे उर्जावान मुख्यमंत्री है वह भी युवा मोर्चे से आया है, मैं भी युवा मोर्चे से आया हूँ वह भी जनता की लड़ाई लड़कर क्या आया है, मैं भी जनता की लड़ाई लड़कर क्या आया हूँ तो युवा में हिस्सा तो 60 जादा चल रहा है और इसलिए तो मैं इस से वही लाया हूं जो सम्वेदन सील है एक ही विदान सभा से खाली भीलाई जीले से वेसाली नगर विदान सभा से 20 सज्जार बेरोजगार नोजवान इस महादेव 61 के अंदर इन्वालमेंट है यही नहीं जो दूबई में जाकर जिसका रेकेट चल र आ है उसका संचालन करने वाले कौन लोग है उसके पिजे किन किन की भुमिका है मैं इस पर जित प्रस्तों पे आता हूं सीधा यह सरकार के संग्यान में कब आया आपने 90 केस करीब दर्ज की है मैंने पूरी केस की स्टेडी की है और मैं ऐसे ऐसे तथ्य से आपको आउगत किराऊंगा मानी मुख्यमंत्री जी आप कलप्रा नहीं कर सकते हैं मानी उप मुख्यमंत्री मोद है कि जो सरकार को जिनको सुरुच्छा की जुम्मेदारी है जो सरकार व्यवस्ता के ताथ चलने के आवश्चक्ता है वह पास सार तक इस सरकार ने जो पुर्व सरकार थी गिरो बंदी के साथ योजनाबत तरीके से ने ने हायाम खोच करके इस प्रदेश के बेरोजगा नोजवानों को ठगने का काम और गलत काम में लगाने का काम किया आपने 90 केज़ दर्ज किये 90 केज़ पेसे आपने कितने लोगे खिलाब कारवाई की मैंने कारवाई जो पड़ी है आपने सटा हेक्ट के तहत कह दिया कि उनके खिलाब जो धारा लगी थी वो थाने में बेलेबल थी इसमें बेल दे दिया जिनके बयान हुए उन बयान के अधार पर करोड़ों का ट्रांजेक्शन बेंक से हुआ क्या किन किन अधिकारी बेंके करमचारी या संकार में संग्यान में ले करके क्या काम किया यह इस पर जिक प्रस्ट में रहा है मानिय अधिक्श महुदे मानिय अधिक्श महुदे मानिय सदे सिकाई अपरस्ट सचकुछ बहुत लाजमी है और उनकी चिंता भी वाजिब है इस पूरे विशे पर जो उनकी विशेश चिंता है कि बहुत सारे नौजवान जो भटके हुए हैं राह से जिनको अपने जीवन को आगे बढ़ाने की दिशा में काम करना था उन्होंने जाकर के इस महादेव सट्टा एप के जरिये इसमें फस करके अपनी बरबादी का रास्ता चुन लिया मैं आपसे ये बाद बताना चाहता हूं मानिय दिक्ष महुद है कि इसमिशे पर कुल 90 FIR हुए हैं सन 2022 से इस पर FIR हो रहे हैं रायपूर में 36-36 प्रकरंट पंजी बद हैं दुर्ग में 23 प्रकरंट पंजी बद हैं बिलासपूर में 2 प्रकरंट पंजी बद हैं जांजगीर में 2 प्रकरंट पंजी बद हैं और सूरजपूर में भी 4 प्रकरंट पंजी बद हैं मानिय मौदे जो एप हैं उनके संदर में भी FIR हुए हैं और उस पर काम चल रहा है दुबई के संदर में मानिय अधिक्त मानिय जानना चाहा है कि दुबई में कुछ लोग हैं और उन्होंने ही इसको पूरा संचालित कर रखा है पूरा 36 गड़ जानता है और तो पूरा भारत ही जानता है कि दुबई में हमारे ही 36 गड़ के कुछ लोग हैं उन्होंने ही इसको संचालित कर रखा है तो सरकार के तरफ से क्या कारवाही हुई है मैं आपको धान दिलाना चाहता हूँ कि लुकाउट सिर्कुलर जारी हुआ है रेट कॉर्नर नोटिस भी इनके लिए जारी हुआ है प 221 फ्रीज हुए हैं और उसमें एक करोड़ सोला लाख 71,696 ये राशी भी फ्रीज हुई है इसके अलावा और विभिन इस्थानों पर जैसे दुर्क में 436 बैंक अकाउंट सूरचपुर में 38 बैंक अकाउंट जांजगीर में 5 बैंक अकाउंट इनके भी फ्रीज होने की प उनके बात आई थी उनके बारे में इस पष्ट जानकारी मिली थी Enforcement Directorate की जाच के बात जब उनको जेल में भेजा गया था विभाग के संदर में जब ये विशाय आया था तो उनको सस्पेंट किया गया है बरखास किया गया है तो अब भी जेल में है ये किया गया है और वि बिन्य चर्चा का विषय है जिसके संदर में मानि सदस कह रहे थे उसके संदर में भी जैसे ही ये विषय अधिकारिक तोर पर या प्रमानिक्ता के साथ फरकार के विभाग के संग्यान में आएगा मैं उनको आश्वस्त करना चाहता हूँ वह भी युवा मोर्चा से हैं मैं भी युवा मोर्चा से हूँ जो आग उनके दिल में है वो आग मेरे दिल में है और मैं बिलकुल उनके ये कहना चाहता हूँ कि ये पीर भी परवत्सी हो गई है और इसको निसंदेह पिघलनी चाहिए और इस हिमालय से भी माने कोई गंगा निकलनी चाहिए सो पृतिशत जैसे ही विशाय सामने आएगा एक घंटा नहीं लगेगा विश्चुदेव सरकार को इस पर फैसला रिने में एक घंटे के अंदर करवा ही की जाएगा महादेव और गंगा का बहुत संबंध है गंगा जो निकलिये है महादेव के जवाब जब आप दे रहे हो तो उस गंगा के याद कियो हो मंत्री जी कुछ प्रस्थिश्च करना चाहिए मानी अद्यक्ष मोद है बहुत गंबीर प्रस्थ और मैं आपसे समाच चाहता हूँ मानी मंत्री जी ने एक सामाने रूटिन में सरकारी प्रस्थिश्च का सरकारी उत्तर दे दी मैं स्पेजिक पूछा कि ये महादे एप के उपर 90 केस आपने दर्ज किये उसमें बयान भी हुए है एक बयान मैं आपको पढ़कर के सुना देता हूँ आपके थाने का जिसके अंदर महादे एप के अंदर उस व्यक्ति ने बयान दिया उसका नाम है रवी कांथ उसने एक बयान में कहा कि फलाने फलाने में बेरुजगार था मैं घूम रहा था मेरा कहीं कुछ नहीं था मेरा एक दोस्त ने मुझे कहा कि चल भई तेरे एकाउंट खुला देता हूँ मैं उसके साथ चला गया मैंने बैंक में एकाउंट खुला लिया मेरे बैंक के एकाउंट में मे वो वारदा request कर रहा है कि मेरा एकाउन नहीं है मेरा एकाउन में कैसे लें दिन हो जा रही है उसके बात में भी वो किसी के खिलाप कोई कारवाई नहीं होई ये एक नहीं है ऐसे जारों प्रक्रण है क्या किसी बेख मैं अगर एक लाग, दो लाग, पांच लाग की लेंदेन होती है, सामान ने सब लोग जानते हैं, बेंक वाला पूछता है, कि आपके एक और पैसा लू के नहीं लूँ, यह आपका पैसा है के नहीं है, अगर वो करोडों की लेंदेन हुई और आपके संग्यान में आए और पुल यहार दर्श कर दियो, बेंक में जाकर क्या आप पूछताज कर रहे हैं, वो बेंक वाले को, बेंक वाला भंकारा उसको महीं, पुलिस वालों के सामने, अब प्रस्ट में आ जाईए, अब मुल्प्रस्ट पर आईए, यही तो मेरा पूछन है, आप कह रहे हैं कि अगर संग उसके अंतरगत, ऑनलाइन गेमिंग के लिए, बेटिंग के लिए कोई प्रावधान नहीं था, कालांतर में कुछ प्रावधान बनाए गए, और उसमें एक साल से साथ साल तक की सजा है, दसलाग तक का जुर्बाना है, उन प्रावधानों के आधार पर इस पर काम किया जा है, मैंने बताया कि 54 चालान पुटप हो गए है, किसी के बयान के आधार पर किसी को फासी नहीं चढ़ाई जा सकती, परन्तु इस आधार पर जाच की जो प्रक्रिया है, वो जरूर जारी है, मैं फिर से आप से ये कहना चाहता हूं, मानिस अधिस महुदे, मानिस अधिक जी मानिस अधिस को ये, मैं विश्वास दिलाना चाहता हूं, कि पूरी ताकत के साथ, पूरी ताकत के साथ, इस पूरे विसे का जाच किया जाएगा, कोई दल, कोई और समाज, किसी की भी परवाह किये बिना, जो जो गुनहगार है, उन सब को जेल की सलाकों के पीछे पहुँ ने आती है, मैं फिर से कहता हूं, मानि विश्वदेव जी की सरकार है, एक घंटे के अंदर का अरवाही होगी, जैलिए, कोई और चोटा प्रस्ट, पूछा आप क्या आपने का पहले संग्यान में नहीं आया, जब संग्यान में नहीं आया, तो बयान कैसे हुआ, सीधा सीधा प्रस्ट, जब सरकार के संग्यान में नहीं है, तो फिर पुलीस अधिकारी जा गए, बैंकों बयान कैसे है, और ये क्यों चीज़, दूसरा, कितना करोड़ों रुपए का ट्रांजेक्शन उनके माध्यम से बैंकों से हुआ, जराया इस परश्ट कर दें, पिर धन्यवाद लिए, एक जो बिसे अभी सामने है, जिसकी जानकारी हाथ में है, मैं आपको जरूर उपलत कराता हूँ, कि पांत सो सावत अकाउंट जो रायपूर के फ्रीज होने वाले थे, इन में से दो सो इकीस करोड रुपए का ट्रांजेक्शन यहां तक हम पहुंचे है पता लगा है, थर्ड पार्टी को भी इसमें इंगेज करने ही कोशिश कर रहे हैं, कि हम एक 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 अकाउंट को खंगाल कर यह जान पाए, कि यह राशी इन खातों के माध्यम से कहां जाती थी, और उसके बाद फिर अगला ट्रांजेक्शन उसका कहां होता था, यह राशी कोई फैसला आ जाए, उस पर बात कर लेंगे, मैं आपसे और एक बात बताना चाहता हूं, कि विभाग ने तो आगे बढ़ करके, लोगों की फरारी होने का आविदन कोट में दिया हुआ है, मैं आपको यह भी बताना चाहता हूं, कि उनके संपत्ति के चिनहंकन की बात प् मारा विभाग और सरकार के माध्यम से मैं आपको बताना चाहता हूं, कि साथी तुछी हाथ प्याने के बाद सब पर जाच होगा, सब पर जाच कराई जाएगी, कुछ नहीं छोड़ा जाएगा, मानि अध्यक्ष मोदे, मानि उप ग्रहमंत्री की, उप मुख्यमंत्री, ग् वाग हैं, उनकी किसी भी बात के उपर में को तो पूरा 100% विश्वास है, लेकिन जो नुमाइंदे लोग पेठे हैं, जो पूरे काकस के इंदर इंवाल्मेंट हैं, उनके माध्यम से प्रस्तों का उत्तर है, क्या, एक हैसाई ने बयान दिया, एडी को, चंद्र बुसन वर हुआ, उसने किंकिं के नामों का उलेक किया, और उन पर क्या कारवाई करेंगे, इस बैसिक प्रस्त, ठीक, जी मानिया दिक्षमोदे, वो बयान जिसको एंफोर्स्मेंट डिरेक्टेट ने लिया है, और जो कोट में, राइपुर के कोट में जमा है, उस बयान का कोई अधि अधिकर जानकारी, एंफोर्स्मेंट डिरेक्टेट के द्वारा साशन को नहीं दिया गया है, ये जानकारी आने के बाद, अधिकर जानकारी आने के बाद, प्रमानिकता उसमें है, तो तुरंत करवाही की जाएगी, मैं बिल्कुल इस बात को कहता हूँ आप से, फिर मैं आ इडी के द्वारा साशन को भेजा गया, जब कोई संग्यान में नहीं लिया, उत्तर नहीं दिया, तो तीस तारिक को फिर वापस रुमाइंड आया, अगर उसको बयान पुरे सुर्कियों में समाचापत्र से ले करके, सोशल मीडिया से ले करके, आम जंता के बीच में चल र परण विबाग की गंबिर था, कल मेरा एक प्रस्ता था, और प्रस्ता लग नहीं पाया, प्रस्ता मेरी एक सिकायत की, किसी ने फ़र्जी सिकायत, और उस समय भी में ने जंता से कहा कि इसकी जाच, कोई रिटायर जट से करा लो, ततकाल मुक्यमंत्रिया ने लिखा, ततका जिसके कोई तक्त ही नहीं है, जिसकी कोई जानकार ही नहीं है, एक आदमी ने अवे दिन दिया और योडिबली इतना सक्री हो गया, और ततकाल उसकी विवर्चिना के लिए डिपार्टमेंट के अंदर आ गया, तो मुल्वी से यही है, अध्यक्ष मोदे के अगर तीन तार में किसी को 30,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000, को देगी क्योंकि इसके दार उत्रेस तक जुड़ेंगे अत्यक्ष्मद है और दूद का दूद पानी का पानी का चाहिए यह मेरा आगर है ठीक धन्यवाद समारे प्रश् poder विभाग से इस विशेप पर पूरी जानकारी लीगई थी अन्तिम जो उनसे जानकारी प्रापत हुई है वो पाँच फरवरी की है कि इस विशफरपर एंफोर्स्मेंट डिरेक्रेट से कोई अधिक्र्व जानकारी प्रापत नहीं हुई प्रदेश का सबसे बड़ा स्केंडल केस का मामला अन्य विशे आव रहेंगे विशे घृत महत्वपुन्ह सब पर आप लीजिए लेकिन आप के रहें आपके पास एक गरत जानकारी है मैं आप कहा ही ने तो मैं सदल के पटल पर रख दूंगा चैलिए रख दीजिए कि जिस तारीक को यह गया है तीन तारीक को कोड के अंदर जिस वकिल ने इस बात को आप मेसेज किया वो भी जानकारी है आप मंत्री जी को दे देंगे विवाब मैं तो यह दस्तावे जद्दू आपका है तो अध्यक्ष मोदें मैं लगातार दो साल से इसके खिलाब में लड़ता और एफायार होने के बाद में अभी तक एक भी एफायार तो हुई एक देश्मोदें विवेचना भी हुई लेकिन एक भी बड़ी मचली पकड़ में नहीं कोई जानकारी हो तो उपलब्द करा देंगे सेन जी आप एक सोटा प्रसंद कर लिए आप उपलब्द करा देश्म अब तक की जो इस्थिती है वो यही है आपके पास कोई अत्रिक जानकारी है और आप से कहना चाहता हूं कि एन्फोर्स्मेंट डिरेक्टरिट के जाच में वो अंतिम इस्थिती में है और इस इस्थिती में फिर एक नई एजन्सिश्मोद कराना उपकी प्रतिक्षा हम पर और हम देख लेते हैं क्या दिक्षिती में हैं आखे मोद है आपके राज किया हो सकते हैं वहीत तो अधिकारी मौँ बेठें जिनके ओपर आयाँ पेर जाच करेगा कौन सहीया भाँ पोहन को डर किसका जिनके खिलाब में आरो पुर्यों प्रदेश को बर्माद करने का ठेका लेकर क्यों बेठे वह जाकर फ्रियाग स्विम बेठे ठीक राजेदी बहुत बढ़िया जाज होना चाहिए आप जो भी जाज करें विदायक दल से करें जिस से भी करें इस प्रदेश में रजिल बना चाहिए कि गिलो बनकर के जन्ता को लूटने का जो काम करते हैं उनको सजा मिलना चाहिए यही मेरा अगराज देखिए धन्यवाद शेन कुछ प्रस्ण पूछ रहा है इसी पर प्रस्ण नहीं पूछ रहा है मानियद्ध्यश महद है निश्चितूप से आदर्णी मुनत जी मानिय सद्ध्यश जी ने अपनी चिंता वेक्त की भिलाई को खेल धानी और शिक्षा धानी के रूप में जाना जाता था अब यह महादेव एप के रूप में जाना जा रहा है मेरा मूल प्रस्टन यहीं एमानिया अध्यश महद है कि युवाओं की चिंता इनोंने की मेरे विधान सबर से 20,000 सहदी की हुआ इसमें लिप्त है लेगिन इसके साथ साथ जो प्रसासनिक अदिकारी है जिनकी दुरुक जिले में पिछले 5 वर्षों में लगातार पोस्टिंग हुई है पुलिस प्रसासन के लोगों के पास खुद के पास आईटी है लोगों के पास अधिकारों के पास है राजनेतिक दल के अलग-अलग नेरताओं के पास आईटी है लेगिन आज तक सिर्फ 90 इवाओं को जो है अरेस्ट किया गिया वो भी मुचलके पर थाने से छोड़ दिया गिया इस पर सही रूप से किसी भी प्रकार के आज तक करवाई नहीं हुई और ततकालीन मुख्यमंति मानने जो भी थे उनका भी सन्रक्षन साथ था ये भी हमको देखने को मिला था तो इसलिए मानने अध्या चमाहुद है मानने वहएं को लेखे विशेश सुप से जाच करने क्या रशकता है जीन बरातियों के विशेश पे माननी गिविम अंतियों नहीं कहा कि जो बराती गयते उनकी लिस्टिंग होगी वो बवाती की लिस्टिंग लगाता है नेशनल लिउस पे दिया जा रहा है और भिलाई में खुले आम घूम रहे हैं उन बवातियों पे आज तक कोई कारवाई नहीं हुई है और ऐसे अटिसनल स्पी जो जिले में पोस्टिंग होकर ऐसे एस्पी ऐसे आईजी जिन्होंने पाफ साल खुद आईडी लेके लगाता महादेव आईडी कायब का संचालन किया है मैं मानिय अद्रिश महोदे आपके महाद्यन से जानना चाहता हूं मानिय मंत्री जी से कि इसमे क्या कारवाई होगी तो कि अभी तक छोटे लोगों पर कारवाई की गई है दन्यवाद मानिय अद्रिश महोदे मानिय सदस की चिंता वाजिब है कानून कराज होना चाहिए और कानून के नजर में कोई छोटा या बड़ा हर्गिस नहीं होना चाहिए विसे गिरिफतारी के संदर्बे उनके आकड़े को मैं दुरुस्त करूं कि ये 482 लोगों की गिरिफतारिया आज तक हुई है इस विसे पर दूसरा मसला है कि जिन अधिकारियों के संदर्ब में चर्चा है एडी के चलान के संदर्ब में ले ले या सोशल मीडिया पर या मीडिया पर प्रचलित सारे विसियों को ले करके जो बात चल रही है प्रमाणिक्ता की बात है एक बार प्रमाणित होने के बाद मानने सदस्यों को इस विसे पर कारवाहिया होती दिखेंगी उनको चिंता करने की आवशक्ता नहीं होगी और योगी बाबा से पूछ किया जाओ ये बुल्डोजर जो खड़ा है ना जो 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 इसमें फसे हैं दस पांच का बुल्डोजर में गिरवाओ और वाओ तब थोड़ा खौफ पैदा होगा ये कितना कायदा कानूं में आप चलोगे यहां तो बड़े बड़े वकील आ जात तो तोड़ ताड़ के आजा है तब थोड़ा खौफ पैदा होगा खौफ का नाम पुलिस है जब पैदा करी दर्व अपरादियों में तरिके घर में पुलिस नहीं खड़ी होती है और ये तीन सो जो पकड़ाएं हो पूछ रहे हैं नहीं नहीं मैं पूछ ले तो उमेश प प्रश्ण उठाया है पूरे प्रदेश में लाखों कड़ोरों लोग बरबाद हुए हैं और उनको जो स्था देने वाले हैं आज भी मस्तेहां घुम रहे हैं लेकिन जो विवेचना जो वाई जिनके उपर कारवाई होनी चाहिए कारवाई हुए नहीं और वास्तविक में कारवाई नहीं होगे तो यह सट्टा चलते रहेंगे चलते रहेंगे आज आज आपका भी प्रस्ण है बाकी लोग चोड़े लोग को पकारना असा होता है कारवाई होनी ने माननी अध्यक्ष महुत है इसने उसमें जाशा होनी चाहिए और कोई ने को जाश की घुस्क्रम अध्यक्ष महुत है उत्तर नहीं आया है उसमें अध्यक्ष महुत है लोगों को भविस्ट चोपट करने का काम किया गया है इसलिए माननी मंत्र जी मैं आप से कहना चाहता हूँ कि अधि उनके भविस्ट को सुरक्षित रखना चाहते हैं और ये जो महादेव सट्टा जो खिलाने वाले जो घूम रहे हैं ऐसे लोगों को पर आप कारवाई नहीं करेंगे और उनको नहीं रोकेंगे तो आने वाला भविस्वाओं का ठीक नहीं होगा इसलिए इसमें तत सरकार से और से आना चाहिए कि इसको हम समय बद्ध धंग से इतने दिन में निराकरित करेंगे करके चलिए ज्वलंत विसा है मैं माने वंसरी निसे है याग्रा करूंगा जो पांट साल जो पोस्टिंग हुई है वहाँ पे इतने लिए दिकायों कि जाज कि जाए चलिए अगला प्रस्टार जी जी आप 26 मिट हो गए बिल्कुल सह मैं थूँ आप से लेड़ने नहीं कलपा है लेड़ने तो कुछ नहीं वह उत्तर वही है माने अद्यक जी इस प्रदेश का सब्सक्राइब जोगी जाच होगी केंद्रिय घ्रामंत्री तक इसमें चिंता व्यक्त क कर चुके हैं माने अद्यक जी और हम लोग लगाता है यह विसे इतना ही है कि उसमें जो भी है समय पत्री घोष्टा करें क्या उनके खिलाब में कारवाई की जाएगी माने अद्यक जी इस प्रदेश से जुड़ावा के छोटा मोटा फैसला नहीं है अद्यक जी अपनी सर् द्धिक जवाब देने खड़े हो गया मंत्री मंत्री जी खड़े हैं भाई करना पड़ेगा पांस ताज़ दूंपर सिंधी जिनकी वेश्टालों की उनकी चाहिए उनकी चाहिए मंद्री कुछ बोल रहा है उसके दूसरे कुछ मैं मैं आपसे ही कह रहा हूं कि जाच केंदर की एजनसी कर रही है एंफोर्स्मेंट डिरेक्टेट कर रही है और उनका जाच अंतिम इस्थिती में है वो चालान पुटब कर चुके हैं अब प्रतिक्षा करने हैं एक बार उस चालान को देख लें मानियों मंत्री जी 164 के बयान के तहत एडिगा बयान अपने आप में कोड में दिया हुआ बयान माना जाता है अगर नहीं है तो विबाद किलियर कर लें धारा 164 के तहत जो बयान दिया गया है चंत्रभूसरंड ने और यह सुप्रीम कोड का फैसला जैय लेलिता जी के उसमें आया है कि इसके अंदर वह पार्टी नहीं बन सकते और उनको 15 दिन में इस पर फैसला करना पड़ेगा सुप्रीम कोड का फैसला हो चुका है जब इतना सब कुछ साख चोने के बात में भी आप किनको बचाना चाहते हैं किसी के नहीं है यह किसी के नहीं है ध्यान रखना यह सिर्फ कुड़ी के सलाम करने वाले हैं जिन जिनको आप बचाना चाहरे हो वो किसी के नहीं है वो यह अपने उपर डंडा चला है वो यह आ यह दर्द मेरा नहीं यह दर्द आपका भी है इस पर कोई नी कोई फेसला होना चाहिए यह उम्मीर आप जान करा जैना ताब दीत इन जर्वेकर ही चिंता जान करा चलिए प्रेने इस पर मंत्री जी कुछ खे रहा है तर्वेकर जी अगे बढ़े जी अगे बढ़े जी कुछ खे रहा है मंत्री ओजा डाट ऐखे तर्ट में गॉच्श लेंगे जुताइश निके बाट सब्सक्राइब गॉट सब्सक्राइब करिव करतेश दो ऑजो को जाक्श अगर्ट परच्छ करदेश्ट में अनिरा ये बैठिए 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 ये चेले तो आखरी लाइं मोड लीजिए मैं सबके संग्यान में इस बात को लाना चाहता हूँ कि ED के प्रिस्ट नोट जो एंफोस्मेंट डिरेक्टेट के विबसाइट पर रिलीज होता है उसमें बहुत सारे नाम और उनके लिए अधिकरित जानकारी हमको ED उपलब्द करा दे ये इसके लिए हमने प्रक्रिय भी प्रारम कर दी आप थोड़ी प्रतिक्षा कर ले वो होगा जो आपके मन में है ये गोश्टा करता है महिने बर में दो महिने बर बस राजेज़ी होगे चलिए संगिता जी आदर्णिय धक्ष्मोद जी मुख्यमंत्री आवास योजना के तहत हिद्गराहियों को प्रधान मंत्री आवास योजना ग्रामीन में नहीं जोड़ा गया तो मैं ये मेरा पहला कुश्चन है धक्ष्मद जी मंत्री जी से कि ऐसे परिवार जिनका नाम 2011 की सुची में छूट गया था जिनको मकान दिलाने के लिए पुरुवर्ती सरकार ने मुख्यमंत्री आवास योजना के लिए सर्वे कराया था तो आदर्णिय धक्ष्मद जी उत्तर में आया है कि आवास योजना को मुख्य मंत्री आवास योजना को प्रधान मंत्री आवास योजना में नहीं जोड़ा जाएगा तो मैं ये पुछना चाहती हूं मंत्री जी से कि प्रधान मंत्री आवास योजना में नहीं जोड़ेंगे तो उन परिवारों का क्या होगा जो परिवारों को एक किश्दमिला है और एक दूसरा प्रश्ण एक और है अध्यक्ष मौदाजी वर्तमा उत्तर आया है वर्तमान में आवास प्लस के नामी थिद्गरहियों को भी प्रधान मंतरी आवास योजना ग्रामीन के तहर आवास प्रदाय किये जाने का निर्ने लिया गया है तो मैं अ मानिय अध्यक्ष मौदै यह बड़ा ही मार्मिक प्रश्ण है और मानिय सदसी के इस चेंता का मैं हर्दय से स्वागध करता हूं अभिननदन करता हूं ऐसा ही मार्मिक प्रष्ण एक बार पूरवरति सरकार के मानिय मंतरी टी आ सेंद्यो जी के हर्दय में भी होठा था जब प्रदान मंत्री आवास के संदर में विष्टुदेव जी की पालनहारी सरकार है और उस सरकार का बिलकुल इसपश्ट निर्णय है 18 लाख आवास गरीबों को दिये गए हैं मैं आपको इस विसे पर भी बताता हूं इस विसे पर भी कह रहा हूं मानिसे इसमोदे इसमें मानिय अधर जी यह जो सर्वे कराया गया था 2011 की सूची और 2016 की सूची इन दो सूचियों के आधार पर प्रदान मंत्री आवास दिया जाता है एक अलग से सर्वे राजी की सरकार ने कराया उनकी अपने अलग पैमाने थे उनका अपना अलग डाटाबेस था अब यह कैसे हो सकता ह है कि वो सर्वे में वो जो राजी सरकार का सर्वे है उसके माध्यम से प्रदान मंत्री आवास दे दिया जा अधरनी अध्यक्ष मौदै जी 2011 का सर्वे चल रहा है और उसके बाद सर्वे हुआ ही नहीं है केंद्र सरकार ने सर्वे कराया ही नहीं है 12-13 साल हो गया उसके लोग अपना घर बनाना शुरू कर चुके हैं तो उन परिवारों उन गरीब परिवारों का क्या होगा जो शुरूआत कर चुके हैं आपनी इसमें कहा कि उसको नहीं दिजोडा जाएगा तो अगर नहीं जोडेंगे इतने लाखों करोडों परिवार उनका क्या होगा वो गरी कि जो 36 सरकार के द्वारा पिछला कराया गया सर्वे है उसके आधार पर जो आवास दिया जाना है वो लगबग 47,000 आवास है जी 47,000 आवास मैं आप से बताना चाहता हूं इसमें कि मारणिया मुख्यमंत्री जी ने पूर में ही घोशना कर दी है कि जिनको पहला किस्त मुख्य किस्त उनको दिये जाएंगे उसमें कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा ये निर्णय विष्टुदेव सर्जकार का पहले ही हो चुका है आप बताना चाहता हूं कि पूरे देश में कि पूरे देश में देश में कहीं पर नहीं हुआ है दो सर्वे हैं भई पहले पता कर लीजे मैं आपसे बोल रहा हूं तो कुछ गलत नहीं कह रहा हूं 2016 में ये सर्वे आया है जिसके आधार पर 2011 में सर्वे हुआ है इसके बाद कोई सर्वे नहीं हुआ है आवास प्लस पूरे देश में सिर्फ पस्चिम मंगाल और 36 गड़ में नहीं दिया जा सका अन्यता पूरे देश में भी आवास प्लस दिया गया है और इसके कारण विश्टो देव जी की सरकार नहीं निर्णए किया है कि 2011 की सर्वे सूची के आधार पर जितने लोग बचे हैं उनको दूसरा आवास प्लस के जितने लोग बचे हैं उनको इसके साथ हिसाथ जो मुख्यमंत्री आवास के नाम से आपने दिया था सहिताली जार लोगों को उनको और जिनको एक किस्ट दे करके आपने रोग दिया था उनको इन सारे लोगों को आवास दिया जाएगा इनके पूरी किस्ट दे जाएगी जो आपने घोषना किया है अभी नया क्या उसको पुराने में जोड़ा जाएगा हाँ बिल्कुल आप से कह रहा हूँ आपसे नया जुड़ेगा कि नया आप देंगे अठारा लाक की उसी में जोड़ेंगे आप अध्यक्ष मौदे जी हम अगर गाउं में जाते हैं पिछले बार जब आप यहां बैठे थे उससे में आप कितना अवास के लिए चिला है जब आपको मौका दिया है जनता ने आपको मौका दिये तो आप उनके साथ जनता के साथ धोखादरी मत किजी आप उनको आवास दिल लियाए जिनको जरुरत है जो अभी आप एक छर्ट के नीचे परिवार रहते हैं इतना बचा दीजिए ठारला को आवास कब तक दे रहे हैं आप पोशना किजिए जो मुख्यमंत्री अवास यूदना है उसको प्रधान मंत्री से जोड़ने का आप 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 सुनिये जरा मेरी बात भई इस इस विजह पर ऐसा है ये जो ये जो सर्वे हुआ है उस सर्वे में जिन लोगों को पहली बार जिनको शून्य कमरे का मकान इस तरह का सर्वे में टाटा आया है उनको पहला किस दिया जा चुका है मैं फिर से कहता हूँ उदार है मारणी मुख्यमंत्री महोदय और उन्हें इस बात का निरणय कर दिया है कि इनको पूरे किस दिये जाएंगे चलिए बहुत अच्छा मोले जी उन्नुलाल मोले जी प्रस्तिन हो प्रस्तिन 2011 के सर्वेलिष 2016 के माननी मंत्री जी ने कहा और आवास प्लस बोला वो टोटल कितने होते हैं माननी मंत्री जी से मैं जानना चाहता हूँ आपके माध्यम से उसके पास जो गरीब है सही में उनके पास बेगर है ऐसे लोगों के लिए क्या आप आवास देने की योजना बना जो है कि बना चुके हैं ये बताने कर देना अवास प्रधान मंत्री आवास दिया जाना यह राजिकी सरकार के द्वारा प्रवुर्तित वो योजना के अंतरगत आवास दिया जाना यह सूची के अधार पर ही होता है जो सूची आभी उपलब्द है दोजार ग्यारा की है और राज सरकार के एक सर्वे हुआ था उसके अधार के सूची है इन तीनों के सूची के अधार पर आवाज दिया जा रहा है अठारा लाग से अधिक है प्रमोजी चलिए मानिय अध्धक्ष महुद है मैं मानिय मंतरी जिसे सम्मन्द में थोड़ी सी जानना चाहूंगा जिनको पांच वर्सों में सामने वालों ने रोका कोई आवास बनने नहीं दिया लेकिन अब आवास चालू हो गए है तो ये प्रधान मंतरी आवास में केंदर का पैसा आता है और राजियांस पैसा मिलाता है अब ये प्रधान मंतरी आवास योजना जिसके लिए पानिय न के तरफ से इसमें कोई केंद्रांच नहीं मिलने वाला है परन्तु जैसे केंद्रे ने निरने किया है कि दो करोड नए आवास और पूरे देश में बनाये जाएंगे उसके लिए इस बात की कोशिश की जाएगी कि इस विशेवर भी इसको प्रधान मंत्री आवास में जोड़ प्रधान मंत्री आवास या मुख्यंत्री आवास की कोई प्रकार की फूदह नहीं मिल रही है मानी मंत्री जी से मैं जरनना चाहता हूं कि जीनका निधन हो गया जो पट्टा ट्रांसवर हो गया वो जिनके नए जो नाम आया है उनका नाम क्या हम जोड़ सकते हैं क्या आप मैं नीवेदन करना चाहता हूं ऑप मैं अनुभव के आधार पर इस्विसे मानि अधिक्स मोदे दोसरा एक अउन नीवाद मैंरे प्रश्न कोई जबावा शही जब रहे हैं । रहें दो ओर रहे हैं थो प्रथान मंतरी तो पुछी एन निशरी मांटरी मॉथ से मुर विशेस निवेदन है कि जब ये सर्वे वाला लिस्ट जे है ये लिस्ट में ग्राउंड लेबल में जाये ले जो पात्र हिद ग्राही है ओ मनला आवास के सिविधा नहीं मिले है और जेन मनला मिले है एक एक गाउने दो दो तिन तीन बार मिल चुके है तो एकरबर का इस प्रिवर्तन किया जा सकत है महोदै से मैं जानना चाहा था हूँ 2011 की सर्वे सूची और 2016 की सर्वे सूची के बाद एक और सर्वे सूची बनी मानिया देख्ष मुहदै और उस सर्वे सूची में राजे सरकार ने सारी बातनों का परिक्षन किया है और उसके बाद भी अगर ह्रिदय में ये प्रस्षेश है तो इसकी चिंता भी मानने में पर वाकर में हिद्गा ही लाएकर शुमिधा नहीं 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 है लेकिन उस समय भी बहुत ऐसे परिवार है जो आज भी वह आवास सुची से वंचीत है माननी मंत्री जी से निवेदन करूँगा कि जो वास्चित्ता में जो पात्रता परिवार है उसको पुना आवास सुची में सामिल करने के निवेदन करने है उसको पुना आवास सुची मे आने वाले समय में कुछ योजनाए बनेगी कि जो तुलाब के किनारे जे काफी सालों से जो बसाहट है उनके आवास के विशे में आगे क्या संभावना ये बहुत मूल कोशन है अद्धिक्ष महुद है तो मंत्री जी से यह पूछना चाहूंगे एक बार फिर बताएं तो प् अद्धान नहीं है भी जी मानिये इसमोद मानिय सद्धि ने पहले जो प्रस्ण किया था 2002 की कोई सर्वे सूची नहीं है जिसके आधार पर आवाज दिया जाए पूरे देश में फिर से बताना में चाहता हुमानिय अधिक्ष महुद है कि सिर्फ 36 गड़ो पस्चिम बगाल ऐसे राजी है जहां पर आवास का काम पूर्ण नहीं हुआ तो आवास प्लस प्रारम ही नहीं हो पाया तो 2016 क्या कोई सर्वे सूची है 2016 की सर्वे सूची के अधार पर आवास दिया जाना है यह इस पस्ट ही नहीं हो पाया है चलिए अधी विभाग की चर्चा में आप अपनी बात रखेंगे बहुत आउसार मिलेगा चलिए माने मंत्री जी मैं आप से जानना चाहता हूँ आपका विभाग बड़ा सक्षम विभाग है माने मंत्री जी आपका विभाग भारी सक्षम में एक महने में आपने पूरे प्रदेश का सर्वे करवा दिया 2023 में तो यह मैं आप से यह जानना चाहता हूँ यह सर्वे करवाने की एक महने में चानक सर्वे करवाने की जरुवत क्यों पढ़ी और सर्वे के रिपोर्ट के अधार पर जो अनुशंसाएं मिली उसमें आपने क्या-क्या निती कारिक्रम स्विकार किये और सर्वे को ये रिपोर्ट को सरकार ने क्या स्विकार कर लिया मानिय अधिक्ष महुद है क्रिकेट के मैदान में सचिन तिंदुल कर आ जाए या सदन में मानिय अज़र चंद्राकर्ची आ जाए एक जैसी पूर्जा और एक जैसा उत्साह लोगों में होता है मानिय ये फास्ट बॉलर है मानिय महुदय के मानिय हस्ट के इस पिसे पर कि 2023 के सर्वे सूची एक ही साल में सरकार ने कैसे सर्वे कर लिया ये विभाग मूलता पूरवर्ती मंत्री आप ही रहे हैं आप ही कियाधार शिला पर ये विभाग आगे बढ़ता है आपने ही जो प्रतिमान इस्थापित किये हैं उसको पार करना है के लिए मैं आपसे ये जरूर कहना चाहता हूँ कि ये जो सर्वे हुआ है इस सर्वे के आधार पर इसका फिर से भहुतिक परिक्षन नहीं हुआ है परन्तु इसमें जो शून्य कमरों के मकान हैं कच्चे कमरों वाले उन आवास के लिए भहुतिक सत्यापन भी किया गया है और उनको स्वीकृत भी किया गया है मैं आपको जरूर बताना चाहता हूँ आप सिर्फ मकान में केंद्रित हो गए मैंने ये पूछा है कि एक महने के सर्वे में आपको सर्वे की जो जो रिपोर्ट मिली है उसके आधार उस सर्वे रिपोर्ट को क्या आपने स्विकार कर लिया और उस आधार पर आपने क्या न मुच्चा नहीं हूं मां। एक भी कच्चा मकान रहने के लिए नहीं है उस पॉर्शन का सत्यापन करके उसको स्विकार करके और उस पर योजना बना करके काम किया गया है यह पूरी योजना के पूरा सर्वे होने के बाद मानी राजेश मुड़त जी सम्मानी अद्ध्यक्ष मोदे सबसे पहले तो आपके प्रती और विदान सभागे प्रती आबार व्यक्त करता हूँ एक महत्पुन विशे के उपर जो एक आज मेरा प्रस्ण लगा है विशे पुरे प्रदेश से जुड़ा हुआ है हजारों नोजवान इसके चपेट में है और महादेव के नाम पर पुरे प्रदेश के अंदर एक गुरत धंदा चला और जिसके अंदर पुरे देश और प्रदेश नहीं अंतर राष्टी इस्तर तक के लोग उसमें इन्वाल्मेंट है और जिसके अंदर एक बहुत बड़ी एजन्सी जाज कर रही है इडी और जिसके अंदर कई लोग इन्वाल्मेंट है उनके बयान भी हो चुके हमारे उर्जावान मुख्यमंत्री हैं वह भी युवा मोर्चे से आया है मैं भी युवा मोर्चे से आया हूँ वह भी जनता की लड़ाई लड़कर क्या है मैं भी जनता की लड़ाई लड़कर क्या आया हूँ तो युवा में हिस्त तो 60 जादा चल रहा है और इसलिए तो मैं इससे वही लाया हूं को सम्वेदन सील है एक ही विदान सभा से खाली भीलाई जीले से वेसाली नगर विदान सभा से 20 सज्जार बेरुदगार नोजवान इस महादेव सट्टा एव के अंदर इन्वाल्मेंट है यही नहीं जो दूबई में जाकर जिसका लेकेट चल रहा है उसका संचारन करने वाले कौन लोग है उसके पिज़े किनकिन की भुमिका है मैं इस पर जिक प्रस्टों पर आता हूं सीधा यह सरकार के संग्यान में कब आया आपने 90 केस करीब दर्ज की है मैंने पूरी केस की स्टड़ी की है और मैं ऐसे ऐसे तथ्थे से आपको आउगत किराऊंगा मानी मुख्यमंत्री जी आप कलपरा नहीं कर सकते हैं मानी उप मुख्यमंत्री मोद है कि जो सरकार को जिनको सुरक्षा की जुम्मेदारी है जो सरकार व्यवस्ता के तहट चलने के आवस्चक्ता है वो पास सार तक इस सरकार ने जो पुर्व सरकार थी गिरोबंदी के साथ योजनाबत तरीके से ने ने हयाम खोच करके इस प्रदेश के बेरोजगा नोजवानों को ठखने का काम और गलत काम में लगाने का काम किया आपने 90 केज दर्ज किये 90 केज पेसे आपने कितने लोगे खिलाब कारवाई की मैंने कारवाई जो पड़ी है आपने 60 हेक के तहत कह दिया कि उनके खिलाब जो धारा लगी थी वो ठाने में बेलेबलती इसमें बेल दे दिया जिनके बयान हुए उन बयान के अधार पर करोड़ों का ट्रांजेक्शन बेंग से हुआ क्या इंकिन अधिकारी बेंग के करमचारी यह संकार में संग्याद में ले करके क्या काम किया यह इस पर्षिक प्रस्ट मेरा आइ मानिय अदिक्श्मोदे माने देक्ष महुदे माने सदसिकाई अप्रस्ट सच-पुछ बहुत लाजमी है और उनकी चंता भी वाजिब है इस पूरे विशे पर जो उनकी विशेश चंता है कि बहुत सारे नौजवान जो भटके हुए हैं राह से जिनको अपने जीवन को आगे बढ़ाने की दिशा में काम करना था उन्होंने जाकर के इस महादेव सट्टा एप के जरिये इसमें फस करके अपनी बर्बादी का रास्ता चुन लिया मैं आप से ये बाद बताना चाहता हूं आनिय दिक्ष महुदे कि इसमिसे पर कुल 90 एफाईयार हुए हैं सन 2012 से इस पर एफाईयार हो रहे हैं प्रायपुर में 36-36 प्रकरंड पंजीबन हैं जान्जगीर में दो प्रकरंड पंजीबन हैं और सूरजपुर में भी चार पकरण पंजी बद्ध है मानी मौदे इस पिसे पर महादयव एप के सम्मध में ही विशेश रूप से 67 प्रकरण पंजी बद्ध हैं जिसमें 54 पर चालान पूट अप हो गया है साथ ही साथ अन्य जो एप हैं उनके संदर में भी FIR हुए हैं और उ पूरा 36 गड़ जानता है और तो पूरा भारत ही जानता है इस पिसे को कि दुबई में हमारे ही 36 गड़ के कुछ लोग हैं उन्होंने ही इसको संचालित कर रखा है तो सरकार के तरफ से क्या कारवाही हुई है मैं आपको धान दिलाना चाहता हूँ कि लुकाउट सिर्कुलर जारी हुआ है रेट कॉर्णर नोटिस भी इनके लिए जारी हुआ है प्रत्यरपन की कारवी चल रही है बैंक अकाउंट भी 507 हमारे हाँ आपको मैं बताना चाहूँगा कि रायपूर में बैंक अकाउंट फ्रीज होनी की प्रक्रिया में है उसमें से 121 फ्रीज हुए है औ सूरचपुर में 38 बैंक अकाउंट जांजगीर में 5 बैंक अकाउंट इनके भी फ्रीज होनी की प्रक्रिया जारी है इस विसे पर बानिय अधिक्ष महुदे कारवाहिया भी हुई है कुछ जो सरकारी भखमे के लोग थे उन पर जो बात आई थी उनके बारे में इस पस्ट जानकारी मिली थी एनफोर्स्मेंट डिरेक्टरेट की जाच के बाद जब उनको जेल में भेजा गया था विभाग के संदर में विभाग के ध्यान में जब ये विसे आया था तो उनको सस्पेंट किया गया है बरखास्त किया गया है तो अब भी जेल में है ये किया गया है और विशेश रूप से जो चर्चा का विशे है, जिसके संदर में मानि सदस कह रहे थे, उसके संदर में भी जैसे ही ये विशे अधिकारिक तोर पर या प्रमानिक्ता के साथ फरकार के विभाग के संग्यान में आएगा, मैं उनको आश्वस्त करना चाहता हूँ, वह भी युवा मोर्चा से हैं, मैं भी युवा मोर्चा से हूँ, जो आग उनके दिल में है, वो आग मेरे दिल में है, और मैं बिल्कुल उनके ये कहना चाहता हूँ, कि ये पीर भी परवत्सी हो गई है, और इसको निसंदेह पिघलनी चाहिए, और इस हिमालय से भी माने सामने आएगा एक घंटा नहीं लगेगा विश्टुदेव सरकार को इस पर फैसला रिने में एक घंटे के अंदर करवा ही की जाए महादेव और गंगा का बहुत संबंध है गंगा जो निकलिये है महादेव के जब आप दे रहे हो तो उस गंगा के याद किया हो मंतरी जी कुछ प्रस्ट करना चाहे है माननी अद्यक्ष मोद है बहुत गंबीर प्रस्ट है और मैं आपसे समाच चाहता हूँ माननी मंत्री जी ने एक सामाने रूटिन में सरकारी प्रस्ट का सरकारी उत्तर दे दिया मैं स्पेजिक पूछा कि ये महादे एप के उपर 90 केस आपने दर्ज किये उसमें बयान भी हुए एक बयान में आपको पढ़कर के सुना देता हूँ आपके थाने का जिसके अंदर महादे एप के अंदर उस व्यक्ति ने बयान दिया उसका नाम है रवी कांथ उसने एक बयान के चल भई तेरा एकाउंट खुला देता हूँ मैं उसके साथ चला गया मैंने बैंक में एकाउंट खुला लिया मेरे बैंक के एकाउंट में मेरा कोई पैसा कभी था ही नहीं करोड़ो रुपे का ट्रांजेक्शन हो गया मैं बंद करने गया तो मेरे को धंकाया जब पुलि वो किसी के खिलाब कोई कारवाई नहीं हुई, यह एक नहीं है, ऐसे हजारों प्रक्रण हैं, क्या किसी बेक में अगर एक लाग, दो लाग, पांच लाग की लेंदेन होती हैं, सामाने सब लोग जानते हैं, बेंक वाला पुछता है, क्या आपके एक और पैसा लू के नहीं ल पुछते हैं, तो फिर संग्यान में आने का विसे कहां वस्ता है, मानी अद्यच मोदें, जब सासन के संग्यान में आ गया, पुलिस इभाद के संग्यान में आ गया, आपने फाई आर्ट दर्स कर दियो, बेंक में जाकर क्या आप पूछताज कर रहे हैं, वो बेंक वाले को उसके साथ में बेंक में गया फिर आगे प्रस्तों हो रहे छोटी छोटी जो प्रावधान उपलब थे सारजोनिक द्वियूत अधिनियम 1867 के उसके अंतरगत ऑनलाइन गेमिंग के लिए बेटिंग के लिए कोई प्रावधान नहीं था कालांतर में कुछ प्रावधान बनाए कि 54 चालान पुटप हो गए किसी के बयान के आधार पर किसी को फासी नहीं चड़ाई जा सकती परंतु इस आधार पर जाच की जो प्रक्रिया है वो जरूर जारी है मैं फिर से आप से यह कहना चाहता हूं मानिस सदिसमोदे मानिस अध्यक जी मानिस सदिस्ट को यह मैं की भी परवाह किये बिना जो जो गुनहगार है उन सब को जेल की सलाकों के पीछे पहुंचाया जाएगा निर्धारी जैसे ही होता है यह विसे प्रमानिक्ता के साथ कोई बात सामने आती है मैं फिर से कहता हूं मानिस विश्टुदेव जी की सरकार है एक घंटे के अंदर क प्रदेश का महत्वपूर्ण प्रस्ता में आप महत्वपूर्ण प्रस्ता में बारा मिनट अके लिए प्रस्ता हूं इस प्रदेश की जनता की छोटा प्रस्ता और कर लें यह ने छोटा आपने जो उत्तर दियो सरकार सामाने प्रस्ता पूछा आप क्या आपने का पहले सं संग्यान में नहीं आ तो बयान कैसे हुआ जीदा-जिदा प्रस्ट जब सरकार के संग्यान में नहीं है तो फिर पुलीस अधिकारी जा गए बेंगों बयान कैसे है और यह क्यों चीज दूसरा कितना करोड़ा रुपए का ट्रांजेक्शन उनके माधियम से बेंगों से हुआ जराई यह इस पर दें कि आगा प्रस्तों मैं पूछ हूँ माद देखी बस धन्यवाद लिए एक जो बिसे अभी सामने है जिसकी जानकारी हाथ में है मैं आपको जरूर उपलब्द कराता हूँ कि 500 सावत अकाउंट जो राइपूर के फ्रीज वने वाले थे इन में से 221 करोड रुपए का ट्रांजिक्शन यहां तक हम पहुंचे हैं पता लगा है थर्ड पार्टी को भी इसमें इंगेज करने ही कोशिश कर रहे हैं कि हम एक एक अकाउंट को खंगाल कर यह जान पाए कि यह राशी इन खातों के माध्यम से कहां जाती थी और उसके बाद फिर अगला ट्रांजिक्शन उसका कहां होता था यह राशी कैसे दुबई तक पहुंच जाती थी इस पूरी की जाच की जाच करवाई जा रही है मैं आप से यह भी बताना चाहता हूं कि संग्यान कार्थ यही है जो बात बयान में आई है वो बयात कोर्ट के सामने रखी गई है अभी कोर्ट को भी फैसला करना होगा कोर्ट का कोई फैसला आ जाए उस पर बात कर लेंगे मैं आप से और एक बात बताना चाहता हूं कि विभाग ने तो आगे बढ़ करके लोगों की फरारी होने का आविधन कोट में दिया हुआ है मैं आपको ये भी बताना चाहता हूं कि उनके संपत्ति के चिनहंकन की बात प्रारम हुई है उनके संपत्ति को चिनहंकित करके कुर्क करने की बात हम सामने ले करा रहे हैं मैं आपको ये भी बताना रहा हूं कि बड़ा चर्चित था पूरे 36 गड़ में कि नागपूर से एक चार्टेट प्लेन दुबई तक गया है उन सारे बारातियों की सूची भी ले रही है हमारा विभाग और सरकार के माध्यम से मैं आपको बताना चाहता हूँ यह सारी सूची हाथ प्याने के बाद सब पर जाच होगा सब पर जात कराई जाएगी कुछ नहीं छोड़ा जाएगा मानी अध्यक्ष मोदे मानी अध्यक्ष मोदे मानी ग्रह मंत्री की मुख्यमंत्री ग्रह मंत्री का विभाग है उनकी किसी भी बात के उपर मेंको तो पूरा 100% विश्वास है लेकिन जो नुमाइंदे इन्वाल्मेंट है उन्ही के माध्यम से प्रस्तों का उत्तर है क्या एक एसाई ने बयान दिया एडी को चंद्र भुसन वर्मा उसने किंकिं के नामों का उलेक किया और उन पर क्या कारवाई करेंगे इस बैसिक प्रस्त ठीक जी मानिया दिक्ष मोदे वो बयान जिसको एंफोस्मेंट डिरेक्टिट ने लिया है और जो कोड़ में राईपुर के कोड़ में जमा है उस बयान का कोई अधिकरित Sen scientifically के द्वारा साशन को नहीं दिया गया है ये जानकारी आने के बाद अधिकर जानकारी आने के बाद प्रमानिकता उसमें है तो तुरंट करवा ही की जाएगी मैं बिल्कुल इस बात को कहता हूँ आपसे पिर मैं आपके संग्यान नहीं है तो तारीख बता रिता हूँ एडी के द्वारा साशन को भेजा गया जब कोई संग्यान में नहीं लिया उत्तर नहीं दिया तो तीस तारीख को फिर वापस रुमाइंड आया अगर उसको बयान कुरे सुर्कियों में समाचाब पत्र से ले करके सोशल मीडिया से लेकर के आम जन्ता के बीच में चल रहा है मैं एक छोटा था उदारान देता हूँ अद्धिक्र मुझे मानि उपक्यमंति जी एक छोटा था उदारान विबाग की गंबिर था कल मेरा एक प्रस्ता था और प्रस्ता लग नहीं पाया प्रस्ता मेरी एक सिकायत की किसी ने फढ़जी सिकायत और उस समय मैं ने जन्ता से कहा कि इसकी जाच कोई रिटायर जट से करा लो ततकाल मुझे मंत्री ने लिखा ततकाल इन समाच के उस समय के मुझे मंत्री एफाई यार दर्ज की जाए और यो डेडायर और इॉट डेडायर ब्लू को टेस गया जिसके कोई तक्ते नहीं है जिसकी कोई चानकार ही नहीं है weaving दिया और इयो डेवल इतना सक्री हो गया और तद्कार उसकी विवेशना के लिए डिपार्टमेंट के अंदर आ गया तो मूल विशे में अगया तीन तारीक से लेकर तीस तारीक तक आने के बात में भी किन अधिकारियों को बचाने का काम हो रहा है इसके पीशे प्रबड़े लोग है इसकी जो उस समय के ताख थे उस उसके अंदर नाम है किसी को 30,0、40,000,000,000,000,000.000,000,000,000,000,000,000.000,000.000 hier नैं पूरे समाचार पत्र से और सुर्कि अंचपा रहे तो क्या सरकार जाज सेम् विवेच्चरा के रूप में क्या संग्यार में लेकर के क्या इसकी जाज नहीं कर सकती आज तक यह भुद्रू ने इसके पर जाज को नहीं की क्या इस सरकार इसके इसको CBI को देगी क्योंकि इसके दार उदेश तक जुड़े वे अत्यक्ष्माद है और दूद का दूद पानी का पानी होगा चाहिए यह मेरा आगर है ठीक धन्यवाद समारे प्रश्वसन विभाग से इस विषय पर पूरी जानकारी ली गई थी अंतिम जो उनसे जानकारी प्राप्थ हुई है वो पांच फरवरी की है कि इस विषय पर एंफोर्स्मेंट डिरेक्रेट से कोई अधिकरित जानकारी प्राप्थ नहीं हुई चलिए सेंजी ठीक है नहीं अद्या सबसे बड़ा स्केंडल केस का मामला है अन्य विषय आव रहेंगे लेकिन आपके रहें आपके पास एक गरत जानकारी है मैं आप कहा ही ने तो मैं इस तारीक को यह गया है तीन तारीक को कोड के अंदर जिस वकिल ने इस बात को मेसेज किया वो भी जानकारी है आप मंत्री जी को दे देंगे विवाद मैं तो यह दस्तावें जब आपका है तो अध्यक्ष मोदें मैं लगातार दो साल से इसके खिलाब में लड़ता रहू किस ने किस किस है कितने रुप है लिए दिये कहाँ कहां किसके साथ कीश दिन किस थाने के अंदर डर्ज होई और एफईयार होने के बाद में अभी तक एक भी एफईयार तो हुई एक लिवेशना भी हुई Suppose ए बड़ी मस्ली पकल में यहोई शेले को जानकारी हो तो यह प्रिवेदा ने इसकी जाज की गोश्टना करें चलिए कुछ गोश्टना करना है तो बताइए अब तक की जो इस्थिति है वो यही है आपके पास कोई अत्रिक जानकारी है और आपसे यह कहना चाहता हूं कि एन्फोर्स्मेंट डिरेक्टरिट के जाच में वो अंतिम इस्थिति में हैं और इस इस्थिति में फिर एक नहीं एजन्सी के लाज कराना प्रदेश को परमात करने का ठेका लेकर क्यों बेठे वहाँ जाकर प्रियास किम बेठे ठीक राजेदी बहुत बड़ी आगरे असर जाच होना चाहिए आप जो भी जाच करें विदायक दल से करें जिस से भी करें इस प्रदेश में नजिल बना चाहिए कि गिरो बनकर के जन्ता को लुटने का जो काम करते हैं उनको सजा मिलना चाहिए यही मेरा अगरे अगरे अ प्रदेश में इसके बाद ले लूँगा आपको इसके बाद शेन के बाद आपको मानिया अद्याश महोद है निश्ची तूप से आधरणी मुनजी मानी सदस्य जी ने अपनी चिंता वेक्त की भिलाई को खेल धानी और शिक्षा धानी के रूप में जाना जाता था अब य आधे वेक्त के रूप में जाना जा रहा है मेरा मूल प्रस्न यही एमानिया अध्याश महोद है कि युवाओ की चिंता इन्होंने की मेरे विधान सबर से 20,000 से दिक युवा इसमें लिप्त हैं लेकिन इसके साथ साथ जो प्रसासनिक अधिकारी है जिनकी दुरुग जिले में पिछले पांच वर्शों में लगातार पोस्टिंग हुई है पुलिस प्रसासन के लोगों के पास खूद के पास आईडी है लोगों के पास अधिकारों के पास है राजनेतिक दल के अलग-अलग नेवताओं के पास आईडी है लेकिन आज तक सिब 90 युवाओं को जो है इन बरातियों के विशह पे मानी गिवी मंतियों ने कहा कि जो बराती गयते उनकी लिस्टिंग होगी विश्टिंग लगाता है निशनल लिवस पे दिया जा रहा है और भिलाई में खुले आम घुम रहे हैं उन बरातियों पर आज तक कोई कारवाई नहीं हुई है और ऐसे अटिसनल स्पी जो उस जिले में पोस्टिंग होका ऐसे स्पी ऐसे आईजी जिन्होंने पाफ साल खुद आईडी लेके लगाता महादेव आईडी का एपका संचालन किया है मैं मानिय अद्धिश महादेव आपके महाद्यम से जानना चाहता हूं मानिय मंत्री जी से कि इसमें क्या काववाई होगी क्योंकि अभी तक छोटे लोगों पे काववाई की गई है दन्यवाद मानिय दक्ष महदे, मानिय सदस की चिंता वाजिब है, कानून का राज होना चाहिए और कानून के नजर में कोई छोटा या बड़ा हर्गिस नहीं होना चाहिए, विसे गिरिफतारी के संदर में उनके आकड़े को मैं दुरूस्त करूं कि ये 482 लोगों की गिरिफतारियां आ सोशल मीडिया पर या मीडिया पर प्रचलित सारे विसियों को लेकर के जो बात चल रही है, प्रमानिक्ता की बात है, एक बार प्रमानित होने के बाद मानिय सदस्यों को इस पिसे पर कारवाहियां होती दिखेंगी, उनको चिंता करने की आवशक्ता नहीं होगी. प्रम जी, अध्यक्ष्मोदे, ये बात सच है कि महादयो सट्टा एप, सरकार के समरक्षन के बगएर 36 गड़ में फल फूल नहीं सकता था, बाकी तो तक्निकी पक्षाब बता रहे हैं, आप पूछ रहे हैं, मैं तो आप से ये कही मांग करना चाहता हूं, ग्रीव अंत्री जी, आप स्टेट प्लेन ले लिजिए सनिमार को, और चले जाएए उत्तर प्रदेश, और योगी बाबा से पूछ के आ जाओ, ये बुर्ड लोजर जो खड़ा है ना, जो जो इसमें फसे हैं, दस पांच का बुर्ड लोजर में गिरवाओ और रवाओ, तब थोड़ा ख़ चलोगे, यहां तो बड़े-बड़े वकील आ जाते हैं, वो क्या-क्या मलानी है और क्या-क्या, इंग्वी सिंग्वी इबल सिब्बल सब आ जाते हैं, आप कहां पूरोगे, वो एक-एक करोड फीस वालों के सामने में, बुल्डोजर को मारो, ड्राइबर को कुछ, पूछ रहे हैं, उमेज पटेल जी की स्थार पे पूछ रहे हैं, प्रस्त क्रमंग दो, आपको नमर बाद में आएगा, नहीं, मानी अध्यक्ष महोते हैं, किसमें पूछ रहे हैं, महादेल सट्टा में, मानी हमारे सदस्य राजेस मुणची ने, जो प्रस्त न उठाय है, पूरे प्रदेश में लाखों कड़ोरों लोग बरबाद हुए हैं, और उनको जो सह देने वाले हैं, आज भी मस्त नहां घुम रहे हैं, लेकिन जो विवेचना जो वाई, जिनके उपर कारवाई होनी चाहिए, कारवाई हुए नहीं, और वास्तविक में ये कारवाई नही होगे, तो ये सट्टा चलते रहेंगे, चलते रहेंगे, आज आपका भी प्रस्न हैं, और इसने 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 कारवाई होनी चाहिए, कारवाई होनी रेमानी अध्यक्ष महुत है, इसने उसने जास होनी चाहिए, कोई ने को जास की घुम रहे हैं, ये कारवाई है, ये पट्ट करने काम किया गया है इसलिए मानिय मंत्र जी मैं आप से कहना चाहता हूं कि अधि उनके भविस को सुरक्षित रखना चाहते हैं और ये जो महादेव सट्टा जो खिलाने वाले जो घूम रहे हैं ऐसे लोगों को पर आप कारवाई नहीं करेंगे और उनको नहीं रोकेंगे तो आने वाला भवी स्विवाओं का ठीक नहीं होगा इसलिए इस पर तत्काल कारवाई की खोशना करनी चाहिए माननी मंत्री जी का जो बयान आया मुझे अपरियाप्त लगता है यह विशय जितना गंभीर है को कमिट्मेंट सरकार से और से आना चाहिए कि इसको हम समय बद्ध ढ़ंग से इतने दिन में निराकरित करेंगे करके चलिए ज्वलंत विशय है माननी मंत्री जी से याग्रह क जोते लोगी इसमें गिराफ की जाए चलिए पांच साल दूख जिले में जितनी पोस्ति जाच किया जाए चलिए अगला पस्ति आने जी आप 26 मिट हो गए बिल्कुल सहमेत हूं आप से लिए निर्ने कलपा है निर्ने तो कुछ नहीं वह उत्तर वही है मानी अध्यक जी प और हम लोग लगाता है यह विसे विसे इतना ही है कि उसमें जो भी यह समय बत ही घोष्टा करें क्या उनके खिलाब में कारवाइक की जाएगी मानी अध्यक जी इस प्रते से जुड़ावा के छोटा मोटा फैसला नहीं है अध्यक जी अपनी सर्दानी आप गोष्टा करें अध्यक जी तो निकल तो निरही घंगा काई रुक गई है यह जी जवाब देने खड़े हो गए मंत्री जी खड़े हैं भाई प्रतिक्षा कर रहा हूं कि जाच केंद्र की एजनसी कर रही है एंफोर्स्मेंट डिरेक्टेट कर रही है और उनका जाच अंतिम इस्थिती में है वो चालान पुटब कर चुके हैं जो आप चाहते हैं वो चलान में है एपनी मानियुग्रम मंत्री जी एक सो चोसट के बयान के तहत एडिगा बयान अपने आप में कोड में दिया हुआ बयान माना जाता है अगर नहीं है तो विबाद किलियर कर ले धारा एक सो चोसट के तहत जो बयान दिया गया है चंत्र भूसरंड ने और एक सुप्रीम कोड का फेसला जैय लेलिता जी के उसमें आया है कि इसके अंदर वो पार्टी नहीं बन सकते हैं उनको पंदरा दिन में इस पर फेसला करना पड़ेगा सुप्रीम कोड का फेसला हो चुका है जब इतना सब कुछ साक्षोने के बाद में भी आप किनको पचाना चाहते हैं यह किसी के नहीं है यह किसी के नहीं है ध्यान रखना यह सिर्फ कुड़ी के सलाम करने वाले है जिन जिनको आप पचाना चाह रहे हो वो किसी के नहीं है वोई अपने उपर डंडा चलाया है वोई आथू गेस्ते के हैं वोई फड़ जी केस बनाया है और वोई आपको लिखतर के तेरे कुछ नहीं होना है महादेव की जटा से गंगा निकलने चाहिए और आपने काई ये दर्द मेरा नहीं है ये दर्द आपका भी है इस पर कोई ने कोई फेशला होना चाहिए ये उमीड़ा आप जाहिए जेन अटाव दीत इन जर्वे कर ही चीनता जहन करा चलिए दो महीं नहीं दाऊना नहीं इस पर मंत्री जी कुछ कह रहे है संुलीता जी मानि योज़ जी कुछ कह रहे है मंत्री हो दा है मांने अन्या बढ़ा है अब स्वागे लोगदी एक मुनट इना को लाना चाहा है चाहता हूं कि एडी के प्रिस्ट नोट जो एंफॉस्मेंट डिरेक्टेट के विबसाइट पर रिलीज होता है उसमें बहुत सारे नाम है और उनके लिए अधिकृत जानकारी हमको एडी उपलब्द करा दे ये इसके लिए हमने प्रक्रिया भी प्रारम कर दी आप थोड़ी प्रतिक्षा कर ले है वो होगा जो आपके मन में है यह गोश्टा कर दो मैंने बर में दो में वो बस राजेटी होगे चलिए संगीता जी मुख्यमंत्री आवास योजना के तहत हिद्ग्राहियों को प्रधान मंत्री आवास योजना ग्रामीन में नहीं जोड़ा गया तो मैं यह मेरा पहला कोश्चन है ध्यक्षमंत्री मंत्री जी से कि ऐसे परिवार जिनका नाम 2011 की सूची में छुट गया था जिनको मकान दिलाने के लिए पुरवर्ती सरकार ने मुख्यमंत्री आवास योजना के लिए सर्वे कराया था तो आदर्णी अध्यक्ष मौदय जी उत्तर में आया है कि अवास योजना को मुख्य मंत्री अवास योजना को प्रधान मंत्री अवास योजना में नहीं जोड़ा जाएगा के तहद आवाज प्रदाइक किये जाने का नीडने लिया गया है तो मैं अध्यक्ष महुद जी मंत्री महुद जी से पूछना चाहती हूं कि अगर निर्णाय लिया गया है तो ये निर्णाय कब तक प्रभावशाली होगा और कब से लागू होगा कुछ माब दंड होगा या बदला हुआ वो भी आप बताएंगे मानिय अधिक्ष महोदे ये बड़ा ही मार्मिक प्रस्ण है और मानिय सदसी के इस सेंता का मैं हरदय से स्वागत करता हूँ अभिनंदन करता हूँ ऐसा ही मार्मिक प्रस्ण एक बार पुरवर्ती सरकार के मानिय मंतरी टीय सेंदियो जी के हरदय में भी उठा था जब आठ लाख आवास के लिए उन्हें बार-बार प्रयास किये परन्तु वो आवास नहीं मिल पाया था और नहीं मिल पाने के कारण उन्हें उस पद्ध से त्याग भी दिख पद्ध को छोड़ भी दिया था विभाग उन्हें छोड़ दिया था आज फिर से ये विसे है प्रधान मंत्री आवास के संदर में विष्टुदेव जी की पालनहारी सरकार है और उस सरकार का बिलकुल इसपश्ट निर्णय है 18 लाख आवास गरीबों को दिये गए हैं मैं आपको इस विसे पर भी बताता हूं इस विसे पर भी कह रहा हूं मानिस सोला की सूची इन दो सूचियों के आधार पर प्रधान मंत्री आवास दिया जाता है एक अलग से सर्वे राजी की सरकार ने कराया उनके अपने अलग पैमाने थे उनका अपना अलग डाटाबेस था अब यह कैसे हो सकता है कि वो सर्वे में वो जो राजी सरकार का सर्वे ह उसके माध्यम से प्रण मंतरी आवाज दे दिया जा है अधर्णिय अधक्ष मौदय जी 2011 का सर्वेश चल रहा है और उसके बाद सर्वेश हुआ ही नहीं है केंद्र सरकार ने सर्वेश कराया ही नहीं है 12-13 साल हो गय। उसके बाद पुरवर्ती सरकार ने मुख्यमंद्री आवास योजना के तहत उनको दिया और मैं फोटोग्राफ भी दिखा दूंगी अध्यक्ष मौदेजी इसमें वो लोग है जो मुख्यमंद्री आवास योजना के तहत पहला राशी जो मिला है उसमें लोग अपना घर बनाना शुरू कर चुके हैं तो उन गरीब परिवारों का क्या होगा जो शुरूआत कर चुके हैं आपनी इसमें कहा कि उसको नहीं दिजोड़ा जाएगा तो अगर नहीं जोडेंगे इतने लाखों करोडों परिवार उनका क्या होगा वो गरीब लोग हैं जिनको छाया नहीं है धेक्ष मौदेजी बारि कि जो 36 गर्ण सरकार के द्वारा पिशलया कराया गया सर्वे है उसके आधार पर जो आवास दिया जाना है वो लगबग 47,000 आवास है 47,000 आवास मैं आपसे ये बताना चाहता हूं इसमें कि मारणिया मुख्यमंत्री जी ने पूर्व में ही घोशना कर दी है कि जिनको पहला किस्त मुख्यमंत्री आवास के संदर्व में दिया गया है उनके आवास के पूरे किस्त उनको दिये जाएंगे उसमें कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा ये निर्णे विश्टुदेव सर्जकार का पहले ही हो चुका है जा आप बताना चाहता हूं कि पूरे देश में देश में सर्वे कहीं पर नहीं हुआ है दो सर्वे हैं भई पहले पता कर लिजे मैं आपसे बोल रहा हूं तो कुछ गलत नहीं कह रहा हूं 2016 में ये सर्वे आया है जिसके आधार पर अधार प्लस पूरे देश में सिर्फ पस्चिम मंगाल और 36 गड़ में नहीं दिया जा सका अन्य था पूरे देश में भी आवास प्लस दिया गया है और इसके कारण विश्टुदेव जी की सरकार नहीं निर्णए किया है कि 2011 की सर्वे सूची के आधार पर जितने लोग बचे हैं उनको दूसरा आवास प्लस के जितने लोग बचे हैं उनको इसके साथ हिसाथ जो मुख्य मंतरी आवास के नाम से आपने दिया था 40,000 लोगों को उनको और जिनको एक किस्ट दे करके आपने रोक दिया था उनको इन सारे लोगों को आवास दिया जाएगा इनके पूरी किस्ट दे जाएगी और इसमें जोड़ा जाएगा जो आपने गोशना किया है अभी नया क्या उसको पुराने में जोड़ा जाएगा गध्रनी अध्यक्ष मौदह जी हम अगर गवाँ में जाते हैं पिर पछले बार जब आप यहां बैठे थे उससे मैं आप कितना अवाज के लिए जब आपको मौका दियैं सर जंता ने आपको मौका दिये तो आप उनके साथ जंता के साथ धोखा धड़ी मत किजिए आप उनको आवाज दिल लियाए जिनको जरुरत है जो अभी सही आप एक छर्ट के नीचे तिन चर्ट परिवार रहते हैं इतना बचा दीजिए ठारला को आवाज कब तक दे रहे है आप पोशना किजिए जो मुख्य मंत्री आवास यूदना है उसको प्रधान मंत्री से जोड़ने का आप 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 सुनिए जरा मेरी बात भई इस विजह पर ऐसा है ये जो ये जो सर्वे हुआ है उस सर्वे में जिन लोगों को पहली बार जिनको शून ने कमरे का मकान इस ने इस बात का निरणहिंकर दिया है कि इनको पूरे किस दिये जाएंगे ची लिए बहुत उचान पूरणी महलेज्य के उठाव है 밋ज़जार ग्यारा के सरवरेरिस्ट डोजारना के सरवलिंश 2016 के मान्नी मंद्री जी ने कहा और आवास प्लस बोला, वो टोटल कितने होते हैं मान्नी मंद्री जी से मैं जानना चाहता हूँ आपके माध्यम से, उसके पास जो गरीब है सही में उनके पास बेगार है, ऐसे लोगों के लिए क्या आप आवास देने की योजना बना रहे हैं कि बना चुके हैं ये बताने कर दो आवास प्रधान benutri आवास दिया जाना या राजिकी सरकार के द्वारा प्रव्ठित उस्योजना के अंतरगत आवास दिया जाना ये सूची के आधार पर ही होता है जो सोची आभी उपलब्द है 2011 की सूची है 2016 की सूची है और राज सरकार के एक सर्वे हुआ था उसके अधार की सूची है इन तीनों की सूची की अधार पर आवाज दिया जा रहा है टोटल टोटल 18 लाग से अधिक है प्रमोजी चलिए मान्य अध्धक्ष महद है मैं मान्य मंत्री जिसे सम्मन्द में थोड़ी सी जानना चाहूंगा अभी उन्हों ने जवाब दिया जो मंत्री आवास की जो योजना है उसको भी चालू रखा जाएगा उसमें भी राजी दी पहले जो हमारा जो प्रधान मंत्री आवास योजना पे जो कारे होता था जिनको पांच वर्सों में सामने वालों ने रोका कोई आवास बनने नहीं दिया लेकिन अब आवास चालू हो गए हैं तो ये प्रधान मंत्री आवास में केंदर का पैसा आता है और राजी आंस पै वर्तमान इस्तिति के आधार पर चुकिया राजी की प्रवर्तित योजना है अर्थात केंद्र के तरब से इसमें कोई केंद्रांच नहीं मिलने वाला है परंतु जैसे केंद्रे ने निरने किया है कि दो करोड नए आवास और पूरे देश में बनाये जाएंगे उसके लिए इस बात की कोशिश की जाएगी कि इस विसेह पर भी इसको प्रदान मंत्री आवास में जोड़ने जादाव जी और इसमें राज्या के नार भी मिला है मैं आके मात्यम से मानी मुख्यमंत्री महोदय से अगरा चाहता हूं कि सहरी विकास जो पट्टा है हमारे एक समस्य आ र इनका निधन हो गया जो पट्टा ट्रांस्वर हो गया मिला जिनके नए जो दाम आया है उनका मथे मं मंत्री महुदैसे उमो के मंथ्रे महुदैसे मुर्फीस έचे निवेधन है की जब यह सर्वेडे वाला लिस्ट इय है यह लिस्ट में ग्रावंड लेबल में जाये लिए जो पात्र ही रही हो मनलना आवास के सीविधा नहीं मिले है और जेन मनलना मिले हैं एक गाओ नहीं दो दो तीन तीन बार मिल चुके हैं तो एकरबर का जो क्राइटेरियर तैय है 2011 के सर्वे और 2002 के सर्वे वो में कुछ परिवर्तन किया जा सकत है महदै से मैं जानना चाहा था हूँ 2011 की सर्वे सुची और 2016 की सर्वे सुची के बाद एक और सर्वे सुची बनी मानिया देक्ष महदै और उस सर्वे सुची में राजसरकार ने सारी मातनों का परिक्षन किया है और उसके बाद भी अगर हिर्दय में ये प्रस्ट शेश है तो इसकी चिंता भी मानने में पर वाकर में मैं मन्नी मंत्री जी से एक निवेधन करूंगा कि पूरे 36 गड़ में मैं भी पूरों में सरपंच रहा हूं 2011 की सरवे सुची 2002 की सरवे सुची के अधार पे आवास योजना में सामिल हुआ है लेकिन उस समय भी बहुत ऐसे परिवार है जो आज भी वह आवास सुची से वंचीत है माननी मंत्री जी से निवेधन करूंगा कि जो वास्तित्ता में जो पात्रता परिवार है उसको पुना आवाज सुची में सामिल करने के निवेधन करने हैं चलिए रूप बावना जी पूशिए इससे में आवाज से संबंदी थी एक जानकरी और एक प्रेश्ण भी है अभी जो गाओं में या जो तुलाब के किनारे जो निवासरत है उनको चूंकि पढ़ता उनका नहीं बन पात चलिए एक बार फिर बताएं तो क्रेया करें कलाब के ऊपर जो आवास बने हुए हैं क्या उनको भी पटे आवास दिया जा सकता है उनकी कई पेढ़िया नहीं कर चुकी 40-50 सालों से वही पर निवासरत लेकि पटे का और आवास का उनका प्रफधान नहीं है अभी जी मानि एक आवास प्लस है उसको पिछली सरकार भूल गई थी एक्चुली उस पर कामी नहीं हो पाया वो आवास प्लस कहते हैं उसको उसके आधार पर भी 8 लाख लोगों को आवास मिलना था आवास का काम पूरा हो जाता तो आवास प्लस शुरू होता परन्तु पूरे देश में फिर से बताना में चाहता हुमार्निय अदिक्ष महुद है कि सिर्फ 37 गड़ो पस्चिम भगाल ऐसे राजी है जहां पर आवास का काम पूर्ण नहीं हुआ तो आवास प्लस प्रारम भी नहीं हो पाया तो 2016 क्या कोई सर्वे सूची है 2016 की सर्वे सूची क्या अधार पर आवास दिया जाना है यह इस पस्ठी नहीं हो पाया है चलिए अबी विभाग की चर्चा में आप अपनी बात रखेंगे बहुत आउसर मिलेगा चलिए माननी मंत्री जी मैं आपसे जानना चाहता हूं कि आपका विभाग बड़ा सक्षम विभाग है माननी मंत्री जी आपका विभाग भारी सक्षम है एक महने में आपने पूरे प्रदेश का सर्वे करवा दिया 2023 में तो यह मैं आपसे यह जानना चाहता हूं यह सर्वे करवान कि एक मेहने में अत्यानक सर्वे करवाने की जरुवत क्यों पड़ी और सर्वे के रिपोर्ट के अधार पर जो अनुस अंसाय मिली उसमें आपने क्या-क्या निती कारिक्रम स्विकार किये और सर्वे को ये रिपोर्ट को सरकार ने क्या स्विकार कर लिया मानिय अधिक्ष महुदे ग्रिकेट के मैदान में सचिन तिंदुल कर आ जाए यह सदन में मानिय अजय चंदराकर्थी आ जाए एक जैसी पूर्जा और एक जैसा उत्साह लोगों में होता है मानिय यह फास्ट बॉलर है माने महुदे के माने हस्तिसिक के इस पिसे पर कि 2023 के सर्वे सूची एक ही साल में सरकार ने कैसे सर्वे कर लिया ये विभाग मूलता पूरवर्ती मंत्री आप ही रहे हैं आप ही के आधार शिला पर ये विभाग आगे बढ़ता है आप नहीं जो परतिमान इस्थापित किये हैं उसको पार करना के लिए मैं आप से जरूर कहना चाहता हूँ कि ये जो सर्वे हुआ है इस सर्वे के आधार पर इसका फिर से बहु भौतिक सत्यापन भी किया गया है और उनको स्वीकृत भी किया गया है मैं आपको जरूर बताना चाहता हूँ ने मानी आप सिर्फ मकान में केंद्रित हो गए मैंने ये पूछा है कि एक महने के सर्वे में आपको सर्वे की जो जो रिपोर्ट मिली है उसके आधार उस सर्वे रिपोर्ट को कि आपने स्वीकार कर लिया और उस आधार पर आपने क्या नीती कारिकरम बनाएं आपने लिखा है उसमें और क्या बजट उसके लिए निर्धारित किया यदि मैं पूछोंगा कि सिर्फ आवास का तब आवास का विश्य आएगा भी तो मैंने पूरे सर्वे के बारे मैं पूचा आपसे आवास तक अभी पहुचा नहीं हूँ मैं बहुतिक सत्यापन उसमें से एक पॉर्शन का किया गया बाकी डाटा का बहुतिक सत्यापन नहीं किया गया और वो 47,90 ऐसे लोग थे जिनको इन्हांकित करके जिनका सर्वे में आया था कि इनके पास एक भी कच्चा मकान रहने के लिए नहीं है उस पॉर्शन का सत्यापन करक करके काम किया गया है यह पूरी योजना के पूरा सर्वे होने के बाद मानी राजेश मुड़जी सम्मानी अद्ध्यक्ष मोदे सबसे पहले तो पर आपके प्रती और विदान सवागे प्रती आबार व्यक्त करता हूं एक महत्पुन विसे के उपर जो एक आज मेरा प्रस्ण लगा है विसे पूरे प्रदेश से जुड़ा हुआ है हजारों नोजवान इसके चपेट में हैं और महादेव के नाम पर पूरे प्रदेश के अंदर एक गोरत धंदा चला और जिसके अंदर पूरे देश और प्रदेशनी अंतर राष्टी इस्तर तक के लोग उसमें इन्वाल्मेंट हैं और जिसके अंदर एक बहुत बड़ी एजनसी जाच कर रही है इडी और जिसके अंदर कई लोग इन्वाल्मेंट हैं उनके बयान भी हो चुके हमारे उर्जावान मुख्यमंत्री हैं वह भी युवा मोर्चे से आया हूँ वह भी जनता की लड़ाई लड़कर क्या हैं में भी जनता की लड़ाई लड़कर आया हूँ तो युवा में हिस्ता तो 60 जादा चल रहा है और इसलिए तो मैं इस से वही लाया हूँ जो सम्वेदन सील है एक ही विदान सभा से खाली भीलाई जीले से वेसाली नगर विदान सभा से 20 सज्जार बेरोजगार नोजवान इस महादेव 61 के अंदर इन्वालमेंट है यही नहीं जो दूबई में जाकर जिसका रेकेट चल आ है उसका संचालन करने वाले कौन लोग है उसके पिज़े किन किन की भुमिका है मैं इस पर जिक प्रस्तों पर आता हूं सीधा यह सरकार के संग्यान में कब आया आपने 90 केस करीब दर्ज की है मैंने पूरी केस की स्टड़ी की है और मैं ऐसे ऐसे तथ्चे से आपको आउगत किराऊंगा मानी मुख्यमंत्री जी आप कलप्रा नहीं कर सकते हैं मानी उप मुख्यमंत्री मोद है कि जो सरकार को जिनको सुरक्षा की जुम्मेदारी है जो सरकार व्यवस्ता के ताथ चलने के आवस्चक्ता है वो पास सार तक इस सरकार ने जो पुर्व सरकार थी गिरोबंदी के साथ योजनाबत तरीके से नय नय हायाम खोच कर के इस प्रदीश के बेरोजगा नोज़वानों को ठखने का काम और गलत काम में लगाने का काम क्या आप ने 90 केस दर्ज किये 90 केस पेसे आप ने कितने लोगे खिलाब कारवाई की मैंने कारवाई जो पड़ी है आपने सटा हेक्ट के तहत कह दिया कि उनके खिलाब जो धारा लगी थी वो थाने में बेलेबल थी इसमें बेल दे दिया जिनके बयान हुए उन बयान के अधार पर करोड़ों का ट्रंजेक्शन बेंग से हुआ क्या किन किन अधिकारी बेंग के करमचारी या संकार में संग्यान में ले करके क्या काम किया यह इस पे जिक प्रस्ट में रहा है मानिय अधिक्श महुदे मानिय अधिक्श महुदे मानिय सदे सिकाई अपरस्ट सच-पुछ बहुत लाजमी है और उनकी चिंता भी वाजिब है इस पूरे विशे पर जो उनकी विशेश चिंता है कि बहुत सारे नौजवान जो भटके हुए हैं राह से जिनको अपने जीवन को आगे बढ़ाने की दिशा में काम करना था उन्होंने जाकर के इस महादेव सट्टा एप के जरिये इसमें फस करके अपनी बरबादी का रास्ता चुन लिया मैं आप से ये बाद बताना चाहता हूं आनिय दिक्ष महुदे कि इसमिसे पर कुल 90 एफाई आर हुए हैं सन 2022 से इस पर एफाई आर हो रहे हैं रायपूर में 36-36 प्रकरण पंजीबद हैं दुर्ग में 23 प्रकरण पंजीबद हैं बिलासपूर में 2 प्रकरण पंजीबद हैं जांजगीर में 2 प्रकरण पंजीबद हैं और सूरजपूर में भी 4 प्रकरण पंजीबद हैं मानी मौद जो एप हैं उनके संदर्ब में भी FIR हुए हैं और उस पर काम चल रहा है दुबई के संदर्ब में मानिय अधिक्त मानिय जानना चाहा है कि दुबई में कुछ लोग हैं और उन्होंने ही इसको पूरा संचालित कर रखा है पूरा 36 गड़ जानता है और तो पूरा भारत ही जा अंदिलाना चाहता हूँ कि लुकाउट सिर्कुलर जारी हुआ है रेट कॉर्णर नोटिस भी इनके लिए जारी हुआ है प्रत्यरपन की चल रही है बैंक अकाउंट भी 507 हमारे हां आपको मैं बताना चाहूंगा कि रायपूर में बैंक अकाउंट फ्रीज होनी की प्रक्र जैसे दुर्क में 436 बैंक अकाउंट सूरचपुर में 38 बैंक अकाउंट जांजगीर में 5 बैंक अकाउंट इनके भी फ्रीज होनी की प्रक्रिया जारी है इस विसे पर बानिय अधिक्ष महुदे कारवाहिया भी हुई है कुछ जो सरकारी भकमे के लोग थे उन पर जो बात लगता आई थी उनके बारे में इसपष्ट जानकारी मिली थी ऑन्फोर्श्मेंट डैरेक्रेट्ट की जाच के बाद को जेल में भेजा गया था विभाखके संदर में विभाखके ध्यान में ये starving आया था तो उनको सस्पेंट किया गया है बर् ingredient किया गया है तो अब भ इसे ही ये विशे अधिकारिक तोर पर या प्रमानिक्ता के साथ फरकार के विभाग के संग्यान में आएगा मैं उनको आश्वस्त करना चाहता हूँ वह भी युवा मोर्चा से हैं मैं भी युवा मोर्चा से हूँ जो आग उनके दिल में है वो आग मेरे दिल में हैं और मैं बिल्कुल उनके ये कहना चाहता हूं कि ये पीर भी परवत्सी हो गई है और इसको निसंदेह पिघलनी चाहिए और इस हिमालय से भी वाने कोई गंगा निकलनी चाहिए सो प्रतिशत जैसे ही विशाय सामने आएगा एक घंटा नहीं लगेगा विश्णुदेव सरकार को इस पर फैसला रिने में एक घंटे के अंदर करवा ही की जाए महादेव और गंगा का बहुत संबंध है गंगा जो निकलिये है महादेव के जवाब जब आप दे रहे हो तो उस गंगा के याद किया हो मंत्री जी कुछ प्रस्थिश्ट करना चाहिए माननी अद्यक्ष मोद है बहुत गंबीर प्रस्थ और मैं आपसे समाच चाहता हूँ माननी मंत्री जी ने एक सामाने रूटिन में सरकारी प्रस्थिश्ट का सरकारी उत्तर दे दी मैं स्पेजिक पूछा कि ये महादे एप के उपर 90 केस आपने दर्ज किये उसमें बयान भी हुए है एक बयान मैं आपको पढ़कर के सुना देता हूँ आपके थाने का जिसके अंदर महादे एप के अंदर उस व्यक्ति ने बयान दिया उसका नाम है रवी कांथ उसने एक बयान में कहा कि फलाने फलाने में बेरुजगार था मैं घूम रहा था मेरा कहीं कुछ नहीं था मेरा एक दोस्त ने मुझे कहा कि चल भई तेरे एकाउंट खुला देता हूँ मैं उसके साथ चला गया मैंने बैंक में एकाउंट खुला लिया मेरे बैंक के एकाउंट में मे दो बार बार रिक्वेस्ट कर रहा है कर मेरा एकाउन नहीं है मिरे एकाउन में कैसे लचाहिये इसके बाध में किसी के खिलाब कोई कारवाई हैं यह एक है जार है किसी बेक में किसी में अगर 1250 ox में algún पिस हमाने सब लोग जानते हैं बेंक वाला पूषता है कि आपके एकड़ी पैसा लूग के नहीं लूग ये आपका पैसा है कि नहीं है अगर वो करोडों की लेंदेन हुई और आपके संग्यान में आए और पुलिस वाले जा करके बेंक में पूषते हैं तो पिस शंग्यान म पुलिस वालों के सामने अब प्रस्ट में आ जाईए अब मुल्प प्रस्ट पर आई गें अद्देश्मोद यही तो मेरा कुछ नहीं आप कह रहा है कि अगर संग्यान में नहीं तो पुलिस वाला कैसे उसके साथ में बेंक में गए अफिर आगे प्रस्ट हो रहे चोटी सारजोनिक द्वियूत अधिनियम 1867 के उसके अंतरगत ऑनलाइन गेमिंग के लिए बेटिंग के लिए कोई प्रावधान नहीं था कालांतर में कुछ प्रावधान बनाए गए और उसमें एक साल से साथ साल तक की सजा है दसलाग तक का जुरबाना है उन प्रावधानों के आधार पर इस पर काम किया जा रहा है मैंने बताया कि 54 चालान पुटप हो गए है किसी के बयान के आधार पर किसी को फासी नहीं चढ़ाई जा सकती परन्तु इस आधार पर जाच की जो प्रक्रिया है वो जरूर जारी है मैं फिर से आप से यह कहना चाहता हूं माने सदिसम किया जाएगा कोई दल कोई और समाज किसी की की भी परवाह किये बिना जो जो गुनहगार है उन सब को जेल की सलाकों के पीछे पहुंचाया जाएगा निर्धारी जैसे ही होता है ये विसे प्रमानिकता के साथ कोई बात सामने आती है मैं फिर से कहता हूँ मानने विश्टु प्रस्ताम आप मातभूर प्रस्ता में 12 मिनिट अके लिए प्रस्ता इस प्रदेश की जनता की चोटा प्रस्ता और कर ले ये न चोटा वापने जो उत्तर दियो सरकार सामाने प्रस्त पूछा आपक्या आपने का फिले संग्यान में नहीं आया जब संग्यान में नहीं आ तो बयान कैसे हुआ सीधा सीधा प्रस्ट जब सरकार के संग्यान में नहीं है तो फिर पुलीस अधिकारी जा गए बेंको बयान कैसे है और यह क्यों चीज़ दूसरा कितना करोड़ों रुपए का ट्रांजेक्शन उनके माद्यम से बेंकों से हुआ जराया इस परस्ट कर दें आगा प्रस्ट मैं पूछू माद्य जी बस धन्यवाद एक जो विसे अभी सामने है जिसकी जानकारी हाथ में है मैं आपको जरूर उपलब्द कराता हूँ कि 500 सावत अकाउंट जो राइपुर के फ्रीज वने वाले थे इन में से 221 करोड रुपए का ट्रांजेक्शन यहां तक हम पहुंचे हैं पता लगा है थर्ड पार्टी को भी इसमें इंगेज करने ही कोशिश कर रहे हैं कि हम एक एक अकाउंट को खंगाल कर यह जान पाए कि यह राशी इन खातों के माध्यम से कहां जाती थी और उसके बाद फिर अगला ट्रांजेक्शन उसका कहां होता था यह राशी कैसे दुबई तक पहुंच जाती थी इस पूरी की जाच की जाच करवाई जा रही है मैं आपसे यह बही बताना चाहता हूँ कि संग्यान कारत यही है जो बात बयान में आई है वो बयात कोर्ट के सामने रखी गई है अभी कोर्ट को भी फैसला करना होगा कोर्ट का कोई फैसला आजाए उस पर बात कर लेंगे मैं आपसे और एक बात बताना चाहता हूँ कि विभाग ने तो आगे बढ़ करके लोगों की फरारी होने का आविदन कोट में दिया हुआ है मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि उनके संपत्ति के चिनहंकन की बात प्रारम हुई है उनके संपत्ति को चिनहंकित करके कुर्क करने की बात हम सामने ले करा रहे हैं मैं आपको ये भी बता रहा हूं कि बड़ा चर्चित्था पूरे ग्रमंत्री का विबाग है उनकी किसी भी बात के उपर में को तो पूरा 100% विश्वास है लेकिन जो नुमाइंदे लोग बेठे हैं जो पूरे काकस के इंदर इन्वाल्मेंट है उनीके माध्यम से प्रस्तों का उत्तर है क्या एक एसाई ने बयान दिया एडी को चंद्र बुसन वर्मा उसने किंकिं के नामों का उलेक किया और उन पर क्या कारवाई करेंगे इस बैसिक प्रस्त थीक जी मानिया दिक्ष्मोदे वो बयान जिसको एंफोर्स्मेंट डिरेक्टिट ने लिया है और जो कोर्ट में राइपुर के कोर्ट में जमा है उस बयान का कोई अधिकृत को इसकी कोई अधिकृत जानकारी एंफोर्स्मेंट डिरेक्टिट के द्वारा साशन को नहीं दिया गया है ये जानकारी आने के बाद अधिकर जानकारी आने के बाद प्रमानिकता उसमें है तो तुरंत करवा ही की जाएगी मैं बिल्कुल इस बात को कहता हूं आपसे फिर मैं आपके संग्यान में लायता हूं विवाग फिर आपको गुम्रा कर रहा है तीन जनवरी को सासन को पत्र आज़ चुका ईज टो कि आरी आज़ चुका है तीन जेन्वरी आगर तारी की निये तो तारी करता हूं एडी के त्वारा सासन को भेजा गया जब कोई संग्यान में नहीं लिया उत्तर नहीं दिया तो तीस तारिक को फिर वापस रुमाइंड आया अगर उसको बयान कुरे सुर्कियों में समाचापत्र से ले करके सोशल मीडिया से ले करके आँग जंता के बीच में चल रहा है कंबिड्ता कल मेरा एक प्रस्त था और प्रस्त लग नीपाया पड़िए फिलोड़ी के खिलाप में इक प्रस्त मेरी एक सिकायत कि किसी ने फढ़्जी सिकायत और उस स्केसे मियमें जंतासा कहा कि इसकी झाच कोई डिटायर जट से करा लो ततकाल मुख्यमंत्री ने लिखा ततकाल इन समाच के उस समय के मुख्यमंत्री एफ आई आड़ दर्च की जाए और यो डबलु को केस गया जिसके कोई तक्त है नहीं है जिसकी कोई जानकारी नहीं है एक आदमी ने अवे दिन दिया और योडिबली इतना सक्री हो गया वो तकार उसकी विवेशिना के लिए डिपार्टमेंट के अंदर आ गया तो मुल्विसे यही अध्यक्ष मोदे के अगर तीन तारीक से लेके तीस तारीक तक आने के बात में भी किरी अधिकारियों को बचाने का काम हो रहा है इसके पीष्यकंपर वड़े लोग है इसकी जो उस समय के तार्ट थे उसके अंदर नाम है किसी को 30 लाख रुप्या महिना किसी को 50 लाख रुप्या महिना किसी को एक करोर का मैना यह मैं नहीं किरा हूं पुरे समाचार पत्र से और सुर्कियों में छपा है तो कया सरकार स्भव विवेचला के रूप में, कया संग्यार में लेकर के, क्या लेकर कै하 इसकी जाच नहीं कर सकती आज तक यह अग्रू ने इसके पर जाज को नहीं की क्या है सरकार इसके इसको CBI को देगी क्योंकि इसके दार्व देश तक जुड़े वे तेश्मोद है और यह दूद का दूद पानी का पानी का पानी होना चाहिए यह मेरा आगर है ठीक धन्यवाद समारे प्रश्वसन विभाग से इस विशव पर पूरी जानकारी ली गई थी अन्तिम जो उन्से जानकारी प्राप्थ हुई है वो पाँच फर्वरी की है कि इस विश sopr पर एन्फोर्स्मेंट डायरेक्टरेट से कोई अधिकर्ट जानकारी प्राप्थ नहीं हुए आप लेजिए लेकिन आप के रहा है आपके पास एक गरत जानकारी है मैं आप कहा ही ने तो मैं सर्दल को पटल पर रख दूँ मैं लगातार दो साल से इसके खिलाब में लड़ता रहा हूं मैं पूरे के पूरे कौन-कौन संचालन करता किस-किस की गेंग के रूप में किसने किस-किस है कितने रूपे लिए दिये कहा कहा किसके साथ विवेचना हुई किस दिन किस थाने के अंदर एफायर दर्ज हुई और एफायर होने के बाद में अभी तक एक भी एफायर तो हुई यह देश्मोद है विवेचना भी हुई लेकिन एक भी बड़ी मचली पकड़ में नहीं कोई जानकारी हो तो उपलब्द करा देंगे सेंग जी आप एक सोटा प्रसंद कर लिए आप उपलब्द करा देश्मोद हो मेरा ये विवेदा ने इसकी जाद की गोश्टना करें अब तक की जो इस्थिती है वो यही है आपके पास कोई अत्रिक जानकारी है और आप से कहना चाहता हूं कि एन्फोर्स्मेंट डिरेक्टरिट के जाच में वो अंतिम इस्थिती में हैं और इस इस्थिती में फिर एक नहीं एजन्सिताद कराना उपकी प्रतिक्षा हम पर एक बार हम देख लेते हैं क्या इस इसा नहीं है मेरा आग्राफ फिर इस पर है जाच मोद है आप के जाच किया हो सकते हैं वही तो अधिकारी वहाँ बेठें जिनकों पर आ रहों पे जाच करेगा कौन सही अब है पोत्वाल को डर किसका जिनके खिलाफ में आ रहों पूर्यों प्रदेश को बर्मात करने का ठेका लेकर क्यों बेठें वहाँ जाकर फिर इस किम बेठें ठीक राजेजी बहुत बढ़िया आग्रे असर जाच होना चाहिए आप जो भी जाच करें विदायक दल से करें जिस से भी करें इस प्रदेश में रजिल बना चाहिए कि गिलोव बनकर के जनता को लूटने का जो काम करते हैं उनको सजा मिलना चाहिए यही मेरा अग्रायद देखिए धन्यवाद इसके बाद ले लूँगा आपको इसके बाद शेन के बाद आपको मानिय अद्यश महद है निश्चितूप से आदर्नी मुनत जी मानी सदस्य जी ने अपनी चिंता वैक्त की भिलाई को खेल धानी और शिक्षा धानी के रूप में जाना जाता था अब यह महादेव एपके मानिय अद्यश महद है कि युवाओं की चिंता इन्होंने की मेरे विधान सबसे 20,000 साधी की हुआ इसमें लिप्त हैं लेकिन इसके साथ साथ जो प्रसासनिक अदिकारी है जिनकी दुरुग जिले में पिछले 5 वर्षों में लगातार पोस्टिंग हुई है पुलिस प्रसा अद्के पर ठाने से छोड़ दिया गया इस पर सही रूप से किसी भी प्रकार क्यास्ता करवाई नहीं हुई और ततकालीन मुख्यमंति मानने जो भी थे उनका भी सन्वक्षन साथ था ये भी हमको देखने को मिला था तो इसलिए इसलिए मानने अद्यश महोद है मानने वै कर रहा है और भिलाई में खुले आम घुम रहे हैं उन भवातियों पर आज तक कोई कारवाई नहीं हुई है और ऐसे अटिस्टनल स्पी जो जिले में पोस्टिंग होकर ऐसे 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 आई जी जिन्नोंने पात साल खुद आईडी लेकर लगा अतार महादेव आईडी का सं क्या है मैं मानि अदक्ष्मऌदे आपके महाद्यम से जानना चाहता हूं मानि मंतिर जी से कि इसके क्या कवाई होगी क्यों कि अभी तख छोटे लोगों पर कावई की गई है दन्यवाद एक इसके बाद आप माने दक्ष मोहदे माने सदस की चंता वाजिब है कानून का राज होना चाहिए और कानून के नजर में कोई छोटा या बड़ा हर्गिस नहीं होना चाहिए विसे गिरिफतारी के संदर में उनके आकड़े को मैं दुरूस्त करूं कि ये 482 लोगों की गिरिफतारियां आज तक हुई है इस विसे पर दूसरा मसला है कि जिन अधिकारियों के संदर में चर्चा है प्रमाणिक्ता की बात है एक बार प्रमाणित होने के बाद मानने सदस्यों को इस पिसे पर कारवाहिया होती दिखेंगी उनको चिंता करने की आवशक्ता नहीं होगी प्रमाणिक्ता की बात सच है कि महादयो सट्टा एप सरकार के समरक्षन के बगएर 36 गड़ में फल फूल नहीं सकता था बाकी तो तक्निकी पक्षाब बता रहे हैं आप पूछ रहे हैं मैं तो आप से यह कही मांग करना चाहता हूं ग्रीव बंत्री जी आप स्टेट प्लेन ले लिजिए सनिमार को और चले जाएए उत्तर प्रदेश और योगी बाबा से पूछ के आजाओ यह बुर्ड लोजर जो खड़ा है ना जो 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 इसमें फसे हैं दस पांच का बुर्ड लोजर में गिरवाओ और आओ तब थोड़ा खौप पैदा हो गा एक इतना काइदा कानून में आप चलोगे यहां तो बड़े बड़े वकील आ जाते हैं वो क्या क्या मलानी है और क्या क्या इंग्वी सिंग्वी इबल सिबल सबा जाते हैं आप कहां पूरोगे वह एक एक करोड फीस वालों के सामने में बुल्डोजर को मारो अबेंदो तोड़ ताड़ के आजा है तब थोड़ा खौफ पैदा होगा खौफ का नाम पुलिस है तब पैदा करी दर्व अपरादियों में निकिके घर में पुलिस नहीं खड़ी होती है धन्यवाद और यह तीन सो जो पकड़ाएं हो पूछ रहे हैं नहीं नहीं पूछ लेता हुँ उमेज पटेल जी के स्थार पे पूछ रहे है प्रस्ट क्रमंग दो मैं मानी अध्यक्ष महोते हैं किसमें पूछ रहे हैं महादेव पे एक मिनिट रूम नहीं हमारे सदस्य राजे स्मुणा जी ने जो प्रस्ट नहीं पूरे प्रदेश में लाखो देने वाले हैं आज भी मस्त रहा घुम रहे हैं लेकिन जो विवेचना जो वाई जिनके ओपर कारवाई होनी चाहिए कारवाई हुए नहीं और वास्तविक में ये कारवाई नहीं होगे तो ये सट्टा चलते रहेंगे चलते रहेंगे आज आपका भी प्रस्ट हैं बाकी देने लोगों को पकारवाई होनी चाहिए और वानिया अध्यक्ष महुत है नहीं आया है उसमें एक ये आपकार लोगों को भवी से चोपट करने काम किया गया है इसलिए माननी मंत्री जी मैं आप से कहना चाहता हूँ कि अधि उनके भवी से को सुरक्षित रखना चाहते हैं और ये जो महादेव सट्टा जो खिलाने वाले जो घोम रहे हैं ऐसे लोगों को पर आप कारवाई नहीं करेंगे और उनको नहीं रोकेंगे तो आने वाला प्रियान आया मुझे अपरियाप्त लगता है उसमें ये विशाय जितना गंभीर है को कमिट्मेंट सरकार से और से आना चाहिए कि इसको हम समय बद्ध धंग से इतने दिन में निराकरित करेंगे करके चलिए ज्वलंत विशाय है माननी मंत्री जी से याग्रह करूँगा बिलकुल से मैं थूँ आप से लेने निरे निरे निरी कलपा आया है मानी अध्यक जी प्रदेश का सब्सक्राष ना कर दिजिए कि पांस साज कितनी पोस्ति पूई है उना धिकायों दिजात होगी केंद्रिय घ्रामंत्री तक इसमें चिंता व्यक्त कर चुके हैं मानिय अत्यक जी और हम लोग लगाता है यह विशे इतना ही है कि उसमें जो भी यह समय बत ही गोश्ता करें किया उनके खिलाब में कारवाई की जाएगी मानिय अत्यक जी इस प्रदेर से जुड़ावा के तो निकल तो निरही गंगा कहीं रुक गई है कम से कम इस मंदिल से अच्छा करवाई होना चाहिए ठीक है जवाब देने खड़े हो गए मंत्री मंत्री जी खड़े हैं भाई पर दाना पड़ेगा पांस ताज दूर्श परसिंती जिंती वेश्चालों की उनकी चाहिए जैले मंद्री कुछ बोल रहा है उसके दूसरे कुछ मैं मैं आप से यह कह रहा हूं कि जाच केंद्र की एजनसी कर रही है एंफोर्स्मेंट डैरेक्टेट कर रही है और उनका ज तिक्षा करने है एक बार उस चलान को देख ले है जो आप चाहते हैं वो चलान में है एपनी मानियुग्रम मंत्री जी 164 के बयान के तहत एडिगा बयान अपने आप में कोड में दिया हूँ बयान माना जाता है अगर नहीं है तो विबाद किलियर कर ले धारा 164 के तहत जो बयान दिया गया है चंत्रभूसरंड ने और एक सुप्रीम कोड का फेसला जैय लेलिता जी के उसमें आया है कि इसके अंदर वह पार्टी नहीं बन सकते और उनको 15 दिन में इस पर फेसला करना पड़ेगा सुप्रीम कोड का फेसला हो चुका है जब इतना सब कुछ साक्षोने के बाद में भी आप किनको पचाना चाहते हैं किसी के नहीं है यह किसी के नहीं है ध्यान रखना यह सिर्फ कुर्जी के सलाम करने वाले है जिन जिन को आप पचाना चाहरे हो वो किसी के नहीं है वो ही अपने उपर डंडा चलाया है वो ही आतुगेस पेके हैं वो ही फड़ी केस बनाया है और वो ही आपको लिख करके दे रहे हैं कुछ नहीं होना है महादेव की जटा से गंगा निकलनी चाहिए और आपने का यह दर्द मेरा नहीं है यह दर्द आपका भी है इस पर कोई पौह में भुझे के शिट्री मानिय अन्टिजी कुछ हैरा है तो दो मतुरी के रहे है यह को मानिय वेगए यह डिजे चुछन करहा Iya मंत्री मोदा मालिया दक्षमोद है इस बात को लाना चाहता हूँ के एडी के प्रिस्ट नोट जो एन्फोर्स्मेंट डिरेक्टेट के विबसाइट पर रिलीज होता है उसमें बहुत सारे नाम है और उनके लिए अधिकरित जानकारी हमको एडी उपलब्द करा दे ये इसके लिए हमने प्रक्रिया भी प्रारम कर दी आप थोड़ी मुख्यमंत्री आवास योजना के तहत हिद्गराहियों को रधान मंत्री आवास योजना ग्रामीन में नहीं जोड़ा गया तो मैं यह मेरा पहला कोश्चन है अध्यक्षमंत्री मंद्री जी से कि ऐसे परिवार जिनका नाम 2011 की सूची में छुट गया था जिनको मकान दिला आने के लिए पुरवर्ती सरकार ने मुख्यमंत्री आवास योजना के लिए सर्वे कराया था तो अधरणी अध्यक्षमंत्री जी उत्तर में आया है कि आवास योजना को मुख्यमंत्री आवास योजना को प्रधान मंत्री आवास योजना में नहीं जोड़ा जाएगा तो में अवास प्लस के नामी थिद्गाहियों को भी प्रधान मंत्री अवास योजना ग्रामीन के तहट अवास प्रदाय किये जाने का निर्ने लिया गया है तो मैं अध्यक्ष महोदय जी मंत्री महोदय जी से पूछना चाहती हूँ कि अगर निर्ने लिया गया है तो ये निर्न के इस चंता का मैं हिर्दय से स्वागत करता हूं अभिनंदन करता हूं ऐसा ही मारविक प्रस्ट एक बार पूरवर्ती सरकार के माने मंतरी टीए सेंदियो जी के हिर्दय में भी उठा था जब आठ लाक आवास के लिए उन्हें बार-बार प्रयास किये परन्तु आवास नहीं नहीं मिल पाने के कारण उन्हें उस पत्से त्याग भी दिए पत्से को छोड़ भी दिया था विभाग उन्हें चोड़ दिया था आज फिर से ये विशे हैं प्रधान मंतरी आवास के संदर में विश्टुदेव जी की पालनहारी सरकार है और उस सरकार का बिलकुल सर्वे कराया गया था 2011 की सूची और 2016 की सूची इन दो सूचियों के आधार पर प्रधान मंतरी आवास दिया जाता है एक अलग से सर्वे राजी की सरकार में कराया उनकी अपने अलग पैमाने थे उनका अपना अलग डाटाबेस था अब ये कैसे हो सकता है कि वो सर्वे में वो जो राज सरकार का सर्वे है उसके माध्यम से प्रधान मंतरी आवास दे दिया जाए अधर्णी अध्यक्ष मौदै जी 2011 का सर्वे चल रहा है और उसके बाद सर्वे हुआ ही नहीं है केंद्र सरकार ने सर्वे कराया ही नहीं है 12-13 साल हो गया उसके बाद पुरवर्ती सर कारने मुख्यमंत्री आवास योजना के तहट उनको दिया और मैं फोटोग्राप भी दिखा दूंगी अध्यक्ष मौदेजी इसमें वो लोग है जो मुख्यमंत्री आवास योजना के तहट पहला राशी जो मिला है उसमें लोग अपना घर बनाना शुरू कर चुके हैं तो उन परिवारों उन गरीब परिवारों का क्या होगा जो शुरूआत कर चुके हैं आपनी इसमें कहा कि उसको नहीं दिजोड़ा जाएगा तो अगर नहीं जोडेंगे इतने लाखों करोडों परिवार उनका क्या होगा वो गरीब लोग हैं जिनको छाया नहीं है ध्यक्ष म अधार पर जो आवास दिया जाना है वो लगबख 47,000 आवास, मैं आपसे बताना चाहता हूं इसमें कि मारनिया मुख्यमंतरी जी ने पूर्व में ही घोष्चना कर दी है, कि जिनको पहला किस्ट मुख्यमंतरी आवास के संधर में दिया गया है, उनके आवास के पूरे किस्त उनको दिये जाएंगे, उसमें कोई भेद भाव नहीं किया जाएगा, ये निर्णय विष्टुदेव सर्जकार का पहले ही हो चुका है, आपके बताना चाहता हूँ, दूसरा विसे में, मेरी बात होने देगवर, दूसरा विसे में आपसे कहना कि आवास के संदर्व में सर्वे, 2011 में, जो S.E.C.C.C. डाटा का सर्वे हुआ था, वो सर्वे, उसके बाद एक और सर्वे हुआ है, वो 2016 का सर्वे कहलाता है, जिसके अंतरकरदान मंत्री आवास प्लस मिलता है, मैं आपसे बताना चाहता हूँ, मानिय अद्धिक्ष मौद जी, सर्वे कहीं पे नहीं हुआ है, दोसर्वे हैं भई पहले पता कर लिजे, मैं आपसे बोल रहा हूँ, तो कुछ गलत नहीं कहरा हूँ, 2016 में ये सर्वे आया है, जिसके आधार पर मेरी बात चुलने मेरी बात चुलने एक मिनट आवास प्लस पूरे देश में सिर्फ पस्चिम मंगाल और 36 गड़ में नहीं दिया जा सका अन्यथा पूरे देश में भी आवास प्लस दिया गया है और इसके कारण विष्टुदेव जी की सरकार ने यह निर्णे किया है कि 2011 की सर्वे सूची के आधार पर जितने लोग बचे हैं उनको दूसरा आवास प्लस के जितने लोग बचे हैं उनको इसके साथ ही साथ जो मुख्यमंत्री आवास के नाम से आपने दिया था 40,000 लोगों को उनको और जि आपने खोशना किया है अभी नया क्या उसको पुराने में जोड़ा जाएगा हाँ हाँ बिल्कुल आपसे कह रहा हूँ आपसे नया जुड़ेगा कि नया आप देंगे अठारा लाग कि उसी में जोड़ेंगे आप अध्यक्ष मोदे जी हम अगर गाउं में जाते हैं पिछले बार जब आप यहां बैठे थे उस से में आप कितना अवास के लिए चिलाए जब आपको मौका दिया है जनता ने आपको मौका दिये तो आप उनके साथ जनता के साथ धोखादरी मत किजिए आप उनको आवास दिल लियाए जिनको जरुरत है जो अभी आप एक छर्ट की नीचे तिन चर परिवार रहते हैं इतना बचा दीजिए ठार अला को आवास कब तक दे रहे हैं चलिए जो पोशना किजिए जो मुख्य मत्री आवास यूदना है उसको प्रधान मत्री से जोड़ने का आप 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 सुनिए जरा मेरी बात भई इस इस विजह पर ऐसा है ये जो ये जो सर्वे हुआ है उस सर्वे में जिन लोगों को पहली बार जिनको शून्य कमरे का मकान इस सर्वे में डाटा आया है उनको पहला किस दिया जा चुका है मैं फिर से कहता हूं उदार है मारणी मुख्य मंत्री महोदय और उन्हें इस बात का निरणय कर दिया है कि इनको पूरे किस दिये जाएंगे चेलिए बहुत अच्छा मोले जी उन्नुलाल मोले जी देक्ष मोद 2,011 के सर्वे लिश.. 2,011 के सर्वे लिश.. 2016 कि मार्मधली मंत्री जी ने कहा और आवास ब्लस बोला kingbrac तेरे की योजना बना रहे के बना चुके हैं ये बताने कर दो आवास परधान मंत्री आवास दिया जाना या राजी की सरकार के द्वारा प्रवर्तित वो इस योजना के अंतरगत आवास दिया जाना ये सूची के आधार पर ही होता है जो सूची यां भी उपलब्द है 2011 की सूची है 2016 की सूची है और राज़ सरकार के एक सर्वे हुआ था उसके आधार की सूची है ये इन तीनों की सूची के आधार पर आवाज दिया जा रहा है 18,00,000 से अधीक है प्रमोजी चलिए प्रमोजी चलिए प्रमोजी चलिए प्रमोजी चलिए वो जिनके नए जो नाम आया है उनका नाम क्या हम जोड सकते हैं क्या आपसे मैं निवदन करना चाहता हूं मैं अनुभव के अधार पर इसमी से मानिय अधिक्ष मोजे दूसरा एक और निवदन है अधिक्ष मोजे मंतरी महदैसे उप्रमो के मंतरी महदैसे मुर विशेस निवदन है कि जब ये सर्वे वाला लिस्ट जे है ये लिस्ट में ग्राउंड लेबल में जाए ले जो पात्र हिद ग्राही है ओ मनला आवास के सिविधा नहीं मिले है और जेन मनला मिले है और एक है गाओ नहीं 2-3-3-2 बार मिल चुके है तो एकरवर का जो क्राइटेरियर टे है 2011 के सर्वे हो 2002 के सर्वे और में कुछ परिवर्थन किया जा सकत है महदैसे मैं जानना चाहा था 2011 की सर्वे सूची और 2016 की सर्वे सुची के बाद तक और सर्वेज सूची बनी मानिय अदेक्ष मोदे और उस सर्वेज सूची में राजे सरकार ने सारी बातनों का परिक्षन किया है और उसके बाद भी अगर होगा में पूरो में सर्पश्चर रहाँ 2011 की सर्वे सुची 2002 की सर्वे सुची के अधार पे आवास योजना में सामिल हुआ है लेकिन उस समय भी बहुत ऐसे परिवार है जो आज भी वो आवास सुची से वंचीत है मान्नी मंत्री जी से निवेधन करूँगा कि जो वास्चित्ता में जो पात्रता परिवार है उसको पुना आवास सुची में सामिल करने के निवेधन करने हैं चलिए रूप बावना जी पूशिए इससे में आवास से संबनी थी एक जानकरी और एक प्रेशन भी है अभी जो गाओं में या जो तुलाब के किनारे जो निवासरत है उनको चुकि पट्टा उनका नहीं बन पाता है तो हर तरीके से आवास से वंचीत है तो कि आने वाले समय में कुछ योजनाय बनेगी कि जो तुलाब के किनारे जो काफी सालों से जो बसाहट है उनके आवास के विशे में आगे क्या संभावना ये बहुत मूल कोशन है अद्धिक्ष मोदे तो मंत्री जी से यह पूछना चाहूँगी एक बार फिर बताएं तो क्या कहें कलाब के उपर जो आवास बने हुए हैं क्या उनको भी पट्टे आवास दिया जा सकता है उनकी कई पिढ़िया नहीं कर चुकि चालिस पचास सालों से वही पर हो निवास चाली की पट्टे का और आवास का उनका प्रफधान नहीं है अभी जी मानिय अद्धिक्ष मोदे मानी सदिस ने पहले जो प्रस्ण किया था 2002 की कोई सर्वे सूची नहीं है जिसके आधार पर आवास दिया जाए आवास सिर्फ 2011 और 2016 की सर्वे सूची की आधार पर दिया जाता है और एक आवास प्लस है उसको पिछली सरकार भूल गई थी अक्चली उस पर काम ही नहीं हो पाया वो आवास प्लस कहते हैं उसमें उसको उसके आधार पर भी आठ लाख लोगों को आवास मिलना था आवास का काम पूरा हो जाता तो आवास प्लस शुरू होता परन्तु पूरे देश में फिर से बताना में चाहता हूँ अभी विवाद की चर्चा में आप अपनी बात रखेंगे बहुत आउसर मिलेगा चलिए माननी मंत्री जी मैं आपसे जानना चाहता हूँ आपका विभाग बड़ा सक्षम विभाग है माननी मंत्री जी आपका विभाग भारी सक्षम है एक महने में आपने पूरे प्रदेश का सर्वे करवा दिया 2023 में तो यह मैं आपसे यह जानना चाहता हूँ ये सर्वे करवाने की एक मेहने में अत्यानक सर्वे करवाने की जरुवत क्यों पड़ी और सर्वे के रिपोर्ट के अधार पर जो अनुशंसाएं मिली उसमें आपने क्या-क्या निती कारिकरम स्विकार किये और सर्वे के रिपोर्ट को सरकार ने क्या स्विकार कर लिया मानिय अधिक्ष महुदे क्रिकेट के मैदान में सचिन तिंदुल कर आ जाए या सदन में मानिय अजर चंद्राकर्टी आ जाए एक जैसी पूर्जा और एक जैसा उत्साह लोगों में होता है मानिय ये फास्ट बॉलर है माने महोदे के इस पिसे पर कि 2023 के सर्वे सूची एक ही साल में सरकार ने कैसे सर्वे कर लिया ये विभाग मूलता पूरवर्ती मंत्री आप ही रहे हैं आप ही के आधार शिला पर ये विभाग आगे बढ़ता है आपने ही जो प्रतिमान इस्थापित किये हैं उसको पार करना चाहता हूं कि ये जो सर्वे हुआ है इस सर्वे के आधार पर इसका फिर से बहुतिक परिक्षन नहीं हुआ है पर भौतिक सत्यापन भी किया गया है और उनको स्वीकृत भी किया गया है मैं आपको जरूर बताना चाहता हूँ ने मानी आप सिर्फ मकान में केंद्रित हो गए मैंने ये पूछा है कि एक महने के सर्वे में आपको सर्वे की जो जो रिपोर्ट मिली है उसके आधार उस सर्वे रिपोर्ट को कि आपने स्विकार कर लिया और उस अधार पर आपने क्या नीती कारिकरम बनाएं आपने लिखा है उसमें और क्या बजट उसके लिए निर्धारित किया यदि मैं पूछोंगा कि सिर्फ आवास का तब आवास का विशाय आएगा भी तो मैंने पूरे सर्वे के बारे मैं पूछा आपसे आवास तक अभी पहुचा नहीं हूँ मैं जिनका सर्वे में आया था कि इनके पास एक भी कच्चा मकान रहने के लिए नहीं है उस पूर्शन का सत्यापन करके उसको स्विकार करके और उस पर योजना बना करके काम किया गया है ये पूरी योजना के पूरा सर्वे होने के बाद मानी राजेश मुड़ जी सम्मानी अद्ध्यक्ष मोदे सबसे पहले तो आपके प्रती और विदान सभागे प्रती आबार व्यक्त करता हूं एक महत्वपुन विसे के उपर जो एक आज मेरा प्रस्न लगा है विसे पूरे प्रदेश से जुड़ा हुआ है हजारों नोजवान इसके चपेट में है और महादेव के नाम पर पूरे प्रदेश के अंदर एक गोरत धंदा चला और जिसके अंदर पूरे देश और प्रदेश नहीं अंतर राश्टी इस्तर तक के लोग उसमें इन्वाल्मेंट है और जिसके अंदर एक बहुत बड़ी एजन्सी जाच कर रही है इडी और जिसके अंदर कई लोग इन्वाल्मेंट है उनके बयान भी हो चुके हमारे उर्जावान मुख्यमंत्री है वह भी युवा मोर्चे से आया है मैं भी युवा मोर्चे से आया हूँ वह भी जन्ता की लड़ाई लड़कर क्या आया है मैं भी जन्ता की लड़ाई लड़कर क्या आया हूँ तो यूवा में हिस्सा तो 60 जादा चल रहा है और इसलिए तो मैं वही लाया हूं जो सम्वेदन सील है एक ही विदान सभा से खाली भीलाई जीले से वेशाली नगर विदान सभा से 20 सज्जार बेरोजगार नोजवान इस महादेव 61 के अंदर इन्वाल्मेंट है यही नहीं जो दुबई में जाकर जिसका रेकेट चल रहा है उसका संचारन करने वाले कौन लोग है उसके पिज़े किनकिन की भुमिका है मैं इस पर जिक प्रस्ट पे आता हूं सीधा यह सरकार के संग्यान में कब आया आपने 90 केस करीब दर्ज की है मैंने पूरी केस की स्टड़ी की है और मैं ऐसे ऐसे तथ्थ्य से आपको आउगत किराऊंगा मानी मुख्यमंत्री जी आप कल्परा नहीं कर सकते हैं मानी उप मुख्यमंत्री मोद है कि जो सरकार जिनको सुरुक्षह के जुम्मेदारी है जो सरकार व्यवस्ता के तहँच चलने के हावशक्ता है वो पात सार तक इस सरकार ने जो पुर्व सरकार थी गिरोबंदी के साथ योजनाबत तरीके से ने ने हायाम खोच करके इस प्रदेश के बेरोजगा नोजवानों को ठकने का काम और गलत काम में लगाने का काम किया आपने 90 केश दर्ज किये 90 केश पेसे आपने कितने लोगे खिलाब कारवाई की मैंने कारवाई जो पड़ी है आपने 68 के तहत कह दिया कि उनके खिलाब जो धारा लगी थी वो ठाने में बेलेबलती इसमें बेल दे दिया जिनके बयान हुए उन बयान के अधार पर करोड़ों का ट्रांजेक्शन बेंक से हुआ क्या किन किन अधिकारी बेंके करमचारी या संग्याद में लेकरके क्या काम किया ये एक उस पर जिक परस्ट मेरा है मानिय अदिख्मोदे मानिय दिक्श्मोदे मानिय सदे सिकाई अपरस्ट। सचकुछ बहूँच लाजमी है और उनकी चिंता भी वाजिब है इस पूरे विशे पर जो उनकी विशेश चिंता है कि बहुत सारे नौजवान जो भटके हुए हैं राह से जिनको अपने जीवन को आगे बढ़ाने की दिशा में काम करना था उन्होंने जाकर के इस महादेव सट्टा एप के जरिये इसमें फस करके अपनी बर्बादी का रास्ता चुन लिया मैं आपसे ये बाद बताना चाहता हूं आनिय दिक्ष महुद है कि इसमिसे पर कुल 90 एफाईयार हुए हैं सन 2022 से इस पर एफाईयार हो रहे हैं रायपूर में 36-36 प्रकरण पंजीबद हैं दुर्ग में 23 प्रकरण पंजीबद हैं बिलासपूर में 2 प्रकरण पंजीबद हैं जांजगीर में 2 प्रकरण पंजीबद हैं और सूरजपूर में भी 4 प्रकरण पंजीबद हैं मानी मौद जो एप हैं उनके संदर्ब में भी FIR हुए हैं और उस पर काम चल रहा है दुबई के संदर्ब में मानिय अधिक्त मानिय जानना चाहा है कि दुबई में कुछ लोग हैं और उन्होंने ही इसको पूरा संचालित कर रखा है पूरा 36 गड़ जानता है और तो पूरा भारत ही जा अंदिलाना चाहता हूं कि लुकाउट सिर्कुलर जारी हुआ है रेट कॉर्णर नोटिस भी इनके लिए जारी हुआ है प्रत्यरपन की चल रही है बैंक अकाउंट भी 507 हमारे हां आपको मैं बताना चाहूंगा कि रायपूर में बैंक अकाउंट फ्रीज होनी की प्रक्रि जैसे दुर्क में 436 बैंक अकाउंट सूरचपुर में 38 बैंक अकाउंट जांजगीर में 5 बैंक अकाउंट इनके भी फ्रीज होनी की प्रक्रिया जारी है इस विसे पर बानिय अधिक्ष मोहदे कारवाहिया भी हुई है कुछ जो सरकारी भकमे के लोग थे उन पर जो बात पाई थी उनके बारे में इस पर जानकारी मिली थी एन्फोर्स्मेंट डिरेक्टरेट की जाच के बाद जब उनको जेल में भेजा गया था विभाग के संदर में विभाग के ध्यान में जब ये विसे आया था तो उनको सस्पेंट किया गया है बर्खास्त किया गया है तो अब भी जेल में है ये किया गया है और विशेश रूप से जो चर्चा का विसे है जिसके संदर में मानि सदस कह रहे थे उसके संदर में भी जैसे ही ये विसे अधिकारिक तोर पर या प्रमानिकता के साथ फरकार के विभाग के संग्यान में आएगा मैं उनको आश्वस्त करन चाहता हूँ वह भी युवा मोर्चा से हैं मैं भी युवा मोर्चा से हूँ जो आग उनके दिल में है वो आग मेरे दिल में है और मैं बिल्कुल उनके ये कहना चाहता हूँ कि ये पीर भी परवत्सी हो गई है और इसको निसंदेः पिघलनी चाहिए और इस हिमालाय से भी मानने कोई गंगा निकलनी चाहिए सो प्रतिशत जैसे ही विशाय सामने आएगा एक घंटा नहीं लगेगा विश्चुदेव सरकार को इस पर फैसला रिने में एक घंटे के अंदर करवा ही की जाएगा महादेव और गंगा का बहुत संबंध है गंगा जो निकलिये है महादेव के जवाब जब आप दे रहे हो तो उस गंगा के याद कियो हो मंत्री जी कुछ प्रस्थिश्च करना चाहिए माननी अद्यक्ष मोद है बहुत गंबीर प्रस्थ और मैं आपसे समाच चाहता हूँ माननी मंत्री जी ने एक सामाने रूटिन में सरकारी प्रस्थिश्च का सरकारी उत्तर दे दी मैं स्पेजिक पूछा कि ये महादे एप के उपर 90 केस आपने दर्ज किये उसमें बयान भी हुएं एक बयान मैं आपको पड़कर के सुना देता हूँ आपके ठाने का जिसके अंदर महादे एप के अंदर उस व्यक्ति ने बयान दिया उसका नाम रवी कांथ उसने एक बयान में कहा कि फलाने फलाने में बेरोजगार था मैं घूम रहा था मेरा कहीं कुछ नहीं था मेरा एक दोस्त ने मुझे कहा कि चल भई तेरे एकाउंट खुला देता हू मैं उसके साथ चला गया मैंने बेंक में एकाउंट खुला लिया मेरे बेंक के एकाउंट में मेरा कोई पैसा कभी था ही नहीं करोड़ो रुपे का ट्रांजेक्शन हो गया मैं बंद करने गया तो मेरे को धंकाया जब पुलिस वाले पकड़े बात चीता ही तो मैं वहा गया जब में बेंक में गया तो फलाने फलाने का नाम लिया उसने वो वारदा रिक्वेस्ट कर रहा है कि मेरा एकाउन नहीं है मेरे एकाउन में कैसे लिंदिन हो जा रही है उसके बात में भी वो किसी के खिलाब कोई कारवाई नहीं हुई यह एक नहीं है ऐसे जारों प्रक्रण हैं क्या किसी बेक में अगर एक लाग दो लाग पांच लाग की लेंदेन होती है सामाने सब लोग जानते है बेंक वाला पूछता है क्या आपके एक और पैसा लू के नहीं लू यह आपका पैसा है के नहीं है अगर वो करोडों की लेंदेन हुई और आपके संग्यान में आए और पुलिस वाले जा करके बेंक में पूछते है तो पिस संग्यान में आने का विसे कहां बसता है मानी अद्देच मोदे जब सासन के संग्यान में आगया पुलिस वालों के सामने अब प्रस्ट में आ जाईगे अब मुल्प प्रस्ट पे आईगे वद्देश्मोदे ये तो मेरा कुछ न है आप कह रहे हैं कि अगर संग्यान में नहीं है तो पुलिस वाला कैसे उसके साथ में बेंक में गए या फिर आगे प्रस्ट हो रहे चोटी चोटी जो प्रावधान उपलब थे सारजोनिक द्वियूत अधिनियम 1867 के उसके अंतरगत ऑनलाइन गेमिंग के लिए बेटिंग के लिए कोई प्रावधान नहीं था कालांतर में कुछ प्रावधान बनाए गए और उसमें एक साल से साथ साल तक की सजा है दसलाग तक का जुर्बाना है उन प्रावधानों के आधार पर इस पर काम किया जा रहा है मैंने बताया कि 54 चालान पुटप हो गए है किसी के बयान के आधार पर किसी को फासी नहीं चढ़ाई जा सकती परन्तु इस आधार पर जाच की जो प्रक्रिया है वो जरूर जारी है मैं फिर से आप से यह कहना चाहता हूं मानि सदिस महुदे मानि सदिस को यह मैं विश्वास दिलाना चाहता हूं कि पूरी ताकत के साथ पूरी ताकत के साथ इस पूरे विसे का जाच किया जाएगा कोई दल, कोई और समाज किसी की भी परवाह किये बिना जो जो गुनहगार हैं उन सब को जेल की सलाकों के पीछे पहुंचाया जाएगा निर्धारी जैसे ही होता है ये विसे प्रमानिक्ता के साथ कोई बात सामने आती है मैं फिर से कहता हूँ मानने विश्टुदेव जी की सरकार है एक घंटे के अंदर का अरवाही होगी प्रदेश का महत्वपूर्ण प्रस्ता में आप महत्वपूर्ण प्रस्ता में बारा मिनट अके लिए प्रस्ता हूँ इस प्रदेश की जनता की छोटा प्रस्ता और कर ले यह ने छोटा आपने जो उत्तर दियो सरकार सामाने प्रस्त पूछा आप क्या आपने का पहले संग मैं नहीं है जब संग्यान में नहीं आए तो बैक को बैंको बैयान कैसे हुआ कि दूसरा कितना क्रोरर रुपए का transaction उनके माद्यम से बेंकों से हुआ जराया इस परश कर दें कि आगा प्रस्तों मैं पूछू माद्य जी बस धन्यवाद लिए एक जो विसे अभी सामने है जिसकी जानकारी हाथ में है मैं आपको जरूर उपलब्द कराता हूँ कि 500 सावत अकाउंट जो राइपूर के फ्रीज वने वाले थे इन में से 221 करोड रुपए का transaction यहां तक हम पहुंचे हैं पता लगा है थर्ड पार्टी को भी इसमें इंगेज करने ही कोशिश कर रहे हैं कि हम एक एक अकाउंट को खंगाल कर यह जान पाए कि यह राशी इन खातों के माध्यम से कहां जाती थी और उसके बाद फिर अगला transaction उसका कहां होता था यह राशी कैसे दुबई तक पहुंच जाती थी इस पूरी की जाच की जाच करवाई जा रही है मैं आपसे यह भी बताना चाहता हूँ कि विभाग ने तो आगे बढ़ करके लोगों की फरारी होने का आविदन कोट में दिया हुआ है मैं आपको यह भी बताना चाहता हूँ कि उनके संपत्ति के चिनहंकन की बात प्रारम हुई है उनके संपत्ति को चिनहंकित करके कुर्क करने की बात सामने ले करा रहे हैं मैं आपको ये भी बताना रहा हूँ कि बड़ा चर्चित था पूरे 36 गड़ में कि नागपूर से एक चार्टेट प्लेन दुबई तक गया है उन सारे बारातियों की सूची भी ले रही है हमारा विभाग और सरकार के सारे अधियम से मैं आब को बताना चाहता हूं आपूर मुख्यमंतरी ग्रफ मंत्री का वुवाग है उनकी किसी भी बात के उपर में को तो पूरा 100% विश्वास है लेकिन जो नुमाइंदे लोग पेठे हैं जो पूरे काकस के इंदर इंवाल्मेंट है उनीके माध्यम से प्रस्तों का उत्तर है क्या एक S.A.I. ने बयान दिया A.D. को चंद्र भुसन वर्मा उसने किनकी के नामों का उलेक किया और उन पर क्या कारवाई करेंगे इस बैसिक प्रस्त ठीक जी मानिया दिक्ष मोदे वो बयान जिसको एंफोर्स्मेंट डिरेक्टेट ने लिया है और जो कोट में राइपुर के कोट में जमा है उस बयान का कोई अधिक्रत कोई अधिक्रत जानकारी एंफोर्स्मेंट डिरेक्टेट के द्वारा साशन को नहीं दिया गया है ये जानकारी आने के बाद अधिक्रत जानकारी आने के बाद प्रमानिकता उसमें है तो तुरंत करवाही की जाएगी मैं बिल्कुल इस बात को कहता हूँ आप से अगर उसको बयान पुरे सुर्कियों में समाचाप पत्र से ले करके सोशल मीडिया से लगर के आम जंता के बीच में चल रहा है मैं एक छोटा था उदारान देता हूँ अध्यक्रमोदे मानि उपक्यमंति जी एक छोटा था उदारान विबाग की गंबिर था कल मेरा एक प्रस्थ था और प्रस्थ लग ने पाया P.W.D. के खिलाब में एक प्रस्थ मेरी एक सिकायत की किसी ने फड़जी सिकायत और उससे मीमेने जंता से कहा कि इसकी जाच कोई डिटायर जट से करा लो ततकाल मुक्यमंत्री ने लिखा ततकाल ने समाच के उस समय के मुक्यमंत्री F.I.R. दर्ज की जाए और E.O.W. को केस गया जिसके कोई तक्थ है नहीं है जिसकी कोई जानकार है नहीं है एक आदमी ने अवेदन दिया और E.O.W. इतना सक्री हो गया और ततकाल उसकी विवेशिना के लिए डिपार्टमेंट के अंदर आ गया तो मूल विशे में आगी तो मूल विशे यही है अद्धिक्ष मोदे के अगर तीन तारीक से लेके तीस तारीक तक आने के बात में भी किन अदिकारियों को बचाने का काम हो रहा है इसके पीशे बड़ बड़े लोग हैं इसकी जो उस समय के तार थे उसके अंदर नाम है किसी को तीस लाख रुप्या महिना किसी को पचास लाख रुप्या महिना किसी को एक करोर रुप्या महिना यह मैं नहीं के रहा हूं पुरे समाचार पत्र से और सुर्कियों में छपा है तो क्या सरकार से हम विवेचरा के रूप में क्या संग्यार में ले करके क्या इसकी जाच नहीं कर सकती आज तक यह दोग्रू ने इसके उपर जाच क्यों नहीं की क्या इस सरकार इसके इसको CBI को देगी क्योंकि इसके दा का दूद पानी का पानी होना चाहिए यह मेरा आग रहा है ठीक धन्यवाद कि समारे प्रश्वासन विभाग से इस विश्य पर पूरी जानकारी ली गई थी अंतिम जो उनसे जानकारी प्राप्त हुई है वो पांच फरवरी की है कि इस विश्य पर एंफोर्स्मेंट डिरेक्रेट से कोई अधिकरित जानकारी प्राप्त नहीं हुई अधिया श्यानकारी प्रदेश का सबसे बड़ा स्केंडल केस का मामला अन्यविश्य आवराएंगे विश्य बहुत महत्रपूर्ण सफपर आप लीजिए लेकिन आप किया आपके पास एक गरत जानकारी है मैं आप कहांएंगे तो मैं सजल्देल के पटल पर रख दूँ मैं तो यह दस्तावे जब आपका है तो अध्यक्ष मोदे हैं मैं लगातार दो साल से इसके खिलाब में लड़ता रहा हूं मैं पूरे के पूरे कौन कौन संचालन करता किस-किस की गैंग के रूप में किस ने किस-किस है कितने रूपे लिए दिये कहा कहा किसके साथ विवेचिना हुई किस दिन किस थाने के अंदर एफ़ायर दर्ज हुई और एफ़ायर होने के बाद में अभी तक एक भी एफ़ायर तो हुई एक देश्मोदे विवेचिना भी हुई लेकिन एक भी बड़ी मसली पकल में नहीं चलिए कोई जानकारी हो तो उपलब्द करा देंगे सेंड जी आप एक शोटा प्रसंद कर लिए आप उपलब्द करा देंगे अधिश्मदों मेरा ये प्लिवेदा ने इसकी जाद की घोष्टना करें चलिए कुछ घोष्टना करना है तो बताईए मैं आप से कहना चाहता हूं कोई मचली भी नहीं मगर मच भी हो हां तो भी पकड़े जाएंगे आपने बाद बाद बढ़ी है चलिए चलिए आपके पास कोई अत्रिक जानकारी है और आप से कहना चाहता हूं कि एंफॉर्समेंट डिरेक्टरिट के जाच में वह अंतिम पर है दक्षमोद है आप कहने जाच किया हो सकते हैं वही तो अधिकारी वहां बेठे जिनकों पर आ रहों पर जाच करेगा कौन सही अब है पोत्वाद को डर किसका जिनके खिलाव में आ रहो पुर्यों प्रदेश को परमाद करने का ठेका लेकर क्यों बेठे वहां जाकर प्रदेश को मेठे ठीक राजेजी बहुत बढ़िया अगरे असर जाच होना चाहिए आप जो भी जाच करें विदायक दल से करें जिस से भी करें इस प्रदेश में नजिल बना चाहिए कि गिलो बनकर के जनता को लुटने का जो काम करते हैं उनको सजा मिलना चाहिए यही म मानिय अध्यश महद है निश्चित उप से आधर्णी मुनत जी मानिय सदस्य जी ने अपनी चिंता वेक्त की भिलाई को खेल धानी और सिक्षा धानी के रूप में जाना जाता था अब यह महादेव एफ के रूप में जाना जा रहा है मेरा मूल प्रस्ण यही है मानिय अध कर्षटिंग हुई है पुलीष प्रशासन के लोगों के पास भूप की पास अईटी है लोगों के पास अधिकायों के पास राजनेतिक दल के अलग-अलग नेवतां के पास आइधी है लेकिन आज तक शिब 90 युवाओं को जो है अरेस्ट किया गया वह भी मुचलके पर थाने से छोड़ दिया गया इस पर सही रूप से किसी भी प्रकार क्यास्ता करवाई नहीं हुई और तत्कालीन मुख्यमंत्री मानने जो भी थे उनका भी सन्वक्षन साथ था यह भी हमको देखने को मिला था तो इसलिए इसलिए मानने अध्याश महुद है माज़ें जिन बरातियों के विशह पर माननी ग्रिम अंतियों ने कहा कि जो भाती गयते उनकी लिस्टिंग होगी वह भाती की लिस्टिंग लगाता है नेशनल लिउस पे दिया जा रहा है और भिलाई में खुले आम घुम रहे हैं उन बरातियों पर आज तक कोई कारवाई नहीं हु माननी अद्ध्ष महदे आपके माध्यम से जानना चाहता हूं माननी मंत्री जी से कि इस पे क्या कारवाई होगी जोंकि अभी तक छोटे लोगों पर कारवाई की गई है दन्यवाद माननी अद्ध्ष महदे माननी सदस की चिंता वाजिब है कानून का राज होना चाहिए और कानून के नजर में कोई छोटा या बड़ा हर्गिस नहीं होना चाहिए विसे गिरिफ्तारी के संदर में उनके आकड़े को मैं दुरूस करूं कि ये 482 लोगों की गिरिफ्तारी आज तक हुई है इस विसे पर दूसरा मसला है कि जिन अधिकारियों के संदर्ब में चर्चा है एडी के चलान के संदर्ब में ले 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 या सोशल मीडिया पर या मीडिया पर प्रचलित सारे विस्यों को ले करके जो बात चल रही है प्रमाणिक्ता की बात है एक बार प्रमाणित होने के बाद मानने सदस्यों को इस पिसे पर कारवाहिया होती दिखेंगी उनको चिंता करने की आवशक्ता नहीं होगी अध्यक्ष्मोदे ये बात सच है कि महादेव सट्टा एप सरकार के समरक्षन के बगएर 36 गड़ में फल फुल नहीं सकता था बाकी तो तकनिकी पक्षाब बता रहे हैं आप पूछ रहे हैं मैं तो आप से ये कही मांग करना चाहता हूं ग्रीव अंत्री जी आप स्टेट प्लेन ले ले लिजिए सनिवार को चले जाएए उत्तर प्रदेश और योगी बाबा से पू किला जाते हैं वो क्या-क्या मलानी है और क्या-क्या इंग्वी सिंग्वी इब्बल सिब्बल सबा जाते हैं आप कहां पूरोगे वह एक एक करोड़ फीस वालों के सामने में बुल्डोजर को मारो ड्राइबर को कुछ खिलाओ पिलाओ बेद दो तोड़ ताड़ के आ आज पूछ रहे हैं प्रस्त करवंग दो मानी अध्यक्ष महोते हैं किसमें पूछ रहे हैं महादेवेश सट्टा में एक मिनिट मानी हमारे सदस्य राजे स्मुणजी ने जो प्रस्त न उठाय है पूरे प्रदेश में लाखों कड़ोरों लोग बरबाद हुए हैं और उनको जो उस्साह देने वाले हैं आज भी मसते हम घुम रहे हैं लेकिन जो वीवेचना जो वाई जिनके ओपर कारवाई होनी चाहिं कारवाई हुए नहीं और וास्तविक में ये कारवाई नहीं होगे तो ये सट्टा चलते रहे Hopkins चलते रहेंगे आज आपका भी प्रस्ण है और इसमें पारवाई होनी चाहिए और कोई ने को जाज की घुष्ट नहीं आया है उसमें लोगों को भवी से चोपट करने काम किया गया है इसलिए माननी मंत्र जी मैं आप से कहना चाहता हूं कि अधि उनके भवी से को सुरक्षित रखना चाहते हैं और यह जो महादेव सट्टा जो खिलाने वाले जो घूम रहे हैं ऐसे लोगों को पर आप कारवाई नहीं करेंगे और उनको नहीं रोकेंगे तो आने वाला भवी स्विवाओं का ठीक नहीं होगा इसलिए इस पर तत्काल कारवाई की खोशना करनी चाहिए जिना जी माननी अध्यक्ष महदे एक मियाट संगीता मानी मंत्री जी का जो बयान आया मुझे अपरियाप्त लगता हुश में यह विशाई जितना गंभीर है को कमिटमेंट सरकार से और से आना चाहिए कि इसको हम समय बद्ध ढ़ंग से इतने दिन में निराकरित करेंगे क जो पॉस्टिंग हुई है वहां पे जितने लिया दिकायों की जाज की जाए चलिए अध्यक्ष मिनट हो गए चलिए अगला पसराने की आप 26 मिट हो गए बिल्कुल सह मैं तो हूँ आप से ले नहीं कलपा है लेने तो कुछ नहीं वह उत्तर वही है मानी अध्यक्ष कर चुके हैं मानी अध्यक्ष जी और हम लोग लगाता है यह विसे इतना ही है कि उसमें जो भी यह समय बत ही घोस्ता करें क्या उनके खिलाब में कारवाई की जाएगी मानी अध्यक्ष इस प्रदर से जुड़ावा के छोटा मोटा भैसला नहीं है अध्यक्ष अपनी आइफाएवाट पर फाइनस का वाई तो निकल तो निरही गंगा कई रुप गई है अध्यक्ष इस मंदिल से अच्छा अच्छा है जाएगा जावाई होना चाहिए तो जवाब देने खड़े हो गया है मंत्री जी खड़े हैं बाई तो ना पड़ेगा पास्टाज दूर्सिक्ति जिनकी वेशिकालों की उनकी चाथ होनी चाहिए मंत्री जी कुछ बोल रहे हैं उसके दूसरे कुछ मैं मैं आपसे ही कह रहा हूँ कि जाच केंदर की एजनसी कर रही है एंफोर्स्मेंट डिरेक्टेट कर रही है और उनका जाच अंतिम इस्थिती में है वो चालान पुटब कर चुके हैं अरे आप प्रतीक्षा कर लें एक बार उस चालान को देख लें जो आप चाहते हैं वो चालान में है मानियूप मंत्री जी 164 के बयान के तहट ED का बयान अपने आप में कोड में दिया हुआ बयान माना जाता है अगर नहीं है तो विबाद किलियर कर ले धारा 164 के तहट जो बयान दिया गया है चंत्रभूसरंड ने और एक सुप्रीम कोड का फेशला जैय लेलिता जी के उसमें आया है कि इसके अंदर वह पार्टी नहीं बन सकते और उनको 15 दिन में इस पर फेशला करना पड़ेगा सुप्रीम कोड का फेशला हो चुका है जब इतना सब कुछ साख्षोने के बाद में भी आप किनको पचाना चाहते हैं किसी के नहीं है यह किसी के नहीं है ध्यान रखना यह सिर्फ कुछ सी के सलाम करने वाले है जिन जिन को आप बचाना चाहरे हो वो किसी के नहीं है वो यह अपने उपर डंडा चलाया है वो यह आतुगेस पेके है महादेव की जटा से गंगा निकलने चाहिए और आपने काई यह दर्द मेरा नहीं यह दर्द आपका भी है इस पर कोई नहीं कोई फेसला होना चाहिए यह उम्मीर आपका जाहिए जेन ताब दीत इन जर्वे कर ही चिन्ता जहन करा चलिए दो महीं दाप से ने इस पर मंत्री जी कुछ खह रहा है सुनिता जी आगे बढ़ गया अगे बढ़ गया आगे बढ़ गया देख आगे प्लीज एक निवेट लेना माने आदेख जी कुछ कह रहा है मंत्री मोदा मानने अदर्वा nurturing में सबके संग्यान में इस बात को लाना चाहता हूं कि एडी के प्रिस नोट जो एंफोस्मेंट डिरेक्टेट के विबसाइट पर रिलीज होता है उसमें बहुत सारे नाम है और उनके लिए अधिकृत जानकारी हमको एडी उपलब्द करा दे ये इसके लिए हमने प्रक्रिय भी प्रार्म कर दी आप थोड़ी प्रतिक्षा कर लें वो होगा जो आपके मन में है यह गोश्टा कर दो महिने बर में दो महिने बर बस राजेटी होगे चलिए संगीता जी आदर्णियत धक्षमोदय जी मुख्यमंत्री आवास योजना के तहत हिद्गराहियों को प्रधान मंत्री आवास योजना ग्रामीन में नहीं जोड़ा गया तो मैं यह मेरा पहला कोश्चन है धक्षमोदय जी मंद्री जी से कि ऐसे परिवार जिनका नाम 2011 की सुची में छुट गया था जिनको मकान दिलाने के लिए पुरवर्ती सरकार ने मुख्यमंत्री आवास योजना के लिए सर्वे कराया था तो आदर्णी अध्यक्षमोदय जी उत्तर में आया है कि अवास योजना को मुख्यमंत्री आवास योजना को प्रधान मंत्री आवास योजना में नहीं जोड़ा जाएगा को स्पाइन के तहट आवाज प्रदायен कि यह जाने कर नीर्ने लिया गया है तो मैं अध्यक्ष मौद्र जी मंत्री मौद्र जी सेkillini चाहती हूं कि अगर नीर्ने लिया गया है तो यह नीर्ने कप तक प्रभावर्शाली होगा और कब से लागू होगा कुछ माप गंड होगा या बदला हुआ वो भी आप बताएंगे मानिय अधिक्ष महोदे यह बड़ा ही मार्मिक प्रस्ण है और मानिय सदस्ट के इस चंता का मैं हरदय से स्वागत करता हूं अभिनंदन करता हूं ऐसा ही मार्मिक प्रस्ण एक बार पूरवर्ती सरकार के मानिय मंत्री टीए सेंदियो जी के हरदय में भी उठा था जब आठ लाख आवास के लिए उन्हें बार बार प्रयास किये परन्तु आवावास नहीं मिल पाया था और नहीं मिल पाने के कारण उन्हीं उस पत्र से त्याग भी दिख पत्षिक को छोड़ भी दिया था विभाग उन्हें छोड़ दिया था आज फिर से यह विषय है प्रधानमंत्री आवास के संदर में विष्टुदेव जी की पालन हारी सरकार है और उस सरकार का बिल्कुल इस पश्ट निर्ने हैं 18 लाख हावास गरीबों को दिये गए हैं मैं आपको इस मिसे पर भी बताता हूं इस मिसे पर भी कह रहा हूं मानिय से इसमोद है इसमें मानिय अद्रिक जी यह जो सर्वे कराया गया था 2011 की सूची और 2016 की सूची इन दो सूचीयों के आधार पर प्रधान मंत्री आवास दिया जाता है एक अलग से सर्वे राजी की सरकार ने कराया उनकी अपने अलग पैमाने थे उनका अपना अलग डाटाबेस था अब यह कैसे हो सकता है कि वो अध्यम से प्रधान मंत्री आवास दें आजाए अधेनी अध्यक्ष महदय जी दोहजार ग्यारा का सरवे चल रहा है और सरवेह हुआ ही नहीं है केंद्री सरकार ने सरवेह कराया ही नहीं 12 स-13 साल हो गये उसके बात पुरवर्ति सरकार ने मुख्यमंत्री आवास योजना के तहत उनको दिया और मैं फोटोग्राफ भी दिखा दूंगी अध्यक्ष मौदेजी इसमें वो लोग है जो मुख्यमंत्री आवास योजना के तहत पहला राशी जो मिला है उसमें लोग अपना घर बनाना शुरू कर चुके हैं तो उन गरीब परिवारों का क्या होगा जो शुरूआत कर चुके हैं आपनी इसमें कहा कि उसको नहीं दिजोड़ा जाएगा तो अगर नहीं जोडेंगे तो इतने लाखों करोडों परिवार उनका क्या होगा वो गरीब लोग हैं जिनको छाया नहीं है धेक्ष मोदे जी बारीश में लोग तीन चार परिवार एक साथ रहते हैं जो लोग आवास को वोगते थे आवा आवास की चिंता कर रहे हैं लाखों करोडों परिवार की बात नहीं है भाई ये आपके जो 36 गड़ सरकार के द्वारा पिशलया कराया गया सर्वे है उसके आधार पर जो आवास दिया जाना है वो लगबग 47,000 आवास है मैं आपसे बताना चाहता हूं इसमें कि मारनिया मुख्यमंत्री जी ने पूर में ही घोशना कर दी है कि जिनको पहला किस्त मुख्यमंत्री आवास के संदर्ब में दिया गया है उनके आवास के पूरे किस्त उनको दिये जाएंगे, उसमें कोई भेद भाव नहीं किया जाएगा, ये निर्णय विष्टुदेव सर्जकार का पहले ही हो चुका है, मैं आप बताना चाहता हूँ, दूसरा विशे में, मेरी बात होने देखवार, दूसरा विशे में आप से क मिलता है, मैं आप से बताना चाहता हूँ, आदिख्ष महदेव कि पूरे देश में, आदेश महदेजी सर्वे कहीं पे नहीं हुआ है, दो सर्वे हैं बहाई पहले पता कर लिजिए, मैं आपसे बोल रहा हूं, तो कुछ गलत नहीं कह रहा हूं, दो 2016 में ये सर्वे आया है, जिसके आधार पर अवास प्लस पूरे देश में सिर्फ पस्चिम मंगाल और 36 गड़ में नहीं दिया जा सका अन्यता पूरे देश में भी आवास प्लस दिया गया है और इसके कारण विश्टुदेव जी की सरकार नहीं निरने किया है कि 2011 की सर्वे सूची के आधार पर जितने लोग बचे हैं उनको दूसरा आवास प्लस के जितने लोग बचे हैं उनको इसके साथ ही साथ जो मुख्यमंतरी आवास के नाम से आपने दिया था 47,000 लोगों को उनको और जिनको एक किस दे करके आपने रोग दिया था उनको इन सार ना किया है अभी नया क्या उसको पुराने में जोड़ा जाएगा हाँ हाँ बिल्कुल आप से कह रहा हूँ आपसे नया जोड़ेगा कि नया आप देंगे अठारा लाग कि उसी में जोड़ेंगे आप अध्यक्ष मोदे जी हम अगर गाउं में जाते हैं पिछले बार जब आप यहां बैठे थे उससे में आप कितना अवास के लिए चिलाए जब आपको मौका दिया है जनता ने आपको मौका दिये तो आप उनके साथ जनता के साथ धोखा धड़ी मत किजी आप उनको आवास दिल लियाए जिनको जरुरत है जो अभी आप एक छट की नीचे तिन चार परिवार रहते हैं इतना बचा दीजिए ठारला को आवास कब तक दे रहे हैं आप पोशन कि यह जो सर्वे हुआ है उस सर्वे में जिन लोगों को पहली बार जिनको शोन्य कमरे का मकान इस तरह का सर्वे में डाटा आया है उनको पहला किस दिया जा चुका है मैं फिर इनको एक-एकिष्ट मिलें उनको दिया जायेगा बता दिया ना बता दिया जी धन्यवाद मोले जी माननी अधेत मोदै कि 2011 के सर्वे निश्ट 2016 के माननी मंती जी ने कहा और आवाज प्लस बोला वो टोट्रल कितने होते हैं माननी मंती जी से मैं जानना चाहता हूं आपके माध्यम से उसके पाद जो गरीब हैं सही में उनके पास बेगार हैं ऐसे लोगों के लिए क्या आप आवास देने की योजना बना रहें के बना चुके हैं यह बताने कर दो आवास प्रधान मंत्री आवास दिया जाना या राजी की सरकार के द्वारा प्रवर्तित वो योजना के अंतरकत आवास दिया जाना यह सूची के आधार पर ही होता है जो सूची आभी उपलब्द है दोहजार ग्यारा की सूची है दोहजार सोला की सूची है और राजी सरकार के एक सर्वे हुआ था उसके आधार की सूची है इन तीनों की सूची के आधार पर आवास दिया जा रहा है अठारा लाग से अधिक है प्रमोजी चलिए मान्य मंत्री जिसे सम्मन्द में थोड़ी सी जानना चाहूंगा अभी उनों ने जवाब दिया जो मंत्री आवास की जो योजना है उसको भी चालू रखा जाएगा उसमें भी राजी दी जाएगी पहले जो हमार जो प्रधान मंत्री आवास योजना पर जो कारे होता था जिनको पांच वर्सों में सामने वालों ने रोका कोई आवास बनने नहीं दिया लेकिन अब आवास चालू हो गए हैं तो यह प्रधान मंत्री आवास में केंद्र का पैसा आता है और राज्यांस पैसा मिलाता है अ परत्मान इस्तिति के आधार पर चुकिया राजी की प्रवर्तित योजना है अर्थात केंद्र के तरब से इसमें कोई केंद्रांच नहीं मिलने वाला है परंतु जैसे केंद्रे ने निरने किया है कि दो करोड नए आवास और पूरे देश में बनाये जाएंगे उसके लिए कोशिश की जाएगी कि इस विसेवर भी इसको प्रधान मंत्री आवास में जोड़ रहे और इसमें राज्या केंद्राइब मिलने वाला है कि सहरी विकास जो पट्टा है हमारे एक समस्य आ रही है जैसे पट्टा पिता के नाम पे है उनका नीधन हो गया पट्टा वाले ट् के लोगों को प्रधान मंत्री आवास या मुख्यंत्री आवास की कोई प्रकार की शुदा नहीं मिल रही है मानी मंत्र जी से मैं जन्ना चाहता हूं कि जीन का निधन हो गया जो पट्टा ट्रांसफर हो गया वो जिनके नए जो नाम आया है उनका नाम क्या हम जोड सकते हैं क् मैं अनुभव के आधार पर इस विसे मानी अधिक्ष मोदे दूसरा एक और निधन है अध्यक्ष मोदे पहले प्रशन का जवावाज है जी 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 वही दो बोल रही है आवास तो प्रधान मंत्री तो उसमें विस्तरिम भी आए गए जे शेत्री जी पू ये लिस्ट में ग्राउंड लेबल में जाय ले जो पात्र हिद ग्राही है वो मनला आवास के शिवीधा नहीं मिले है और जिन मनला मिले है एक एक गाउने दो दो तिन तीन बार मिल चुके है तो एकरबर का जो क्राइटेरियर तैय है 2011 के सर्वे और 2002 के सर्वे वो में कुछ परिवर्तन किया जा सकते मोहदय से मैं जानना चाहा था हूँ 2011 की सर्वे सूची और 2016 की सर्वे सूची के बाद एक और सर्वे सूची बनी मानिया देक्ष मोहदय और उस सर्वे सूची में राजे सरकार ने सारी बातनों का परिक्षन किया है और उसके बाद भी अगर हिर्दय में ये प्रस्ट शेश है तो इसकी चिंता भी मानने में पर वाकाई में हिद्ग्राही जाएकर सुभिधा नहीं भी नथे मैं माननी मंत्री जी से एक निवेदन करूंगा कि पूरे 36 गड़ में मैं भी पूरो में सरपंच रहा हूँ 2011 की सरवे सुची 2002 की सरवे सुची के अधार पे आवास योजना में सामिल हुआ है लेकिन उस समय भी बहुत ऐसे परिवार है जो आज भी वह आवास सुची से वंचीत है माननी मंत्री जी से निवेदन करूँगा कि जो वास्तिता में जो पात्रता परिवार है उसको पुना आवास सुची में सामिल करने के निवेदन करने हैं मूल कोशन है देख्ष महदे तो मंत्री जी से यह पूछा चाहूंगे चलिए एक बार फिर बताएं तो क्या कहरें कलाब के उपर जो आवास बने हुए हैं क्या उनको भी पटे आवास दिया जा सकता है उनकी कई पिढ़िया निकल चुकी 40-50 सालों से वही पर हो निवास दिया जाता है और एक आवास प्लस है उसको पिछली सरकार भूल गई थी एक्चली वो उस पर कामी नहीं हो पाया वो आवास प्लस कहते हैं उसको उसके आधार पर भी आठ लाख लोगों को आवास मिला था आवास का काम पूरा हो जाता तो आवास प्लस शुरू होता परन्तु पूरे देश में फिर से बताना में चाहता हूं आवास का काम पूर्ण नहीं हुआ तो आवास प्लस प्रारम ही नहीं हो पाया तो दो हजार सोला क्या कोई सर्वे सुची है दो हजार सोला की सर्वे सुची के अधार पर आवास दिया जाना है यह इस पस्ठी नहीं हो पाया है अबी विभाग की चर्चा में आप अपनी बात रखेंगे बहुत आउसर मिलेगा चलिए मानने मंत्री जी मैं आपसे जानना चाहता हूं का आपका विभाग बड़ा सक्षम विभाग है के पने मंत्री जी आपका outside ciria मैं एक महने में आपने पूरए प्रदेश का सर्वे करवा दिया 2003 में को यह मैं आपसे यह जानना चाहता हूं यह सर वे कर्वाने की एक महने में चानक सर्वे कर्वाने की जरुवत क्यों पढ़ी और सर्वे के रिपोर्ट के अधार पर जो अनुशन साय मिली उसमें आपने क्या-क्या निती कारिक्रम स्विकार किये और सर्वे के रिपोर्ट को सरकार ने क्या स्विकार कर लिया मानिय अधिक्ष महुद है क्रिकेट के मैदान में सचिन तिंदुल कर आ जाए या सदन में मानिय अजय चंद्राकर्टी आ जाए एक जैसी पूर्जा और एक जैसा उत्साह लोगों में होता है मानिय यह फस्ट बॉलर है बैटी निया इस पिसेपर कि 2023 के सर्वे सूची एक ही साल में सरकार ने कैसे सर्वे कर लिया यह विभाग मूलता पूरवर्ती मंत्री आप ही रहे हैं आप ही कियाधार शिला पर यह विभाग आगे बढ़ता है आपने ही जो प्रतिमान इस्थापित किये हैं उसको पार करना है के लिए बहुत बढ़िया जरूर कहना चाहता हूं कि यह जो सर्वे हुआ है इस सर्वे के आधार पर इसका फिर से भोतिक परिक्षन नहीं हुआ है परन्तु इसमें जो शून्य कमरों के मकान हैं कच्चे कमरों वाले उन आवास के लिए भोतिक सत्यापन भी किया गया है और उनको स्वीकृत भी किया गया है मैं आपको जरुर बताना चाहता हूँ नहीं बार इस सर्वे को कि आपने स्विकार कर लीया और उस अधार पर आपने क्या नीती कारिक्रम बनाएं आपने लिखा है उसमें और क्या बजट उसके लिए निरधारित किया जदी मैं पूछोंगा कि सिर्फ आवास का तब आवास का विशाय आएगा भी तो मैंने पूरे सर्वे के बारे में पूछा आपसे आवास तक अभी पहुंचा नहीं हूँ मैं मानिया धिक्ष महदय, इसी विशे पर मैं आप से कहरा था कि सर्वे हुआ है, डाटा सामने आया है और उसका अंतिम भौतिक सत्यापन, यह होने के बाद उसकी स्विकारिता की बात आती है, भौतिक सत्यापन उसमें से एक ORSSIN का किया गया, बाकी डाटा का भौतिक सत्याप सत्यापन नहीं किया गया और वो 47,90 ऐसे लोग थे जिनको चिन्हांकित करके जिनका सर्वे में आया था कि इनके पास एक भी कच्चा मकान रहने के लिए नहीं है उस पॉर्शन का सत्यापन करके उसको स्विकार करके और उस पर योजना बना करके काम किया गया है यह पूरी योजना के पूरा सर्वे होने के बाद मानी राजेश मुड़त जी सम्मानी अध्यक्ष मोदे सबसे पहले तो आपके प्रती और विदान सवागे प्रती आबार व्यक्त करता हूं एक महत्पुन विसे के उपर जो एक आज मेरा प्रस्ण लगा है विसे पूरे प्रदेश से जुड़ा हुआ है हजारों नोजवान इसके चपेट में हैं और महादेव के नाम पर पूरे प्रदेश के अंदर एक गोरत धंदा चला और जिसके अंदर पूरे देश और प्रदेश नी अंतर राष्टी इस्तर तक के लोग उसमें इन्वाल्मेंट हैं और जिसके अंदर एक बहुत बड़ी एजनसी जाच कर रही है एडी और जिसके अंदर कई लोग इन्वाल्मेंट है उनके बयान भी हो चुके हमारे उर्जावान उख्यमंत्री हैं वह भी युवा मोर्चे से आया हैं मैं भी युवा मोर्चे से आया हूँ भेख भी जन्ता की लड़ाई लड़कर क्या आया हैं तो यूवे में हिस्स्त तो सट्टा जादा चल रहा है और इसीलिए तो मैं वी सवही लाया हैं को सम्वेधर्ण सिल है एक ही विदान सबासे खाली भीलाई जीले से वेशाली नगर विदान सभा से 20 सज्जार बेरोजगार नोजवान इस महादेव 68 के अंदर इन्वाल्मेंट है यही नहीं जो दुबई में जाकर जिसका रेकेट चल रहा है उसका संचारन करने वाले कौन लोग है उसके पिज़े किन किन की भुमिका है मैं इस पर जिक प्रस्ट पे आता हूँ सीधा यह सरकार के संग्यान में कब आया आपने 90 केस करीब दर्ज किये मैंने पूरे केस की स्टेड़ी किये और मैं ऐसे ऐसे तथ्चे से आपको अउगत कराऊंगा मानी मुख्यमंत्री जी आप कलप्रा नहीं कर सकते हैं के जुम्मेदारी है जो सरकार व्यवस्ता के तहट चलने के आवस्चक्ता है वह पास सार तक इस सरकार ने जो पुर्व सरकार थी गिरोबंदी के साथ योजनाबत तरीके से ने ने हायाम खोच करके इस प्रदेश के बेरोजगा नोजवानों को ठकने का काम और गलत काम में लगाने का काम किया आपने नब्बे केस दर्ज किये नब्बे केस पेसे आपने कितने लोगे खिलाब कारवाई की मैंने कारवाई जो पड़ी है आपने सटा हेक्ट के तहत कह दिया कि उनके खिलाब जो धारा लगी थी वो ठाने में बेलेबल थी इसमें बेल दे दिया जिनके बयान हुए उन बयान के आधार पर करोड़ों का ट्रांजेक्शन बेंक से हुआ क्या किन किन अधिकारी बेंक के करमचारी या संकार में संग्यान में लेकर के क्या काम किया माने देक्ष महुदे माने सदसिकाई अप्रश्ट सच्पुच बहुत लाजमी है और उनकी चिंता भी वाजिब है इस पूरे विशे पर जो उनकी विशेश चिंता है कि बहुत सारे नौजवान जो भटके हुए हैं राह से जिनको अपने जीवन को आगे बढ़ाने की दिशा में काम करना था उन्होंने जाकर के इस महादेव सट्टा आयप के जरिये इसमें फस करके अपनी बरबादी का रास्ता चुन लिया मैं आप से ये बात बताना चाहता हूं मानिय दिक्ष महुदे कि इस पिसे पर कुल 90 एफाई आर हुए हैं संद 2022 से इस पर एफाई आर हो रहे हैं रायपुर में 36-36 प्रकरंट पंजी बद हैं दुर्ग में 23 प्रकरंट पंजी बद हैं बिलासपुर में 2 प्रकरंट पंजी बद हैं जिसमें 54 पर चालान पूट अप हो गया है, साथ ही साथ अन्य जो एप हैं उनके संदर में भी FIR हुए हैं और उस पर काम चल रहा है, दुबई के संदर में मानिय अधिक्त, मानिय अधिक्त महदे ने जानना चाहा है, कि दुबई में कुछ लोग हैं और उन्होंने ही इसको प चालित कर रखा है, तो सरकार के तरफ से क्या कारवाही हुई है, मैं आपको धान दिलाना चाहता हूँ, कि लुकाउट सिर्कुलर जारी हुआ है, रेट कॉर्णर नोटिस भी इनके लिए जारी हुआ है, प्रत्यरपन की कारवाही चल रही है, बैंक अकाउंट भी 507 हमारे ह आपको मैं बताना चाहूँगा कि राइपूर में बैंक अकाउंट फ्रीज होनी की प्रक्रिया में है, उसमें से 121 फ्रीज हुए हैं और उसमें 1 करोड 16,71,696 ये राशी भी फ्रीज हुई है, इसके अलावा और विभिन इस्थानों पर, जैसे दुर्ग में 436 बैंक जांजगीर में 5 बैंक अकाउंट, इनके भी फ्रीज होनी की प्रक्रिया जारी है, इस विसे पर, बानिय अधिक्ष महदे, कारवाहिया भी हुई है, कुछ जो सरकारी भखमे के लोग थे, उन पर जो बात आई थी, उनके बारे में इस पस्थ जानकारी मिली थी, एन्फोस् तो उनको सस्पेंट किया गया है, बरखास्त किया गया है, तो अब भी जेल में है, ये किया गया है, और विशेश रूप से जो चर्चा का विसे है, जिसके संदर में मानि सदस कह रहे थे, उसके संदर में भी जैसे ही ये विसे अधिकारिक तोर पर या प्रमानिक्ता के के विभाग के संग्यान में आएगा मैं उनको आश्वस्त करना चाहता हूँ वह भी युवा मोर्चा से हैं मैं भी युवा मोर्चा से हूँ जो आग उनके दिल में है वो आग मेरे दिल में है और मैं बिल्कुल उनके ये कहना चाहता हूँ कि ये पीर भी परवत्सी हो गई है और इसको निसंदेः पिघलनी चाहिए और इस हिमालाई से भी बाने कोई गंगा निकलनी चाहिए सो पृतिशत जैसे ही विशाय सामने आएगा एक घंटा नहीं लगेगा विश्टुदेव सरकार को इस पर फैसला रिने में एक घंटे के अंदर करवा ही की जाएगा महादेव और गंगा का बहुत संबन्ध है गंगा जो निकलिये है महादेव के जवाब जब आप दे रहे हो तो उस गंगा के याद कियो हो मंत्री जी कुछ प्रस्थिश्च करना चाहिए माननी अद्यक्ष मोद है बहुत गंबीर प्रस्थ और मैं आप से समाच चाहता हूँ माननी मंत्री जी ने एक सामाने रूटिन में सरकारी प्रस्थिश्च का सरकारी उत्तर दे दी मैं स्पेजिक पूछा कि ये महादे एप के उपर 90 केस आपने दर्ज किये उसमें बयान भी हुए है एक बयान मैं आपको पढ़कर के सुना देता हूँ आपके थाने का जिसके अंदर महादे एप के अंदर उस व्यक्ति ने बयान दिया उसका नाम है रवी कांथ उसने एक बयान में कहा कि फलाने फलाने में बेरुजगार था मैं घूम रहा था मेरा कहीं कुछ नी था मेरा एक दोस्त ने मुझे कहा कि चल भई तेरह account खुला देता हूँ मैं उसके साथ चला गया मैंने bank में account खुला लिया मेरे bank के account में में कोई पैसा कभी था ही नहीं करोडों रुपए का transaction हो गया मैं बंद करने गया तो मेरे को धमकाया जब पुलिस वाले पकड़े बात चीताई तो मैं वहाँ गया, जब मैं बेंक में गया तो फलाने फलाने का नाम लिया उसने, वो वारदा रिक्वेस्ट कर रहा है, कि मेरा एकाउन नहीं है, मेरे एकाउन में कैसे लिंदिन हो जा रही है, उसके बात में भी वो किसी के खिलाब कोई कारवाई नहीं हुई, यह एक नहीं एसे जारों प्रक्रण हैं क्या किसी बेक में अगर एक लाग, दो लाग, पांच लाग की लेंदेन होती है, सामाने सब लोग जानते हैं, बेंक वाला पूछता है, कि आपके एकॉर्णू पैसा लू के नहीं लू, यह आपका पैसा है के नहीं है, अगर वो करोडों की लेंदे नहीं और आपके संग्यान में आए हो, पुलिस वाले जा करके बेंक में पूछते हैं, तो फिर संग्यान में आने का विसे कहां वस्ता है, मानी अद्देश मोदें, जब सासन के संग्यान में आगया, पुलिस उभाग के संग्यान में आगया, आपने एफ आयार दर्श कर द नहीं है तो पुलिस वाला कैसे उसके साथ में बेंक में गए या फिर आगे प्रस्तों रहे चोटी चोटी जो प्रावधान उपलब थे सारजुनिक द्वियूत अधिनियम 1866 के उसके अंतरगत ऑनलाइन गेमिंग के लिए बेटिंग के लिए कोई प्रावधान नहीं था काला अंतर में कुछ प्रावधान बनाए गए और उसमें एक साल से साथ साल तक की सजा है दसलाग तक का जुर्बाना है उन प्रावधानों के आधार पर इस पर काम किया जा रहा है मैंने बताया कि 54 चालान पुटप हो गए किसी के बयान के आधार पर किसी को फासी नहीं चड़ आना चाहता हूँ कि पूरी ताकत के साथ पूरी ताकत के साथ इस पूरे विसे का जाज किया जाएगा कोई दल कोई और समाज किसी की भी परवाह किये बिना जो जो गुनहगार हैं उन सब को जेल की सलाकों के पीछे पहुंचाया जाएगा निर्धारी जैसे ही होता है ये वि से प्रमानिक्ता के साथ कोई बात सामने आती है मैं फिर से कहता हूं मानने विश्टुदेव जी की सरकार है एक घंटे के अंदर का अरवाही होगी जैलिए कोई और चोटा प्रस्ट प्रदेश का महत्वपुन प्रस्ट में आप से बारा मिनट अके लिए प्रस्ट करता हूं इस प्रदेश की जनता की चोटा प्रस्ट और कर लें यह ने चोटा आपने जो उत्तर दियो सरकार सामाने प्रस्ट पूछा आप क्या आपने का पहले संग्यान में नहीं आया जब संग्यान में नहीं आया तो बयान कैसे हुआ सीधा सीधा प्रस्ट जब सरकार के संग्यान में नहीं है तो फिर पुलीस अधिकारी जा करें बेंकों बयान कैसे है और ये क्यों चीज़ दूसरा कितना करोड़ों रुपए का ट्रांजेक्शन उनके माधियम से बेंकों से हुआ जरा यहां इस परस्ट कर दें बस धन्यवाद लिए एक जो बिसे अभी सामने है जिसकी जानकारी हाथ में है मैं आपको ज़रूर उपलब्त कराता हूँ कि पांत सो सावत अकाउंट जो राइपुर के फ्रीज होने वाले थे इन में से 221 करोड रुपए का ट्रांजिक्शन यहां तक हम पहुंचे हैं पता लगा है थर्ड पार्टी को भी इसमें इंगेज करने ही कोशिश कर रहे हैं कि हम एक-एक अकाउंट को खंगाल कर यह जान पाए कि यह राशी इन खातों के माध्यम से कहां जाती थी और उसके बाद फिर अगला ट्रांजिक्शन उसका कहां होता था यह राशी कैसे दुबई तक पहुंच जाती थी इस पूरी की जाच की जाच करवाई जा रही है मैं आपसे यह भी बताना चाहता हूं कि विभाग ने तो आगे बढ़ करके लोगों की फरारी होने का आविदन कोट में दिया हुआ है मैं आपको यह भी बताना चाहता हूं कि उनके संपत्ति के चिनहंकन की बात प्रारम हुई है उनके संपत्ति को चिनहंकित करके कुर्क करने की बात सामने ले करा रहे हैं मैं आपको ये भी बताना रहा हूं कि बड़ा चर्चित था पूरे 36 गड़ में कि नागपूर से एक चार्टेट प्लें दुबई तक गया है उन सारे बारातियों की सूची भी ले रही है हमारा विभाग और सरकार के मध्यम से मैं आपको बताना चाहता ह यह सारी सुची हाथ प्याने के बाद सब पर जाच होगा सब पर जाच कराई जाएगी कुछ नहीं छोड़ा जाएगा मानी अध्यक्ष मोले मानी ग्रहमंत्री की मुख्यमंत्री ग्रहमंत्री का विभाग है उनकी किसी भी बात के उपर मेंको तो पूरा 100% विश्वास है ल क्या एक एसाई ने बयान दिया एडी को चंद्र बुसन वर्मा उसने किंकिं के नामों का उलेक किया और उन पर क्या कारवाई करेंगे इस बैसिक प्रस्ट ठीक जी मानिया दिक्ष मोदे वो बयान जिसको एंफोर्स्मेंट डिरेक्टिट ने लिया है और जो कोट में राइपुर के कोट में जमा है उस बयान का कोई अधिकरत को इसकी कोई अधिकरत जानकारी एंफोर्स्मेंट डिरेक्टिट के द्वारा साशन को नहीं दिया गया है य पिर में आपके संग्यान पर लायता हूं विवाग फिर आपको गुम्रा कर रहा है तीन जन्वरी को सासन को पत्र आच चुका तीन जन्वरी अगर तारीक नहीं है तो तारीर पता रहता हूं इडी के द्वारा सासन को भेजा गया जब कोई संग्यान में नहीं लिया उत्तर नहीं दिया तो तीस तारीक को फिर वापस रुमाइंड आया अगर उसको बयान पुरे सुर्कियों में समाचा पत्र से लेकर के सोशल मीडिया से लेकर के आप जंता के बीच में चल रहा है मैं एक चोटा था उधारान देता हूँ अध्यक्रमोजर है आपनी एक चोटा था उधारान विभात की गंवीटता कल मैरा एक प्रस्था ता और प्रस्था है लगनी पाया प्रता हम्रादी के खिलाब में एक प्रस्त मेरी एक सिकायक की किसी ने फढ़जी सिकायाant और उस समय भी मैंने जन्ता से कहा कि इसकी जाच कोई डिटायर जट से करा लो ततकाल मुख्यमंत्री ने लिखा ततकाल ने समाच के उस समय के मुख्यमंत्री एफ आई आर दर्ज की जाए और यो डबलु को केस गया जिसके कोई तक थे नहीं है जिसकी कोई चानकारी नहीं है एक आदमी ने अवबे दिया और यो डबली इतना सक्री हो गया और ततकाल उसकी विवेशना के लिए डिपार्टमेंट के अंदर आ गया तो मुल्वी से यही है अद्धिक्ष मोदे के अगर तीन तारीक से लेके तीस तारीक तक आने के बात में भी किन अद्धिकारियों को बचाने का काम हो रहा है इसके पीशे पर बड़े लोग है इसक के अंदर नाव में किसी को 30 30,00 Silverkay किसी को 50 लाक रूपा मेना इन आ खिसको एक करोर मेना यह यह मैं नहीं किरा कुछ समाचार पत्र जाहर शूर्कियों में चोपा है है क्या सरकार्स शयम विवेशना के लुप में क्या संज्यार में लेकर के क्या इसकी जाच नहीं कर सकती आज तक यह जोग्णू ने इसके पर जाच क्यों नहीं की क्या एस सरकार इसके इसको CBI को देगी क्योंकि इसके दाम देश तक जुड़े है तेश्मोद है और यह दूद का दूद पानी का पानी वहाद चाहिए यह राग रहे है ठीक धन्यवाद समारे प्रश्वस्वसन विभाग से इस विसे पर पूरी जानकारी ली गई थी अंतिम जो उनसे जानकारी प्राप्त हुई है वो पांच फरवरी की है कि इस विशे पर एंफोर्समेंट डैरेक्रेट से कोई अधिकरित जानकारी प्राप्त नहीं हुई ठीक ने अध्याद यह प्रदेश का सबसे बड़ा सकेंडल केस का मामला है अन्यविशे आव रहे हैंगे विशे बहुत महत्पूना सब पर आप लीजिए लेकिन आपके पास ये गलत जानकरी है आप कहा ही ने तो मैं सर्दल के पटल पे रख दूँ चलिए रख दीजे कि जिस तारीक को ये गया है तीन तारीक को गोट के अंदर जिस वकिल ने इस बात को में अपने मेसेज किया वो भी जानकरी है आप मंत्री जी को दे देंगे मैं तो ये दस्तावे जब दूँ आप कहा है तो अद्यक्ष मोदे मैं लगातार दो साल से इसके खिलाब में लड़ता रहूं मैं पूरे के पूरे कौन-कौन संचालन करता किस-किस की गेंग के रूप में किसने किस-किस कितने और लिये कहां का किसके साथ विवेचना हुई किस दिन किस ठाने के अंदर फ-I-R दर्ज हुई और फ-I-R होनेके बाद में अभी तक एक भी फ-I-R तो हुई एक जश्मोदे विवेचना भी हुई लेकिन एक भी बड़ी मचली पकल में नहीं कोई जानकारी हो तो उपलब्द करा देंगे सेंड जी आप एक सोड़ा प्रसंट कर लिए आप उपलब्द करा देंगे अधिश मोदो मेरा एक निवेदा ने इसकी जाज की गोश्टना करें चलिए कुछ गोश्टना करना है तो ब पर शुबलब्द कराया और आप से कहना चाहता हूं कि एन्फोर्स्मेंट डिरेक्टरिट के जाज में वो अंतिम इस्थिती में है और इस इस्थिती में फिर एक नहीं एजन्ट कराना उपकी पतिशाह हम करने एक बार हम देख लेते हैं क्या इसा नहीं है मेरा आगरा फिर स्थिस्थ पर है द्च्मोद है आप कहना जाज की आओ सकते हैं वही तो अधिकारी वहां बेठे जिनकों पर आरोप है जाज करेगा कौन सही अब है पोत्वाल को डर किसका जिनके खिलाओं में आरोप पुर्यों प्रदेश को परमास करने का ठेका लेकर बेठे वहां जाकर अधियाद कि मेठे ठीक राजेदी बहुत बढ़िया अगरेसर जाज होना चाहिए आप जो भी जाज करें विदायक दल से करें जिस से भी करें इस प्रदेश में रजिल बना चाहिए कि गिरों बनकर के जंता को लुटने का जो काम करते हैं उनको सजा मिलना चाहिए यही मे अगरा अधिया धन्यवाद खें कुछ परस्ट मुच रहे हैं इसी पे परस्ट दो एक बदेट का इसके बाद लोंगा आपको इसी में ले लूँगा इसके बाद शेन के बादाब को मानिय अद्यश्म होद है, निश्य तूप से आदर्णी मुनत जी मानिय सद्यश्य जी ने अपनी चिंता वेक्त की, भिलाई को खेल धानी और शिक्षा धानी के रूप में जाना जाता था, अब ये महादेर वेफ के रूप में जाना जा रहा है, मेरा मूल प्रस्ण यही है मा प्रस्ण आज वर्षो में लगातार पोस्टिंग होई है, पुलीस प्रशासन के लोगों के पास खुट के पास आइटी है, लोगों के पास अधिकारों के पास है, राजनियतिक दल के अलग-अलग नेधाहों के पास आइटी है, लेगिन आज तक सिप 90 यवाओं को जो है अ मिलाता है तो इसलिए, माननी अध्या छमगन है, माज्या वरेट को लेखे विश्यों से जाच करने किया वशकता है, जी इन बरातियों के विश्याय पे माननी कि ओम अध्यों के बाराती गहते हैं, उनकी लिस्टिंग होगी, वह बराती के लिस्टिंग लगाता है national news पे दिया जा रहा है और भिलाई में खुले आम घूम रहे हैं उन बवातियों पे आज तक कोई कारवाई नहीं हुई है और सब्सक्राइब कारवाई जिन्हों ने पात साल खुद आईडी लेकर लगाता महादेव आईडी का संचालन किया है मैं मानिय अदिक्ष महोदे आपके महाद्यम से जानना चाहता हूं मानिय मंत्री जी से कि इस पे क्या करवाई होगी तो कि अभी तक छोटे लोगों पे करवा होना चाहिए और कानून के नजर में कोई छोटा या बड़ा हर्गिस नहीं होना चाहिए विसे गिरिफतारी के संदर में उनके आकड़े को मैं दुरूस्त करूं कि यह 482 लोगों की गिरिफतारियां आज तक हुई है इस विसे पर दूसरा मसला है कि जिन अधिकारियों के स संदर्प में चर्चा है एडी के चलान के संदर्प में ले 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 या सोशल मीडिया पर या मीडिया पर प्रचलित सारे विसियों को ले करके जो बात चल रही है प्रमाणिक्ता की बात है एक बार प्रमाणित होने के बाद मानने सदस्यों को इस पिसे पर कारवाहिया होती दिखेंगे उनको चिंता करने की आवशक्ता नहीं होगी। और योगी बाबा से पूछ किया जाओ ये बुल्डोजर जो खड़ा है ना जो जो इसमें फसे हैं दस पांच का बुल्डोजर में गिरवाओ और वाओ तब थोड़ा खौफ पैदा होगा ये कितना काईदा कानून में आप चलोगे यहां तो बड़े बड़े वकील आ जाते ह हैं वो क्या-क्या मलानी है और क्या-क्या इंग्वी सिंग्वी इंबल सिंबल सब आ जाते हैं आप कहां पूरोगे वह एक एक करोड़ फीस वालों के सामने में बुल्डोजर को मारो ड्राइबर को कुछ खिलाओ पिलाओ भेद दो तोड़ ताड़ के आ जाए तब थोड़ आप को नमर बाद में आएगा मानी अधेक्स में किसमें पूछ रहे हैं महादेव में महादेव सट्रा में एक मिनिट में मनी अमारे सदस्यराजय स्मुनाजी ने जो प्रस्टर उठाय हैं पूरे प्रदेश में लाखों कड़ोरों लोग बरबाद हुए हैं और उनको जो सह देने वाले हैं आज भी मस्त रहां घुम रहे हैं लेकिन जो विवेचना जो वाई जिनके उपर कारवाई होनी चाहिए कारवाई हुए नहीं और वास्तविक में यह कारवाई नहीं होगे तो यह सट्टा चलते रहेंगे चलते रहेंगे आज आपका भी प्रस्ण है बाकी लो मानिया देक्ष महुद है उत्तर नहीं आया है उसमें एक यह आतुता कारवाई है लोगों को भावी से चोपट करने का काम किया गया है इसलिए मानिय मंत्र जी मैं आप से कहना चाहता हूं कि अधि उनके भावी से को सुरक्षीत रखना चाहते हैं और यह जो महादेव सट् ऐसे लोगों को पर आप कारवाई नहीं करेंगे और उनको नहीं रोकेंगे तो आने वाला भावी स्विवाओं का ठीक नहीं होगा इसलिए इसमें तत्काल कारवाई की घोशना करनी चाहिए माननी अध्यक्ष महदे अध्यक्ष महदे जी माननी मंत्री जी का जो बयान आया मुझे अपरियाप्त लगता हूं यह विशाई जितना गंभीर है को कमिट्मेंट सरकार से और से आना चाहिए कि इसको हम समय बद्ध ढंग से इतने दिन में निराकरित करेंगे करके चलिए यह बड़ा ज्वलंत विशा है माननी मंत्री जी से है याग्रह करूंगा जो पांट साल जो पोस्टिंग हुई है वहां पे इतने दिकायों कि जाज कि जाए चलिए अध्यक्ष मिनिट हो गए चलिए अगला पस्टराने जी जी आप 26 मिनिट हो गए बिल्कुल सह मैंत हूं आप से लेड़ने नीनी कलपा है लेड़ने तो कुछ नहीं वह उत्तर वही है मानी अध्यक जी इस प्रदेश का सब्सक्राइब कर दिजए कि पांट साल कितनी पोस्टिंग हुई है वोना दिखायों कि जाच होगी केंद्रिय घ्रामंत्री तक इस पर चिंता व्यक्त कर चुके है मानी अध्यक जी और हम लोग लगाता है ये विशे इतना ही है कि उसमें जो भी है समय बत ही गोश्टा करें क्या उनके खिलाब में कारवाइक की जाएगी मानी अध्यक जी इस प्रदर से जुड़ावा के छोटा मोटा फैसला रही है अध्यक जी अपनी सर्दावाइक जी आप दोस्ता करें ना अधर्डी वैशानी दगाई में पार देला चलाने वाला युवार्ट आइफायवाड पर फार्दंस का वाए वाए वाइफायवाड पर फार्दंस का वाए शेलिए दूसरे बस में आ जाएगी अध्यकिश्टा से गंगा निकली है तो निकल तो नीरे गंगा कई रुप गई यह तर्ण हो दे कम इस मंदिन से अच्छा चुलिया चाहाई जाए जवाब देने खड़े होगा है मंत्री मंत्री जी खड़े हैं भाई आदे आपको लेकर हमारी सता को बड़ा लावारिया पुनाना पड़ेगा पास्ता से पूर्शिक्ती जिनकी वेश्कालों की उनकी चांच होनी चाहिए मंत्री जी कुछ बोल रहा है उसका दूसरे कुछ मैं आपसे ही कह रहा हूँ कि जाच केंद्र की एजनसी कर रही है एंफोर्समेंट डिरेक्टेट कर रही है और उनका जाच अंतिम इस्थिती में है वो चालान पुटब कर चुके हैं अब प्रतीक्षा करने है एक बार उस चा अपने आप में कोड में दिया हूँ बयान माना जाता है अगर नहीं है तो विबाद किलियर कर ले धारा 164 के तहट जो बयान दिया गया है चंत्रभूसरंड ने और एक सुप्रीम कोड का फैसला जैय लेलिता जी कि उसमें आया है कि इसके अंदर वह पार्टी नहीं बन सकत है और उनको 15 दिन में इस पर फैसला करना पड़ेगा सुप्रीम कोड का फैसला हो चुका है जब इतना सब कुछ साक्षोने के बात में भी आप किनको पचाना चाहते हैं किसी के नहीं है यह किसी के नहीं है ध्यान रखना यह सिर्फ कुर्जी के सलाम करने वाले हैं जिन जि को लिख करके दे रहा है कुछ नहीं होना है महादेव की जटा से गंगा निकलने चाहिए और आपने का यह दर्द मेरा नहीं है यह दर्द आपका भी है इस पर कोई नहीं कोई फैसला होना चाहिए यह मोड़े जी जेन अताब दी तिन जर्वेकर ही चिंता जान करां चलिए क्यों थे इस खार मंत्री जी कुछ के रहा है एक मिनट बैटिए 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 एक मिनट बैटिए पेले दो आखरी लाइं मोड़ लीजिए सबके संग्यान में इस बात को लाना चाहता हूं कि एडी के प्रिस नोट जो एंफोस्मेंट डिरेक्टेट के विबसाइट पर रिलीज होता है उसमें बहुत सारे नाम और उनके लिए अधिकरित जानकारी हमको एडी उपलब्द करा दे ये इसके लिए हमने प्रक्रिया भी प्रारम कर दी आप थोड़ी प्रतिक्षा कर लें वो होगा जो आपके मन में है यह गोश्टा करता हूं महिने भर में दो महिने भर में बस राजेटी होगे चलिए शंगिता जी आदर्णियत धक्षमोदय जी मुख्यमंत्री आवास योजना के तहत हिद्ग्राहियों को प्रधान मंत्री आवास योजना ग्रामीन में नहीं जोड़ा गया तो मैं यह मेरा पहला कोश्चन है धक्षमोदय जी मंत्री जी से कि ऐसे परिवार जिनका नाम 2011 की सूची में अवे कराया था तो आदर्णियत धक्षमोदय जी उत्तर में आया है कि अवास योजना को मुख्यमंत्री आवास योजना को प्रधान मंत्री आवास योजना में नहीं जोड़ा जाएगा तो मैं यह पुछना चाहतरी हूं मंत्री जी से कि प्रधान मंत्री आवास योजना म को भी प्रधान मंत्री अवास योजना ग्रामीन के तहट अवास प्रदाय किये जाने का निर्ने लिया गया है तो मैं अध्यक्ष महोदे जी मंत्री महोदे जी से पूछना चाहती हूँ कि अगर निर्ने लिया गया है तो ये निर्ने कब तक प्रभावशाली होगा और कब से लागू होगा, कुछ माब दंड होगा या बदला हुआ वो भी आप बताएंगे. आवास नहीं मिल पाया था और नहीं मिल पाने के कारण। उनने उस पत्ग से त्याग भी दिया था। विभाग उन्हें चोड़ दिया थे आज फिर से ये विसे है प्रधान मंत्री आवास के संदर में विष्टुदेव जी की पालनहारी सरकार है और उस सरकार का बिल्कुल इस पश्ट निर्ने हैं 18 लाख आवास गरीबों को दिये गए हैं मैं आपको इस विसे पर भी बताता इस में से पर भी कह रहा हूं मानिय से इसमोद है इसमें मानिय अद्रग जी ये जो सर्वे कराया गया था 2011 की सूची और 2016 की सूची इन दो सूचियों के आधार पर प्रधान मंत्री आवास दिया जाता है एक अलग से सर्वे राजी की सरकार ने कराया उनकी अपने अलग पैमाने थे उनका अपना अलग डाटाबेस था अब ये कैसे हो सकता है कि वो सर्वे में वो जो राज सरकार का सर्वे है उसके माध्यम से प्रधान मंत्री आवास दे दिया जा पहला राशी जो मिला है उसमें लोग अपना घर बनाना शुरू कर चुके हैं तो उन परिवारों उन गरीब परिवारों का क्या होगा जो शुरूआत कर चुके हैं आपनी इसमें कहा कि उसको नहीं दिजोडा जाएगा तो अगर नहीं जोड़ेंगे इतने लाखों करोडों परिवार उनका क्या होगा वो गरीब लोग हैं जिनको चाया नहीं है धेक्ष मोदे जी बारिश में लोग तीन चार परिवार एक साथ रहते हैं जो लोग आवास को उखते थे आवा आवास की चिंता कर रहे हैं लाखों करोडों परिवार की बात नहीं है भाई ये आपके जो 36 गर्ण सरकार के द्वारा पिछला कराया गया सर्वे है उसके आधार पर जो आवास दिया जाना है वो लगबग 47,000 आवास है मैं आपसे ये बताना चाहता हूं कि मारनीय मुख्यमंत्री जी ने पूर में ही घोषना कर दी है कि जिनको पहला किस्ट मुख्यमंत्री आवास के संदर्ब में दिया गया है उनके आवास के पूरे किस्ट उनको दिए जाएंगे उसमें कोई भेध भाव नहीं किया जाएगा ये निर्णय विष्टुदेव सर्जकार का पहले ही हो चुका है, आप बताना चाहता हूँ, दूसरा विशे में, मेरी बात होने देखवार, दूसरा विशे में आप से कहना चाहता हूँ, कि आवास के संदर्व में सर्वे 2011 में, जो SECC डाटा हुआ का सर्वे हुआ था, वो सर 2016 का सर्वे कहलाता है, जिसके अंतर गजपरधान मंतरी आवास प्लस मिलता है, मैं आप से बताना चाहता हूँ, मानिय अदिक्ष महुद है, कि पूरे देश में, आदेश महुदे जी, सर्वे कहीं पर नहीं हुआ है, दो सर्वे हैं पहले पता कर लिजे, मैं आप से बोल रह आवास प्लस पूरे देश में सिर्फ पस्चिम मंगाल और 36 गड़ में नहीं दिया जा सका, अन्यता पूरे देश में भी आवास प्लस दिया गया है, और इसके कारण विश्टुदेव जी की सरकार ने यह निरने किया है, कि 2011 की सर्वे सूची के आधार पर जितने लोग पूचे हैं, उनको इसके साथ हिसाथ जो मुख्यमंतरी आवास के नाम से आपने दिया था, 47,000 लोगों को, उनको और जिनको एक किस्ट दे करके आपने रोग दिया था, उनको इन सारे लोगों को आवास दिया जाएगा, इनके पूरी किस्ट दे जाएगी, और इसमें किस् नया जुड़ेगा कि नया आप देंगे 18,000,000 कि उसी में जोड़ेंगे आप, अध्यक्ष मौदे जी, हम अगर गाउं में जाते हैं, पिछले बार जब आप यहां बैठे थे, उस से मैं आप कितना अवास के लिए चिला है, जब आपको मौका दिया है, जनता ने आपको मौ जी, आप उनको आवास दिल लियाए, जिनको जरुरत है, जो अभी सही, आप एक छर्ट की नीचे त्री चार परिवार रहते हैं, इतना बचा दीजिए ठार अला का आवास कब तक दे रहे हैं, आप पोशना किजिए, जो मुख्यमंत्री आवास युदना है, उसको प्रधा में जिन लोगों को पहली बार, जिनको सून्य कमरे का मकान, इस तरह का सर्वे में डाटा आया है, उनको पहला किस दिया जा चुका है, मैं फिर से कहता हूँ, उदार है माननी मुख्यमंत्री महोदय, और उनने इस बात का निरणय कर दिया है, कि इनको पूरे किस दिये अध्यक्ट मोदय, 2011 के सर्वे लिश्ट, 2016 के माननी मंत्री जी ने कहा, और आवास प्लस बोला, वो टोटल कितने होते हैं, माननी मंत्री जी से मैं जानना चाहता हूँ, आपके माध्यम से, उसके पास जो गरीब है, उनके पास बेगार है, ऐसे लोगों के लिए क्या आप आ आवास, प्रधान मंत्री आवास दिया जाना, या राजी की सरकार के द्वारा प्रवर्तित वो इस योजना के अंतरगत आवास दिया जाना, ये सूची के आधार पर ही होता है, जो सूची यहां भी उपलब्द है, 2011 की सूची है, 2016 की सूची है, और राजी सरकार के एक मन्द में थोड़ी सी जानना चाहूंगा अभी उन्हों ने जवाब दिया जो मुखमंत्री आवास की जो योजना है उसको भी चालू रखा जाएगा उसको भी राजी दी जाएगी पहले जो हमारा जो प्रधान मुखमंत्री आवास योजना पर जो कार्य होता था जिन को पांच वर्सों में सामने वालों ने रोका कोई आवास बनने नहीं दिया लेकिन आवास चालू हो गए है तो ये प्रद्धान मन्तरी आवास में केंद्र का पैसा आता है और राज्यांस क्या अन्स 40 पैसा मिलाता है मानिय अदिक्ष महोदय वर्तमान इस्तिती के आधार पर चुकिया राज जी की प्रवर्तित योजना है अर्थात केंद्र के तरब से इसमें कोई केंद्रांच नहीं मिलने वाला है परंतु जैसे केंद्रे ने निरने किया है कि दो करोड नए आवास और पूरे देश में बना मत्र चाहता हूं कि जीन का निधन हो गया उनका नाम क्या हम जोड़ सकते हैं क्या आपसे मैं निविदन करना चाहता हूं मैं अनुभव के अधार पर इस वीसे मान्या दिक्ष मोद्धे, दूसरा एक और निवेदार है अधिक्ष मोद्धे. पर प्रेशन के जवाबाज है? वह दू बोल रही है? आवास तो प्रणामंत्री तो उसमें विश्थारीम भी आगा है. चले शत्री जी पुछिए दो के सर्वे वो में कुछ परिवर्तन किया जा सकते मोहदय से मैं जानना चाहा था हूँ 2011 की सर्वे सूची और 2016 की सर्वे सूची के बाद एक और सर्वे सूची बनी मानिया देक्ष मोहदय और उस सर्वे सूची में राजसरकार ने सारी मातनों का परिक्षन किया है मैं मन्नी मंत्री जी से निवेदन करूंगा कि पूरे 36 गड़ में मैं भी पूरो में सरपंच रहा हूं मैं मन्नी मन्तरी जी से निवेदन करूंगा कि जो वास्त्रित्ता में उसको पुणा आवाश सुची में सामिल करने के निवेदन करें चलिए रुप बावना जी पुशिए है इससे में आवाज से संबन्दी थी एक जानकरी और एक प्रेशन भी है अभी जो गाओं में या जो तुलाब के किनारे जो निवासरत है उनको चूंकि पट्टा उनका नहीं बन पाता है तो हर तरीके से आवाज से वंचित है तो कि आने वाले समय में कुछ योजनाए बनेगी आवास दिया जा सकता है और उनकी कई पिढ़िया नहीं कर चुकी 40-50 सालों से वही पर और निवासरत लेके पट्टित और आवास का उनका प्रफधान नहीं है अभी जी मानिया दिक्ष मोदे मानिय सदिस ने पहले जो प्रस्ण किया था 2002 की कोई सर्वे सूची नहीं है जि आवास प्लस कहते हैं उसमें उसको उसके आधार पर भी आठ लाख लोगों को आवास मिलना था आवास का काम पूरा हो जाता तो आवास प्लस शुरू होता परन्तु पूरे देश में फिर से बताना में चाहता हूं मानिया दिक्ष मोदे कि सिर्फ 36 गड़ों पस्चिम बग अभी विभाग की चर्चा में आप अपनी बात रखेंगे बहुत आउसार मिलेगा चलिए माननी मंत्री जी मैं आपसे जानना चाहता हूं कि आपका विभाग बड़ा सक्षम विभाग है पानि मंत्री जी आपका विभाग भारी सक्षा में एक महने में आपने पूरे प्रदेश का सर्वे करवा दिया 2023 में तो यह मैं आप से यह जानना चाहता हूं यह सर्वे करवाने की एक महने में चानक सर्वे करवाने की जरुवत क्यों पड़ी और सर्वे के रिपोर्ट के कि मानिय अधिक्ष महुदे क्रिकेट के मैदान में सचिन तिंदुल कर आ जाए या सदन में मानिय अजय चंद्राकर्ची आ जाए एक जैसी पूर्जा और एक जैसा उत्साह लोगों में होता है मानिय तैसेब्स के सर्वे देश पर qi 2023 के सर्वे सूची एक ही साल में सरकार ने कैसे सरवे कर लिया यह विभाग मूलता पूरवर्ती मंत्री आप ही रहे है आप ही किया धार शिला पर यह विभाग आगे बढ़ता है आपने ही जो परतिमान इस्थापित किये हैं उसको पार करना जाए जरूर कहना चाहता हूँ कि यह जो सर्वे हुआ है इस सर्वे के आधार पर इसका फिर से भहुतिक परिक्षन नहीं हुआ है परन्तु इसमें जो शून्य कमरों के मकान हैं कच्चे कमरों वाले उन आवास के लिए भहुतिक सत्यापन भी किया गया है और उनको स्वीकृत भी किया गया है मैं आपको जरूर बताना चाहता हूँ आप सिर्फ मकान में केंद्रित हो गए मैंने ये पूछा है कि एक महने के सर्वे में आपको सर्वे की जो जो रिपोर्ट मिली है उसके आधार उस सर्वे रिपोर्ट को क्या आपने स्विकार कर लिया और उस आधार पर आपने क्या नीती कारिकरम बनाए आपने लिखा है उ इसी वी से पर मैं आपसे कह रहा था कि सर्वे हुआ है डाटा सामने आया है और उसका अंतिम भौतिक सत्यापन ये होने के बाद उसकी स्विकारिता की बात आती है बहुतिक सत्यापन उसमें से एक पॉर्शन का किया गया बाकी डाटा का बहुतिक सत्यापन नहीं किया गया और वो 47,90 ऐसे लोग थे जिनको चिन्हांकित करके जिनका सर्वे में आया था कि इनके पास एक भी कच्चा मकान रहने के लिए नहीं है उस पॉर्शन का सत्यापन करके उसको स्विकार करके और उसमानी अद्यक्ष मोदे सबसे पेले तो आपके प्रती और विधान सवागे प्रती आबार वेक्त करता हूँ एक महत्पुन विशे के उपर जो एक आज मेरा प्रस्न लगा है विशे पुरे प्रदेश से जुड़ा हुआ है हजारों नोजवान इसके चपेट में हैं और महादेव के नाम पर पुरे प्रदेश के अंदर एक गोरत धंदा चला और जिसके अंदर पुरे देश प्रदेश रचतर तक के लोग उसमें इन्वाल्मेंट हैं और जिसके अंदर एक बहुत बड़े एजनसी जाच कर रही है इडी और जिसके अंदर कई लोग involvement है उनके बयान भी हो चुके हैं हमारे उर्जावान मुख्यमंत्री है वह भी युवा मोर्चे से आया है मैं भी युवा मोर्चे से आया हूँ वह भी जनता की लड़ाई लड़कर क्या है मैं भी जनता की लड़ाई लड़कर क्या आया हूँ तो यूवा में हिस्सा तो 60 जादा चल रहा है और इसलिए तो मैं इससे वही लाया हूं को सम्वेदन सीलें एक ही विदान सभा से खाली भीलाई जीले से वेशाली नगर विदान सभा से 20 सजार बेरोजगार नोजवान इस महादेव 61 के अंदर इन्वालमेंट है ये ही नहीं रहा है उसका संचालन करने वाले कौन लोग है उसके पिज़े किनकिन की भुमिका है मैं इस पर जिक प्रस्तों पर आता हूं सीधा ये सरकार के संग्यान में कब आया आपने 90 केस करीब दर्ज की है मैंने पूरी केस की स्टड़ी की है और मैं ऐसे ऐसे तथ्य से आपको आउगत किराऊंगा मानी मुख्यमंत्री जी आप कलप्रा नहीं कर सकते हैं मानी उप मुख्यमंत्री मोद है कि जो सरकार को जिनको सुरुक्षा के जुम्मेदारी है जो सरकार व्यवस्ता के दाच चलने के आवस्चक्ता है वो पांच सार तक इस सरकार ने जो पुर्व सरकार थी गिरोबंदी के साथ योजनाबत तरीके से नए नए हायाम खोच करके इस प्रदेस के बेरुजगा नोजबानों को ठगने का काम और गलत काम में लगाने का काम किया आपने नब्बे केस दर्ज की है नब्बे केस्ट पेसे आपने कितने लोग एक खिलाब कारवाई की मैंने कारवाई जो पड़ी है आपने सटा हेक्ट के तहत कह दिया कि उनके खिलाब जो धारा लगी थी वह थाने में बेलेबलती इसमें बेल दे दिया जिनके बयान हुए उन बयान के आधार पर करोड़ों गट्रांदेक्शन बेंक से हुआ क्ञार कि उनकिन अदिकारी बेंके एक रमचारी या संकार में सेंग्यान में ले करके क्या काम किया यह उस पर जिक प्रस्त मेरा है माने दिक्षमोहुदे मानि सिद्सिकाई या प्रस्त सचुछ बहुत लाजमी है और उनकी चिंता भी वाजिब है इस पूरे विशे पर जो उनकी विशेश चिंता है कि बहुत सारे नौजवान जो भटके हुए हैं राह से जिनको अपने जीवन को आगे बढ़ाने की दिशा में काम करना था उन्होंने जाकर के इस महादेव सट्टा एप के जरिये इसमें फस करके अपनी बरबादी का रास्ता चुन लिया मैं आपसे ये बाद बताना चाहता हूं आनिय दिक्ष महुदे कि इसमिसे पर कुल 90 एफाईयार हुए हैं सन 2022 से इस पर एफाईयार हो रहे हैं रायपूर में 36-36 प्रकरण पंजीबद हैं दुर्ग में 23 प्रकरण पंजीबद हैं बिलासपूर में 2 प्रकरण पंजीबद हैं जांजगीर में 2 प्रकरण पंजीबद हैं और सूरजपूर में भी 4 प्रकरण पंजीबद हैं मानी मौद जो एप हैं उनके संदर्ब में भी FIR हुए हैं और उस पर काम चल रहा है दुबई के संदर्ब में मानिय अधिक्त मानिय जानना चाहा है कि दुबई में कुछ लोग हैं और उन्होंने ही इसको पूरा संचालित कर रखा है पूरा 36 गड़ जानता है और तो पूरा भारत ही जा अंदिलाना चाहता हूँ कि लुकाउट सिर्कुलर जारी हुआ है रेट कॉर्नर नोटिस भी इनके लिए जारी हुआ है प्रत्यरपन की चल रही है बैंक अकाउंट भी 507 हमारे हां आपको मैं बताना चाहूंगा कि रायपूर में बैंक अकाउंट फ्रीज होनी की प्रक्रि जैसे दुर्क में 436 बैंक अकाउंट सूरचपुर में 38 बैंक अकाउंट जांजगीर में 5 बैंक अकाउंट इनके भी फ्रीज होनी की प्रक्रिया जारी है इस विसे पर बानिय अधिक्ष महुदे कारवाहिया भी हुई है कुछ जो सरकारी भकमे के लोग थे उन पर जो बात आई थी उनके बारे में इसपर्ष जानकारी मिली थी एनफोर्स्मेंट डैरेक्टरेट के जांज के बाद जब उनको जेल में भेजा गया था विभाग के संदर में ध्यान में जब ये विसे आया था तो उनको शबंट किया गया है, बरखास्त किया गया है, तो अब भी जेल में है, ये किया गया है, और विशेश रूप से जो चर्चा का विशे है, जिसके संदर में मानिस अधस कह रहे थे, उसके संदर में भी जैसे ही ये विशे अधिकारिक तोर पर या प्रमानिक्ता के साथ फरकार के विभाग के संग्यान में आएगा मैं उनको आश्वस्त करना चाहता हूँ वह भी युवा मोर्चा से हैं मैं भी युवा मोर्चा से हूँ जो आग उनके दिल में है वो आग मेरे दिल में हैं और मैं बिलकुल उनके ये कहना चाहता हूँ कि ये पीर भी परवत्सी हो गई है और इसको निस लारेने में एक घंटे के अंदर करवा ही की जाए महादेव और गंगा का बहुत संबंध है कि गंगा जो निकलिए है महादेव के जवाब जब आप दे रहे हो तो उस गंगा के याद किया हो मंतरी जी कुछ प्रस्थ करना चाहिए माननी अद्यक्ष मोद है बहुत गंबीर प्रस्थ है और मैं आपसे समाच चाहता हूँ माननी मंतरी जी ने एक सामाने रूटिन में सरकारी प्रस्थ का सरकारी उत्तर दे दी मैं स्पेजिक पूछा कि ये महादे एप के उपर 90 केस आपने दर्ज किये उसमें बयान भी हुए है एक बयान मैं आपको पढ़कर के सुना देता हूँ आपके थाने का जिसके अंदर महादे एप के अंदर उस व्यक्ति ने बयान दिया उसका नाम है रवी कांथ उसने एक बयान में कहा कि फलाने फलाने में बेरूजगार था मैं घूम रहा था मेरा कहीं कुछ नहीं था मेरा एक दोस्त ने मुझे कहा कि चल भई तेरे एकाउंट खुला देता हूँ मैं उसके साथ चला गया मैंने बैंक में एकाउंट खुला लिया मेरे बैंक के एकाउंट में मे वो वारता request कर रहा है कि मेरा account नहीं है मेरा account में कैसे left-in हो जा रही है उसके बात में भी वो किसी के खिलाब कोई कारवाई नहीं हुई यह एक नहीं है ऐसे हजारों प्रक्रंण है क्या किसी bank में अगर एक लाग दो लाग पांस लाग के left-in होती है सामान ने सब लोग जानते हैं बेक वाला पूषता है क्या आपके एक कॉर नुप पैसा लू के नहीं लूँग यह आपका पैसा है के नहीं है अगर वो करोडों की लेंदे नहुली और आपके संग्यान में आयों पुलिस वाले जा कर के बेक में पूषते हैं तो पिर संग्यान में आने का विसे कहां वस्ता है मानी अद्धेच मोद है जब सासन के संग्यान में आ गया पुलिस इभाग के संग्यान में आ गया आपने F.I.R. दर्श कर दी और बेंक में जाकर क्या आप पूश्टाज कर रहे हैं वो बेंक वाले को बेंक वाला भंकारा उ पुलिस वालों के सामने अब प्रश्ण में आ जाईए अब मुल्प प्रश्ण पर आईगे वादेश्मोद यही तुमेरा कुछ नहीं आप कहले हैं कि अगर संग्यान में नहीं है तो पुलिस वाला कैसे उसके साथ में बेंक में गई या फिर आगे प्रस्ट हो रहे चोटे च नहीं था कालांतर में कुछ प्रावधान बनाये गए और उसमें एक साल से साथ साल तक की सजा है 10,00,00 तक का जुर्बाना है उन प्रावधानों के आधार पर इस पर काम किया जा रहा है आ इमने बताया कि 54 आधार पुट-ब्थ हो गए किसी के बयान के आधार पर किसी को फासी नहीं चड़ाई जा सकती, परंतु इस आधार पर जाच की जो प्रक्रिया है वो जरूर जारी है, मैं फिर से आप से यह कहना चाहता हूं, मानिस अध्यक जी, मानिस अध्यक को यह मैं विश्वास दिलाना चाहता हूं, कि पूरी ताकत के साथ, पूरी ताकत क उन सब को जेल की सलाकों के पीछे पहुंचाया जाएगा निर्धारी जैसे ही होता है ये विसे प्रमानिक्ता के साथ कोई बात सामने आती है मैं फिर से कहता हूँ मानने विश्टुदेव जी की सरकार है एक घंटे के अंदर का इरवाही होगी मैं बारा मिनट अके लिए प्रदेश की जंता की छोटा प्रस्त आपने जे उत्तर दियो सरकार सामाने प्रस्त पूछ आप कर पहले संग्यान में नहीं आया जब संग्यान में नहीं आया तो बयान कैसे हुआ सिधाजिदा परस्ट जब सरकार के संग्यान में नहीं है तो फिर पुलिस अधिकारी जा करे बैंकों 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 कैसे है और ये क्यों चीज़ दूसरा कितना करोड़ों रुपए का ट्रांजेक्सन उनके माद्यम से बैंकों से हुआ जराई यहां इस पर दें कि आगा प्रस्तों मैं पूछ हूँ माद देखी बस धन्यवाद लिए एक जो बिसे अभी सामने हैं जिसकी जानकारी हाथ में हैं मैं आपको जरूर उपलब्त कराता हूँ कि 500 सावत अकाउंट जो राइपूर के फ्रीज वने वाले थे इन में से 221 करोड रुपए का ट्रांजिक्शन यहां तक हम पहुंचे हैं पता लगा है थर्ड पार्टी को भी इसमें इंगेज करने ही कोशिश कर रहे हैं कि हम एक एक अकाउंट को खंगाल कर यह जान पाए कि यह राशी इन खातों के माध्यम से कहां जाती थी और उसके बाद फिर अगला ट्रांजिक्शन उसका कहां होता था यह राशी कैसे दुबई तक पहुंच जाती थी इस पूरी की जाच की जाच करवाई जा रही है मैं आपसे यह भी बताना चाहता हूं कि संग्यान कार्थ यही है जो बात बयान में आई है वो बयात कोर्ट के सामने रखी गई है अभी कोर्ट को भी फैसला करना होगा कोर्ट का कोई फैसला आ जाए उस पर बात कर लेंगे मैं आपसे और एक बात बताना चाहता हूं कि विभाग ने तो आगे बढ़ करके लोगों की फरारी होने का आविदन कोट में दिया हुआ है मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि उनके संपत्ति के चिनहंकन की बात प्रारम हुई है उनके संपत्ति को चिनहंकित करके कुर्क करने की बात हम सामने ले करा रहे हैं मैं आपको ये भी बताना रहा हूँ कि बड़ा चर्चित था पूरे 36 गड़ में कि नागपूर से एक चार्टेट प्लेन दुबई तक गया है उन सारे बारातियों की सूची भी ले रही है हमारा विभाग और सरकार के माध्यम से मैं आपको बताना चाहता हूँ यह सारी सुची हाथ प्याने के बाद सब पर जाच होगा सब पर जाच कराई जाएगी कुछ नहीं छोड़ा जाएगा मानी अध्यक्ष मोदे मानी ग्रह मंत्री की मुख्यमंत्री ग्रह मंत्री का विभाग है उनकी किसी भी बात के उपर मेंको तो पूरा 100% विश्वास है ले क्या एक एसाई ने बयान दिया एडी को चंद्र बुसन वर्मा उसने किंकिं के नामों का उल्लेक किया और उन पर क्या कारवाई करेंगे इस बैसिक प्रस्त थीक मानी अध्यक्ष मोदे वो बयान जिसको एंफोर्स्मेंट डिरेक्टिट ने लिया है और जो कोट में राइपूर के कोट में जमा है उस बयान का कोई अधिक्रत को इसकी कोई अधिक्रत जानकारी एंफोर्स्मेंट डिरेक्टिट के द्वारा साशन को नहीं दिया गया है ये जानकारी आने के बाद अधिक्रत जानकारी आने के बाद प्रमानिक्ता उसमें है तो तुरंत करवा ही की जाएगी मैं विल्कुल इस बात को कहता हूं तीन जनवरी को फिर नहीं लिया उत्तर नहीं दिया तो तीस तारिक को फिर वापस रुमाइंड आया अगर उसको बयान पूरे सुर्कियों में समाचाथ पत्र से ले करके कि सोशल मीडिया से लेकर के आम जंता के बीच में चल रहा है मैं एक छोटा था उधारान देता हूं अध्यक्ष मोदें पीड़ड़ी के खिलाब में एक प्रस्तो मेरी एक सिकायत की किसी ने फढ़जी सिकायत और उस समय भी मैंने जंता से कहा कि इसकी जाच कोई डिटायर जट से करा लो ततकाल मुक्यमंत्री ने लिखा ततकाल ने समाथ के उस समय के मुक्यमंत्री एफ आई यार दर्ज की जाए और यो डबलु को केस गया जिसके कोई तक थे नहीं है जिसकी कोई जानकार नहीं है एक आदमी ने अबे दिया और योड़ि इतना सक्री हो गया और तकार उसकी विवेशना के लिए डिपार्टमेंट के अंदर आ गया तो मूल विसे ही है अद्ध्यक्ष मोदे के अगर तीन तारीक से लेकर तीस तारीक तक आने को बात में भी किन अद्धिकारियों को बचाने क काम हो रहा है इसके पीशे बड़े लोग हैं इसकी जो उस समय के तार थे उसके अंदर ना में किसी को 30 लाख रुप्या महीना किसी को पचास लाख रुप्या महीना किसी को एक करोर रुप्या महीना यह में नहीं के रहा हूं पुरे समाचार पत्र से और सुर्कियों में छपा है तो क्या सरकार सेम विवेचरा के रूप में क्या संग्यार में ले करके क्या इसकी जाच नहीं कर सकती आज तक यह जो पर जाच क्यों नहीं की क्या सरकार इसके इसको सीवी आई को देगी क्योंकि इसके दार देश तक जुड़े वे तेश्मोद है और यह दूद का दूद पानी का पानी दोना चाहिए यह मेरा आग्रा है ठीक धन्यवाद सामारे प्रश्वासन विभाग से इस विषय पर पूरी जानकारी ली गई थी अंतिम जो उनसे जानकारी प्राप्त हुई है वो पांच फरवरी की है कि इस विषय पर एंफोर्स्मेंट डिरेक्रेट से कोई अधिकरित जानकारी प्राप्त नहीं हुई है लेकिन आप के रहे आपके पास एक घरत जानकारी है मैं आप कहा ही ने तो मैं सर्दल के पटल पर रख दूँ है कि जिस तारीक को यह गया है तीन तारीक को कोड के अंदर जिस वक्किल ने इस बात को आप मेसेश किया वो भी जानकारी है आप मंत्री जी को दे देंगे मैं लगातार दो साल से इसके खिलाब में लड़ता रहा हूं मैं पूरे के पूरे कौन-कौन संचालन करता किस-किस की गेंग के रूप में किसने किस-किस है कितने रूपे लिए दिये कहा कहा किसके साथ विवेचिना हुई किस दिन किस थाने के अंदर फाइयर दर्ज हुई और फाइयर होने के बाद में अभी तक एक भी फाइयर तो हुई एक देश्मोदे विवेचिना भी हुई लेकिन एक भी बड़ी मचली पकड़ में नहीं चलिए कोई जानकारी हो तो उपलब्द करा देंगे सेंट जी आप एक सोटा प्रसंट कर लिए आप उपलब्द करा देंगे अध्यश्मोदो मेरा ये विवेदा ने इसकी जाद की घोष्टना करें चलिए कुछ घोष्टना करना है तो बताईए मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कोई मचली भी नहीं मगर मच भी हो तो भी पकड़े जाएंगे आप निस्टिए आप तक की जो इस्तिति है वो यही है आपके पास कोई अत्रिक जानकारी है और आप से ये कहना चाहता हूँ कि एन्फॉर्समेंट डिरेक्टरिट के जाच म में वो अंतिम इस्थिति में हैं और इस इस्थिति में फिर एक नहीं एजन्टिस से जाज कराना ना उपकी पतिक्षा हम पर देख लेते हैं क्या इसा नहीं है मेरा आग्रफ फिर इस पर है जाज करेगा कूं सहीया वह पोत्वाल को डर किसका जिनके खिलाव में आरो पुर जो प्रदेश को बर्मात करने का ठेका लेकर को बेठे वह जाकर फ्रियाज कि मेठे ठीक राजेदी बहुत बढ़िया जाज होना चाहिए आप जो भी जाज करें विदायक दल से करें जिस से भी करें इस प्रदेश में नजिल बना चाहिए कि गिरों बनकर के जंता को इसके बाद ले लूँगा आपको इस पर प्रस नहीं पूछना इसके बाद शेन के बाद आपको मेरा मूल प्रस ने यही एमाननी अध्यश्मा होद है कि युवाओं की चिंता इन्होंने की मेरे विधान सबर से 20,000 साधी की होई इसमें लिप्त है लेकिन इसके साथ साथ जो प्रसासनिक अधिकारी है जिनकी दुरुग जिले में पिछले 5 वर्षों में लगातार पोस्ट किया गया ओभी मुचलके पर ठाने से छोड़ दिया गया इस पर सही रूप से किसी भी प्रकार क्यास्ता करवाई नहीं हुई और ततकालीन मुख्यमंति मानने जो भी थे उनका भी सन्वक्षन साथ था ये भी हमको देखने को मिला था तो इसलिए इसलिए मानने अध्यश् महादेव एड को लेकर विशे शुप से जाज करने क्या रशकता है जीन बरातियों के विशे पे माननी गिर मंतियों ने कहा कि जो बराती गयते उनकी लिस्टिंग होगी वो बराती की लिस्टिंग लगातार नेशनल लिउस पे दिया जा रहा है और भिलाई में खुले आम में घुम रहे हैं उन बरातियों पे आज तक कोई कारवाई नहीं हुई है और ऐसे अटिस्टिनल एस्पी जो जिले में पोस्टिंग होकर ऐसे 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 आई जी जिन्होंने पात साल खुद आईडी लेकर लगातार महादेव आईडी का संचालन किया है मैं मानिय अद्श म महदे मानि सदस की चंता वाजिब है कानून का राज होना चाहिए और कानून के नजर में कोई छोटा या बड़ा हर्गिस नहीं होना चाहिए विसे गिरिफतारी के संदर में उनके आकड़े को मैं दुरूस्त करूं कि यह 482 लोगों की गिरिफतारियां आज तक हुई है इ कि जिन अधिकारियों के संदर में चर्चा है एडी के चलान के संदर में ले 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 या सोशल मीडिया पर या मीडिया पर प्रचलित सारे विसियों को ले करके जो बात चल रही है प्रमाणिक्ता की बात है एक बार प्रमाणित होने के बाद मानिय सदस्यों को इस विसे पर क कि महादयो सट्टा एप सरकार के समरक्षन के बगएर 36 गड़ में फल फुल नहीं सकता था बाकी तो तक्निकी पक्षाब बता रहे हैं आप पूछ रहे हैं मैं तो आप से यह कही मांग करना चाहता हूं गरीब अंतरी जी आप स्टेट प्लेन ले ले लिजिए सनिमार को और चले जाएए उत्तर प्रदेश और योगी बाबा से पूछ के आजाओ यह बुर्ड लोजर जो खड़ा है ना जो जो इसमें फसे हैं दस पांच का बुर्ड लोजर में गिरवाओ और रहाओ तब थोड़ा खौप पैदा हो गा एक इतना काइदा कानून में आप चलोगे यहां तो बड़े बड़े वकील आ जाते हैं वो क्या क्या मलानी है और क्या क्या इंग्वी सिंग्वी इबल सिब्बल सबा जाते हैं आप कहा पूरोगे वह एक एक करोड़ फीस वालों के सामने में बुल्डोजर को मारो ड्र किस नहीं खड़ी होती है धन्यवाद और यह तीन सो जो पकड़ाएं हों महादर सट्टम पूछ रहे हैं नहीं नहीं मैं एक पूछ लेता हूं मैं उमेश पटेल जी की स्थार्ट पे पूछ रहे हैं प्रस्ट क्रमंग दो मैं मानी अध्यक्स आपको नमर बाद में आएगा नहीं मानी अध्यक्स में होता है किसमें पूछ रहे हैं महादर सट्टम में मानी हमारे सदस्य राजे स्मुणद जी नहीं जो प्रस्ट नहीं पूरे प्रदेश में लाखों कड़ोरों लोग बरबाद हुए हैं और उनको जो सह देने वाले हैं आज भी मस्त्रह भूम रहे ह लेकिन जो विवेचना जो वाई है जिनके ओपर कारवाई होनी चाहिए कारवाई हुए नहीं और वास्तविक में ये कारवाई नहीं होगे तो ये सट्टा चलते रहेंगे ये चलते रहेंगे आज आपका भी प्रस्ट है बाकी लोग छोड़े लोग को पकारना असा होता है लोगों को भवी से चोपट करने काम किया गया है इसलिए मानि मंत्री जी मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि अधि उनके भविस्त को सुरक्षित रखना चाहते हैं और ये जो महादेव सट्टा जो खिलाने वाले जो घोम रहे हैं ऐसे लोगों को पर आप कारवाई नहीं करेंगे और उनको नहीं रोकेंगे तो आने वाला भविस्त विवाओं का ठीक नहीं होगा इसलिए इसमें तत सरकार से और से आना चाहिए कि इसको हम समय बद्धंग से इतने दिन में निराकरित करेंगे करके चलिए ज्वलंत विसा है मैं माने वंसरी जिसे है याग्रह करूंगा जो पांट साल जो पोस्टिंग हुई है वहाँ पे इतने लिए दिकाई हो गूं कि जाज कि जाए अगला प्रस्टाने जी जी आप 26 मिट हो गए बिल्कुल से मैं थूँ आपसे लेड़ने नहीं कलपा है लेड़ने तो कुछ नहीं वह उत्तर वही है माने अध्यक जी प्रदेश का सब्सक्राइब कर दिजिए कि पांस सब्सक्राइब कोई है उना धिकाई होगी केंद्रिय ख्रव मंत्री तक इस पर चिंता व्यक्त कर चुके है माने अध्यक जी और हम लोग लगाता है यह विसे इतना ही है कि उसमें जो भी है समय बत ही घोस्ता करें क्या उनके खिलाब में कारवाई की जाएगी माने अध्यक जी इस प्रदेश से जुड़ावा के छोटा मोटा फ पाइन्स का वाए दूसरे बस में आदेगे अध्यक जन्यवाद निकल तो निकल तो निरही घंगा का ही रुक गई यह जिसमांदीर से अच्छा जाए इस मंदिर से अच्छा जाए है जाए जवाब देने खड़े हो गए मंत्री मंत्री जी खड़े हैं भाई करें कि हमारी साथा को बड़ा वागा या पुराना पड़ेगा पास्ता जो दूसरे पोर्शिक्ती जिंकी वेश्कालों की उन्की चाहिए मंद्री कुछ बोल रहे हैं उसके दूसरे कुछ मैं मैं आपसे कह रहा हूं कि जाच केंद्र की एजन्सी कर रही है सब कर चुके हैं अब प्रतिक्षा कर लें एक बार उस चलान को देख लें माने जो आप चाहते हैं वो चलान में है एक सो चोट के बयान के तहत एड़ी गा बयान अपने आप में कोड में दिया हूँ बयान माना जाता है अगर नहीं है तो विबाद किलियर कर लें धारा एक सो चोट के तहत जो बयान दिया गया है चंत्रभूसरंड ने और एक सुप्रीम कोड का फेसला जैय लेलिता जी के उसमें आया है कि इसके अंदर वह पार्टी नहीं बन सकते और उनको 15 दिन में इस पर फेसला करना पड़ेगा सुप्रीम कोड का फेसला हो चुका है जब इतना सब कुछ साक्षोने के बाद में भी आप किनको पचाना चाहते हैं किसी के नहीं है यह किसी के नहीं है ध्यान रखना यह सिर्फ कुर्जी के सलाम करने वाले है जिन जिन को आप पचाना चाहरे हो वो किसी के नहीं है वो ही अपने उपर डंडा चलाए है वो ही आतुगेस पेके हैं वो ही फड़ी केस बनाए है और वो ही आपको लिखतर के दे रहे हैं कुछ नहीं होना है महादेव की जटा से गंगा निकलनी चाहिए और आपने का यह दर्द मेरा नहीं है यह दर्द आपका भी है इस पर कोई अपने कोई फेशला होना चाहिए यह उमिद आपका जी जेन अताब दीत इन जर्वे करी चिंता जान करा चलिए दू महीं दापसरा ने इस पर मंत्री जी कुछ कह रहा है सुनिता जी मानि अगे बढ़ गया अगे बढ़ गया आगे बढ़ गया आगे बढ़ गया आगे देने जाने अगे बढ़ गया तिजिवा, वार इस पर मेह बढ़ खे बढ़ गया, बढ़ गया तक कशन मूने ऐन आगे बढ़ है पर इल्लिय को पर मेह थिया बेढ़ पारजले बढ़ जान we ज़ो चाहता हो, कि एडी को प्रिस्टनोट सब्सेंटर को राए मेर इफुस्मेंट डिरेक्टेट के वेबसाइट पर रिलीज होता है उसमें बहुत सारे नाम और उनके लिए अधिकरित जानकारी हमको एडी उपलब्ध करा दे ये इसके लिए हमने प्रक्रिया भी प्रार्म कर दी आप थोड़ी प्रतीक्षा कर ले वो होगा जो आपके मन में ह आल जो आप छोड़ा जोड़ा घ्रामीं ड मंदरी जी से कि ऐसे परिवार जिनका नाम 2011 की सूची में चुट जिनको मकान दिलाने के लिए पुरवर्ती सरकार ने मुख्यमंत्री अवास योजना के लिए सर्वे कराया था तो आधरणी अध्यक्ष मौदय जी उत्तर में आया है कि अवास योजना को मुख्यमंत्री अवास योजना को प्रधान मंत्री अवास योजना में नहीं जोड़ा और एक दुसरा प्रश्ण एक और है अध्यक्ष मौधाजी, उत्तर आया है वर्तवान में आवास प्लस के नामित भिटतग्रैयों को भी प्रधान मंतृ आवास योजना गुरामीन के तहत आवास प्रदाय किये जाने का निर्णे लिया गया है, तो मैं अध्यक्ष मौधाजी मंत्री महोदर जी से पूछना चाहती हूँ कि अगर निर्णाय लिया गया है तो ये निर्णाय कब तक प्रभावशाली होगा और कब से लागू होगा कुछ माब दंड होगा या बदला हुआ वो भी आप बताएंगे मानिय धिक्ष महोदे ये बड़ा ही मार्मिक प्रस्ण है और मानिय सदसी के इस सेंता का मैं हरदय से स्वागत करता हूँ अभिनंदन करता हूँ ऐसा ही मार्मिक प्रस्ण एक बार पूरवर्ती सरकार के मानिय मंत्री टीए सेंदेव जी के हरदय में भी उठा था जब आठ लाख आवास के लिए उन्हें बार-बार प्रयास किये परन्तु आवावास नहीं मिल पाया था और नहीं मिल पाने के कारण उन्हें उस पत्व से त्याग भी दिखे, पत्व को छोड़ भी दिया था, विभाग उन्हें छोड़ दिया था आज फिर से ये विशे है प्रधान मंत्री आवास के संदर में विश्टुदेव जी की पालन हारी सरकार है और उस सरकार का बिलकुल इस पश्ट निर्ने है 18 लाख आवास गरीबों को दिये गए हैं मैं आपको इस विशे पर भी बताता हूं इसमें से पर भी कह रहा हूं मानिय से इसमोद है इसमें मानिय अद्रिक जी ये जो सर्वे कराया गया था 2011 की सूची और 2016 की सूची इन दो सूचियों के आधार पर प्रधान मंत्री आवास दिया जाता है एक अलग से सर्वे राजी की सरकार ने कराया उनके अपने अलग पैमाने थे उनका अपना अलग डाटाबेस था अब ये कैसे हो सकता है कि वो सर्वे में वो जो राजी सरकार का सर्वे है उसके माध्यम से प्रधान मंत्री आवास देदिया जा अधर्णी अध्यक्ष माध्यजी 2011 का सर्वे चल रहा है और उसके बाद सर्वे हुआ ही नहीं है केंद्र सरकार ने सर्वे कराया ही नहीं है 12-13 साल हो गया उसके बाद पुरवर्ती सरकार ने मुख्यमंत्री आवास योजना के तहत उनको दिया और मैं फोटोग्राप भी दिखा दूँगी अध्यक्ष माध्यजी इसमें वो लोग है जो मुख्यमंत्री आवास योजना के तहत पहला राशी जो मिला है उसमें लोग अपना घर बनाना शुरू कर चुके हैं तो उन परिवारों उन गरीब परिवारों का क्या होगा जो कर चुके हैं आपनी इसमें कहा कि उसको नहीं दिजोडा जाएगा तो अगर नहीं जोडेंगे इतने लाखों करोडों परिवार उनका क्या होगा वो गरीब लोग हैं जिनको चाया नहीं है धेक्ष मोधे जी बारिश में लोग तीन चार परिवार एक साथ रहते हैं जो लो वो लगबग 47,000 आवास हैं जी 47,000 आवास मैं आपसे बताना चाहता हूं इसमें कि मारणिया मुख्यमंत्री जी ने पूर में ही घोशना कर दी है कि जिनको पहला किस्त मुख्यमंत्री आवास के संदर्ब में दिया गया है उनके आवास के पूरे किस्त उनको दिये ये निर्णय विष्टुदेव सर्जकार का पहले ही हो चुका है आपसे बताना चाहता हूं अदेक्स मुख्यमंत्री में चलियर करना चाहता हूं अदेक्स मुख्यमंत्री में सर्वे कहीं पे नहीं हुआ है दो सर्वे है बइस पहले पता कर लिजे मैं आपसे बोल रहा हूं तो कुछ गलत नहीं कह रहा हूं 2016 में ये सर्वे आया है जिसके अधार पर अधार पर अन्परक सुची में हुआ है पूरे देश में सिर्फ पस्चिम मंगाल और 36 गड़ में नहीं दिया जा सका अन्यता पूरे देश में भी आवास प्लस दिया गया है और इसके कारण विष्टुदेव जी की सरकार ने यह निर्णय किया है कि 2011 की सर्वे सूची के आधार पर जितने लोग बचे हैं उनको दूसरा आवास प्लस के जितने लोग बचे हैं उनको इसके साथ ही साथ जो मुख्यमंत्री आवास के नाम से आपने दिया था 40,000 लोगों को उनको और जि आपने खोशना किया है अभी नया क्या उसको पुराने में जोड़ा जाएगा हाँ हाँ बिल्कुल आपसे कह रहा हूँ आपसे नया जुड़ेगा कि नया आप देंगे अठारा लाग कि उसी में जोड़ेंगे आप अध्यक्ष मोदे जी अगर गाउं में जाते हैं पिछले बार जब आप यहां बेठे थे उससे में आप कितना अवास के लिए चिलाए जब आपको मौका दिया है जन्ता ने आपको मौका दिये तो आप उनके साथ जन्ता के साथ धोखा धड़ी मत किजी आप उनको आवास दिल लियाए जिनको जरुरत है जो अभी आप एक छर्ट के नीचे तिन चर्ट परिवार रहते हैं इतना बचा दीजिए ठारला का आवास कब तक दे रहे हैं यह जो सर्वे हुआ है उस सर्वे में जिन लोगों को पहली बार जिनको शून्य कमरे का मकान इस तरह का सर्वे में डाटा आया है उनको पहला किस दिया जा चुका है मैं फिर से कहता हूँ उदार है मारणी मुख्यमंत्री महोदय और उन्हें इस बात का निरणय कर दिया है कि इनको पूरे किस दिये जाएंगे। जी से मैं जानना चाहता आपके माध्यम से उसके पाथ जो गरीब हैं सहीं में उनके पास बेगार हैं ऐसे लोगों के लिए क्या आप आवास देने की योजना बना रहे के बना चुके हैं ये बताने कर दो आवास परधान मंत्री आवास दिया जाना या राजी की सरकार के के अधार के सूची है इन तीनों के सूची के अधार पर आवाज दिया जा रहा है अठारा लाग से अधिक है प्रमोजी चलिए मानिय अध्धक्ष महद है मैं मानिय मंत्री जिसे सम्मन्द में थोड़ी सी जानना चाहूंगा अभी उन्हों ने जवाब दिया जो मंत्री आवा कोई आवास बनने नहीं दिया लेकिन अब आवास चालू हो गए है तो ये प्रधान मंत्री आवास में केंदर का पैसा आता है और राज्यान्स पैसा मिलाता है अब ये प्रधान मंत्री आवास योजना जिसके लिए मानिय ने कहा कि 47,000 परिवार को देंगे तो क्या इसमें केंदरांस मिलेगा या केवल राजी नहीं अपना हिस्ता देगा इसे लिए इस बात की कोशिश की जाएगी और इसमें राज्या केंदरांस मिलने वाला है परन्तु जैसे केंदरे ने निरने किया है कि दो करोड नए आवास और पूरे देश में बनाये जाएंगे उसके लिए कि पट्टा है हमारे समस्य vs जी सेसे पट्टा पृता कि नाम पे हैं उनका नीधन हो गया बट्टा वाले ट्रांफर हो गया वो ट्रांफर के लोगों को प्रधान मंत्री sil्द्री आवार्श की कोई प्रकार की सुझástर नहीं मिल रही है मानी मंत्री जी से मैं जानना चाहता हूं कि जीन का निधन हो गया जो पट्टा ट्रांसवर हो गया वो जिनके नए जो नाम आया है उनका नाम क्या हम जोड़ सकते हैं क्या आप से मैं निवधन करना चाहता हूं मैं अनुभव के अधार पर इस मिस्थे मनिय अधिक्ष मोदें दूसरा एक और निवधन है अधिक्ष मोदें पहले प्रस्ण का जवावाज है जी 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 वही तो बोल रहे हैं आवास तो प्रधान मंतरी तो उसमें विस्थारीम भी आए गया गए चलि शेत्री जी अलिश्ट में ground level में जाय ले जो पात्र हिद ग्राही है ओ मलना आवास के सिविधा नहीं मिले है और जेन मलना मिले है एक गाव नहीं दो दो तिन तीन बार मिल चुके है तो एकरबर का जो क्राइटेरियर तय है 2011 के सर्वे और 2002 के सर्वे वो में कुछ परिवर्टन किया जा सकते मोहदय से मैं जानना चाहा था 2011 की सर्वे सूची और 2016 की सर्वे सूची के बाद एक और सर्वे सूची बनी मानिय अधिक्ष मोहदय और उस सर्वे सूची में राजे सरकार ने सारी बातनों का परिक्षन किया है और उसके बाद भी अगर हिर्दय में ये प्रस्ट शेश है तो इसकी चिंता भी मानने में पर वाकाई में हिद्गराही जाएकर सुभिधा नहीं मिला थे मैं माननी मंत्री जी से एक निवेदन करूंगा कि पूरे 36 गड़ में मैं भी पूरो में सरपंच रहा हूँ 2011 की सरवे सुची 2002 की सरवे सुची के अधार पे आवास योजना में सामिल हुआ है लेकिन उस समय भी बहुत ऐसे परिवार है जो आज भी वह आवास सुची से वंचीत है मान्ने मंत्री जी से निवेदन करूँगा कि जो वास्टृत्ता में जो पात्रता परिवार है उसको पुना आवास्टी में सामिल करने के निवेदन करने हैं मूल कोशन है देख्ष महोदे तो मंत्री जी से यह पूछा चाहूंगे चलिए एक बार फिर बताएं तो क्या कहरें कलाब के उपर जो आवास बने हुए हैं क्या उनको भी पटे आवास दिया जा सकता है उनकी कई पिढ़िया निकल चुकी 40-50 सालों से वही पर हो निवास देख्ष महोदे बानी सदिस ने पहले जो प्रस्ण किया था 2002 की कोई सर्वे सूची नहीं है जिस के आधार पर आवास दिया जाए आवास सिर्फ 2011 और 2016 की सर्वे सूची के आधार पर दिया जाता है और एक आवास प्लस है उसको पिछली सरकार भूल गई थी एक्चली वो उस पर कामी नहीं हो पाया वो आवास प्लस कहते हैं उसको उसके आधार पर भी 8 लाख लोगों को आवास मिला था आवास का काम पू नहीं हुआ तो आवास प्लस प्रारम ही नहीं हो पाया तो 2016 क्या कोई सर्वे सूची है 2016 की सर्वे सूची के आधार पर आवास दिया जाना है यह इस पर दिया जा रहा है अभी विभाद की चर्चा में आप अपनी बात रखेंगे बहुत आउसर मिलेगा चलिए कि माननी मंत्री जी मैं आपसे जानना चाहता हूं कि आपका विभाग बड़ा सक्षम विभाग है माननी मंत्री जी आपका विभाग भारी सक्षम है एक महने में आपने पूरे प्रदेश का सर्वे करवा दिया 2023 में तो यह मैं आपसे यह जानना चाहता हूं यह सर्वे करव कि एक मेहने में अत्यानक सर्वे करवाने की जरुवत क्यों पड़ी और सर्वे के रिपोर्ट के अधार पर जो अनुच अंसाय मिली उसमें आपने क्या-क्या निती कारिक्रम स्विकार किये और सर्वे के रिपोर्ट को सरकार ने क्या स्विकार कर लिया मानिय अध्धिक्ष महुदे क्रिकेट के मैदान में सचिन तिंदुल कर आ जाए या सदन में मानिय अज़ा चंदराकर्ची आ जाए एक जैसी पूर्जा और एक जैसा उत्षाह लोगों में होता है ये फास्ट बॉलर है मानिय महुदे के मानिय सदेशिक के इस पिखे पर कि 2023 के सर्वे सूची एक ही साल में सरकार ने कैसे सर्वे कर लिया ये विभाग मूलता पूर्वर्ति मंतरी आप ही रहे हैं आप ही कियाधार शिला पर ये विभाग आगे बड़ता है आपने ही जो प्रतिमान इस्ठापित किये हैं उसको पार करना बहुत बढ़िया ठीक के लिए जरूर कहना चाहता हूं कि ये जो सर्वे हुआ है इस सर्वे के आधार पर इसका फिर से भोतिक परिक्षन नहीं हुआ है परन्तु इसमें जो शून्य कमरों के मकान हैं कच्चे कमरों वाले उन आवास के लिए भोतिक सत्यापन भी किया गया है और उनको स्वीकृत भी किया गया है मैं आपको जरूर बताना चाहता हूँ ने मानी आप सिर्फ मकान में केंद्रित हो गए मैंने ये पूछा है कि एक महने के सर्वे में आपको सर्वे की जो जो रिपोर्ट मिली है उसके आधार उस सर्वे रिपोर्ट को क्या आपने स्वि से आएगा भी तो मैंने पूरे सर्वे के बारे में पूछा आपसे आवास तक अभी पहुंचा नहीं हूँ मैं मानिया देक्ष महदय इसी विसे पर मैं आप से कह रहा था कि सर्वे हुआ है डाटा सामने आया है और उसका अंतिम भौतिक सत्यापन ये होने के बाद उसकी स्विकारिता की बात आती है भौतिक सत्यापन उसमें से एक पॉर्शन का किया गया बाकी डाटा का भौतिक सत्याप नहीं किया गया और वो 47,90 ऐसे लोग थे जिनको चिन्हांकित करके जिनका सर्वे में आया था कि इनके पास एक भी कच्चा मकान रहने के लिए नहीं है उस पॉर्शन का सत्यापन करके उसको स्विकार करके और उस पर योजना बना करके काम किया गया है ये पूरी योजना के पूरा सर्वे होने के बाद मानी राजेश मुड़ जी सम्मानी अध्यक्ष मोदे सबसे पहले तो आपके प्रती और विदान सवागे प्रती आबार व्यक्त करता हूँ एक महत्पुन विसे के उपर जो एक आज मेरा प्रस्ण लगा है विसे पूरे प्रदेश से जुड़ा हुआ है हजारों नौजवान इसके चपेट में हैं और महादेव के नाम पर पूरे प्रदेश के अंदर एक गुरत धंदा चला और जिसके अंदर पुरे देश और प्रदेशिनी अंतर राष्टी इस्तर तक के लोग उसमें इन्वाल्मेंट है और जिसके अंदर एक बहुत बड़ी एजन्सी जाज कर रही है इडी और जिसके अंदर कई लोग इन्वाल्मेंट है उनके बयान भी हो चुके हमारे उर्जावान मुख्यमंत्री है वह भी युवा मोर्चे से आया है मैं भी युवा मोर्चे से आया हूँ वह भी जनता की लड़ाई लड़कर क्या आया है मैं भी जनता की लड़ाई लड़कर क्या आया हूँ तो युवा में हिस्सा तो 60 जादा चल रहा है और इसलिए तो मैं इससे वही लाया हूँ जो सम्वेदन सील है एक ही विदान सभा से खाली भीलाई जीले से वेसाली नगर विदान सभा से 20 सज्जार बेरोजगार नोजवान इस महादेव सट्टा एव के अंदर इन्वाल्मेंट है यही नहीं जो दूबई में जाकर जिसका रेकेट चल रहा है उसका संचालन करने वाले कौन लोग है उसके पिजए किनकिन की भुमिका है मैं इस पर जित प्रस्ट पे आता हूं सीधा यह सरकार के संग्यान में कब आया आपने 90 केस करीब दर्ज की है मैंने पूरी केस की स्टडी की है और मैं ऐसे ऐसे तथ्चे से आपको आउगत कराऊंगा मानी मुख्यमंत्री जी आप कलप्रा नहीं कर सकते हैं मानी उप मुख्यमंत्री मोद है कि जो सरकार को जिनको सुरक्षा के जुम्मेदारी है जो सरकार विवस्ता के ताच चलने के आवस्चक्ता है वो पास सार तक इस सरकार ने पुर्व सरकार थी गिरोबंदी के साथ योजनाबत तरीके से ने-ने हायाम खोज करके इस प्रदेश के बेरोजगा नोजवानों का ठकने काम और गलत काम में लगाने का काम किया आपने 90 केश दर्ज किये 90 केश पेसे आपने कितने लोगे खिलाब कारवाई की मैंने कारवाई जो पड़ी है आपने सटा हेट के तहत कह दिया कि उनके खिलाब जो धारा लगी थी वो थाने में बेलेबल थी इसमें बेल दे दिया जिनके बयान हुए उन बयान के अधार पर करोड़ों का ट्रांजेक्शन बेंक से हुआ क्या किन किन अधिकारी बेंके करमचारी या संकार में संग्यान में ले करके क्या काम किया यह इस पर जिक परस्ट में रहा है मानिय अधिक्श महुदे मानिय अधिक्श महुदे मानिय सदे सिकाई अपरस्ट सचकुछ बहुत लाजमी है और उनकी चिंता भी वाजिब है इस पूरे विशे पर जो उनकी विशेश चिंता है कि बहुत सारे नौजवान जो भटके हुए हैं राह से जिनको अपने जीवन को आगे बढ़ाने की दिशा में काम करना था उन्होंने जाकर के इस महादेव सट्टा एप के जरिये इसमें फस करके अपनी बरबादी का रास्ता चुन लिया मैं आपसे ये बाद बताना चाहता हूं मानिय दिक्ष महुद है कि इसमिसे पर कुल 90 एफाई आर हुए हैं सन 2022 से इस पर एफाई आर हो रहे हैं रायपूर में 36-36 प्रकरंट पंजी बद हैं दुर्ग में 23 प्रकरंट पंजी बद हैं बिलासपूर में 2 प्रकरंट पंजी बद हैं जांजगीर में 2 प्रकरंट पंजी बद हैं और सूरजपूर में भी 4 प्रकरंट पंजी बद हैं मानि साथ जो एप हैं उनके संदर में भी FIR हुए हैं उस पर काम चल रहा है दुबई के संदर में मानिय अधिक्त मानिय जानना चाहा है कि दुबई में कुछ लोग हैं और उन्होंने ही इसको पूरा संचालित कर रखा है पूरा 36 गड़ जानता है और तो पूरा भारत ही जानता है कि दुबई में हमारे ही 36 गड़ के कुछ लोग हैं उन्होंने ही इसको संचालित कर रखा है तो सरकार के तरफ से क्या कारवाही हुई है मैं आपको धान दिलाना चाहता हूँ कि लुकाउट सिर्कुलर जारी हुआ है रेट कॉर्नर नोटिस भी इनके लिए जारी हुआ है प 211 फ्रीज हुए है और उसमें 1 करोड 16,696 ये राशी भी फ्रीज हुई है इसके अलावा और विभिन इस्थानों पर जैसे दुर्क में 436 बैंक अकाउंट सूरचपुर में 38 बैंक अकाउंट जांजगीर में 5 बैंक अकाउंट इनके भी फ्रीज होने की प्रक्रिया जारी ह इस विषय पर बानिय अधिक्ष मोदे कारवाहिया भी हुई है कुछ जो सरकारी भखमे के लोग थे उन पर जो बात आई थी उनके बारे में इस पस्ट जानकारी मिली थी एनफोस्मेंट डिरेक्टरेट की जाच के बाद जब उनको जेल में भेजा गया था विभाग के ये किया गया है और विशेश रूप से जो चर्चा का विशे है जिसके संदर में मानि सदस कह रहे थे उसके संदर में भी जैसे ही ये विशे अधिकारिक तोर पर या प्रमानिक्ता के साथ फरकार के विभाग के संग्यान में आएगा मैं उनको आश्वस्त करना चाहता अब बिल्कुल उनके ये कहना चाहता हूँ कि ये पीर भी परवत्सी हो गई है और इसको निसंदेह पिघलनी चाहिए और इस हिमालय से भी वाने कोई गंगा निकलनी चाहिए सो पृतिशत जैसे ही विशाय सामने आएगा एक घंटा नहीं लगेगा विश्ट्ण देव सरकार को इस पर फैसला रिने में एक घंटे के अंदर करवा ही की जाए महादेव और गंगा का बहुत संबंध है गंगा जो निकलिये है महादेव के जवाब जब आप दे रहे हो तो उस गंगा के याद किये हो मंत्री जी कुछ प्रस्थ करना चाहे है मानी अद्यक्ष मोद है बहुत गंबीर प्रस्थ और मैं आपसे समाच चाहता हूं मानी मंत्री जी ने एक सामाने रूटिन में सरकारी प्रस्थ का सरकारी उत्तर दे दी मैं इस पेजिक पूछा कि ये महादे एप के उपर 90 केस आपने दर्ज किये उसमें बयान भी हुए है एक बयान मैं आपको पड़कर के सुना देता हूं आपके थाने का जिसके अंदर महादे एप के अंदर उस व्यक्ति ने बयान दिया उसका नाम है रवी कांथ उसने एक बयान में कहा कि फलाने फलाने में बेरुजगार था मैं घुम रहा था मेरा कहीं कुछ नी थहा मेरा एक दोस्त parade मुझे कहा कि चल भई तरह एकांट खुला देता हूं मैं उसके साथ चला गया मैंने बेंक में एकाउंट खुला लिया मेरे बेंक के एकाउंट में में मेरा कोई पैसा कभी था इनी करोडो रुपय का टांजेक्शन हो गया में बंद करने गया तो मेरे को धमकाया जब पुलिस वाले पकड़े बात चीता ही तो मैं वहाँ गया, जब मैं बेंक में गया तो फलाने फलाने का नाम लिया उसने, वो बार बार रिक्वेस्ट कर रहा है, कि मेरा एकाउन नहीं है, मेरा एकाउन में कैसे लिंदिन हो जा रही है, उसके बात में भी वो किसी के खिला लाक पांच लाक की लेंदेन होती है सामाने सब लोग जानते हैं बेंक वाला पूशता है कि आपके एक और पैसा लू के नहीं लूँ यह आपका पैसा है के नहीं है अगर वो करोडों की लेंदेन हुई और आपके संग्यान में आए और पुलिस वाले जा करके बेंक में तो पुलिस वाला कैसे उसके साथ में बेंक में गया फिर आगे प्रस्त हो रहे हैं चोटी चोटी जो प्रावधान उपलब थे सारजुनिक द्वियूत अधिनियम 1867 के उसके अंतरगत ऑनलाइन गेमिंग के लिए बेटिंग के लिए कोई प्रावधान नहीं था कालांतर में कुछ प्रावधान बनाए गए और उसमें एक साल से साथ साल तक की सजा है दसलाग तक का जुर्बाना है उन प्रावधानों के आधार पर इस पर काम किया जा रहा है मैंने बताया कि 54 चालान पुटप हो गए है किसी के बयान के आधार पर किसी को फासी नहीं चड़ाई जा सकती परंतु इस अधार पर जाच की जो प्रक्रिया है वो जरूर जारी है मैं फिर से आप से यह कहना चाहता हूं मानिय सदिस महोदे मानिय अध्यक जी मानिय सदिस को यह मैं विश्वास दिलाना चाहता हूं कि पूरी ताकत के साथ इस पूरे विसे का जाच किया जाएगा कोई दल, कोई और समाज किसी की भी परवाह किये बिना जो जो गुनहगार हैं उन सब को जेल की सलाकों के पीछे पहुचाया जाएगा निर्धारी जैसे ही होता है ये विसे प्रमानिक्ता के साथ कोई बात सामने आती है मैं फिर से कहता हूँ मानने विष्टुदेव जी की सरकार है एक घंटे के अंदर का अरवाही होगी ने ये बहुत प्रदेश का महत्वण प्रस्त में आप से बारा मिनट अके लिए चोटा प्रस्त और कर लें ये ने छोटा आपने जो उत्तर दियो सरकार सामाने प्रस्त पूछा आप क्या आपने का पहले संग्यान में नहीं आया जब संग्यान में नहीं आया तो बयान कैसे हुआ सीधा सीधा प्रस्त जब सरकार के संग्यान में नहीं है तो फिर पुलीस अधिकारी जा गए बैंकों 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 कैसे है और ये क्यों चीज दूसरा कितने करोड़ों रुपए का ट्रांजेक्शन उनके माधियम से बैंकों से हुआ जरा यहां इस परस्ट कर दें कि आगा प्रस्तों मैं पूछूंगा देखी बस धन्यवाद लिए एक जो बिसे अभी सामने है जिसकी जानकारी हाथ में है मैं आपको जरूर उपलब्द कराता हूं कि पांत सो सावत अकाउंट जो राइपूर के फ्रीज होने वाले थे इन में इन खातों के माध्यम से कहां जाती थी और उसके बाद फिर अगला ट्रांजिक्शन उसका कहां होता था ये राशी कैसे दुबई तक पहुंच जाती थी इस पूरी किजाच किजाच करवाई जा रही है मैं आपसे ये भी बताना चाहता हूं कि संग्यानकार्थ यही है जो बात बयान में आई है वो बयात कोर्ट के सामने रखी गई है अभी कोर्ट को भी फैसला करना होगा कोर्ट का कोई फैसला आ जाए उस पर बात कर लेंगे मैं आपसे और एक बात बताना चाहता हूं कि विभाग ने तो आगे बढ़ करके लोगों की फरारी होने का आविदन क बोट में दिया हुआ है मैं आपको यह भी बताना चाहता हूं कि उनके संपत्नी के चिंहंगசन की बात प्रारम हुई है उनके संपत्नी को चिंहंकित करके कुर्क करने की बात अम सामने ले करा करा है है मैं आपको यह भी बता रहरा हूं कि बड़ा च forces fantastic stickन् oni दबauge कि उस मानि अध्यक्ष मोले मानि उप ग्रहमंत्री की उप मुख्यमंत्री ग्रहमंत्री का उबाग है उनकी किसी भी बात के उपर में को पूरा 100% विश्वास है लेकिन जो नुमाइंदे लोग पेठे हैं जो पूरे काकस के इंदर इंवालमेंट है उनी के माध्यम से प्रस्तों का उत्तर क्या एक एसाई न बयान दिया एडी को चंद्र बुसंड वर्मा उसने किंकिं के नामों का उलेक किया और उन पर क्या कारवाई करेंगे इस बैसिक प्रस्त है ठीक जी मानिया दिक्ष मोदे वो बयान जिसको एंफोर्स्मेंट डिरेक्टिट ने लिया है और जो कोट में राइपुर के कोट में जमा है उस बयान का कोई अधिक्रित को इसकी कोई अधिक्रित जानकारी एंफोर्स्मेंट डिरेक्टिट के द्वारा साशन को नहीं दिया गया है ये जानकारी आने के बाद अधिक्रित जानकारी आने के बाद प्रमानिक्ता उसमें ह तो तुरंट करवा ही की जाएगी मैं बिल्कुल इस बात को कहता हूं आपसे फिर मैं आपके संग्यान में लायता हूं विवाग फिर आपको गुम्रा कर रहा है तीन जन्वरी को सासन को पत्र आच चुका तीन जन्वरी अगर तारीक नहीं है तो तारीक बता रहता हूं एड़ी के त्वारा सासन को भेजा गया जब कोई संग्यान में नहीं लिया उत्तर नहीं दिया तो तीन तारीक को फिर वापस रिमाइंड आया अगर उसको बयान पूरे सुर्कियों में समाचा पत्र से लेकर के सोशल मीडिया से लेकर के आम जन्ता के बीच में चल रहा है मैं एक छोटा था उदारान देता हूं अध्यक्रमोदे मानि उपक्यमंति जी एक छोटा था उदारान विबाग की गंबिर था कल मेरे एक परस्ता था और परस्ता लगनी पाया पी ड़ुडी के खिलाब में एक परस्ता मेरी एक सिकायत की किसी ने फर्जी सिकायत और उस समय भी मैंने जन्ता से कहा कि इसकी जाच कोई डिटायर जट से करा लो ततकाल मुख्यमंत्री ने लिखा ततकाल ने समाच के उस समय के मुख्यमंत्री F.I.R. दर्च की जाए और योडवलू को केस गया जिसके कोई तक्त है नहीं है जिसकी कोई जानकार है नहीं है एक आदमी ने अवधिन दिया और योडिवली इतना सक्री हो गया और तदकार उसकी विवेशिना के लिए डिपार्टमेंट के अंदर आ गया तो मुल्वी से यही अध्यक्ष मोदे के अगर तीन तारीक से लेके तीस तारीक तक आने के बात में भी किन अध्यकारियों को बचाने का काम हो रहा है इसके नहीं के रहा हूं पुरे समाचार पत्र से और सुर्कियों में छपा है तो क्या सरकार सेम विवेशिना के रूप में क्या संग्यार में ले करके क्या इसकी जाच नहीं कर सकती आज तक यह जोग्णू ने इसके उपर जाच क्यों नहीं की क्या सरकार इसके इसको CBI को देगी क्योंकि इसके दार्व देश तक जुड़े वे अत्यक्षमद है और यह दूद का दूद पानी का पानी होगा चाहिए यह मेरा आगर है ठीक धन्यवाद सामारे प्रश्वासन विभाग से इस विसे पर पूरी जानकारे ली गई थी अंतिम जो उनसे जानकारी प्राप्त हुई है वो पांच फरवरी की है कि इस विसे पर एंफोर्स्मेंट डार्टरेट से कोई अधिकरित जानकारी प्राप्त नहीं हुई चलिए सेंजी ठीक अन्याद्या प्रदेश का सबसे बड़ा स्केंडल केस का मामला है अन्या विशे आव रहे हैंगे अन्याद्या विशे घौत महत्वपूर्ण सब पर आप लीजिए लेकिन आप के रहे हैं आपके पास एक गरत जानकारी है मैं आप कहा हैंगे तो मैं सर्दल के पटल पर रख दूँँ चलिए रख दीजिए कि जिस तारीक को यह गया है तीन तारीक और कोट के अंदर जिस वकिल ने इस बात को आप मेसेज किया वो भी जानकारी है आप मंत्री जी को दे देंगे विवाब मैं तो यह दस्तावे जब दूँँ आपका है तो अद्यक्ष मोदे मैं लगातार दो साल से इसके खिलाब में लड़ता रहा हूँ मैं पूरे के पूरे कौन-कौन संचालन करता किस-किस की गेंग के रूप में किसने किस-किस है कितने रूपे लिए दिये कहा कहा किसके साथ विवेचिना हुई किस दिन किस थाने के अंदर एफ़ाइयर दर्ज हुई और एफ़ाइयर होने के बाद में अभी तक एक भी एफ़ाइयर तो हुई एक देश्मोदे विवेचिना भी हुई लेकिन एक भी बड़ी मसली पकल में नहीं चलिए कोई जानकारी हो तो उपलब्द करा देंगे सेंग जी आप एक सोटा प्रसंट कर लिए आप उपलब्द करा देंगे अध्यश्मदों मेरा यह निवेदा ने इसकी जाद की गोश्टना करें चलिए कुछ कुछ गोश्टना करना है तो बताइए मैं आप से यह कहना चाहता हूँ कोई मचली भी नहीं मगर मच भी हो तो भी पकड़े जाएंगे आप निश्ची जाहाँ चलिए प्रदेश को परमात करने का ठेका लेकर क्यों बेटे वहां जाकर फिया किसका जिनके खिलाओं में आरो प्रदेश में नजिल बना चाहिए उनको सजा मिलना चाहिए यही मेरा अग्रायाद धन्यवाद इसके बाद ले लूँगा आपको इसके बाद सेन के बाद आपको मानिय अद्यश महद है निश्य तूप से आदर्णी मुनत जी मानिय सद्यश जी ने अपनी चिंता वेक्त की भिलाई को खेल धानी और सिक्षा धानी के रूप में जाना जाता था अब ये महादेव एफ के रूप में जाना जा रहा है मेरा मूल प्रस्ण यही एमानिय अद्यश महद है कि युवाओं की चिंता इन्होंने की मेरे विधान सबर से 20,000 सहदी की हुआ इसमें लिप्त है लेगिन इसके साथ साज जो प्रसासनिक अदिकारी है जिनकी दुरुक जिले में पिछले 5 वर्षों में लगातार पोस्टिंग हुई है पुलिस प्रसासन के लोगों के पास खुद के पास आईटी है लोगों के पास अदिकारों के पास है राजनेतिक दल के अलग-अलग नेवताओं के पास ID है लेगिन आज तक सिर्फ 90 इवाओं को जो है अरेस्ट किया गिया वो भी मुचलके पर थाने से छोड़ दिया गिया इस पर सही रूप से किसी भी पकार के आज तक करवाई नहीं हुई और ततकालीन मुख्यमंति मानने जो भी थे उनका भी सन्वक्षन साथ था ये भी हमको देखने को मिला था तो इसलिए मानने अद्धेश महुद है मानने वैट को लेखे विशेश चूप से जाच करने के अवशकता है जीन बरातियों के विशेश पे मानने ग्री मंतियों ने कहा कि जो बराती गयते उनके लिस्टिंग होगी वो बराती के लिस्टिंग लगाता है नेशनल लिउस पे दिया जा रहा है और भिलाई में खुले आम घूम रहे है उन बरातियों पे आज तक कोई कारवाई नहीं हुई है और ऐसे अटिस्टिंग स्पी जो जिले में पोस्टिंग होकर ऐसे एसपी ऐसे आईजी जिन्होंने पाफ साल खुद आईडी लेके लगाता महादेव आईडी का एपका संचालन किया है मैं मानिय धट्ष महोदे मानिय सदस्की चिछन्ता वाजिब है कानून काराज होना चाहिए और कानून के नजर में कोई खोटा या बड़ा हरकिस नहीं होना चाहिए विश्चे गरफतारी के संदर में उनके आकड़े को मैं दुरूस्त करूँ कि ये 482 लोगों की गिरिफतारियां आज तक हुई है इस विशे पर दूसरा मसला है कि जिन अधिकारियों के संदर्ब में चर्चा है इडी के चलान के संदर्ब में ले ले या सोशल मीडिया पर या मेडिया पर फ्रचलित सारे विस्यों को लेकर के जो बात चल रही है प्रमाणिक्ता की बात है एक बार प्रमाणित होने के बाद मानने सदस्यों को इस पिसे पर कारिवाहिया होती दिखेंगी उनको चिंता करने की आवशक्ता नहीं होगी तरहम जी अध्यक्ष्मोदे ये बात सच है कि महादेव सट्टा एप सरकार के समरक्षण के बगएर 36 गड़ में फल फूल नहीं सकता था अब बाकी तो तक्निकी पक्षाब बता रहे हैं आप पूछ रहे हैं मैं तो आप से ये कही मांग करना चाहता हूं ग्रीव अंत्री जी आप स्टेट प्लेन ले लिजिए सनिमार को और चले जाएए उत्तर प्रदेश और योगी बाबा से पूछ के आजाओ ये बुर्ड लोजर जो खड़ा है ना जो जो इसमें फसे हैं दस पांच का बुर्ड लोजर में गिरवाओ और आओ तब थोड़ा ख़ौप पैदा होगा एक इतना काइदा कानूं में आप चलोगे यहां तो बड़े-बड़े वकील आ जाते हैं वो क्या-क्या मलानी है और क्या-क्या इंग्वी सिंग्वी इब्बल सिब्बल सब आ जाते हैं आप कहां पुरोगे वो एक एक करोड फीस वालों के सामने में बुल्डोजर को मारो ड्राइबर को कुछ खिलाओ पिलाओ भेद दो तोड़ ताड़ के आ जाए तब थोड़ा ख़ौप पैदा होगा ख़ौप का न उमेज पटेल जी की स्थान पे पूछ रहे हैं प्रस्ट क्रमंग दो मैं मनिया देख्ष में होते हैं किसमें पूछ रहे हैं महादेव पर महादेश अट्टा में एक मिनिट रूम पर हैं पूरे प्रदेस में लाखों कड़ोरों लोग बरबाद हुए हैं और उनको जो सह द जाए हैं और वास्त मिक में ये कारवाई नहीं होगे तो ये सट्टा चलते रहें चलते रहेंगे अज आपका भी अभी प्रस्ण हैं आगयों चोड़े लोग को पकड़ना असा होता है। मंत्री जी मैं आप से कहना चाहता हूं कि अधि उनके भविस्ट को सुरक्षित रखना चाहते हैं और ये जो महादेव सट्टा जो खिलाने वाले जो घोम रहे हैं ऐसे लोगों को पर आप कारवाई नहीं करेंगे और उनको नहीं रोकेंगे तो आने वाला भविस्वाओं का ठीक नहीं होगा इसलिए इस पर तत्काल कारवाई की खोशना करनी चाहिए शंगीटा जीरा जी माननी अध्यक्ष महुत है अध्यक्ष महुत है एक मियाट संगीटा मानी मंत्री जी का जो बयान आया मुझे अपरियाप्त लगता हूं ये विशा जितना गंभीर है को कमिट सरकार से और से आना चाहिए कि इसको हम समय बद्ध ढंग से इतने दिन में निराकरित करेंगे करके चलिए ज्वलंत विशा है मैं मानी मत्री जिसे है याग्रा करूंगा जो पांट साल जो पोस्टिंग हुई है वहां पे इतने ही अधिकायों कि जाज कि जाए चलिए अध् मानी अध्यक जी इस प्रदेश का सब्सक्राइब कर दिजिए कि पांट साल कितनी पोस्टिंग हुई है उन अधिकायों कि जाच होगी मानी अध्यक जी इस प्रदेश से जुड़ावा के छोटा मोटा फैसला नहीं है अध्यक जी अपनी सर्दाइब करें आप दोस्टा करें ना अधरी वैशानी दिजिए में पांट देला चलाने वाला युवार्ट इस दूसरे बस में अध्यक जटा से गंगा निकली है तो निकल तो निरहीं गंगा कई रुक गई या जिए कम देखम इस मंदिल से अच्छा सब्सक्राइब करवाई होना चाहिए ठीक है जवाब देने खड़े हो गए मंत्री मंत्री जी खड़े हैं भाई आदे हो एक को लेकर हमारी सब्सक्राइब को बड़ा वागा या पुर्णा पड़ेगा पांस दाजर दूस्टी जिनकी वेश्कालों की उनकी चाहिए उनकी चाहिए चले मंत्री जी कुछ बोल रहे हैं उसका दूसरे कुछ मैं आपसे यह कह रहा हूं कि जाच केंद्र की एजंसी कर रही है एंफोर्समेंट डिरेक्टेट कर रही है और उनका जाच अंतिम इस्थिती में है वो चालान पुटब कर चुके हैं अपर आप कूर्णा को देखने है अगर नहीं है तो विबाद किलियर कर ले दारा 164 के तहट जो बयान दिया गया है चंत्र भूसरंड ने और एक सुप्रीम कोर्ट का फेसला जैय लेलिता जी के उसमें आया है कि इसके अंदर वह पार्टी नहीं बन सकते और उनको 15 दिन में इस पर फेसला करना पड़ेगा सुप्रीम कोर्ट का एक फेसला हो चुका है जब इतना सब कुछ साख्षोने के बात में भी आप किनको पचाना चाहते हैं किसी के नहीं है यह किसी के नहीं है ध्यान रखना यह सिर्फ कुछ सी के सलाम करने वाले है जिन जिन को आप बचाना चाहरे हो वो किसी के नहीं है वो ही अपने उपर डंडा चलाया है वो ही आतुगेस पेके है वो ही फड़ी केस बनाया है और वो ही आपको लिख करके दे रहे है कुछ नही चाहिए और आपने काई यह दर्द मेरा नहीं यह दर्द आपका भी है इस पर कोई नी कोई फेसला होना चाहिए यह उमीर आप जाहिए मोड़ जी यह ना ताब इत इन जर्वे कर ही चिंता जान करा ओद आप रहा है ने इस पर मंत्री जी कुछ कह रहा है और अगे बढ़ गया आगे अदेग जी एक निवह देग जी कुछ कह रहा है मंत्री मोद है मानने आधाने द्रस्त्रिव अधा सामेगा वहार तनकीजिया कार समय लेट लेटा जीक टुपर मानने वाह जार की लिजया कार में Akay तो बैठी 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 पेलिए दो आखरी लाइं मोड़ लिजिए सबके संग्यान में इस बात को लाना चाहता हूं कि एडी के प्रिस्ट नोट जो एंफोस्मेंट डिरेक्टेट के विबसाइट पर रिलीज होता है उसमें बहुत सारे नाम और उनके लिए अधिकरित जानकारी हमको एडी उपलब्द करा दे ये इसके लिए हमने प्रक्रिया भी प्रारम कर दी आप थोड़ी प्रतिक्षा कर लें वो होगा जो आपके मन में है यह गोश्टा करता हूं महिने बर में दो महिने बर बस राजेटी होगे चलिए संगीता जी आदर्णियद धक्षमोदय जी मुख्यमंत्री आवास योजना के तहत हिद्ग्राहियों को प्रधान मंत्री आवास योजना ग्रामीन में नहीं जोड़ा गया तो मैं यह मेरा पहला कोश्चन है धक्षमोदय जी मंद्री जी से कि ऐसे परिवार जिनका नाम 2011 की सुची में छुट गया था जिनको मकान दिलाने के लिए पुरवर्ती सरकार ने मुख्यमंत्री आवास योजना के लिए सर्वे कराया था तो आदर्णी अध्यक्षमोदय जी उत्तर में आया है कि अवास योजना को मुख्यमंत्री आवास योजना को प्रधान मंत्री आवास योजना में नहीं जोड़ा जाएगा मेंन के तऺत आवाज प्रदाइक किये जाने का निर्ने लिया गया है तो मैं अध्यक्ष महोदय जी मंतरी महोदय जी से पूछना चाहती हूं कि अगर निर्ने लिया गया है तो ये निर्ने कब तक प्रभावशाली होगा और कब से लागु होगा कुछ माखगंड होगा या बदला हुआ वो भी आप बताएंगे मानिय अधेक्ष महोदे ये बड़ा ही मार्मिक प्रस्ट है और मानिय सदसिके इस चंता का मैं हरदय से स्वागत करता हूं अभिनंदन करता हूं ऐसा ही मार्विक प्रस्ट एक बार पूरवर्ती सरकार के माने मंत्री टीए सेंदियो जी के हरदय में भी उठा था जब आठ लाक आवास के लिए उन्हें बार बार प्रयास किये परन्तु आवास नहीं मिल पाया था और नहीं मिल पाने के कारण उन्हें उस पत्ष से त्याग भी दिक पत्ष से को छोड़ भी दिया था विभाग उन्हें छोड़ दिया था आज फिर से ये विशे है प्रधान मंत्री आवास के संदर में विश्टुदेव जी की पालनहारी सरकार है और उस सरकार का बिलकुल इसपश्ट निर्णय है 18 लाख आवास गरीबों को दिये गए हैं मैं आपको इस विशे पर भी बताता हूं इस विशे पर भी कह रहा हूं मा मानिय अद्रग जी ये जो सर्वे कराया गया था 2011 की सूची और 2016 की सूची इन दो सूचियों के आधार पर प्रधान मंत्री आवास दिया जाता है एक अलग से सर्वे राजी की सरकार ने कराया उनकी अपने अलग पैमाने थे उनका अपना अलग डाटाबेस था अब ये कैस इसे हो सकता है कि वो सर्वे में वो जो राज सरकार का सर्वे है उसके माध्यम से प्रधान मंत्री आवास देदिया जाए अधरनी अध्यक्ष मौदै जी 2011 का सर्वे चल रहा है और उसके बाद सर्वे हुआ ही नहीं है केंद्र सरकार ने सर्वे कराया ही नहीं है 12-13 साल हो ग उसमें लोग अपना घर बनाना शुरू कर चुके हैं, तो उन गरीब परिवारों का क्या होगा, जो शुरूरात कर चुके हैं, आपनी इसमें कहा कि उसको नहीं दि जोड़ा जाएगा, तो अगर नहीं जोड़ेंगे तो इतने लाखो करोड़ो परिवार उनका क्या होगा, व कि आपके जो 36 सरकार के द्वारा पिछला कराया गया सर्वे है उसके आधार पर जो आवास दिया जाना है वो लगबग 47,000 आवास है जी 47,000 आवास मैं आप से बताना चाहता हूं इसमें कि मारणिया मुख्यमंत्री जी ने पूर में ही घोशना कर दी है कि जिनको पहला किस्त म पूरे किस्त उनको दिये जाएंगे उसमें कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा ये निर्णय विष्टुदेव सर्जकार का पहले ही हो चुका है आप से बताना चाहता हूं वो 2016 का सर्वे कहलाता है जिसके अंतरकश परदान मंत्री आवास प्लस मिलता है मैं आप से बताना चाहता हूं मानिय अदिक्ष महुदे कि पूरे देश में सर्वे कहीं पर नहीं हुआ है दो सर्वे हैं पहले पता कर लिजे मैं आपसे बोल रहा हूं तो कुछ गलत नहीं कह रहा हूं 2016 में ये सर्वे आया है जिसके आधार पर अधार पूरे देश में सिर्फ पश्चिम मंगाल और 36 गड़ में नहीं दिया जा सका अन्य था पूरे देश में भी आवास प्रस दिया गया है और इसके कारण विश्टु देव जी की सरकार निया निर्नाय किया है कि 2011 की सर्वे सूची के आधार पर जितने लोग बचे है उनको दूसरा आवास के जितने लोग बचे हैं उनको इसके साथ हिसाथ जो मुख्यमंतर आवास के नाम से आपने दिया था सहिताली जार लोगों को उनको और जिनको एक किस्ट दे करके आपने रोक दिया था उनको इन सारे लोगों को आवास दिया जाएगा इनके पूरी किस्ट दे जाएगी और इसमें जोड़ा जाएगा जो आपने घोशना किया है अभी नया क्य अध्यक्ष मोदे जी हम अगर गाउं में जाते हैं पिछले बार जब आप यहां बैठे थे उस से में आप कितना अवास के लिए चिला है जब आपको मौका दिया है जन्ता ने आपको मौका दिये तो आप उनके साथ जन्ता के साथ धोखादरी मत किजिए आप उनको आवास दिल लियाए जिनको जरुरत है जो अभी आप एक छर्ट के नीचे त्री चर्ट परिवार रहते हैं इतना बचा दीजिए ठारला को आवास कब तक दे रहे हैं चलिए कोशना किजिए जो मुख्यमंत्री आवास यूदना है उसको प्रधान मंत्री से जोड़ने का आप आप सुनिए जरा मेरी बात भई इस विजह पर ऐसा है ये जो ये जो सर्वे हुआ है उस सर्वे में जिन लोगों को पहली बार जिनको शून्य कमरे का मकान इस तरह का आटा आया है उनको पहला किस दिया जा चुका है मैं फिर से कहता हूं उदार है मारणी मुख्यमंत्री महोदय और उन्हें इस बात का निरणय कर दिया है कि इनको पूरे किस दिये जाएंगे चलिए बहुत अच्छा मोले जी उन्नुलाल मोले जी देक्ष मोदय जो फुलान 2011 के सर्वेलिष 2016 के माननी मंत्री जी ने कहा और आवास प्लस बोला वो टोटल कितने होते हैं माननी मंत्री जी से मैं जानना चाहता हूं आपके माध्यम से उसके पास जो गरीब है सही में उनके पास बेगार है ऐसे लोगों के लिए क्या आप आवास देने की योजना बना है के बना चुके हैं यह वताने कर दो है आवास प्रधान मंत्री आवास दिया जाना यह राजी की सरकार के द्वारा प्रवर्तित वो योजना के अंतरगति आवास दिया जाना यह सूची के आधार पर ही होता है जो सूचिया भी उपलब्द है 2011 की सूची है 2016 की सूची है और राज सरकार के एक सर्वे हुआ था उसके अधार की सूची है इन तीनों की सूची के अधार पर आवाज दिया जा रहा है टोटल टोटल 18 लाग से अधिक है प्रमोजी माननीय अध्धक्ष महद है मैं माननीय मंतरी जिसे सम्मन्द में थोड़ी सी जानना चाहूंगा अभी उन्हों ने जवाब दिया जो मंतरी आवास की जो योजना है उसको भी चालू रखा जाएगा उसमें भी राजी दी जाएगी पहले जो हमारा जो प्रधान मंतरी आवास योजना पे जो कारे होता था जिनको पांच वर्सों में सामने वालों ने रोका कोई आवास बनने नहीं दिया लेकिन अब आवास चालू हो गए है तो क्या इसमें केंद्र का पैसा आता है और राज्यांस पैसा मिलाता है अब ये प्रतमान मुखमन्तरी आवास योझना जिसके लिए पानियाग ने कहा कि 47,000 परिवार को देंगे तो क्या इसमें केंदरांस मिलेगा या केवल राजी नहीं अपना हिश्टा देगा इसके लिए इसमें ने निरने किया है कि दो करोड नए आवास और पूरे देश में बनाय जाएंगे उसके लिए इस बात की कोशिश की जाएगी कि इस विशेवर भी इसको प्रधान मंत्री आवास में जोड़ बने और इसमें राज्या के नार भी मिला है मानिय अद्यक्स महोदे मैं आखे मार्जम से मानिय मुख्यमंत्री महोदे से अगरा चाहता हूँ कि सहरी विकास जो पट्टा है हमारे एक समस्य आ रही है जैसे पट्टा पिता के नाम पे है और उनका निधन हो गया पट्टा वाले ट्रांसफर हो गया वो ट्रांसफर के लोगों को प्रधान मंत्री आवास या मुख्यंत्री आवास की कोई प्रकार की फुद्धा नहीं मिल रही है मानी मंत्री जी से मैं जनना चाहता हूँ कि जीन का निधन हो गया जो पट्टा ट्रांसफर हो गया वो जिनके नए जो नाम आया है उनका नाम क्या हम जोड सकते हैं क्या आपसे मैं निधन करना चाहता हूँ मैं अनुभव की आधार पर इसमी से मानी अधिक्ष मोदे दोसरा एक और निधन है अधिक्ष मोदे पहले प्रेशन का जवाब आज है जी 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 अवाज तो प्रधान मंत्री तो उसमें विस्तहरिम भी आए गए चले शेतरी जी पूछिए मन्या जेक्ष मोदे मंत्री मोदे ऐसे उपमो के मंत्री मोदे ऐसे मुर विशेस निवेदन है कि जब ये सर्वे वाला लिस्ट जे है ये लिस्ट में ग्राउन लेबल में जाये ले जो पात्र हिद ग्राही है वो मन्ला आवास के स्विधा नहीं मिले है और जेन मन्ला मिले है एक एक गाउने दो दो तिन तीन बार मिल चुके है तो एकरबर का जो क्राइटेरियर तय है 2011 के सर्वे और 2002 के सर्वे वो में कुछ परिवर्तन किया जा सकते महदय से मैं जानना चाहा था 2011 की सर्वे सूची और 2016 की सर्वे सूची के बाद एक और सर्वे सूची बनी मानिय अधिक्ष महदय और उस सर्वे सूची में राजे सरकार ने सारी बातनों का परिक्षन किया है और उसके बाद भी अगर ह्रिदय में ये प्रस्ट शेश है तो इसकी चिंता भी मानने में पर वाकाई में हिद्राही लाकर चुमिधा नहीं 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 है मैं माननी मंत्री जी से एक निवेधन करूंगा कि पूरे 36 गड़ में मैं भी पूरों में सरपंच रहा हूं 2011 के सरवेश सुची, 2002 के सरवेश सुची के अधार पे आवाज योजना में सामिल हूआ है लेकिन उस समय भी बहुत ऐसे परिवार है जो आज भी वो आवाज सुची से वन्चीत है माननी मंत्री जी से निवेधन करूँगा कि जो वास्टिता में जो पात्रता परिवार है उसको पुना आवास सुची में सामिल करने के निवेधन करने हैं मूल कोशन है देख्ष महदे तो मंत्री जी से यह पूछा चाहूंगे एक बार फिर बताएं तो प्रफधान नहीं है अभी जी मानिया देख्ष महदे बानी सदिस ने पहले जो प्रस्ण किया था 2002 की कोई सर्वे सुची नहीं है जिसके आधार पर आवास दिया जाए आवास सिर्फ 2011 और 2016 की सर्वे सुची के आधार पर दिया जाता है और एक अवास प्लेस है उसको पिश्वी सरकार भूल गई थी अच्छंट इसमे, उसको उसके आधार पर भी 8 लाख लोगों को आवास मिलना था, आवास का काम पूरा हो जाता, तो आवास प्लेस सुरू होता, परन्तु पूरे देश में, फिर से बताना में चाहता हूमार्नीा अधि पर आवाज दिया जाना है यह इस पस्ट ही नहीं हो पाया है चलिए अभी विभाग की चर्चा में आप अपनी बात रखेंगे बहुत आउसार मिलेगा चलिए माने मंत्री जी मैं आप से जानना चाहता हूँ आपका विभाग बड़ा सक्षम विभाग है माने मंत्री जी आपका विभाग भारी सक्षम में एक महने में आपने पूरे प्रदेश का सर्वे करवा दिया 2023 में तो यह मैं आप से यह जानना चाहता हूँ यह सर्वे करवाने की एक महने में चानक सर्वे करवाने की जरुवत क्यों पढ़ी और सर्वे के रिपोर्ट के कि मानिय अधिक्ष महुदे क्रिकेट के मैदान में सचिन तिंदुल कर आ जाए या सदन में मानिय अज़र चंद्राकर्ची आ जाए एक जैसी पूर्जा और एक जैसा उत्साह लोगों में होता है मानिय ये फास्ट बॉलर है बेटी मानिय महुदे के मानिय सदिसिक के इस पिसे पर कि 2023 के सर्वे सूची एक ही साल में सरकार ने कैसे सर्वे कर लिया एक महिने में सरकार ने कैसे बढ़ता है आपने ही जो परतिमान इस्थापित किये हैं उसको पार करना है जाहता हूँ कि ये जो सर्वे हुआ है इस सर्वे के आधार पर इसका फिर से भोतिक परिक्षन नहीं हुआ है परन्तु इसमें जो शून्य कमरों के मकान है कच्चे कमरों वाले उन आवास के इंद्रित हो गए मैंने ये पूछा है कि एक महने के सर्वे में आपको सर्वे की जो जो रिपोर्ट मिली है उसके आधार उस सर्वे रिपोर्ट को क्या आपने स्विकार कर लिया और उस आधार पर आपने क्या नीती कारिकरम बनाएं आपने लिखा है उसमें और क्या इसी विशे पर मैं आप से कह रहा था कि सर्वे हुआ है डाटा सामने आया है और उसका अंतिम भौतिक सत्यापन ये होने के बाद उसकी स्विकारिता की बात आती है भौतिक सत्यापन उसमें से एक पॉर्शन का किया गया बाकी डाटा का भौतिक सत्यापन नहीं किया गया और वो 47,90 ऐसे लोग थे जिनको चिन्हांकित करके जिनका सर्वे में आया था कि इनके पास एक भी कच्चा मकान रहने के लिए नहीं है उस पॉर्शन का सत्यापन करके उसको स्विकार करके और उस पर योजना बना करके काम किया गया है ये पूरी योजना के पूरा सर्वे होने के बाद मानी राजेश मुड़जी सम्मानी अद्ध्यक्ष मोदे सबसे पहले तो आपके प्रती और विदान सभागे प्रती आबार व्यक्त करता हूँ एक महत्पुन विशे के उपर जो एक आज मेरा प्रस्न लगा है विशे पूरे प्रदेश से जुड़ा हुआ है हजारों नोजवान इसके चपेट में हैं और महादेव के नाम पर पूरे प्रदेश की अंदर एक गोरत धंदा चला और जिसके अंदर पूरे देश और प्रदेशिनी अंतर राष्टी इस्तर तक के लोग उसमें इन्वाल्मेंट है और जिसके अंदर एक बहुत बड़ी एजन्सी जाज कर रही है इडी और जिसके अंदर कई लोग इन्वाल्मेंट है उनके बयान भी हो चुके हमारे उर्जावान मुख्यमंत्री है वह भी युवा मोर्चे से आया है मैं भी युवा मोर्चे से आया हूँ वह भी जनता की लड़ाई लड़कर क्या आया है मैं भी जनता की लड़ाई लड़कर क्या आया हूँ तो यूवा में हिस्सा तो 60 जादा चल रहा है और इसलिए तो मैं वही लाया हैं तो सम्वेदन सील है एक ही विदान सभा से खाली भीलाई जीले से वेशाली नगर विदान सभा से 20 सज्जार बेरुदगार नोजवान इस महादेव 68 के अंदर इन्वाल्मेंट है यही नहीं जो दुबई में जाकर जिसका रेकेट चल रहा है उसका संचारन करने वाले कौन लोग है उसके पिज़े किनकिन की भुमिका है मैं इस पर जिक प्रस्तों पे आता हूं सीधा यह सरकार के संग्यान में कब आया आपने 90 केस करीब दर्ज की है मैंने पूरी केस की स्टड़ी की है और मैं ऐसे ऐसे तथ्थ्य से आपको अउगत कराऊंगा मानी मुक्यमंत्री जी आप कलप्रा नहीं कर सकते हैं मानी उप मुक्यमंत्री मोद है कि जो सरकार को जिनको सुरुख्शा की जुम्मेदारी है जो सरकार व्यवस्ता के तहट चलने के आवस्चक्ता है वो पास सार तक इस सरकार ने जो पुर्वसरकार थी गिरोबंदी के साथ योजनाबत तरीके से नहीं नहीं हायाम खोच करके इस प्रदेश के बेरोजगा नोजवानों को ठकने का काम और गलत काम में लगाने का काम किया आपने 90 केस दर्ज किए 90 केस पेसे आपने कितने लोगे खिलाब कारवाई की मैंने कारवाई जो पड़ी है आपने 60 हेक्ट के तहत कह दिया कि उनके खिलाब जो धारा लगी थी वो थाने में बेलेबलती इसमें बेल दे दिया जिनके बयान हुए उन बयान के अधार पर करोड़ों का ट्रांजेक्शन बेंग से हुआ क्या किन किन अधिकारी बेंग के करमचारी या संकार में संग्यान में ले करके क्या काम किया यह इक उस्पेजिक प्रस तो में रहा है मानिय अधिक्श महुदे मानिय दिक्श महुदे मानिय सदसिकाई अप्रस्ट सच्पुच बहुत लाजमी है और उनकी चिंता भी वाजिब है इस पूरे विशे पर जो उनकी विशेश चिंता है कि बहुत सारे नौजवान जो भटके हुए हैं राह से जिनको अपने जीवन को आगे बढ़ाने की दिशा में काम करना था उन्होंने जाकर के इस महादेव सट्टा आप के जरिये इसमें फस करके अपनी बर्बादी का रास्ता चुन लिया मैं आप से ये बाद बताना चाहता हूं आनिय दिक्श महुदे कि इस पिसे पर कुल 90 एफाई आर हुए हैं सन 2022 से इस पर एफाई आर हो रहे हैं प्रायपुर में 36-36 प्रकरंट पंजीबद हैं दुर्ग में 23 प्रकरंट पंजीबद हैं बिलासपुर में 2 प्रकरंट पंजीबद हैं जांजगीर में 2 प्रकरंट पंजीबद हैं और सूरजपुर में भी 4 प्रकरंट पंजीबद हैं मानी मौदे इस पिसे पर महादयव एप के संब्ध में ही विशेश रूप से 67 प्रकरण पंजीबध हैं जिसमें 54 पर चालान पूट अप हो गया है साथ ही साथ अन्य जो एप हैं उनके संदर में भी FIR हुए हैं और उस पर काम चल रहा है दुबई के संदर में मानिय अधिक्त मानिय जानना चाहा है कि दुबई में कुछ लोग हैं और उन्होंने ही इसको पूरा संचालित कर रखा है पूरा 36 गड़ जानता है और तो पूरा भारत ही जानता है इस पिसाय को कि दुबई में हमारे ही 36 गड़ के कुछ लोग हैं उन्होंने ही इसको संचालित कर रखा है तो सरकार के तरफ से क्या कारवाही हुई है मैं आपको धान दिलाना चाहता हूँ कि लुकाउट सिर्कुलर जारी हुआ है रेट कॉर्णर नोटिस भी इनके लिए जारी हुआ है प्रत्यरपन की कारवी चल रही है बैंक अकाउंट भी 507 हमारे हाँ आपको मैं बताना चाहूँगा कि राइपूर में बैंक अकाउंट फ्रीज होनी की प्रक्रिया में है उसमें से 121 फ्रीज हुए है और उसमें एक करोड़ 16,671,696 ये राशी भी फ्रीज हुई है इसके अलावा और विभिन इस्थानों पर जैसे दुर्ग में 436 बैंक अकाउंट सूरचपुर में 38 बैंक अकाउंट जांजगीर में 5 बैंक अकाउंट इनके भी फ्रीज होनी की प्रक्रिया जारी है इस विसे पर बानिय अधिक्ष मोदे कारवाहिया भी हुई है कुछ जो सरकारी भखमे के लोग थे उन पर जो बात आई थी उनके बारे में इस पस्ट जानकारी मिली थी एनफोर्स्मेंट डिरेक्टरेट की जांच के बाद जब उनको जेल में भेजा गया था विभाग के संदर में जब ये विसे आया था तो उनको सस्पेंट किया गया है बरखास्त किया गया है तो अब भी जेल में है ये किया गया है और विशेश रूप से जो चर्चा का वि जिसके संदर में मानिस दिस कह रहे थे उसके संदर में भी जैसे ही ये विसे अधिकारिक तोर पर या प्रमानिक्ता के साथ फरकार के विभाग के संग्यान में आएगा मैं उनको आश्वस्त करना चाहता हूँ वह भी युवा मोर्चा से हैं मैं भी युवा मोर्चा से हूँ जो आग उनके दिल में है वो आग मेरे दिल में है और मैं बिलकुल उनके ये कहना चाहता हूँ कि ये पीर भी परवत्सी हो गई है और इसको निसंदेह पिघलनी चाहिए और इस हिमालय से भी माने कोई गंगा निकलनी चाहिए सो प्रतिशत जैसे ही विशाय सामने आएगा एक घंटा नहीं लगेगा विश्चुदेव सरकार को इस पर फैसला रिने में एक घंटे के अंदर करवा ही की जाएगा महादेव और गंगा का बहुत संबंध है गंगा जो निकलिये है महादेव के जवाब जब आप दे रहे हो तो उस गंगा के याद कियो हो मंत्री जी कुछ प्रस्थिश्च करना चाहिए मानी अद्यक्ष मोद है बहुत गंबीर प्रस्थ और मैं आपसे समाच चाहता हूँ मानी मंत्री जी ने एक सामाने रूटिन में सरकारी प्रस्थिश्च का सरकारी उत्तर दे दी मैं स्पेजिक पूछा कि ये महादे एप के उपर 90 केस आपने दर्ज किये उसमें बयान भी हुए है एक बयान मैं आपको पढ़कर के सुना देता हूँ आपके थाने का जिसके अंदर महादे एप के अंदर उस व्यक्ति ने बयान दिया उसका नाम रवी कांथ उसने एक बयान में कहा कि फलाने फलाने में बेरुजगार था मैं घूम रहा था मेरा कहीं कुछ नी था मेरा एक दोस्त ने मुझे कहा कि चल भई तेरे एकाउंट खुला देता मैं उसके साथ चला गया मैंने बेंक में एकाउंट खुला लिया मेरे बेंक के एकाउंट में मेरा कोई पैसा कभी था ही नहीं करोड़ो रुपए का ट्रांजेक्शन हो गया मैं बंद करने गया तो मेरे को धमकाया जब पुलिस वाले पकड़े बात चीता ही तो मैं वहा गय गया जब में बेंक में गया तो फलाने फलाने का नाम लिया उसने वो वारदा रिक्वेस्ट कर रहा है कि मेरा एकाउन नहीं है मेरे एकाउन में कैसे लिंदिन हो जा रही है उसके बात में भी वो किसी के खिलाब कोई कारवाई नहीं हुई यह एक नहीं है ऐसे हजारों प्रक पूस्ता है कि आपके एक और पैसा लू के नहीं लूं यह आपका पैसा है के नहीं है अगर वो करोडों की लेंदेन हुई और आपके संग्यान में आए और पुलिस वाले जा करके बेंक में पूस्ते हैं तो फिस संग्यान में आने का विसे कहां वस्ता है मानि अद्यच मोदे जब सासन के संग्यान में आ गया पुलिस उभाग के संग्यान में आ गया आपने फाइयार दर्स कर दी और बेंक में जा कर किया आप पूश्टाज कर रहे है वो बेंक वाला भंकारा उसको में पुलिस वालों के सामने अब प्रस्ट में आ जाईए अब मुल्प प्रस्ट में आई यही तो मेरा कुछ नहीं आप कह रहें कि अगर संग्यान में नहीं है तो पुलिस वाला कैसे उसके साथ में बेंक में गए या फिर आगे प्रस्ट हो रहें छोटी छोटी जो प्रावधान उपलब थे सारजोनिक द्वियूत अधिनियम 1867 के उसके अंतरगत आउनलाइन गेमिंग के लिए बेटिंग के लिए कोई प्रावधान नहीं था कालांतर में कुछ प्रावधान बनाए गए और उसमें एक साल से साथ साल तक की सजा है दसलाग तक का जुर्बाना है उन प्रावधानों के आधार पर इस पर काम किया जा रहा है मैंने बताया कि 54 चालान पुटप हो गए है किसी के बयान के आधार पर किसी को फासी नहीं चढ़ाई जा सकती परन्तु इस आधार पर जाच की जो प्रक्रिया है वो जरूर जारी है मैं फिर से आप से ये कहना चाहता हूँ मानिस अधिस महुदे मानिस अधिस को ये मैं विश्वास दिलाना चाहता हूँ कि पूरी ताकत के साथ पूरी ताकत के साथ इस पूरे विश्य का जाच किया जाएगा कोई दल, कोई और समाज किसी की भी परवाह किये बिना जो जो गुनहगार हैं उन सब को जेल की सलाकों के पीछे पहुंचाया जाएगा निर्धारी जैसे ही होता है ये विसे प्रमानिक्ता के साथ कोई बात सामने आती है मैं फिर से कहता हूँ मानने विश्टुदेव जी की सरकार है एक घंटे के अंदर का अरवाही होगी यह बहुतू Machtupun प्रस्त में आपसे बारा मिनट अके लिए प्रश्त प्रदेश की जनता की ने चोटा प्रश्त आ और कर ले यह आपने जो उत्तर दियो सरकार सामाने प्रस्त पूछ आप कि आपने कि पहले संग्यान में नहीं आया जब संग्यान में नहीं आ तो बयान कैसे हुआ सीधा सिदा प्रस्ट जब सरकार के संग्यान में नहीं है तो फिर पुलीस अधिकारी जा गए बेंकों बयान कैसे है और ये क्यों चीज दूसरा कितने करोड़े रुपए का ट्रांजेक्शन उनके माध्यम से बेंकों से हुआ जराया इस परश कर देंगी आगा प्रस्टों में पूछू माध्य जी बस धन्यवाद लिए एक जो विसे अभी सामने है जिसकी जानकारी हाथ में है मैं आपको जरूर उपलब्द कराता हूँ कि पात्सो सावत अकाउंट जो राइपूर के फ्रीज वने वाले थे इन में से दो सो इकीस करोड रुपए का ट्रांजेक्शन यहां तक हम पहुंचे हैं पता लगा है थर्ड पार्टी को भी इसमें इंगेज करने ही कोशिश कर रहे है कि हम एक-एक अकाउंट को खंगाल कर यह जान पाए कि यह राशी इन खातों के माद्ध हम से कहां जाती थी और उसके बाद फिर अगला ट्रांजेक्शन उसका कहां होता था यह राशी कैसे दुबई तक पहुच जाती थी इस पूरी की जाच की जाच करवाई जा रही है मैं आप से ये भी बताना चाहता हूं कि संग्यानकार्थ यही है जो बात बयान में आई है वो बयात कोर्ट के सामने रखी गई है अभी कोर्ट को भी फैसला करना होगा कोर्ट का चिनहंकन की बात प्रारम हुई है उनके संपत्ति को चिनहंकित करके कुर्क करने की बात हम सामने ले करा रहे हैं मैं आपको ये भी बता रहा हूं कि बड़ा चर्चित था पूरे 36 गड़ में कि नागपूर से एक चार्टेट प्लें दुबई तक गया है उन सारे बारातियों क सूची भी ले रही है हमारा विभाग और सरकार के माध्यम से मैं आपको बताना चाहता हूं यह साथी सूची हाथ पे आने के बात सब पर जाच होगा सब पर जाच कराई जाएगी कुछ नहीं छोड़ा जाएगा मानिये अध्यक्ष मोदे मानिये ग्रहमंत्री की मुक्यमंत इन्वाल्मेंट है उनिके माध्यम से प्रस्तों का उत्तर है क्या एक एसाई ने बयान दिया एडी को चंद्रबुसन वर्मा उसने किंकिं के नामों का उल्लेक किया और उन पर क्या कारवाई करेंगे इस बैसिक प्रस्त है ठीक मानिया दिक्ष मोदे वो बयान जिसको enforcement डिरेक्टिट ने लिया है और जो कोट में राइपुर के कोट में जमा है उस बैयान का कोई अधिक्रित कोई अधिक्रित जानकारी enforcement directed के द्वारा साशन को नहीं दिया गया है ये जानकारी आने के बाद अधिकर जानकारी आने के बाद प्रमानिकता उसमें है तो तुरंत करवा ही की जाएगी मैं बिल्कुल इस बात को कहता हूँ आप से फिर मैं आपके संग्यान पे लायता हूँ विवाद पिराको गुम्रा कर रहा है तीन जनवरी को साशन को पत्र आच चूका कि दिज़ तारीक को फिर रिमाइंडर आच चूका तीन जनवरी अगर तारीक नहीं है तो तारीक पता रहता हूँ एडी के द्वारा साशन को भेजा गया जब कोई संग्यान में नहीं लिया उत्तर नहीं दिया तो तीस तारिक को फिर वापस रुमाइंड आया अगर उसको बयान पुरे सुर्कियों में समाचा पत्र से लेकर के सोशल मीडिया से लेकर के आम जंता के बीच में चल रहा है मैं एक चोटा था उधारान देता हूं अध्यक्रमोदै बहार निव्यूं के मनतनी जी एक चोटा था हुदारान विबाण की गंबिर था कर मेरा एक परस्त था और परस्त था है लग नी पाया पीड़ाबी के खिलाप में परस्त मेरी एक सिकायग की किसी ने फ़ड़जी सिकाया तो अगा और उससमय मैंने जंता से कहा कि इसकी जाच कोई डिटायर जोड़ से करा लो ततकाल मुख्ययमंतरी ने लिखा ततकाल ने निसमाज कि उससमय के मुख्यमंत्री F.I.R. दर्च की जाए और E.O.W. को केस गया जिसके कोई तक थे नहीं है जिसकी कोई जानकारी नहीं है एक आदमी ने अवे दिन दिया और E.O.W. इतना सक्री हो गया और ततकार उसकी विवेशिना के लिए डिपार्टमेंट के अंदर आ गया तो मुल्वी से यही अद्धिक्ष मोदे के अगर तीन तारीक से लेके तीस तारीक तक आने के बात में भी किन अदिकारियों को बचाने का काम हो रहा है इसके पीशे पर बड़े लोग है इसकी जो उस समय के तार्थ है उसके अंदर नाम है किसी को 30 लाख रुपया महिना किसी को 50 लाख रुपया महिना किसी को 1 करोर रुपया महिना यह मैं नहीं के रहा हूँ पुरे समाचार पत्र से और सुर्कियों में छपा है तो क्या सरकार सेम विवेचला के रुप में क्या संग्यान में ले करके क्या इसकी जाच नहीं कर सकती आज तक यह उप्रून ने इसके उपर जाच क्यों नहीं की क्या एस सरकार इसके इसको CBI को देगी क्योंकि इसके दाव देश तक जुड़ेवे अत्यच्मोद है और यह दूद का दूद पानी का पानी होगा चाहिए यह मेरा आगरा है ठीक धन्यवाद समारे प्रश्वसन विभाग से इस विसे पर पूरी जानकारी ली गई थी अन्तिम जो उनसे जानकारी प्राप्त हुई है वो पाँच फरवरी की है कि इस विसे पर एन्फोर्स्मेंट डिरेक्रेट से कोई अधिकरित जानकारी प्राप्त नहीं हुई चलिए सेंज जी ठीक जन्यवाद जोड़ जो प्रातना है प्रदेश का सबसे बड़ा स्केंडल केस का मामला है अन्यविशे आव रहे हैंगे लेकिन आप के रहे हैंगे आपके पास एक गरत जानकारी है मैं आप कहा हैंगे तो मैं सर्दल के पटल पर रख दूँ हूँ चलिए रख दीजे कि जिस तारीक को ये गया है तीन तारीक को कोड के अंदर जिस वक्रिक ने इस बात को आप मेसेज किया वो भी जानकारी है आप मंत्री जी को दे देंगे मैं तो ये दस्तावे जब दूँ आप का है तो अद्यक्ष मोदे मैं लगातार दो साल से इसके खिलाब में लड़ता रहा हूँ ठीक मैं पूरे के पूरे कौन कौन संचालन करता किस किस की गेंग के रूप में किस ने किस किस है कितने रूप में लिए दिये कहा कहा किस के साथ विवेचना हुई किस दिन किस थाने के अंदर एफाई आर दर्ज हुई और एफाई आर होने के बाद में अभी तक एग भी एफायार तो हुई एक देश्मोद है विवेचना भी हुई लेकिन एक भी बड़ी मचली पकल में नहीं कोई जानकारी हो तो उपलब्द करा देंगे सेंग जी आप एक छोटा प्रसन कर लिए आप उपलब्द करा देश्मोद हो मेरा ये प्लिवेदा ने इसकी जाज की गोश करें चलिए कुछ कुछ घोशना करना है तो बताइए मैं आपसे ये कहना चाहता हूं कोई मचली भी नहीं मगर मच भी हो हां तो भी पकड़े जाएंगे आपने बाद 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 बढ़ी है चलिए अब तक की जो इस्तिती है वो यही है आपके पास कोई अत्रिक जानकारी है और आप से ये कहना चाहता हूं कि एंफोर्स्मेंट डिरेक्टरिट के जाच में वो अंतिम इस्तिती में है और इस इस्तिती में फिर एक नहीं एजन्स तो दाद कराना ना वहीं तो आरों पर जास करेगा कॉन सही अब है पोत्वाल को डर किसका जिनके खिलाब में हारो पुर्यों प्रदेश को परमात करने का ठेका लेकर के बेठें वहाँ जाकर प्यास किम बेठें ठीक राजेदी बहुत बढ़िया अग्रेशा जाच होना चाहिए आप जो भी जाच करें विदायक दल से करें जिस से भी करें इस प्रदेश में नजिल परना चाहिए कि गिरोव बनकर के जनता को लूटने का जो काम करते हैं उनको सजा मिलना चाहिए यही मेरा अग्रायच देखिए धन्यवाद इसके बाद ले लूँगा आपको इसके बाद सेंड के बाद आपको मानिय अद्यश महोद है निश्ची तूप से आधर्णी मुनत जी मानिय सदस्य जी ने अपनी चिंता व्यक्त की बिलाई को खेल धानी और शिक्षा धानी के रूप में जाना जाता था अब यह महादेव इसके रूप में जाना जा रहा है मेरा मूल प्रस्न यही एमानिय अध्यश महोद है कि युवाओ की चिंता इनोंने की मेरे विधान सबर से 20,000 से अधिक युवर इसमें लिप्त हैं लेगिन इसके साथ साथ जो प्रसासनिक अधिकारी है जिनकी दुरुग जिले में पिछल नब्बे इवाओं को जो है अरेस्ट किया गिया ओभी मुचलके पर ठाने से छोड़ दिया गया इस पर सही रूप से किसी भी पकार क्यास्ता करवाई नहीं हुई और ततकाली मुख्यमंति मानने जो भी थे उनका भी सन्रक्षन साथ था ये भी हमको देखने को मिला था तो बराती की लिस्टिंग लगाता है नेशनल लिउस पे दिया जा रहा है और भिलाई में खुले आम घूम रहे हैं उन बरातियों पर आज तक कोई कारवाई नहीं हुई है और ऐसे अटिसनल स्पी जो जिले में पोस्टिंग होकर ऐसे स्पी ऐसे आईजी जिन्नोंने पार साल खुद आईडी लेकर लगाता महादेव आईडी कायब का संचालन किया है मैं मानिय अद्रिश महोदे आपके महाद्यन से जानना चाहता हूं मानिय मंत्री जी से कि इस पर क्या कारवाई होगी चोड़े तक छोटे लोगों पर कारवाई की गई है दन्यवाद एक इसके संदर में उनके आकड़े को मैं दुरुस्त करूं कि यह 482 लोगों की गिरिफ्तारिया आज तक हुई है इस पिसे पर दूसरा मसला है कि जिन अधिकारियों के संदर्ब में चर्चा है एडी के चलान के संदर्ब में ले ले या सोशल मीडिया पर या मीडिया पर प्रचलित स सारे विसियों को ले करके जो बात चल रही है प्रमाणिक्ता की बात है एक बार प्रमाणित होने के बाद मानने सदस्यों को इस पिसे पर कारवाहिया होती दिखेंगी उनको चिंता करने की आवशक्ता नहीं होगी प्रम जी अद्यक्ष्मोदे ये बात सच है कि महादेव सट्टा एप सरकार के समरक्षण के बगएर 36 गड़ में फल फूल नहीं सकता था बाकी तो तकनिकी पक्षाब बता रहे हैं आप पूछ रहे हैं मैं तो आप से ये कही मांग करना चाहता हूं ग्रीब अंतरी जी आप स्टेट प्लेन ले ले लिजिए सनिवार को चले जाएए उत्तर प्रदेश और योगी बाबा से पूछ के आ जाओ ये बुर्ड लोजर जो खड़ा है ना जो जो इसमें फंसे हैं दस पांच का बुर्ड लोजर में गिरवाओ और वाओ तब थोड़ा खौप पैदा होगा ये कितना कायदा कानून में आप चलोगे यहां तो बड़े-बड़े वकील आ जाते हैं वो क्या-क्या मलानी है और क्या-क्या इंग्वी सिंग्वी इंबल सिंबल सब आ जाते हैं आप कहां पुरोगे वो एक एक करोड फीस वालों के सामने में बुल्डोजर को मारो ड्राइबर को कुछ खिलाओ पिलाओ भेग दो तोड़ ताड़के आ जाए तब थोड़ा खौफ पैदा होगा खौफ का नाम पुलि तो उमेश्पटेल जी के स्थान पे पूछ रहे हैं प्रति क्रमंग 2 मैं मानिया देक्स पूछ रहे हैं किसमें पूछ रहे हैं महादेव कर ने महादे। यहां घुम रहे हैं लेकिन जो विवेचना जो वाई जिनके उपर कारवाई होनी चाहिए कारवाई हुए नहीं और वास्तविक में यह कारवाई नहीं होगे तो यह सट्टा चलते रहेंगे चलते रहेंगे आज आपका भी प्रस्ण है बाकी लोग चोड़े लोग को पकार औ संखिब करिए उसमें जाज चाहिए और कोई नहीं आया है उसमें एक लोगों को भवी से चोपट करने का काम किया गया है इसलिए मानी मंत्रेजी मैं आप से कहना चाहता हूँ कि अधि उनके भविस्ट को सुरक्षित रखना चाहते हैं और ये जो महादेव सट्टा जो खिलाने वाले जो घूम रहे हैं ऐसे लोगों को पर आप कारवाई नहीं करेंगे और उनको नहीं रोकेंगे तो आने वाला भविस्वाओं का ठीक नहीं होगा इसलिए इसमें तत कमिट्मेंट सरकार से और से आना चाहिए कि इसको हम समय बद्ध ढ़ंग से इतने दिन में निराकरित करेंगे करके चलिए ज्वलंत विसा है मैं माने वंद्रीजी से याग्रा करूंगा कि जो पांट साल जो पोस्टिंग हुई है वहाँ पे इसमें अधिकायों कि जाज कि जाज कि जाए चलिए पांट साल दूख जिले में इसमें 26 मिनिट हो गए चलिए अगला पस्टराने जी आप 26 मिनिट हो गए बिल्कुल सहमेत हूं आप से लिए निर्ने निर्ने तो कुछ नहीं वह उत्तर वही है मानि अध्यक जी इस प्रदेश का सब्सक्राइब कर दिज हम लोग लगाता है यह विसे विसे इतना ही है कि उसमें जो भी समय बत ही घोस्ता करें क्या उनके खिलाब में कारवाइक की जाएगी मानि अध्यक जी इस प्रदेश से जुड़ावा के छोटा मोटा फैसला नहीं है अध्यक जी अपनी सब्सक्राइब गोस्ता करें ना माध्यों की जटा से गंगा निकली है तो निकल तो निरही गंगा कही रुख गई है अध्यक है जवाब देने खड़े हो गया मंत्री मंत्री जी खड़े हैं भाई कि निटाये हैं माध्यों अपको लेकर हमारी सब्सक्राइब को बढ़ा लागा या पुनाना पड़ेगा पास्ताश को पूर्सिक्ति जिनकी वेशिकालों की उनकी चाहिए मैं आपसे ही कह रहा हूँ कि जाच केंद्र की एजनसी कर रही है एंफोर्स्मेंट डिरेक्टेट कर रही है और उनका जाच अंतिम इस्तिती में है वो चालान पुटब कर चुके हैं अरे आप प्रतीक्षा कर लें एक बार उस चालान को देख लें जो आप चाहते हैं वो च अपने आप में कोड में दिया हूँ बयान माना जाता है अगर नहीं है तो विबाद किलियर कर लें धारा 164 के तहट जो बयान दिया गया है चंत्र भूसरंड ने और एक सुप्रीम कोड का फेशला जैय लेलिता जी कि उसमें आया है कि इसके अंदर वह पार्टी नहीं बन सकते और उनको 15 दिन में इस पर फेशला करना पड़ेगा सुप्रीम कोड का फेशला हो चुका है जब इतना सब कुछ साक्षोने के बाद में भी आप किनको पचाना चाहते हैं किसी के नहीं है यह किसी के नहीं है ध्यान रखना यह सिर्फ कुज़ी के सलाम करने वाले है जिन जिनको आप पचाना चाहा है हो वो किसी के नहीं है, वो ही अपने उपर डंडा चलाया है, वो यह आतुगेस पे के है वो ही फटर्जी केस बनाया है, वो ही आपको लिखतर के दे रहना है, कुछ नहीं होना है महादेव की जटा से गंगा निकलने चाहिए, और आपने कहाई, यह दर्द मेरा नहीं है दर्जा आपका भी है इस पर कोई नी कोई फेशला होना चाहिए यह उम्मीद आप जाहिए मोड़त जी जेन अताब दी तिन जर्वे कर ही चिंता जान करां चलिए ने इस पर मंत्री जी कुछ कह रहा है सुनिता जी मानि अगे बढ़ गए कुछ कह रहा है अगे बढ़ गए कुछ कह रहा है इस बात को लाना चाहता हूँ के एडी के प्रिस्ट नोट जो एंफोस्मेंट डिरेक्टेट के विबसाइट पर रिलीज होता है उसमें बहुत सारे नाम है और उनके लिए अधिकरित जानकारी हमको एडी उपलब्द करा दे ये इसके लिए हमने प्रक्रिया भी प्रार्म कर दी आप थोड़ी मुख्यमंत्री आवास योजना के तहत हिद्गराहियों को रधान मंत्री आवास योजना ग्रामीन में नहीं जोड़ा गया तो मैं यह मेरा पहला कोश्चन है अध्यक्षमंत्री मंत्री जी से कि ऐसे परिवार जिनका नाम 2011 की सूची में छुट गया था जिनको मकान दिलान के लिए पुरवर्ती सरकार ने मुख्यमंत्री आवास योजना के लिए सर्वे कराया था तो आधरणी अध्यक्षमंत्री जी उत्तर में आया है कि आवास योजना को मुख्यमंत्री आवास योजना को प्रधान मंत्री आवास योजना में नहीं जोड़ा जाएगा तो मैं ये पुछना चातरी हूं मंत्री जी से कि प्रधान मंत्री अवास योजना में नहीं जोड़ेंगे तो उन परिवारों का क्या होगा जो परिवारों को एक किष्ण मिला है और एक दुसरा प्रशन एक और है अध्यक्ष मौदाजी वर्तमा उत्तर आया है वर्तमान में अवास प्रधान मंत्री अवास योजना ग्रामिन के तहट अवास प्रधाय किये जाने का निर्ने लिया गया है तो मैं अध्यक्ष मौदाजी मंत्री मौदाजी से पूछना चाहती हूं कि अगर निर्ने लिया गया है तो ये निर्ने कब तक प्रभावशाली होगा और कब से लाग का मैं हिर्दय से स्वागत करता हूं अभिनंदन करता हूं ऐसा ही मारविक प्रस्ट एक बार पुरवर्ती सरकार के माने मंत्री टीए सेंधियो जी के हिर्दय में भी उठा था जब आठ लाक आवास के लिए उन्हें बार-बार प्रयास किये परन्तु आवास नहीं मिल पाया था और नहीं मिल पाने के कारण उन्हें उस पत्र से त्याग भी दिख पत्र से को छोड़ भी दिया था विभाग उन्हें चोड़ दिया था आज फिर से ये विसे हैं प्रधान मंत्री आवास के संदर में विष्टुदेव जी की पालनहारी सरकार है और उस सरकार का यह जो सर्वे कराया गया था 2011 की सूची और 2016 की सूची इन दो सूचीयों के आधार पर प्रधान मंत्री आवास दिया जाता है एक अलग से सर्वे राजी की सरकार ने कराया उनकी अपने अलग पैमाने थे उनका अपना अलग डाटाबेस था अब यह कैसे हो सकता है कि वो सर्वे में जो राजी सरकार का सर्वे है उसके माध्यम से प्रधान मंत्री आवास दे जाए इसमें वो लोग है जो मुख्यमंत्री आवास योजना के तहर पहला राशी जो मिला है उसमें लोग अपना घर बनाना शुरू कर चुके हैं तो उन परिवारों उन गरीब परिवारों का क्या होगा जो शुरूआत कर चुके हैं आपनी इसमें कहा कि उसको नहीं दिजोड़ा जाएगा तो अगर नह लाखो करोड़ों परिवार उनका क्या होगा वो गरीब लोग हैं जिनको छाया नहीं है धेक्ष मोदेजी बारीश में लोग तीन चार परिवार एक साथ रहते हैं जो लोग आवास को उपते थे आवावास की चिंता कर रहे हैं लाखो करोड़ों परिवार की बात नहीं है भाई ये आपके जो 36 सरकार के द्वारा पिशल्या कराया गया सर्वे है उसके आधार पर जो आवास दिया जाना है वो लगबग 47,000 आवास है जी 47,000 आवास मैं आपसे बताना चाहता हूं इसमें कि मारणिया मुख्यमंत्री जी ने पूर में ही घोशना कर दी है कि जिनको पहला किस्ट मुख्यमंत्री आवास के संदर्व में दिया गया है उनके आवास के पूरे किस्ट उनको दिये जाएंगे उसमें कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा ये निर्णय विश्टुदेव सर्जकार का पहले ही हो चुका है आपके बताना चाहता हूं मैं आपसे कहना चाहता हूं कि आवास के संदर्व में सर्वे 2011 में जो सी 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 डाटा हुआ का सर्वे हुआ था वो सर्वे उसके बाद एक और सर्वे हुआ है वो 2016 का सर्वे कहलाता है जिसके अंतरकरण परधानमंत्री आवास प्लस मिलता है मैं आपसे बताना चाहता हूँ मानिय अधिक्ष मौदे कि पूरे देश में आदरनी अधिक्ष मौदे जी सर्वे कहीं पे नहीं हुआ है दो दो सर्वे हैं भाई पहले पता कर लीजे मैं आपसे बोल रहा हूं तो कुछ गलत नी कह रहा हूं 2016 में ये सर्वे आया है जिसके आधार पर 2011 में सर्वे हुआ है इसके बाद कोई सर्वे नहीं हुआ है पूरे देश में सिर्फ पश्चिम मंगाल और 36 गड़ में नहीं दिया जा सका अन्यता पूरे देश में भी आवास प्लस दिया गया है और इसके कारण विश्टुदेव जी की सरकार ने यह निर्णय किया है कि 2011 की सर्वे सूची के आधार पर जितने लोग बचे हैं उनको उनको और जिनको एक किस दे कर के आपने रोग दिया था उनको इन सारे लोगों को आवास दिया जाएगा इनके पूरी किस दे जाएगी जो आपने गोशना किया है अभी नया क्या उसको पुराने में जोड़ा जाएगा हाँ हाँ बिल्कुल आपसे कह रहा हूँ आपसे नया जुड़ेगा कि नया आप देंगे अठारा लाग की उसी में जोड़ेंगे आप अध्यक्ष मोदे जी हम अगर गाउं में जाते हैं पिछले बार जब आप यहां बैठे थे उससे में आप कितना अवास के लिए चिल लाए जब आपको मौका दिया है जनता ने आपको मौका दिये तो आप उनके साथ जनता के साथ धोखादरी मत किजी आप उनको आवास दिल लियाए जिनको जरुरत है जो अभी आप एक छट की नीचे तिन चार परिवार रहते हैं इतना बचा दीजिए ठारला का आवास कब तक दे रहे हैं चलिए जो यह जो सर्वे हुआ है उस सर्वे में जिन लोगों को पहली बार जिनको शून्य कमरे का मकान इस तरह का सर्वे में डाटा आया है उनको पहला किस दिया जा चुका है मैं फिर से कहता हूँ उदार है मारणी मुख्यमंत्री महोदय और उनने इस बात का निरणय कर दिया है कि इनको पूरे किस दिये जाएंगे। प्रधान मंत्री आवास दिया जाना या राजिकी सरकार के द्वारा प्रवर्तित वो योजना के अंतरगत आवास दिया जाना ये सूची के आधार पर ही होता है जो सूचियां भी उपलब्द है 2011 की सूची है 2016 की सूची है और राज सरकार के एक सर्वे हुआ था उसके अधार की सूची है इन तीनों की सूची के अधार पर आवाज दिया जा रहा है अठारा लाग से अधिक है प्रमोजी मान्य अध्धक्ष महद है मैं मान्य मंत्री जिसे सम्मन्द में थोड़ी सी जानना चाहूंगा अभी उन्हों ने जवाब दिया जो मंत्री आवास की जो योजना है उसको भी चालू रखा जाएगा उसमें भी राजी दी जाएगी पहले जो हमारा जो प्रधान मंत्री आवास योजना पर जो कारे होता था जिनको पाँच वर्सों में सामने वालों ने रोका कोई आवास बनने नहीं दिया लेकिन अब आवास चालू हो गए है तो ये प्रधान मंत्री आवास में केंदर का पैसा आता है और राजियांस पैसा मिलाता है अब ये प्रधान मंत्री आवास योजना जिसके लिए बानियाग ने कहा कि 47,000 परिवार को देंगे तो किया इसमें केंदरांस मिलेगा या कैवल राजजी ने अपना हिस्ता देगा जैसे केंदरे ने निरने किया है कि दो करोड नए आवास और पूरे देश में बनाय जाएंगे उसके लिए इस बात की कोशिश की जाएगी कि इस विसेवर भी इसको प्रधान मंत्री आवास में जोड़ दो जोड़ें और इसमें राज्या के नार भी मिलाइट मिलाइट मैं आपके मार्जम से मानि मुख्यमंत्री महद्य से अगरच आता हूँ कि सहरी विकास जो पट्टा है हमारे एक समस्य आ रही है जैसे पट्टा पिता के नाम पे है और उनका निधन हो गया पट्टा बाले ट्रांसवर हो गया वो ट्रांसवर के लोगों को प्रधान मंत्री आवास या मुख्यमंत्री आवास की कोई प्रकार की फुद्धा नहीं मिल रहे हैं मानि मंत्रजी से मैं जेनब्र चाहता हूँ कि जीन कग निधन और जो पट्टा ट्रांस्वर्ग dynamics हो गया वो जिनके नए जो नाम आया है वनकर नाम क्या हम जोड सकते हैं क्या आप से मैं जय्वर्दन करना चाहता हूं मैं अनुभाव के अधार पर इसमें मानिय अधिक्ष मोदें, दूसरा एक और निवेदान है अधिक्ष मोदें पहले प्रेशन का जवावाज है जी जी वही दो बोल रहे हैं अवाज तो प्रधान मंतरी तो उसमें विस्तहरीम भी आएगा कि जब ये सर्वे वाला लिष्ट जे है ये लिष्ट में ग्राउंड लेबल में जाये ले जो पात्र हिद ग्राही है ओमनला आवास के सिविधा नहीं मिले है और जेन मनला मिले है एक गाउने दो दो तीन तीन बार मिल चुके है थे तो एकरबर का जो क्राइटेरियर दा है दोओजार ग्यारा के सर्वे हो 22002 के सर्वे ओं में कुछ परिवर्तन किया जा सकते गॉत में जहांना माने ल॔र 2011 की सरवे सूची और 2016 की सरवे सूची के बाद एक और सरवे सूची बनी मानिया देक्ष मोन्य और उस मत्री जिसे एक निवेधन करूंगा कि पूरे चर्थी गड़ में मैं भी पुरो में सरपंच रहां 2011 की सरवे सुची 2002 की सरवे सुची के अधार पे आवास योजना में सामिल हुआ है लेकिन उस समय भी बहुत ऐसे परिवार है जो आज भी वह आवास सुची से वंचीत है माननी मंत्री जी से निवेदन करूँगा कि जो वास्टिता में जो पात्रता परिवार है उसको पुना आवास सुची में सामिल करने के निवेदन करने जाज़ा इससे में आवास से समद्धिती एक जानकरी और एक प्रेशन भी है अभी जो गाओं में या जो तुलाब की किनारे जो निवासरत है उनको चुकि पट्टा उनका नहीं बन पाता है तो हर तरीके से आवास से वह बंची थे तो कि आने वाले समय में कुछ योजनाय बनेगी कि जो तुलाब के किनारे जे काफी सालों से जो बसाहट है उनके आवास के विशे में आगे क्या संभावना ये बहुत मूल कोशन है अदेख्श मोदे तो मंत्री जी से यह पूछन चाहूंगे एक बार फिर बताएं तो क्या कहें कलाब के उपर जो आवास बने हुए हैं क्या उनको भी पट्टे आवास दिया जा सकता है उनकी कई पिढ़िया नहीं कर चुकी चालिस पचास सालों से वही पर हो निवास अकली की पट्टे का और आवास का उनका प्रवधान नहीं है अभी जी मानिय अदेख्श मोदे मानी सदिस ने पहले जो प्रस्ण किया था 2002 की कोई सर्वे सूची नहीं है जिसके आधार पर आवास दिया जाए आवास सिर्फ 2011 और 2016 की सर्वे सूची के आधार पर दिया जाता है और एक आवास प्लस है उसको पूरा हो जाता तो आवास प्लस शुरू होता परंतु पूरे देश में फिर से बताना में चाहता हूं प्लस प्लस प्रारम ही नहीं हो पाया तो 2016 के कोई सर्वे सुची है 2016 की सर्वे सुची के आधार पर आवास दिया जाना है यह इस पस्ट ही नहीं हो पाया है अभी विवाद की चर्चा में आप अपनी बात रखेंगे बहुत आउसार मिलेगा चलिए माननी मंत्री जी मैं आपसे जानना चाहता हूं कि आपका विभाग बड़ा सक्षम विभाग है माननी मंत्री जी आपका विभाग भारी सक्षम है एक महने में आपने पूरे प्रदेश का सर्वे करवा दिया दोजार तेईस में तो ये मैं आप से ये जानना चाहता हूं ये सर्वे करवाने की एक मेहने में अत्यानक सर्वे करवाने की जरुवत क्यों पड़ी और सर्वे के रिपोर्ट के अधार पर जो अनुस अंसाय मिली उसमें आपने क्या-क्या निती कारिकरम स्विकार किये और सर ग्रिकेट के मैदान में सचिन तिंदुल कर आ जाए या सदन में मानी अज़ा चंद्राकर्टी आ जाए एक जैसी पूर्जा और एक जैसा उत्साह लोगों में होता है माने महुदे के माने असाति के सपी से पर ermुप की 2023 के सरवे सुची एक ही साल में सरकार ने कैसे सरवे कर लिया यह विभाग मूलता आ पूरवर्टी मंतरी आप ही रहे हैं आप ही के आधार शिला पर ये विबाग आगे बढ़ता है आपने ही जो प्रतिमान इस्थापित किये हैं उसको पार करना हो के लिए जरूर कहना चाहता हूँ कि ये जो सर्वे हुआ है इस सर्वे के आधार पर इसका फिर से भोतिक परिक्षन नहीं हुआ है परन्तु इसमें जो शून्य कमरों के मकान हैं कच्चे कमरों वाले उन आवास के लिए भोतिक सत्यापन भी किया गया है और उनको स्वीकृत भी किया गया है मैं आपको जरूर मिली है उसके आधार उस सरवे रिपोर्ट को कि क्या आपने स्विकार कर लिया और उस आधार परापने क्या नीती कारिक्रम बनाएं आपने लिखा है हुसमें और क्या बजट उसके लिए निर्धारित किया यदि मैं पूछोंगा कि सिर्फ आवास का तब आवास का विशाय आएगा अभी तो मैंने पूरे सर्वे के बारे में पूछा आपसे आवास तक अभी पहुंचा नहीं हूँ मैं मानिया देक्ष महदय इसी विशे पर मैं आपसे कह रहा था कि सर्वे हुआ है डाटा सामने आया है और उसका अंतिम भौतिक सत्यापन ये होने के बाद उसकी स्विकारिता की बात आती है भौतिक सत्यापन उसमें से एक कोर्शन का किया गया बाकी डाटा का भौतिक सत्यापन नहीं किया गया और वो 47,90 ऐसे लोग थे जिनको चिन्हांकित करके जिनका सर्वे में आया था कि इनके पास एक भी कच्चा मकान रहने के लिए नहीं है उस पॉर्शन का सत्यापन करके उसको स्विकार करके और उस पर योजना बना करके काम किया गया यह पूरी योजना के पूरा सर्वे होने के बाद मानी राजेश मुड़त जीव सम्मानी अध्यक्ष मोदे सबसे पहले तो आपके प्रती और विदान सभागे प्रती आबार व्यक्त करता हूँ एक महत्वण विसे के उपर जो एक आज मेरा प्रस्ण लगा है विसे पुरे प्रदेश से जुड़ा हुआ है हजारों नोजवान इसके चपेट में हैं और महादेव के नाम पर पुरे प्रदेश के अंदर एक गोरत धंदा चला वो जिसके अंदर पुरेदेश और प्रदेशिनी अंतरराश्टी इस तर तक के लोग उसमें involvement हैं वो जी इसके अंदर एक बहुत बड़ी agency जाच कर रही है ED वो जिसके अंदर कई लोग involvement है उनके बयान भी हो चुकें हमारे उर्जावान उख्यमंत्री है वह भी युवा मोर्चे से आया है मैं भी युवा मोर्चे से आया हूँ वह भी जनता की लड़ाई लड़कर क्या आया है मैं भी जनता की लड़ाई लड़कर आया हूँ तो युवा में हिस्सा तो 60 जादा चल रहा है और इसलिए तो मैं इससे वही लाया हूं को सम्वेदन सील है एक ही विदान सभा से खाली भीलाई जीले से वेशाली नगर विदान सभा से 20 सज्जार बेरोजगार नोजवान इस महादेव सट्टा एक के अंदर इंवालमेंट है यही नहीं जो दूबई में जाकर जिसका रेक चल रहा है उसका संचालन करने वाले कौन लोग है उसके पिजे किन किन की भुमिका है मैं इस पर जिक प्रस्तों पर आता हूं सीधा यह सरकार के संग्यान में कब आया आपने 90 केस करीब दर्ज की है मैंने पूरी केस की स्टड़ी की है और मैं ऐसे ऐसे तथ्थे से आपको आउगत किराऊंगा मानी मुख्यमंत्री जी आप कलप्रा नहीं कर सकते हैं मानी उप मुख्यमंत्री मोद है कि जो सरकार को जिनको सुरक्षा की जुम्मेदारी है जो सरकार विवस्ता के तहट चलने के आवस्चकता है वह 5 सार तक इस सरकार ने पुर्व सरकार थी गिरो बंदी के साथ योजनाबत तरीके से ने ने हायाम खोच करके इस प्रदेश के बेरोजगा नोजवानों को ठकने का काम और गलत काम में लगाने का काम किया आपने 90 केस दर्ज किये 90 केस में से आपने कितने लोगे खिलाब कारवाई की मैंने कारवाई जो पड़ी है आपने 60 हेक्ट के तहत कह दिया कि उनके खिलाब जो धारा लगी थी वो ठाने में बेलेबल थी इसमें बेल दे दिया जिनके बयान हुए उन बयान के आधार पर करोड़ों का ट्रांजेक्शन बेंग से हुआ क्या इनकी नदिकारीव बेंके करमचारी यह संकार में सिंग्याद में ले करके क्या काम किया यह उस परस दो मेरा है मानिय अद्धिक्श महुदे माने देक्ष महुदे माने सदसिकाई अप्रश्ट सच्पुछ बहुत लाजमी है और उनकी चिंता भी वाजिब है इस पूरे विशेपर जो उनकी विशेश चिंता है कि बहुत सारे नौजवान जो भटके हुए हैं राह से जिनको अपने जीवन को आगे बढ़ाने की दिशा में काम करना था उन्होंने जाकर के इस महादेव सट्टा एप के जरिये इसमें फस करके अपनी बरबादी का रास्ता चुन लिया मैं आपसे ये बाद बताना चाहता हूं आनिया दिक्ष महुदे कि इस मिसे पर कुल 90 FIR हुए हैं सन 2022 से इस पर FIR हो रहे हैं रायपूर में 36-36 प्रकरंट पंजीबद हैं दुर्ग में 23 प्रकरंट पंजीबद हैं बिलासपूर में 2 प्रकरंट पंजीबद हैं जांजगीर में 2 प्रकरंट पंजीबद हैं और सूरजपुर में भी चार पक्रण पंजी बद्ध है मानी मौदे इस पिसे पर महादयव एप के संब्ध में ही विशेज रूप से 67 प्रकण पंजी बद्ध हैं जिसमें 54 पर चालान पूट अप हो गया है साथ ही साथ अन्य जो एप हैं उनके संदर में भी FIR हुए हैं और दुबई के संदर में मानिय अधिक्त मानिय जानना चाहा है कि दुबई में कुछ लोग हैं और उन्होंने ही इसको पूरा संचालित कर रखा है पूरा 36 गड़ जानता है और तो पूरा भारत ही जानता है इस पिसे को कि दुबई में हमारे ही 36 गड़ के कुछ लोग हैं उन् कि लुकाउट सिर्कुलर जारी हुआ है रेट कॉर्णर नोटिस भी इनके लिए जारी हुआ है प्रत्यरपन की काई भी चल रही है बैंक अकाउंट भी 507 हमारे हाँ आपको मैं बताना चाहूंगा कि रायपूर में बैंक अकाउंट फ्रीज होनी की प्रक्रिया में है उसमें स 16,71,696 ये राशी भी फ्रीज हुई है इसके अलावा और विभिन इस्थानों पर जैसे दुर्क में 436 बैंक अकाउंट सूरचपुर में 38 बैंक अकाउंट जांजगीर में 5 बैंक अकाउंट इनके भी फ्रीज होनी की प्रक्रिया जारी है इस विसे पर बानिय अधिक्ष मो परस्ट जानकारी मिली थी एनफोस्मेंट डिरेक्टरेट की जाच के बाद जब उनको जेल में भेजा गया था विभाग के संदर में विभाग के ध्यान में जब ये विसे आया था तो उनको सस्पेंट किया गया है बरखास्त किया गया है तो अब भी जेल में है ये किया ग प्रमानिक्ता के साथ फरकार के विभाग के संग्यान में आएगा मैं उनको आश्वस्त करना चाहता हूँ वह भी युवामोर्चा से हैं मैं भी युवामोर्चा से हूँ जो आग उनके दिल में है वो आग मेरे दिल में है और मैं बिल्कुल उनके ये कहना चाहता हूँ कि ये पीर भी परवत्सी हो गई है और इसको निसंदेह पिघलनी चाहिए और इस हिमालाई से भी माने कोई गंगा निकलनी चाहिए सो प्रतिशत जैसे ही विशाय सामने आएगा एक घंटा नहीं लगेगा विश्ण देव सरकार को इस पर फैसला रिने में एक घंटे के अंदर करवा ही की जाए महादेव और गंगा का बहुत संबंध है गंगा जो निकलिये है महादेव के जवाब जब आप दे रहे हो तो उस गंगा के याद किये हो मंत्री जी कुछ प्रस्थिश्ट करना चाहिए माननी अद्यक्ष मोद है बहुत गंबीर प्रस्थन है और मैं आपसे समाच चाहता हूँ माननी मंत्री जी ने एक सामाने रूटिन में सरकारी प्रस्थन का सरकारी उत्तर दे दी मैं स्पेजिक पूछा कि ये महादे एप के उपर 90 केस आपने दर्ज किये उसमें बयान भी हुए है एक बयान में आपको पढ़कर के सुना देता हूँ आपके ठाने का जिसके अंदर महादे एप के अंदर उस व्यक्ति ने बयान दिया उसका नाम रवी कांथ उसने एक बयान में कहा कि फलाने फलाने में बेरुजगार था मैं घूम रहा था मेरा कहीं कुछ नी था मेरा एक दोस्त ने मुझे कहा कि चल भई तेरे एकाउंट खुला देता मैं उसके साथ चला गिया मैंने बेंग में एकाउंट खुला लिया मेरे बेंग के एकाउंट में में बेंख कोई पैसा कभी था यूँ करोड़ो रुपय का ट्रांजेक्शन हो गया मैं बंद करने गिया तो मेरे को धंकाया जब पुलिस वाले पकड़े बात चिता हुई तो इसे एक नहीं है कि ऐसे जारों प्रक्रण हैं किया किसी बेक में अगर एक लाद दो लाद पांच लाद की लेंद एक सामान सामान सब लूग जानते हैं बेंक वाला पुर्शता है कि आपके एक औरंडू परेशा लूप के नहीं लूँग। यह आपका पैसा है के नहीं है अगर वो करोडों की लेंदेन हुई और आपके संग्यान में आए और पुलिस वाले जा करके बेंक में पूछते हैं तो फिर संग्यान में आने का विसे कहां वस्ता है मानी अद्देच मोदे जब सासन के संग्यान में आ गया पुलिस उभाग के संगान में आ गिया आपने फाई आर दर्ष कर दी और बैंक में जाकर कि आप पूस्ताज कर रहे हैं वो बैंक वाला भंकारा उसको मैं पुलिस वालों के सामने अब प्रस्ट में आ जाईए अब मुल प्रस्ट पर आईगे हो अद्यश्मोदे यही तो मेरा कुछ नहीं आप कि कि अगर संग्यान में नहीं है तो पुलिस वाला कैसे उसके साथ में बेंक में गए या फिर आगे प्रस्तों रहे चोटी चोटी जो प्रावधान उपलब थे सारजोनिक द्वियूत अधिनियम 1866 के उसके अंतरगत ऑनलाइन गेमिंग के लिए बेटिंग के लिए कोई प्रावधान बनाए गए और उसमें एक साल से साथ साल तक की सजा है 10 लाग तक का जुर्बाना है उन प्रावधानों के आधार पर इस पर काम किया जा रहा है मैंने बताया कि 54 चालान पुटप हो गए है किसी के बयान के आधार पर किसी को फासी नहीं चढ़ाई जा सकती प पूरी ताकत के साथ इस पूरे विसे का जाज किया जाएगा कोई दल, कोई और समाज किसी की भी परवाह किये बिना जो जो गुनहगार हैं उन सब को जेल की सलाकों के पीछे पहुचाया जाएगा निर्धारी जैसे ही होता है ये विसे प्रमानिक्ता के साथ कोई बात सामने आती है मैं फिर से कहता हूँ मानने विष्टुदेव जी की सरकार है एक घंटे के अंदर का अरवाही होगा करता हूँ करता हूँ इस प्रदेश की जनता की ने छोड़ा प्रस्ट आपने वह संग्यान में नहीं आया जब संग्यान मेंने आगन परस्ट जब सरकार के संग्यान में नहीं है तो फिर पुलीस अधिकारी जा गए बेंको बयान कैसे है और ये क्यों चीज दूसरा कितने करोड़ों रुपए का ट्रांजेक्शन उनके माधियम से बेंकों से हुआ जरा यह इस परश कर दें कि आगा प्रस्तों मैं पूछू मात देख जी बस घन्यवाद लिए एक जो बिसे अभी सामने है जिसकी जानकारी हाथ में है मैं आपको जरूर उपलब्द कराता हूँ कि पात सो सावत अकाउंट जो राइपूर के फ्रीज होने वाले थे इन में से दो सो एकीस करोड रुपए का ट्रांजेक्शन यहां तक हम पहुंचे हैं पता लगा है थर्ड पार्टी को भी इसमें इंगेज करने ही कोशिश कर रहे हैं कि हम एक एक अकाउंट को खंगाल कर यह जान पाए कि यह राशी इन खातों के माध्यम से कहां जाती थी और उसके बाद फिर अगला ट्रांजेक्शन उसका कहां होता था यह राशी कैसे दुबई तक पहुंच जाती थी इस पूरी की जाच की जाच करवाई जा रही है मैं आप से यह भी बताना चाहता हूं कि स आविधन कोट में दिया हुआ है मैं आपको यह भी बताना चाहता हूं कि उनके संपत्ति के चिनहंकन की बात प्रारम हुई है उनके संपत्ति को चिनहंकित करके कुर्क करने की बात हम सामने ले करा रहे हैं मैं आपको यह भी बताना रहा हूं कि बड़ा चर्चित था पूर ही छोड़ा जाएगा पानि अध्यक्ष मोदे मानि अध्यक्ष मोदे मानि उप ग्रहमंत्री की उप मुख्यमंत्री ग्रहमंत्री का विभाग है उनकी किसी भी बात के उपर मेरे को पूरा 100% विश्वास है लेकिन जो नुमाइंदे लोग बेठे हैं जो पूरे काकस के इंदर इन्वाल्मेंट है उनी के माध्यम से प्रस्तों का उत्तर है क्या एक एसाई ने बयान दिया एडी को चंद्र बुसन वर्मा उसने किंकिं के नामों का उलेक किया और उन पर क्या कारवाई करेंगे इस बैसिक प्रस्त ठीक जी मानिया दिक्ष मोदे वो बयान जिसको एंफोर्स्मेंट डिरेक्टिट ने लिया है और जो कोर्ट में राइपुर के कोर्ट में जमा है उस बयान का कोई अधिकरत को इसकी कोई अधिकरत जानकारी एंफोर्स्मेंट डिरेक्टिट के द्वारा साशन को नहीं दिया गया है ये जानकारी आने के बाद अधिकर जानकारी आने के बाद प्रमानिक्ता उसमें है तो तुरंत करवा ही की जाएगी मैं बिल्कुल इस बात को कहता हूँ फिर मैं आपके संग्यान में विवात पिर आपको घुमरा कर रहा हैं तीन जन्वरी को सासन को पत्र आच चुका, तीस तारीक को फिर रिमाइंडर आच चुका, तीन जन्वरी, अगर तारीक नहीं है तो तारीक बता रहता हूँ, एडी के त्वारा सासन को भेजा गया, जब कोई संग्यान में नहीं लिया, उत्तर नहीं दिया, तो तीस तारीक को फिर वापस रिमाइंड आया, अगर उसको बयान पूरे सुर्कियों में समाचाथ पत्र से ले करके, सोशल मीडिया से लेकर के आँग जन्ता के बीच में चल रहा है, मैं एक छोटा था, उदारान देता हूँ, अद्धिक्र मुझे, मानि उपक्यमंति जी एक छोटा था, उदारान विबाग की गंबिर था, कल मेरा एक प्रस्ता था, और प्रस्ता लग नी पाया, प्रस्ता मेरी एक सिकायत की, किसी ने फड़जी सिकायत, और उस समय भी मैं ने जन्ता से कहा कि इसकी जाच, कोई रिटार जट से करा लो, ततकाल मुक्यमंतिया ने लिखा, ततकाल इन समाच के उस समय के मुक्यमंतिया फाई यार दर्च की जाए, और यो डबलू को केस गया, जिसके कोई तत्थ है नहीं है, जिसकी कोई जानकार है नहीं है, एक आदमी ने अवे दिया और यो डबली इतना सक्री हो गया, और ततक में भी किन वधिकारियों को बचाने का कौम हो रहा है इसको पीशे में जो समय के ताहटे उसके नदर ना में किसी को 30 आक्रोपय म मेना किसी को एक करोरं का मेना या में नहीं के रहां उपरे समाचार पत्र से और सुर्कियों में छपा है तो क्या सरकार सेम विवेचरा के रूप में क्या संग्यार में ले करके क्या इसकी जाच नहीं कर सकती आज तक यह डुब्लू ने इसके उपर जाच क्यों नहीं की क्या इस सरकार इसके इसको CBI को देगी क्योंकि इसके दार्व देश तक जुड़ पूरी जानकारी ली गई थी अंतिम जो उनसे जानकारी प्राप्त हुई है वो पांच फरवरी की है कि इस विशह पर एंफोर्स्मेंट डिरेक्रेट से कोई अधिकर जानकारी प्राप्त नहीं हुई है लेकिन आप के रहा है आपके पास एक गरत जानकारी है मैं आप कहा ही ने तो मैं सजल के पटल पर रख दूँँ है जिस तारीक को यह गया है तीन तारीक को कोड के अंदर जिस वकिल ने इस बात को माप मेसेश किया वो भी जानकारी है आप मंत्री जी को दे देंगे विवाद मैं तो यह दस्तावे जब दूँँ आपका है तो अध्यक्ष मोदे मैं लगातार दो साल से इसके खिलाब में लड़ता रहा हूं ठीक मैं पूरे के पूरे कौन-कौन संचालन करता किस-किस की गेंग के रूप में किसने किस-किस है कितने रूपे लिए दिये कहा कहा किसके साथ विवेचिना हुई किस दिन किस थाने के अंदर एफाइयर दर्ज हुई और एफाइयर होने के बाद में अभी तक एक भी एफाइयर त की जाच की गोष्टना करें चलिए कुछ कुछ घोष्टना करना है तो बताईए मैं आप से यह कहना चाहता हूं कोई मचली भी नहीं मगर मच भी हो तो भी पकड़े जाएंगे आपने बहुत बहुत बढ़ी ओट चलिए अब तक की जो इस्तिती है वो यही है आपके पास जाच में वो अंतिम स्थिती में है और इस स्थिती में फिर एक नहीं जाज कराना ना जाज करेगा कौन जिनके खिलाव में आरो पुर्यों प्रदेश को बर्मात करने का ठेका लेकर के बेठे वह जाकर फियर स्थिम बेठे ठीक राजेजी बहुत बहुत बड़िया अग्रेसर जाच होना चाहिए आप जो भी जाच करें विदायक दल से करें जिस से भी करें इस प्रदेश में नज जिल बना चाहिए कि गिरोव बनकर के जन्ता को लूटने का जो काम करते हैं उनको सजा मिलना चाहिए यही मेरा अग्रायत देखिए धन्यवाद इसके बाद ले लूँगा आपको इसके बाद सेन के बाद आपको मानि अद्यश महुद है निश्ची तूप से आदर्णी मुनत जी मानी सदस्य जी ने अपनी चिंता वेक्त की मिलाई को खेल धानी और सिक्षा धानी के रूप में जाना जाता था अब ये महादेव एफ के रूप में जाना जा रहा है मेरा मूल प्रस्ण यही है मानि अद्यश महुद है कि युवाओं की चिंता इन्होंने की मेरे विधान सबर से 20,000 से अधिक युवर इसमें लिप्त है लेकिन इसके साथ साथ जो प्रसासनिक अधिकारी है जिनकी दुरुग जिले में पिछले पांच वर्षों में लगातार पोस्टिंग हुई है पुलिस प्रशासन के लोगों के पास खुद के पास आईडी है लोगों के पास अधिकारों के पास है राजनेतिक दल के अलग-अलग नेवताओं के पास आईडी है लेकिन आज तक सिब 90 युवाओं को जो है अरेस्ट किया गिया वो भी मुचलके पे थाने से छोड़ दिया इस पर सही रूप से किसी भी प्रकार क्यास्ता करवाई नहीं हुई और तत्कालीन मुख्यमंति मानने जो भी थे उनका भी संवक्षन साथ था यह भी हमको देखने को मिला तो इसलिए आदा इसलिए मानने अध्यश महुद है माजय व्यक्त को लेकर विशेश रूप से जा हैं उन भवातियों पर आज तक कोई कारवाई नहीं हुई है और ऐसे अटिसनल स्पी जो जिले में पोस्टिंग होकर ऐसे स्पी ऐसे आईजी जिन्होंने पात साल खुद आईडी लेकर लगा तार महादेव आईडी कायब का संचालन किया है मैं माननी अध्यश महुदे इस हदस की चिंता वाजिब है कानून का राज होना चाहिए और कानून के नजर में कोई छोटा या बड़ा हर्गिस नहीं होना चाहिए विसे गिरिफतारी के संदर में उनके आकड़े को मैं दुरूस्त करूं कि यह 482 लोगों की गिरिफतारियां आज तक हुई हैं इस वि प्रशल मीडिया पर या मीडिया पर प्रचलित सारे विसियों को लेकर के जो बात चल रही है प्रमाणिक्ता की बात है एक बार प्रमाणित होने के बाद मानने सदस्यों को इस पिसे पर कारवाहियां होती दिखेंगी उनको चिंता करने की आवशक्ता नहीं होगी तर्म जी अद्यक्ष्मोदे ये बात सच है कि महादेव सट्टा एप सरकार के समरक्षन के बगएर 36 गड़ में फल फूल नहीं सकता था बाकी तो तक्निकी पक्षाब बता रहे हैं आप पूछ रहे हैं मैं तो आप से ये कही मांग करना चाहता हूं ग्रीब अंतरी जी आप स्टेट प्लेन ले ले लिजिए सनिवार को चले जाएए उत्तर पदेश और योगी बाबा से पूछ के आ जाओ ये बुर्ड लोजर जो खड़ा है ना जो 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 इसमें फंसें दस पांच का बुर्ड लोजर में गिरवाओ और वाओ तब थोड़ा खौफ पैदा होगा ये कितना काईदा कानून में आप चलोगे यहां तो बड़े-बड़े वकील आ जाते हैं वो क्या-क्या मलानी है और क्या-क्या इंग्वी सिंग्वी इंबल सिंबल सब आ जाते हैं आप कहा पुरोगे वो एक एक करोड़ फीस वालों के सामने में बुल्डोजर को मारो ड्राइबर को कुछ खिलाओ पिलाओ भेंदो तोड़ ताड़के आ जाए तब थोड़ा खौफ पैदा होगा खौफ का नाम पुलि उमेश पटेल जी की स्थाथ पे पूछ रहे हैं प्रस्ट क्रमंग दो मैं माननी अध्यक्ष मोद है किसमें पूछ रहे हैं महादेवे पर एक मिट रूम पर हैं पूरे प्रदेश में लाखों कड़ोरों लोग बरबाद हुए हैं और उनको जो सह देने वाले हैं आज भी मस होनी चाहिं कारवाई हुए नहीं है और वास्तविक में ये कारवाई नहीं होगे तो ये सट्टा चलते रहेंगे तो आज आपका भी प्रस्न है और यूज होनी चाहिए और लोग पकारना था है लोगों को भविस्ट चोपट करने काम किया गया है इसलिए मानिय मंत्र जी मैं आप से कहना चाहता हूं कि अधि उनके भविस्ट को सुरक्षित रखना चाहते हैं और ये जो महादेव सट्टा जो खिलाने वाले जो घोम रहे हैं ऐसे लोगों को पर आप कारवाई नहीं करेंगे और उनको नहीं रोकेंगे तो आने वाला भवी सहिवाओं का ठीक नहीं होगा इसलिए इसमें तत्काल कारवाई की घोशना करनी चाहिए माननी मंत्री जी का जो बयान आया मुझे अपरियाप्त लगता है उसमें यह विशय जितना गंभीर है को कमिट्मेंट सरकार से और से आना चाहिए कि इसको हम समय बद्ध ढ़ंग से इतने दिन में निराकरित करेंगे करके चलिए ज्वलंत विशय है माननी मंत्री जी से या 26 मिनिट हो गए चलिए अगला पस्तराने जी आप 26 मिनिट हो गए बिलुकुल सह मैं थूँ आप से लेड़ने नहीं कलपा है लेड़ने तो कुछी नहीं वह उत्तर वही है मानी अध्यक जी इस प्रदेश का सब्सक्राइब कर दीजिए कि पांस सब्सक्राइब होई है उना करें क्या उनके खिलाब में कारवाइक की जाएगी मानी अध्यक जी इस प्रदेश से जुड़ावा के छोटा मोटा फैसला नहीं है अध्यक जी अपनी सब्सक्राइब करें ना अधर्णी बैशानी नगल में पांस देला चाले वाला इवाक मानी आई-पाइवाट पांस का हुआ है शेलिए दूसरे बस में अध्यक धन्यवाद निकली है तो निकल तो नीरही गंगा कई रुक गई है कम देकम इस मंदिल से अच्छा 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 है जावाई होना चाहिए जवाब देने खड़े हो गया मंत्री मंत्री जी खड़े हैं भाई कि निडाये हैं नहां देव एक को लेकर हमारी सर्कारा को बड़ा वावावारिया पुनाना पड़ेगा पास्ताज दूसरे पोर्षिक की जिंकी व्यतिकालों की उनकी चाहिए मैं आपसे यह कह रहा हूँ कि जाच केंद्र की एजनसी कर रही है एंफोर्समेंट डिरेक्टिट कर रही है और उनका जाच अंतिमिस्थिती में है वो चालान पुटव कर चुके हैं अब प्रतिक्षा करनें एक बार उस चालान को देखनें जो आप चाहते हैं वो चालान मे मन्त्री जी 164 के बयान के तहट ED का बयान अपने आप में कोड में दिया हुआ बयान माना जाता है अगर नहीं है तो विबाद किलियर कर ले दारा 164 के तहट जो बयान दिया गया है चंत्रभूसरंड ने और एक सुप्रीम कोड का फेसला जैयल एलिता जी के उसमें आया है कि इसके अंदर वो पार्टी नहीं बन सकते और उनको 15 दिन में इस पर फेसला करना पड़ेगा सुप्रीम कोड का फेसला हो चुका है जब इतना सब कुछ साख चोने के बाद में भी आप किनको पचाना चाहते हैं किसी के नहीं है ये किसी के नहीं है ध्यान दखना ये सिर्फ कुड़ी के सलाम करने वाले है जिन जिनको आप पचाना चाह रहे हो पूँर बाई आप मुधर द्लो अनुसकर मोड़ा जिए जेना ताव बी तिन जरबे करी चिंता जान करा जवेख riv लो महीं दाम ऐम ने इसा मंत्री जी कुछ कह रहा है मानी मौther कुछ ने मौहरं हिरं है मैं टक् 들어가 डर्ट है। को लाना चाहता हूं कि एडी के प्रेस्ट नोट जो एंफोस्मेंट डिरेक्टेट के विबसाइट पर रिलीज होता है उसमें बहुत सारे नाम और उनके लिए अधिक्रित जानकारी हमको एडी उपलब्द करा दे ये इसके लिए हमने प्रक्रिया भी प्रारम कर दी आप थोड़ी प्रतिक्षा कर लें वो होगा जो आपके मन में है आप गोश्टा कर दो मैंने बर में दो में बसराजेटी होगे चलिए संगीता जी आदर्णिय धक्षमोदय जी मुख्यमंत्री आवास योजना के तहत हिद्ग्राहियों को रधान मंत्री आवास योजना ग्रामीन में नहीं जोड़ा गया तो मैं यह मेरा पहला कोश्टन है धक्षमोदय जी मंद्री जी से कि ऐसे परिवार जिनका नाम 2011 की सुची में छुट गया था जिनको मकान दिलाने के लिए पुरवर्ती सरकार ने मुख्यमंत्री आवास योजना के लिए सर्वे कराया था तो आदर्णी अध्यक्षमोदय जी उत्तर में आया है कि अवास योजना को मुख्यमंत्री आवास योजना को प्रधान मंत्री आवास योजना में नहीं जोड़ा जाएगा प्रभावशाली होगा और कब से लागू होगा कुछ माप दंड होगा या बदला हुआ वो भी आप बताएंगे कि मानियथक्ष महदे यहाँ बड़ा ही मार्मिक प्रस्थधा करता हूं और मानियस सतभसी के इस जिनता का मैं हर Article स्वागत करता हूं ऑभिनंदन करता हूं ओ Hey hen साही मारविक प्रेश्ट एक बार पूरवर्ती सरकार के माने मंतरी टीयस सेंदेवजी के हरदय में भी उठा था है जब 8 लाग आवास के लिए उन्हें बार-बार प्रयास किये परन्तु आवास नहीं मिल पाया था और नहीं मिल पाने के कारण उन्हें उस पद्द से त्याग भी दिखते पद्द से को छोड़ भी दिया था विभाग उन्हें छोड़ दिया था आज फिर से ये विसे है प्रधान मंत्री आवास के संदर में विष्टुदेव जी की पालनहारी सरकार है और उस सरकार का बिलकुल इसपश्ट निर्ने है अठारा लाख आवास गरीबों को दिये गए हैं मैं आपको इस विसे पर भी बताता हूं इस विसे पर भी कह रहा हूं मानिस समोद है इसमें मानिय अद्रग जी यह जो सर्वे कराया गया था 2011 की सूची और 2016 की सूची इन दो सूचीयों के आधार पर प्रधान मंत्री आवास दिया जाता है एक अलग से सर्वे राजी की सरकार ने कराया उनकी अपने अलग पैमाने थे उनका अपना अलग डाट अब यह कैसे हो सकता है कि वो सर्वे वो जो राजसरकार का सर्वे है उसके माद्याँ से सर्वे कराया ही नहीं बारा से 13 साल को गया उसके बाद पुरवर्थी सरकार ने मुक्षे मंत्री आवास योजना के तहत उनको दिया और मैं फोटो भी दिखा दूंगे अध्यक्ष मौदेजी इसमें वो लोग है जो मुख्यमंत्री आवास योजना के तहर्ट पहला राशी जो मिला है उसमें लोग अपना घर बनाना शुरू कर चुके हैं तो उन परिवारों उन गरीब परिवारों का क्या होगा जो शुरूआत कर चुके है आपनी इसमें कहा कि उसको नहीं जोड़ा जाएगा तो अगर नहीं जोड़ेंगे तो इतने लाखों करोडों परिवार उनका क्या होगा वो गरीब लोग हैं जिनको चाया नहीं है ध्यक्ष मौदेजी बारीश में लोग तीन चार परिवार एक साथ रहते हैं जो लोग आवास को उखते थे आवा आवास की चिंता कर रहे हैं लाखों करोडों परिवार की बात नहीं है भाई ये आपके जो 36 गड़ सरकार के द्वारा पिष्लिया कराया गया सर्वे है उसके आधार पर जो आवास दिया जाना है वो लगबख 47,000 आवास है जी 47,000 आवास मैं आपसे ये बताना चाहता हूँ इसमें कि मारणिया मुख्यमंतरी जी ने पूर में ही घोशना कर दी है कि जिनको पहला किस्ट मुख्यमंतरी आवास के संदर्ब में दिया गया है उनके आवास के पूरे किस्ट उनको दिये आएगा ये निर्णय विश्टुदेव सर्जकार का पहले ही हो चुका है बहुत अच्छा बताना चाहता हूँ अद्यक्ष मुख्यमंतरी में देगवार दूसरा विसे में में आपसे कहना चाहता हूँ कि आवास के संदर्ब में सर्वे 2011 में जो SECC डाटा हुआ का सर्वे हूआ है वो 2016 का सर्वे कहलाता है जिसके अंतर कर प्रधान मंतरी आवास-प्लस मिलता है मैं आपसे बताना चाहता हूँ में ले Lub म की पीरां चाहिए सर्वे कहीं पर नहीं हुआ है दोसर्वे है बेच पहले पता कर लिगा अबर हम 20 16 में ये सर्वे आया है जिसके आधार पर अधार प्लस पूरे देश में सिर्फ पस्चिम मंगाल और 36 गड़ में नहीं दिया जा सका अन्यता पूरे देश में भी आवास प्लस दिया गया है और इसके कारण विष्टुदेव जी की सरकार ने ये निर्णे किया है कि 2011 की सर्वे सूची के आधार पर जितने लोग बचे हैं उनको दूसरा आवास प्लस के जितने लोग बचे हैं उनको इसके साथ हिसाथ जो मुख्यमंतरी आवास के नाम से आपने दिया था थालिस जार लोगों को उनको और जिनको एक किस दे कर के आपने रोक दिया था उनको इन सारे लोगों को आवास दिया जाएगा इनके पूरी किस दे जाएगी गोषना किया अभी नया कzd को पुराने जोड़ा जाएगा हाँ बिलकुल आप से आपसे नया आप देंगे अठारा नख की उसी में जोड़ेंगे आप अद्धिक्स मोधए यह मैं यह हम देंगे का आर्थ नहीं होता है भई मानिया देक्ष महथ है अधर्णी अध्धेक्ष मौदेजी हम अगर गाउं में जाते हैं पिछले बार जब आप यहां बैठे थे उससे में आप कितना आवास के लिए चिल लाए जब आपको मौका दिये जनता ने आपको मौका दिये तो आप उनके साथ जनता के साथ धोखा धड़ी मत किजिए आप इस तरह का सर्वे में डाटा आया है उस सर्वे में जिन लोगों को पहली बार जिनको शून ने कमरे का मकान इस तरह का सर्वे में डाटा आया है उनको पहला किस दिया जा चुका है मैं फिर से कहता हूँ उदार है मारणी मुख्यमंत्री महोदय और उन्हें इस बात का निर्णय कर दिया है कि इनको पूरे किस दिये जाएंगे चलिए बहुत अच्छा मोले जी पुन्नुलाल मोले जी देक्ष महोदय जो फुलाना जो है ले dal के सरवव्हिसिजिदे सोले के मानी मंत्री ज़ी ने कहा और आवास वो टोटल कितने होते है मानी मंत्री से मैं पहल जा तो आपके माध्यम से उसके पास जो परदान मंतरी आवास दिया जाना ये राजी की सरकार के द्वारा प्रवरतित वो इस योजना के अंतरगत आवास दिया जाना ये सूची के आधार पर ही होता है जो सूची आभी उपलब्द है 2011 की सूची है 2016 की सूची है और राज सरकार के एक सर्वे हुआ था उसके अधार की सूची है इन तीनों की सूची के अधार पर आवाज दिया जा रहा है अधारा लाग से अधिक है प्रमोजी चलिए मान्य अध्धक्ष महुद है मैं मान्य मंत्री जिसे सम्मन में थोड़ी से जानना चाहूंगा अभी उन्हों ने जवाब दिया जो मंत्री आवास की जो योजना है उसको भी चालू रखा जाएगा उसमें भी राजी दी जाएगी पहले जो हमारा जो प्रधान मंत्री आवास योजना पर जो कारे होता था जिनको पांच वर्सों में सामने वालों ने रोका कोई आवास बनने नहीं दिया लेकिन अब आवास चालू हो गए हैं तो ये प्रधान मंत्री आवास में केंदर का पैसा आता है और राजी आंस पै है वर्तमान इस्तिति के आधार पर चुकिया राज जी की प्रवर्तित योजना है अर्थात केंद्र के तरब से इसमें कोई केंद्रांच नहीं मिलने वाला है परन्तु जैसे केंद्रे ने निरने किया है कि दो करोड नए आवास और पूरे देश में बनाये जाएंगे उसके लिए इस बात की कोशिश की जाएगी कि इस विसेफर भी इसको प्रदान मंत्री आवास में जोड़ जाए और इसमें राज्या केंद्रार भी मिलने मि प्रदा चाहता हूँ कि सहरी विकास जो पट्टा है हमारे एक समस्य आ रही है जैसandạp कि नाम पे है और उनका निधन ओ गया वह ट्रान्स जशे हो गया Teil स्वेश के लोगों को प्रधान मंत्री आवास सिकतार ही कोई प्रकार की उसलिए नहीं मिलने गया मानी मंतर जी से मैं जरना चाहता हूँ कि जीन का निधन हो गया जो पट्टर टांसफ़र हो गया वो जीनके नय जो नाम आया है उनका नाम का हम जोड सकते हैं क्या आपसे मैं निवधन करना चाहता हूँ लुए अनुभाव को आदार पर इसमी से मानिय अधिक्स्मो Mega दोस्रा एक पॉष्य पना पी Brisbane to मत्री मह दैसे उन मुंक हे मंत्रे मह दैसे मुझे नाइक कि जब यह सर्वे वाला लिस्ट जे है ये लिस्ट में ग्राउंड लेबल में जाये ले जो पात्र हिद ग्राही है ओ मनला आवास के स्विधा नहीं मिले है और जेन मनला मिले है एक एक घाव नहीं दो दो तीन तीन बार मिल चुके है तो एकरबर का जो क्राइटेरियर तैय है 2011 के सर्वे मैं माननी मंत्री जी से एक निवेधन करूंगा कि पूरे 36 गड़ में मैं भी पूरो में सरपंच रहा हूँ 2011 की सरवे सुची 2002 की सरवे सुची के अधार पे आवास योजना में सामिल हुआ है लेकिन उस समय भी बहुत ऐसे परिवार है जो आज भी वह आवास सुची से वंचीत है माननी मंत्री जी से निवेधन करूंगा कि जो वास्चिता में जो पात्रता परिवार है उसको पूरा आवास सुची में सामिल करने के निवेधन करने है बावना जी पूछिए इससे में आवास से संबनी थी एक जानकरी और एक प्रेश्ण भी है अभी जो गाओं में या जो तलाब के किनारे जो निवास्रत है उनको चूंकि पढ़ता उनका नहीं बन पाता है चलिए एक बार फिर बताएं तो क्या कहें कलाब के ऊपर जो आवास बने हुए हैं क्या उनको भी पट्टे आवास दिया जा सकता है उनकी कई पिढ़िया नहीं कर चुकी 40-50 सालों से वही पर हो निवास्रत लिए की पट्टे का और आवास का उनका प्रफधान नहीं है अभी जी मानिय अदिक्ष मोदे मानी सदिस ने पहले जो प्रस्ण किया था 2002 की कोई सर्वे सूची नहीं है जिसके आधार पर आवास दिया जाए आवास सिर्फ 2011 और 2016 की सर्वे सूची की आधार पर दिया जाता है और एक आवास प्लस है उसको पिछली सरकार भूल गई थी एक्चली उस पर काम ही नहीं हो पाया वो आवास प्लस कहते हैं उसको उसके आधार पर भी आठ लाख लोगों को आवास मिलना था आवास का काम पूरा हो जाता तो आवास प्लस शुरू होता परन्तु पूरे देश में फ अभी विभाग की चर्चा में आप अपनी बात रखेंगे बहुत आउसार मिलेगा चलिए माने मंत्री जी मैं आप से जानना चाहता हूँ आपका विभाग बड़ा सक्षम विभाग है हौई मत्री जी आपका विभाग बड़ी सक्षमें एक महने में आपने पूरे प्रदेश का सरवे करवा दिया 23 में ुक्ष यह मैं आपसे जानना चाहता हूं यह सरुभा ने की एक महने में चानक सरुभाए करवाने की जरूत क्यों पढ़ी उस्तरवे के report के अधार पर जो अनुचंसाय मिली उसमें आपने क्या-क्या निती कारिकरम स्विकार किये और सर्वे के रिपोर्ट को सरकार ने क्या स्विकार कर लिया मानियत दिक्ष महुद है क्रिकेट के मैदान में सचिन तेंदुल करा जाएं या सदन में मानी अज़र चंद्राकर्टी आ जाए एक जैसी पूर्जा और एक जैसा उत्साह लोगों में होता है मानी यह फास्ट बॉलर है बेटी मानी महुदे के मानी असदिसिक के इस पिसे पर कि 2023 के सर्वे सुची एक ही साल में सरकार ने कैसे सर्वे कर लिया यह एक महिने में सरकार ने कैसे सर्वे कर लिया यह विभाग मूलता पूरवर्ती मंत्री आप ही रहे हैं आप ही के आधार शिला पर यह विभाग आगे बढ़ता है आपने ही जो परतिमान इस्थापित किये हैं उसको पार करना के लिए मैं आपसे यह जरूर कहना चाहता हूं कि यह जो सर्वे हुआ है इस सर्वे के आधार पर इसका फिर से भोतिक परिक्षन नहीं हुआ है परन्तु इसमें जो शून्य कमरों के मकान हैं कच्चे कमरों वाले उन आवास के लिए भोतिक सत्यापन भी किया गया है और उनको स्व सर्वे की जो जो रिपोर्ट मिली है उसके आधार उस सर्वे रिपोर्ट को क्या आपने स्विकार कर लिया और उस आधार पर आपने क्या नीती कारिकरम बनाएं आपने लिखा है उसमें और क्या बजट उसके लिए निर्धारित किया यदि मैं पूछोंगा कि सिर्फ आवा हुआ है डाटा सामने आया है और उसका अंतिम भौतिक सत्यापन ये होने के बाद उसकी स्विकारिता की बात आती है भौतिक सत्यापन उसमें से एक portion का किया गया बाकी डाटा का भौतिक सत्यापन नहीं किया गया और वो 47,90 ऐसे लोग थे जिनको चिन्हांकित करके जिनका सर्वे में आया था कि इनके पास एक भी कच्चा मकान रहने के लिए नहीं है उस portion का सत्यापन करके उसको स्विकार करके और उस पर योजना बना करके काम किया गया है यह पूरी योजना के पूरा सर्वे होने के बाद मानी राजेश मुड़त जी सम्मानी अध्यक्ष मोदे सबसे पहले तो प्रे आपके प्रती और विदान सभाई के प्रती आबार व्यक्त करता हूं एक महत्पुन विसे के उपर जो एक आज मेरा प्रस्न लगा है विसे पूरे प्रदेश से जुड़ा हुआ है हजारों नोजवान इसके चपेट में हैं और महादेव के नाम पर पूरे प्रदेश की अंदर एक गोरत धंदा चला और जिसके अंदर पूरे देश और प्रदेशिनी अंतर राष्टी इस्तर तक के लोग उसमें इन्वाल्मेंट हैं ओ जिसके अंदर एक बहुत बड़ी एजन्सी जाच कर रही है इडी और जिसके अंदर कई लोग इन्वाल्मेंट हैं उनके बयान भी हो चुके हमारे उर्जावान मुख्यमंत्री है वह भी युवा मोर्चे से आया है मैं भी युवा मोर्चे से आया हूँ वह भी जनता की लड़ाई लड़कर क्या आया है मैं भी जनता की लड़ाई लड़कर क्या आया हूँ तो युवा में हिस्स तो 60 जादा चल रहा है और इसलिए तो मैं इससे वही लाया हूं को सम्वेदन सील है एक ही विदान सभा से खाली भीलाई जीले से वेसाली नगर विदान सभा से 20 सज्जार बेरोजगार नोजवान इस महादेव सट्टा एव के अंदर इंवालमेंट है यही नहीं जो दूबई में जाकर जिसका रेक चल रहा है उसका संचारन करने वाले कौन लोग है उसके पिज़े किनकिन की भुमिका है मैं इस पर जिक प्रस्तों पर आता हूं सीधा यह सरकार के संग्यान में कब आया आपने 90 केस करीब दर्ज की है मैंने पूरी केस की स्टड़ी की है और मैं ऐसे ऐसे तत्थे से आपको आउगत कराऊंगा मानी मुख्यमंत्री जी आप कल्परा नहीं कर सकते हैं मानी उप मुख्यमंत्री मोद है कि जो सरकार को जिनको सुरक्षा की जुम्मेदारी है जो सरकार विवस्ता के ताज चलने के आवश्चक्टा है वो पास सार तक इस सरकार ने जो पुर्व सरकार थी गिरोबंदी के साथ योजनाबत तरीके से ने ने हायाम खोच करके इस प्रदेश के बेरेज़गा नोजवानों को ठखने का काम और गलत काम में लगाने का काम किया आपने 90 केज़ दर्ज किए 90 केज़ पेसे आपने कितने लोगे खिलाब कारवाई की मैंने कारवाई जो पड़ी है आपने 60 हेक्ट के तहथ कह दिया कि उनके किलाब जो धारा लगी थी वो थाने में बेलेबल ती इसनगे बेल दे दिया जिनके बैयान हुए उन बैयान के अधार पर करोडों का ट्रांजेक्शन बेंक से हुआ क्या किन-किन अधिकारी बेंक के एक रमचारी या संकार में सनग्यान में ले करके क्या काम किया ये इक उस्पेजिक प्रस्त में रहा है मानिय अद्रेक्ष महुदे मानिय अद्रेक्ष महुदे मानिय सदसिकाई अप्रस्त सच्पुछ बहुत लाजमी है और उनकी चिंता भी वाजिब है इस पूरे विसे पर जो उनकी विशेश चंता है कि बहुत सारे नौजवान जो भटके हुए हैं राह से जिनको अपने जीवन को आगे बढ़ाने की दिशा में काम करना था उन्होंने जाकर के इस महादेव सट्टा आप के जरिये इसमें फस करके अपनी बर्बादी का रास्ता चुन लिया मैं आप सी ये बाद बताना चाहता हूं मानिय दिख्श महुद है कि इस विशेपर कुल 90 FIR हुए हैं सन 2022 से इस पर FIR हो रहे हैं प्राइपुर में 36-36 प्रकृरंट पंजी बद्ध हैं, दुर्ग में 23 प्रकृरंट पंजी बद्ध हैं, बिलासपुर में 2 प्रकृरंट पंजी बद्ध हैं, जानजगीर में 2 प्रकृरंट पंजी बद्ध हैं और सूरजपुर में भी 4 प्रकृरंट पंजी बद्ध हैं मानी म हुए हैं उस पर काम चल रहा है दुबई के संदर्ब में मानिय अदिक्त मानिय श्राइश महदे ने जानना चाहा है कि दुबई में कुछ लोग हैं और उन्होंने ही इसको पूरा संचालित कर रखा है पूरा 36 जानता है और तो पूरा भारत ही जानता है इस पिसाय को कि काउट सिर्कुलर जारी हुआ है रेट कॉर्णर नोटिस भी इनके लिए जारी हुआ है प्रत्यरपन की चल रही है बैंक अकाउंट भी 507 हमारे हाँ आपको मैं बताना चाहूंगा कि राइपूर में बैंक अकाउंट फ्रीज होनी की प्रक्रिया में है उसमें से 121 फ्रीज हुए हैं और उसमें एक करोड़ सो लाइपूर